येस गाई जो वाम वेल्ग मैंने वेरी गुड बॉरिंग आपको विडियो आडियो क्लियर आ रहा है क्योंकि मैं मेरे स्टूडियो से बढ़ा रहो तो लेट मी चेक फॉस्ट लाग ओके सबसे मिले आप जो रिविजन है आज ये पूरा रिविजन सिर्फ रिस्क मोडिल के content को लेगे हर एक मोडुल के content को समझेंगे और समरी नोटस बना लーム हातों समरी नोट ओंटरस और इसको लेकर बल्ली डिवलबापिनकर सुमर्णी नोटस जो आपको उल्यकर बात वर्ड्स आपको एक्जान में लिखना है समझना है टो विल भी गोए one by one एक एक चीज हम grow करेंगे मतलब it would be more of learning and writing session मतलब आपका आदा समय सीखने में जाएगा और आदा समय लिखने में जाएगा मतलब summary notes very clear guys तो summary notes दो मिल लगते हैं आपको बना दू बट अगर आप लिख लो तो बहुत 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 रहेगा इस तरीके से पूरा रिस्क मैनेजमेंट अब कवर करेंगे yes yes good morning please tell me whether I am audible clear technically आवाज आरी आपको पूरा yes नहीं करिये दिपांकर नहीं करिया ठीके नबाद yes yes I'll be getting it done तो अब मैं आभी आगे बढ़ा हूँ let us start with risk management सबसे पहले what is the meaning of risk risk का मतलब क्या है Oxford meaning अगर आप यह देखते हो कि what is the meaning is an exposure एक ऐसा exposure एक ऐसा हाथसा एक ऐसा incident जिससे आपको loss होगा injury होगी या कुछ adverse circumstance है या unwelcome circumstance है या फिर हो सकता है कि शायद उस खत्रों के खिलाडी में कोई opportunity भी आ लिए like शायद इस चीज में कुछ opportunity भी आ लिए like pandemic में बहुत सारे दुकाने बंद होगी but online portals बहुत ग्रों करें Amazon flip card के लिए opportunity थी बहुत सारे लोगों के लिए threat था बहुत सारे लोगों ने losses bear किया बहुत सारे लोगों के लिए injury थी बहुत सारे लोगों के लिए adverse effect था but who those who are online business are you getting my point आप उनके लिए क्या माना गया था के लिए एक बहुत बड़ी opportunity दी chance involving a situation such as a possibility और होने की chances है बलब यहां पर देखिए what is risk सबसे बहुत के बारे में क्या लिखोगे यह पहला चीज है risk is क्या लिखोगे आप इस चीज में risk is exposure of what exposure exposure to the possibility of loss or we can talk about injury or other adverse other adverse or unwelcome unwelcome circumstances other adverse तो यह हो जाता है what is the risk बड़ा बड़ा लिखोगे तो risk is the exposure to the possibility of loss injury or other adverse or unwelcome circumstances guys मेरा focus आपको राइटिंग पे जादा रहेगा इस session में content and time discuss करेंगे ही but writing पे जादा रहेगा तो आपको घर पर मेरे साथ recite करके लिखना है ठीकर बार this is the exposure to the possibility possibility मतलब होने की संभावना किस चीज के होने की संभावना loss होने की संभावना injury होने की संभावना या फिर there is some adverse or unwelcome circumstances that is the risk are you understanding my point तो अगर सब्सक्राइब रश्या कि रश्या और युक्रेयन का वार चल रहा है और कोई बंदा उक्रेयन से डील कर रहा है तो उसके business risk पर है क्या पता क्या होगा करेंड़ बाद तो this is what is risk very very dear guys अब इन्होंने बुला कि what are the various perspective of risk risk का अलग अलग definition क्या है food industry में the possibility that due to certain hazard in the food अगर आपके खाने में गड़वडी आ है तो आप threat पर आगयो करें तो what are the various definition what are the various definition from various perspective various angles अलग अलग angles से आपके risk का मतलब क्या होता है various definition as for the perspective तो अगर मैं मुल रहो पहला food industry तो food industry में आप क्या समझोगे it is certain hazard in the food गड़बढ़िया hazard food poisoning हो गया खाने में बनने में गड़बढ़िया हो गई को पुरानी कीज़ खिला दी तो it is certain hazard in the food very very clear security risk क्या है भाई साब जो शेर खरीदा है उसकी value drop हो जाए the chances that जो भी आप security करीते हो उसकी value degrade हो जाए उसकी value गिर जाए that is a security risk करेंट बाद financial risk क्या है जो भी आपका actual return है और आपका expected return है आपने उमीद करी 20% मिलेगा बढ़ आपको मिला सिर्फ 10% आपके expectation आपके expected आपने कमानी का planning किया था 30% बढ़ आपका target सिर्फ 15% पर अची हुआ है तो this is financial perspective और generic मतलब probability और threat of damage, injury, liability, loss और negative occurrence that may be external और internal that may be external और internal इंटरन भी हो सकता है और external भी हो सकता है तो पाँच आपके अलग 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 परस्पेक्टिव से definition है पहला financial perspective repeat करो, what is financial perspective? financial perspective means the actual return is lower than the expected return, I expected 30% return, I have received only 15% return that is financial perspective, then if I am talking about food industry, in food industry it may happen that there are certain hazardous things in the food, khane mein garbadiya, hazardous things in the food that is food industry, insurance, insurance मतलब probability of variable कि भाई आग लग सकती है लग भी सकती है नहीं भी लग सकती है करगे बात और यहां पर समझना मेरी बात कि what may happen आपको नहीं पता कि आपने insurance में आपने लोगों coverage एक करोर का दिया है बट आपको दो CR, तीन CR देना पढ़ रहा है तो that is basically insurance that is basically insurance, securities, securities में क्या लिक हो गया, probability of loss or drop in the value आपके share की price, आपके security की price, गिरने की संबावना, that is a security trading risk और generic मतलब, probability or threat of damage, injury, liability, loss or negative occurrence that may be due to external environment or internal environment, तो food industry में threat that hazardous, threat that hazard is present in food, खाने में hazard present है, उसके बाद security risk, security risk, chances, what, of what, probability, chances, probability of drop in value or loss, correct है बाद, उसके बाद में, if I am talking about insurance, insurance, a situation, which is probability, of variable, yes, the generic, probability, probability or threat of loss, damage, injury, liability, injury, liability, which may be due to external or internal environment, and if I am talking about financial perspective, financial perspective, okay, actual return, is less lower than, then what, expected return, guys, आपको एक्जामें लिखना है सारी बात है, तो देखो वापस है रिपीट कर रहा है, what is risk, what is risk, risk is the exposure, the exposure किस चीज़ कीब, संभावना, possibility, possibility of loss, injury or other adverse or unwelcome circumstances, तो risk is the exposure of loss, injury or other circumstances, are you getting my point, is that very very clear, उसके बाद में, if I am talking about अलग-अलग definition, food perspective, food industry, food industry में क्या होगा, हो सकता है कि आपके खाने में कुछ negative चीज़ परेजेंट हो, hazardous चीज़ परेजेंट हो, security मतलब आपके security की value drop हो जाना, correct बाद, insurance मतलब, ऐसे probability जो variable है, आपने cover कर रखा है, file insurance, क्या पता, आग लगेगी नहीं लगेगी, और कितनी लगेगी, correct बाद, क्या बता कि insurance company को जाना पैसा देना पड़े, correct, generic meaning, generic meaning में, it is a possibility of threat, नुकसान injury, which means due to external or internal environment and financial मतलब, your actual return is lower than the expected return, क्या guys आपको यह समझा रहा है, अरे हाई या ना, शाथ camera से हाइड करता है, जल्दी, जल्दी बुदाइए, यहां तक clear होगे है, यहां तक clear होगे है, यहां तक clear होगे है, yes, comment section में जल्दी बदाइए, कि यहां तक आपका clear है या नहीं है, मैं types of risk end में लेना चाहूँगा, ठीक है अबर, types of risk end में लूँगा बड़ यह audit risk लेना बहुत जोड़ी है, types of audit risk, audit risk का meaning क्या है, what is audit risk? और audit risk के types क्या है? audit risk का मतलब यह है, auditors आप बोलते हैं कि भाई, financial statement में कोई गरबड़िया नहीं है, और financial statement में गरबड़िया है, that is audit risk, और मेरी बात समना, audit risk यह होता है कि financial statement में कोई भी problem नहीं है, but financial statement में problem है, तो यह होता है audit risk, are you getting a point? यहां पर देखो, audit risk is that risk where financial statement is materially incorrect, even though audit opinion states that financial report are free from any material misstatement, आप clear opinion दे रहे हो कि भाई साह, balance sheet में, profit and loss अगर में, कोई misstatement नहीं है, but misstatement है, तो यह वदा है audit risk, अब audit risk के दो टाइप है, risk of material misstatement and detection risk, risk of material misstatement and detection risk, देखो guys, आप पहले मैं आपको समझाओंगा, और आपको क्या लिखते आना चाहिए, यह भी मानूँ होना चाहिए, correct, अब risk of material misstatement में, मेरी बात मनना, कि आपके यहां से reporting ही गलत हुई है, आपने sales करा है, बट sales की report ही नहीं करें, यह sales किया है, बट ज़्यादा report करा, तो there is reporting problem, plus आपके company का जो internal control, वो week है, जो detect नहीं कर पाए, sales book होना चाहिए था, बट book क्यों नहीं हुआ, internal control के तहर्ट, internal management के तहर्ट book होना चाहिए था, अच्छा sales book हुआ, बट ज़्यादा book हुआ, correct है, there are two things, one is, आपने reporting ही नहीं करी, यह report में गड़बढ़िया हुई है, और दुसरी बात, आपके organization, company का internal control, उससे detect नहीं कर पाया, they are not able to track the errors and the fraud, आलिकडिमा point, तो यह होगया आपका risk of material mistake में, then what is detection risk, what is detection risk, आपको यह समना है, कि detection risk का मतलब यह होता है, कि detection risk means, कि भाई साब, एक तो company से miss statement हो गई है, और company का internal control week है, तो वो पता नहीं कर पाया, auditor साब भी पता नहीं कर पाया है, auditor साब ने वो material statement detect नहीं किया, पता नहीं किया, audit के दौरा, तो यह होगया detection risk, यह होगया detection risk, are you getting my point, तो there are two types of audit risk, one is risk of material misstatement, and second is detection risk, अगर risk of material misstatement में दो बात हो लिए, inherent risk, control risk, inherent reporting ही नहीं हो लिए, misstatement in the susceptibility of financial statement, और दूसरा, control risk, आपका control भी वो internal control, जो पूरे planning process था, एक का काम दूसरा चेक करेगा, वो भी पता नहीं कर पाया, and detection risk मतलग understand, के भाईस अब internal control जाले दो, auditor जो audit करने आये थे, उन्हें audit procedures के थूभी, ये गरबढ़िया पता नहीं चली, that is detection risk, तो first thing, what you will write here, what you will write here, सबसे बिले audit risk, audit risk का सबसे बिलाएगा meaning, सबसे बिलाएगा meaning, audit risk is the, risk of material misstatement, in the financial statement, financial statement, whereas, auditor is of the view that, financial statement, are free from defects, मतलब ऐसा एक तो audit risk क्या है, कि स्टेटमें में गरबढ़िया है, बड़ ऑड़िटर बोलता है कि स्टेटमें में गरबढ़िया नहीं है, there is no problem in the financial statement, are you getting my point, very very clear guys, correct, and now, types of audit risk, first type, if I am talking about, risk of material misstatement, guys, देखो, अभी इसमें क्या लिखना चाहिए, इसमें क्या comment आना चाहिए, आपको concept समझ गया है, बट लिखना क्या है, ये भी तो बहुत important है, risk of material misstatement, आपको ये लिखना है, कि it consists of inherent risk and control risk, sir, inherent risk मतलब अपने अपने गलत, और control risk मतलब internal control भी detect नहीं कर पाया, जहाँ थीकर बाद, तो it consists of inherent risk and control risk, जहाँ पर आपको क्या लिखना है, और चीज़े सबन्ना वीचिवाद, inherent and control risk, जिस में आप ये लिख होगे, risk of material misstatement, ठीक है, it means, there is risk of material misstatement, material misstatement, and also clients internal control, not control, clients internal control, would be ineffective, would be ineffective, क्यों ineffective, to identify, and correct it, very clear guys, तो यह होगे आपका risk of material misstatement, and this next is, what detection risk, detection risk में क्या लिख होगे, auditor's audit procedure, is unable to detect misstatement, correct guys, तो इस तरीके से, आपके audit risk दो टाइप की है, तो audit risk में क्या लिख होगे, first meaning, audit risk means, there is misstatement, गरबढ़िया, in the financial statement, but auditor is not able to, auditor is telling, it is free from defects, second, types of audit risk, two types, risk of material misstatement, and detection risk, risk of material misstatement, means, एक तो सबसे पहले, मापर misstatement है, दूसरा, क्लाइंट का, इंटर्नल कंट्रोल भी, पता नहीं कर पाया, और दूसरी बात, detection risk, auditor, अपने audit procedure में भी, गरबढ़िया, पता नहीं कर पाया, तो तो आड़स बेसिकली, detection risk, इस तिस बेडिशन से बेडियर, चलो, क्मेंट से बताव, यह कॉंटेन क्लियर है, क्या लिखना है, क्या मीनिंग है, क्या कोई चीज़े क्लियर है, जल्दी से, वेडिपोले क्मेंट, सी, जी, हाई यस विदिग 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 यह types of audit risk here audit risk is the risk of material misstatement गर्वडिया करेक्ट बाद and auditor is telling that it is free from defect कोई भी गर्वडिया नहीं है audit risk do type के है करेक्ट बाद risk of material misstatement and detection risk okay guys अब यहाँ पर risk of materials misstatement means first there is material misstatement the wrong reporting and second internal control is not able to detect it and second is detection risk means auditor audit procedure is unable to detect it go the cut okay Pooja is telling us a clear Megan is telling clear what about others Jaldi Vadahi comment section please respond I give it waiting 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 come on okay now very honest risk management process risk management process how the risk is managed first step risk identification risk identification risk analysis risk assessment and risk handling of risk handling of risk करेक्ट बाद आप पहले रिस्क को पता करोगे उस रिस्क को handle करोगे एक ही करके हम चलिए करेक्ट बाद तो अब सबसे बहले handling of risk में क्या हो रहा है handling of risk में मेरी बात समदना चार बात ही हो रहे हैं पहले तो risk avoidance हो रहा है avoidance उसके बाद में हो रिस्क ठीके ना reduction भी हो रहा है ठीक है उसके बाद में रिस्क शेर भी हो रहा है और दिख रहा पर यह तो handling of risk के चार बात है रिस्क रिटेंशन हो रहा है ओके उसके बाद में risk reduction हो रहा है और next is risk sharing of risk हो रहा है risk transfer हो रहा है are you getting my point so there are four things there are four things बिखना अगर time permit कर रहा है definitely पहले एक बार contents of clear करेंगे और उसमें लिखना क्या है यह important there are four things you need to do risk या तो रिस्क को avoid करोगे या रिस्क को retain करोगे या रिस्क को reduce करेंगे या रिस्क को transfer करेंगे रिस्क avoidance क्या है risk avoidance मतलब कि रिस्की दिख रहा है प्रोजेक्ट लोई मत बहुत रिस्की लग रहा है आप पैसे दालो ही मत आप कदम आओंगा तो risk avoidance many become student don't take risk for doing professional courses like CACCM that is risk avoidance आपने पैसे investing नहीं करना है आपको लग रहा है बहुत risk है जाने तो इतना risk में नहीं bother कर सकता हूं I don't invest I don't want to invest like a client के पास 20 लाग रुपए और जिस प्रोजेक्ट में पैसे दाल रहा है उसमें 4 CR कर रिस्क है वह बोले का वाई साब जाने तो मैं पैसे ही नहीं लगा था हूं रिस्क है वह बला इतना तो मैं सेंट कर सकता हूं मैं कमा लेका 30,000,000 मेरे ले कोई अमाउंट नहीं है he is ready to bear the risk that is risk retention risk retention के दो टाइप से रिस्क रिटेंशन के दो टाइप से अक्टिव रिस्क रिटेंशन पैसिव रिस्क रिटेंशन active risk retention passive risk retention so active मतलब क्या आपने risk के बार में study करने के बार detailed decision लेकर deliberately लेकर अपने बुला कि okay done मैं रिस्क रूटा लूगा I am ready to bear this much loss आपने पूरा study करने के बार बुला okay it's fine में 30,000,000 लॉटा लूटा लूगा active risk retention passive risk retention मतलब क्या वेल you have you are not aware about risk you are not aware about the risk आपको पता नहीं था है नुक्सान होने वाला है आपने study भी नहीं किया आपने ठीके देख लेंगे है तो that is basically अब या आपको पता भी चला तो आपने ध्यान नहीं दिया करेट अलेक वान उप मैं क्लाइंट ही जाएंट कि क्या होगा देख लेंगे तो guys he did not study the risk and still he was ready कि पास लग दूब गए तो देख लेंगे तो that is passive risk retention that is passive risk retention and active and passive active मतलब आपने study करने के बाद decide किया कि आप risk को bear करेंगे but passive risk retention मतलब आपने study नहीं किया और आप risk bear करने को ready hope that is very clear differences risk reduction मतलब yes to avoid risk you started putting money avoid risk you started taking some strategies आपने कुछ ना कुछ क्या किया यह से आपने कुछ कदम उठा है कि आपको risk avoid करना है and risk transfer आपने आपका risk किसी और के साथ insurance नपनी बिदा गया लेक फैक्टरी बनाएंगे आग लगनी के जान सरह है you have taken a fire insurance correct so that is risk transfer तो guys there are four ways of handling risk first is risk avoidance second is risk retention third is risk reduction fourth is risk transfer first is risk avoidance second is risk को retain करना observe करना bear करना risk reduction अलब रिस्क के लिए कम करने के लिए कुछ invest और करना और को strategies लगाना और risk transfer is basically you are putting your burden on someone else very very clear so what is risk avoidance risk avoidance means where risk avoidance means means where we are not ready to invest in the risky project what where means some ignites us asking how to reduce the risk by putting like example if i believe my notes will be leaked so many software benvaya camera notes leak now software benvaker lena physical controls आप उस पर actively invest करना ठीक है यू बिलीब दाट के एक्जाम्पल है कि और कोई कंपनी है उनको लग रहा है कि उनका market share गिर रहा है तो उनको ने marketing expense बढ़ा दिया कि मैं थोड़ा presence बढ़े तो actively working on something means to avoid taking risk avoidance means to avoid taking risky projects or selecting yes नीदी मैंने वही बुला risk reduction means कि आपने कुछ steps उठाए जिससे आपका threat कम आपके जैसे example है कि आपको लग रहा है नाओदेस customers are not paying in cash they are paying debit credit card shopkeeper ने machines ने install करी तो shopkeeper ने machine rent पर लाया bank को rent दिया और बुला कि I want the swiping machine तो उसने क्या किया उसने बचाया कि customers को card facility मिले और जिससे उसको threat ना मिले आज वो shopkeeper के बास swiping machine नहीं था बाकी shopkeeper के बास swiping machine था correct बात अब हुआ किया now he felt that key address customers are so now he installed the machine that is risk reduction or selecting very less risky projects जातो risky project लेना ही नहीं जातो बहुत कम risky project में ये घरना then what is risk retention firm what firm bears or absorbs absorbs the risk two types two types are there first active risk reduction and second is passive social security insurance be categorized into risk reduction or it will be under risk transfer okay अगर insurance company के point of view से आप देख रहे हो correct बात you are seeing from insurance एक insurance company अपनी liabilities कम करना चाहिए तो उन्होंने अपना आदा business क्या कर दिया है transfer कर दिया है ठीक है ने बात तो एक insurance कंपनी के point of view से दोनों perspective है reduction of risk as well as risk transfer करें तो पैसिव रिस्क रिस्क रिदक्षिन तीक है अब रिस्क मिटीकेशन पड़ोगे ना तो उसमें रे इंशॉरेंस का आईगा दॉन बरिए तो यहां देखना it's retaining risk which is deliberate planned action deliberate management what deliberate management strategy management ने जान मुझके यह रिटेन किया आफ्टर conscious after conscious evaluation अब पैसिव रिस्क रिदक्षिन मेंस यह दिखाँ अब इतना बैर करने को रेडी है आप जैसे एक्जांपल है आपको पॉकेट मनी पाइता हो से आपने 200 की शेह करी दे आपको लगर शेह गिरेगा आप अले देखते जोगा होगा दोसोर पर तो बैर उठाहिक सकता हूं करने बाद तो यह रेडी तो रिटेन दरिस्क विच इस डेलीबरे management strategy for after conscious evaluation very very clear guys and passive risk retention risk retention risk retention risk retention occurred through negligence करेट बाद लापर वाई अपने ध्यान ही नहीं दिया negligence लापर वाई आपने ध्यान नहीं दिया आपने मलोग कि आपको मालूम भी पड़ाओगा तो आपने ध्यान नहीं दिया आप बाद में पता चला इतना हैं अनल गरना आरिवेटिम अपाइं बदव्ग रिस्क है उससे टैकल करनी की स्टाटीचेश मना तीक है तो लाइक एक्जांपल है आपको समझनल पड़े रहा के लैट उस रिस्क risk reduction means what risk reduction means risk reduction means handling risk or what dealing with or dealing with risk dealing with risk risk go tackle karna okay or taking possible steps to reduce risk to reduce risk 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 reduction means risk reduction is like possible expenditure is undertaken to possible expenditure is undertaken taken to reduce risk obviously आपको इसमने की कुछ खर्चे करना like example I said कि मेरे नोट्स अगर लीक हो रहें example तो मैंने software बनाने पर spend किया अब वो software से PDF लेक नहीं होगा मतलब वो नोट्स जो होंगे वो password protected रहें तो I have invested into software that is a risk reduction are you getting my point clear cut बात है तो मैंने रिस्को हैंडल किया मैंने रिस्को टैकल किया मैंने रिस्क के लिए कुछ कदम उठाया कि उसे टैकल करूं या मैंने कुछ expenses की है जिससे रिस्क कम होने की संभावना है that is basically what risk reduction are you understanding my point yes or no it is spending today so as to save the future possible revenue losses आज मैंने software में तीन बाती हो रिये रिस्क ट्रांसफर पे तीन बाती हो रिये तोट contract other than insurance and contract of insurance but they are more focusing on contract of insurance so how you transfer risk ठीकर बाद three major transfer that is taught then contract other than insurance and insurance करें बात तो मतलब आप यह समन्न के सबसे पेले आपने क्या किया अंडर्स्टैंड यह लाइक आपने पड़ा है civil wrong is breach of contract breach of trust टॉट यह दोनों के लिए कुछ ना कुछ आपने strategy बने और इसके अलावा the strategy is insurance कि कर उठकर अगर हमरे employee कुछ गरवड़ दरता है कर अमरे employee लीप करके जाता है जिससे कुछ लॉस होता है तो insurance policy ले रखिए कल breach of contract होता है गरवड़िया होती है तो वी आफ टेकन और coverage कि हम हमसे कुछ होता है तो insurance company is there तो guys it's more of taking insurance और आपके उपर जो losses होने माला है वो insurance company बहर करेंगी that is risk transfer तो handling करने के चार strategies है handling करने के चार strategies है पहला strategy risk avoidance के आप रिस्की प्रुजिक में पैसे डालो हाथी मत जलाओ दूर रहो risk retention आप इतना risk को digest कर लोगे observe कर लेंगे इसके दो है active risk retention as a risk retention risk reduction risk को handle करो risk के लिए कुछ invest करो and risk transfer जापर आपने it's more of taking a insurance policy कोई दिक्कर दे आपको हैं आपे आरे हाई या ना very very clear case correct आगे बढ़ेंगे let us see this correct तो अब आते हैं let us see first is risk यहां दिक रॉपको हूं identification ठीक है फेला step risk identification risk analysis risk assessment and handling of risk एक मिनेट handling of risk समझ आया है तो में आगे बढ़े हूं जल्दी कमेंट सेच्छा मताये है is this very clear so I will proceed accordingly waiting for your comments guys कि आते हैं पर रिस्क मैंग्मेंट प्रोसेस पर रहेंगे डोंट वरी अवाउड टिए पूरे प्रोसेस को एक एक स्टेप आराम से बढ़ाने वालों तो नीट नोट वरी अबाउड यह पूरा होने वाला है ठीक है नवाद करें पूजा क्लियर सुषील क्लियर रेश्मा क्लियर यसर लिएकना क्लियर दिपांकर क्लियर अक्षदा अप्रोसेस पूरा नहीं का मीनिंग क्या है फ्रोड के आपके मोडियू की पीछे भी इसके बर क्वेशन दिया है there is a question given at the end of the module which you will understand what is my point here see right write a short note about fraud risk management ये question write a short note about fraud risk management yes रिश्मा ऐसा ही लिखना पर heading लिखना है और उसके बैसी बैसरी इंपांट माला जैड़ा है राइट यो OUT बार रिस मैंचेमेंट को ले कर आपको थोड़ा सब्स हम्सें डिसकोशन क्या कि है फोल स्क्राइड का मेनिग क्या है प्रोड रिसक कैसे होता है और तीसरा सबसे बहुत हैं प्रोड की मिनिंग के चारम हमदिए IPC, उसके बादे Contract Act, इसके बादे Companies Act और उसके बादे RBI का मिनी, Fraud क्या होता है, IPC भोता है, fraudulently means a person is said to do things fraudulently if he has done things with the intent to defraud but not otherwise, उसका इरादा किसी के साथ गलत होना है, तो उसने कोई भी चीज fraudulently करी है, ऐसा माना जाएगा, example है, मेरे यहाँ पर मेरा business है, मेरे business में client है, मुझे तूटीवी chair बेचनी है, और मैंने न वो तूटीवी chair, ठीकर बाद, ऐसा polish के उसको दिखे नहीं, तो मैंने उसको chair ऐसा present किया कि वो खरीद ले, और वो खराब chair, तो that is fraudulently, मैंने कोई भी काम जू किया है, fraudulently, are you getting my point, correct बाद, तो अब आपको क्या समझना है, आपको यह समझना है, fraudulently means, a person is said to do things fraudulently, if he has done thing with the intent to defraud, but not otherwise, उसका इरादा दूसरे के साथ defraud करना है, और otherwise नहीं है, तो guys, अब यह देखो, हम पढ़ने जारे, fraud risk management, हम क्या पढ़ने जारे, fraud risk management, fraud risk management, अब सबसे बेले, इसके meanings पर हम जारे है, सबसे बेले meaning, देखो, पुरा fraud risk management में तीन पार्ट है, meaning, then if I am talking about how to manage it, and reporting of fraud, meaning, how to manage it, reporting of fraud, meaning में चार meaning है, पहला meaning है, मेरी बात मनना, the first meaning is, Indian Penal Court case, अब से section 25 का meaning है, and वाहां पर meaning दिया है, उन्होंने fraudulently, कोई भी चीज fraudulently करी है, तो उसका अर्थ क्या है, अगर कोई भी बन्दा, किसी का नुकसान चारा है, सामने वाले को defraud करना चारा है, मतलब उसका activity fraudulently माना जाएगा, तो यह प्रएट डान दिस विहाओ, शी इस, fraudulently, बेरी बेरी क्लिर गएगाइज, तो fraudulently means आपको यह समझना है, fraudulently means आपको यह समझना है, देखो, विच मेंस, अपर सर ने सेट तो दू तिंस fraudulently, if you have done things with the intent to defraud others, now Indian contract act 1872, section number 17, में fraudulently अर्थ दिया है, और उसके 5 types दिया, there are 5 types of fraud which is given, so what are the 5 types of fraud which is given, आपको यह समना है, here let us see this, यह 5 type के fraud आपको दिखेंगे, जो मैं आपको openly बता रहा हूँ, एक तरीके से, तो let us see this, what are the 5 types of fraud, see, पहला Indian Penal Code, section number 25, okay, Indian Penal Code, section number 25, Indian contract act 1872, इसमें आप 5 type के fraud है, suggestion of a fact which is not true, and a person believe it to be not true, आपने कुछ बोला जो सही नहीं है, और आपको भी पता वो सही नहीं है, मैंने आपको बोला, this pen is made in US, मुझे मालूँ है इमेड इन चाइना है, और मैंने आपको बोला इमेड इन उस है, उस बरोसे पर आपने pen करी था, तो I suggested a fact to you, which is not true, and I believe it to be not true, मुझे खुद को यकीन है कि गलाथ है, तो guys, मैंने आपके साथ fraud किया, वेरी-वेरी क्यर रेस, second, active concealment of fact, by the person having the knowledge, कुछ चीज actively hide करना, जान मुझ के hide करना, कुछ चीज intentionally hide करना, मतलब ये pen में 4-5 cracks है, मैंने थोड़ा साथ को colouring करवा दिया, और आपको बेचनी की कोशिश करें, वो cracks दिखें ना, ऐसा कुछ तो मैंने polish करवा के बेच दिया, active concealment of fact, third is, promise made without any intention of performing, जैसे आज संदे है, आज मेरे friends से मूवी जा रहे, और मेरे को तीन दिन बेले call आया था, तो मूवी चले हमें नहीं बना है, मैंने बगए okay done, मुझे मालूब है मैं नहीं जाने वाला हूँ, एक साम मुझे मेरे family के बाहर जाना है, correct, तो guys, I made a promise, कि I'll come for the movie, but I know I'll not perform it, मैंने ऐसे कस्मे बादे किये, कानून में लिखा है ये करोगे तो फ्रॉड है, मैंने आपको एक्जांपल दिया लाइक, Companies Act में लिखा है, Director if don't take the permission of the shareholder, will be considered as a fraud, तो फ्रॉड है, तो Companies Act में जो लिखा है फ्रॉड है, तो ऐसे past Act के फ्रॉड इंदिन कॉंट्राइक में लिखा है, सब्सक्राइक में लिखा है, सब्सक्राइक का नुक्सान हो, और गेर अनफेर अडवांटेज, दीके दाबाद, अगेंस दे कंपनी इंजरी अगेंस कंपनी, shareholder, creator, एनी अधर परसन, तो कोई भी अगर ऑफिसर, या कोई भी अगर, यूनों, कंपनी का बंदा, अगर ऐसा कुछ करता है, नहीं करता है, hide करता है, position का misuse करता है, या कोई भी मैनर में, कुछ भी करता है, जिससे उसको unfair advantage हो रहा है, फाइदा हो रहा है, और कंपनी का नुक्सान हो रहा है, creator का नुक्सान हो रहा है, shareholder का नुक्सान हो रहा है, section number 447 section number 447 यह चौता मीनिंग हो गया करें किया को समझ जिर रहा है अरे हाई या ना तो तीन मीनिंग हो गया और चौता मीनिंग क्या है what is the fourth meaning given इन्होंने दिया है let me open this just one minute are you there companies act kebal next is see this there is another report of rbi working group rbi working group on internet information security electronic banking technology risk cyber risk etc जब internet banking को लेकर rbi कुछ guidance लाएं उन्होंने बोला कि ऐसा banking transaction या system manipulation कि आपने entry बास कर दी पैसे जमा करके remove कर दिये या आपने loan sanction करके मना कर दिया ऐसे कुछ transaction करना जो actual में manual entry है या computer entry है और वो आपने temporary टेंपरेट के लिए entry पास करी है और actual में कोई bank को loss हुआ भी होगा नहीं हुआ होगा अगर आपने ऐसा भी पर दिया fraud माना जाएगा let me give you example जैसे case study था ethics के अंदर एक case study में ऐसा बताया कि bank manager बताना चाहता है कि उसने बहुत सारे loans बाटे हैं उसके टारेट अचीव bank का फाइदा किया तो March end होते हैं उसने क्या किया बहुत सारे clients के loan sanction थे बट लिया नहीं लोग तो उसने क्या करा जान मुझके client के loan account से current account में बैसे transfer करें बदाया कि loan लिया गया और अगले दिन वो reverse कर दिया भले bank को को लुए लुए यह यह फ्रॉड माना जाएगा वह ऐसा बताना चाहरा है इस त्राइंट उशो सच अ मैंनर दैंट उसने बहुत सारा business bank के लिए उसने बहुत सारा business bank के लिए तो तो that is basically fraud are you understanding my point so let me give you clear understanding यह अगला जो है कि समझो यह बड़े-बड़े भी निंग्स है इस तो मैं एसी ते उसको यह मैं लिखने के बुड़ में हूं ठीक है रबात तो यहां पर देखिए इसमें कुछ मैं पॉइंटर देने का कामी नहीं तो यह देखे रिपोर्ट of RBI working groups on information securities electronic banking technology risk and this a deliberate act of omission or commission कुछ करना कुछ नहीं करना carried out in the course of banking transaction banking के विवार में in the books of accounts maintained manually or under computer system बले manual records यह computer system resulting into wrongful gain to any person for temporary period with or without monetary loss to bank बैंक को लॉस्ट हुआ होगा यह नहीं होगा बट कुछ temporary period के लिए आपने entries पास करिए आपने जानुच के वह entries पास करिए तो यह होता है बेसिकली क्या किया गया report of RBI working group example अब यह देखो जैसे एक bank manager उसके दस बार क्लाइंट है वह हमेशा दस बार क्लाइंटे लोन रिपे करना है तो वह क्या करता था टेंपरेशली लोन रिपे करता था मार्च में और एक पर लोन देता तो गैस यह ऐसा कुछ करना wrongful entry करना manual entry करना temporary period के लिए इंटर करना किसी जिससे backpush has lost हुआ यह नहीं हुआ यह भी fraud माना जाएगा तो गैस यह चारो definition आप एक्जामे लिए लिए पहला वाट इस अमीनिंगा प्रॉड इंडियन पीनल कोड section 25 fraudulently means a person said to do things fraudulently if he has done anything with to defraud the others defraud the others Indian contract act 1872 section number 171 only 175 type k frauds suggestion of a fact which is not true and the person making it also believe it to be not true second active concealment of fact which is hide करना third promise made promise करना without any intention of performing it fourth act fitted to deceive the other party सामने वाले का नुक्सान करना fifth any actor omission as a law specially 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 declares to be fraudulent law ने लिख दिया भाई यह fraud है उसके बाद companies act section 447 के अंदर नीचे explanation में fraud in relation to any company means any act omission concealment abuse of position by any person with what manner to gain to gain unfair advantage and to injure the company injure the shareholder injure the freighter whether or not there are wrongful gains or loss बहले फूंका नुक्सान हुआ है नहीं हुआ हो बड़ अगर आपने खुद का gain किया है तो आपने fraud किया है ऐसा माना जाएगा and report of RBI working group on information systems इन्होंने बुला कि ऐसा कोई deliberate intentional act or omission जो banking transaction में किया गया हो books में किया गया manual books हो या online systems में book हो जिससे कोई wrongful gain ले रहा है 10th period के लिए है और bank को बने उसे loss हुआ या नहीं हुआ तो that is basically a fraud क्या guys आपको चारो meaning clear है waiting for your response आपको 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 आपक मेरी जिन्दगी सवारी मुझको गले लगाके बैठा दिया फलक पे जखाक सेंव थाके मेगना क्लियर, पूजा क्लियर, सुशील कुमार जूशी क्लियर, प्रतीक ओस्तवाल क्लियर, अक्षदा क्लियर, मनीशा क्लियर है चलो humonic to manage fraud fraudirit, management management of management of fraud risk कैसे मानेज करेंगे क्या क्या क अग eyebrow उठाएंगे सबसे पहले आप या देखना सबसे पहले आपको क्या करना पढ़ेगा define fraud कंपनी में क्या क्या यह करो नाल जाए-गा क्लाइट को के बिसनेस करने ककोशिश करी फ्रौड माना जाए-एंपलोई अगर एग ऑग्जामपल एक्जामपल है अगर क्या कर रहा है कम्पणी का डेटागा से अक्सेस कर तो विदॉर्ट पर्मिशन रिमोट एकक्सेस कर रहा है विदॉर्ट पर्मिशन फ्रॉड माना जाएगा कि दिए तो आप यह क्या क्या माना जाएगा फ्रॉड पहले आप सारे फ्रॉड को लिख लो कंपनी में यह करोगे यह कर Ugh. उअब कर दो फ्रॉइब न्युक्र कों क्या रोडका। कारेबाई करेगा Wirson अ कॉन करने के लिए कुन एक full time job है रोल्ष आंड रिस्पोंसबिलिटी आप company के फिल்ग नर एक communication channel एक क्या को कि fraud के बारे में विजल मेकानिसम communication channel यह वह भी fraud के बारे में कि इसको कुछ बोलना है तो यह email पर mail बेज़ दो हम देख लेंगे यह person को बोल दो आप लेटर लिख दो एक box में दाल दो हम देख लेंगे तो communication channel होना चाहिए कि जितना ज्यादा fraud मानूं पड़े कंपनी के अंदर क्या हो रहा है यह अच्छा रहेगा फिर अगर वह भी fraud हो रहा है तो उसके बडिसीप्लिनरी बिसीप्लिनरी एक्शन लीना मतलब उसके बड़ कारियवाही करना यह बहुत जरूरी है और time to time आपके यह policy को review करना चाहिए कि क्या नहीं fraud आ गया है क्या-क्या fraud माना जाएगा तो पांच चीज़े आपको fraud manage करने में लगेगा कौनसी पांच चीज़े पहला define fraud कौनसी ची करेंगे fraud के बारे में बात दिया दिए communication channel fraud की जानकरी उपर तर पहुच है यह इसके लिए प्रॉपर आपनी communication चानल effective होना चीए disability action जो भी fraud करने हैं उसमें कार्यवाही हो और review the policy time to time policy को review करना चीए इस तरीके से fraud manage किया जाएगा is this very very clear तो यह होगे management of fraud अब reporting of fraud reporting of fraud तो फ्रॉड की reporting के लिए companies act में auditor को बोला गया कि fraud की reporting as per the company's act the auditor need to report fraud fraud to central government companies act में बोला गया है section number 143 करने पार इफ no reporting done then penalty penalty है क्या है listed companies की penalty है and other company के penalty है तो यह reporting of fraud fraud के बार में auditor को बताना है यह reporting of fraud the company's act on the dean has introduced new provision 143.2 which requires auditor to report to the central government about the fraud committed against by the companies and non-compliance so he shall be punishable of 5 lakh rupees in case of listed companies and 1 lakh rupees in case of other companies very very clear case तो रुपे 5 lakh rupees का जुर्माना और एक लाग रुपे का जुर्माना इस तरीके से आपको fraud के बारे में बताया जाएगा क्या आपको यह बात समझ में आ रही है correct है तो guys आपका पूरा fraud risk management complete होता है इसमें आपने clear देखा क्या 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 देखा आपने यह देखिए आपने देखा कि fraud risk management में fraud का मीनिंग है Indian Penal Code के अंदर मीनिंग क्या इंदर मीनिंग क्या मीनिंग क्या मीनिंग है और पहला का मैं आपको जाकर फ्रॉड को डिफाइन करना है फिर फ्रॉड के रोल से रिस्पॉंसिबिटीज किसकी क्या रहेगी कम्मुनिकेशन चैनल डिस्सिप्लियर एक्षिन एंडर्विव और रिपोर्टिंग और इस तरीके से आपका पूरा फ्रॉड रिस्मानेजमेंट कम्प्लीट हो गया है चलो एवरिवन इन विद इस कंसे आगे बढ़े के जली वोले एवरिवन क्लियर विद इस कंसे फ्रॉड रिस्मानेजमेंट प्रॉड रिस्मानेज मेंट इस विए से जली विद एवरिवन एवरिवन क्लियर बख्लियर विद और रिस्मानेजमेंट क्लिए सिर आगर देर और लारस पर हमॉत्याइफ क्या होता है मीनिक स्पोर्विरेशयद के बार इसका वीचार सुसर eight hearing तो आपको तीन बादे सबसे पहले RBI ने एक बैंक के परस्पेक्टिफ से बदाया जब कस्तुमर्स शेरोल्डर्स इंवेस्टर्स मार्केट का बैंक की एबिलिटी पर एक सवाल उड़ रहे हैं चल्ब कि एक बैंक के बास पैसे रपने को एकिन बैंक मार्केट में इस बैंक पेरे इस जो नेस हो सब्सक्रहिबयार फेल्ट करना दातों सब्सक्राइHappy there is a negative perspective for years back आज आज आपका जो relationship with investors आज आपके customers और आपके clients का आप एक negative effect है आपका एक negative effect है और आप वो आपको market में fund raise नहीं कर पा रहे हैं तो that is a reputational risk आप reputational risk is like इसे क्या होगा सबसे पहले आपका share price गिरेगा क्योंकि आपका confidence गिर गिर गिया लोगों का आपके ब्रैंड वैल्यू गिरेगी येस बैंक से डरने लगें पहले येस बैंक का अपना रूप था अब येस बैंक सबसे अधा एवडी का रिट दे रहा है बाकी बैंक देगा 6.5 येस बैंक देगा 77.5 अर्यों अंदरस्टेडिक पॉइंट तो आज उनको को स्की पॉंड ब्रैंड वेल्यू गिर चुका है आज उनका शेयर प्राइस गिर चुका है स्ट्राइजिक रिलेशन्शिप बिल चुके जूँके अलाइंस पार्टनर्स है आज उनसे नाम जोडने को रेडी नहीं सब एक्जापल येस बैंक और मैक्स लाइप इंशॉरेंस ये अपको उस नए स्टाफ आच्छे स्टाफ को लिटेंड करना और वृकार टरेवरेति हैं कि और बंद भाक्रों क्या करेंगे तो यह प्रोड्रम माति है धीज आप फ्रोड़न को मैं न कैसा किया जाएगा management of reputation risk board of director ने बहुत ध्यान देना है oversight रखना है निगरानी रखनी है company का लिए नाम तो नहीं खराब हो रहा है reputation तो नहीं खराब हो रहा है फिर इसको लेकर image आपने time to time आपकी company को लेकर brand value create करते रहेना है marketing करते रहेना है image building पर ध्यान देना है strong communication यह कर रहे है वो कर रहे है लोगों में अच्छा चावा गिरे है positive energy फिर उसके बाद में आपने क्या करना है आपने business strategy में कोई भी strategy बनाते समय कोई भी strategy बनाते समय risk angle को ध्यान में रखके strategy बनानी है जैसे example है like in CA industry like in CA industry when I wanted to enter virtuals I started selling chapter wise video lectures and it was a good strategy because कोई मुझे तब जानता नहीं था CS industry में अगर मैं सुचता हूँ कि as a competition I start selling suppose chapter wise example I am not against it अपना अपना strategy होता है I believe कि मेरा brand value गिर सकता है तो मैं strategy बनाते समय ध्यान में रखूँगा कि ये strategy से क्या नाम तो नहीं कराब होगा correct बात तो I need to think risk in the business strategy उसके बाद में मैंने strong check रखना है control रखना है peer review करना है कंपनी के बारे में मैंने due care feedback लेते रहना है कई तो मेरा नाम तो नहीं करा पूर है credit बाद तो कंपनी ने लेना है quality reports design होने की कंपनी क्या अच्छा कर रहे है क्या नहीं cultural alignment कंपनी की विचार धारा पूरी कंपनी में spread होना चीए इस तरीके से आप reputational risk को manage करोगे तो guys सबसे पहले अगर मैं बात कर रहा हूँ first there are three things in this मैं heading लिक रहा हूँ reputational risk management reputational risk management उसका पहले आएगा meaning and this meaning has been given by RBI RBI see how they where they are given the meaning RBI in its master circular in its master circular dated 1st July 2015 in meaning here so kya meaning the meaning is simple but no book was you know reputational risk is a risk arising don't worry we'll just come to the easy meaning kya meaning reputational risk is the risk arising from negative perception negative perception on the part of customers counter parties shareholders investors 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 debt holders market analysts then other relevant market players and regulators that can adversely affect the bank's ability to maintain the existing and new business relationship and continued access to source of money जिससे बैंक की existing relationship मेंटिंग करना मुश्किल हो गया customers छोड़के जा रहे है vendors छोड़के जा रहे है market में debt बाद के जा रहे है और दूसरा market में पैसा रेस नहीं कर पा रहे है है ऐसा tö tv पर सबचिशने अगए लुपना लोट रहे है इस वारे क्रेंड फालम तॉस्ट बटल parties shareholders investors debt holders and market analyst which adversely affects the bank's ability to maintain the existing or establish new business relationship and continued access to the source of funding he clear cut to that that is reputational risk meaning now effect of reputational risk क्या effect है reputational risk का सबसे बहले loss of brand value आपका नाम खराब हो रहा है second is दीगर बार loss of brand value उसके बार में second is what steep down steep downtrend in share value गिर रहा है उसके बार ruined strategic relationship आपके strategic partner alliance partner regulatory what regulatory relationship is damaged and guys आप यह लिखोगे recruitment recruitment of new staff which is well qualified or retaining existing staff becomes difficult आप यह हो गया effect guys देखो इसका meaning हो गया effect हो गया आप इसका how to manage reputational risk कैसे manage किया जाएगा पहला आएगा how to manage reputational risk इसको manage करने के लिए क्या क्या करना पड़ेगा integration strategy बेनाते समय ध्यान में रखना है रिसको कोई भी strategy इससे आपका नाम खराब हो प्रश्चे क्योंट इसे परफोर्स चेक इस शकी अरिड़ क्यों प्रेशा आइट या बाधिश्या करते थे कुलिटी रिपोर्ट्स कुलिटी रिपोर्ट्स कुलिटी रिपोर्ट्स कालिटिर ल něमें हम काम में मैंची किल्च रोना थे इमेंज इमेज बिल्दिंग थू एफेक्टिव कम्यूनिकेशन चेक करो गईस हाव तो मैंनेग देखो आप स्टाटीजी बनाते समय रिस्क को भी दान में रखकर स्टाटीजी बना बोड का ओवर साइट होना चीए दू के रिंट्रेक्शन विद आल थे अपसे बार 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 इ स्ट्रॉंग इंटर्नल चाहिए अंदर एक आउटसाइडर से पूछो पूछो इंटर्ली आपकी तो चेक रखो कंपनी इसमें काम केसे चल रहा है क्वालिटी रिपोर्ट्स मंगा कि कि दर क्या कमिया हो रही है प्रोड़क्वालिटी वर्क्वालिटी कुल्ट्रल अलैमें फर्स्ट इसमीनिंग सेक्ड इस एफेक्ट एंद थर्ड इस थर्ड इस हाव तो मैनेज इट जल्दी से कमेंट सेक्शन में गुलो क्या आपको यह कियर हुआ है हाय झाल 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 कि अब बढ़िया है तो बहुत बढ़िया येस नीदी वकी नीदी वकील में इगना वधा वधा मनी पूजा सुशील जोशी बहुत बढ़िया एकदम यह पूरा बंदें क्लिर होगे प्श्चन आगया ता आपको लिखते आना चाहिए करें नाओ who is risk management की जिम्मेदारी किस पर है who is responsible की company में risk management करें risk management की जिम्मेदारी दो जगार पर दिख रही है Companies Act में भी दिख रहा है और सेवी LODR regulation में भी दिख रहा है Companies Act में section number 134 में दिख रहा है अपने statement में क्या उन्होंने proper risk management policy बनाई है जिस policy के तहर रिस्क को identify किया जाएगा और रिस्क को tackle किया जाएगा अरे हाँ यह तो यह statement देना पड़ता है बोड़ डिरेक्टर्स को कि वाई साब हमने रिस्क को manage की है और दूसरा LODR regulation की बोलता है कि बोड को आपने शरूर्डर को बताना चाहिए कि क्या उनका risk management plan क्या था तो बोड रिपोर्ट के अंदर क्या होता है कंपनीज है बोलता है कि बोड नीट तू से दाट इंडिकेट दाट कि यह डेवलाप और इंप्लीमेंटे रिस्क management policy कि उन्हें policy बनाई है और से भी लोड रेगलेशन यह बोलता है कि बोड को अपने members को बताना है कि उन्होंने proper procedures दाले है जिससे risk management होगा और यह बोड रिस्क मैंजमेंट बनाया है exact plan कि हम रिसकों कैसे टैक्टल कर रहे है हम रिसकों कैसे टैकल कर रहे है सर पीर रिविव मतलब क्या employee review एक department दूसरे department का review करेगा एक कली दूसरे कली का का रिविव करेगा that is peer review करें रेश्मा ओके तो गईस अंडर्स्टैंड यह सबसे पहले risk management की प्राहिमा फेस्या जिवेदारी बोड बेरेक्टर्स की है क्योंकि कंपनी चलाने माले लोग बोड है तो कंपनी के जितने भी रिस्क को लेकर manage करना है यह भी बोड की जिमिनारी रहेगी अब risk management plan जब बनाएंगे plan is exact plan तो वो लिखेंगे कि कौन से कौन से रिस्क है उनके कितने होने की संभावना है उसके क्या अगर होते हैं तो क्या नतीजा होगा और वो कब होने के चांसे है तो रहेगा और फिर उसको प्लस पैरलेल उसका टाइमिंग क्या है और और क्या उसे क्या हम कितने confident है कि रिस्क आने estimation हमारा जो forecasting है वो कितना सही और गलत है बेरी क्लिर रिस्क मैंजमेंट policy और पॉलिसी बदाता है कि हम कैसे इंडल कराएंगे कैसे हम company में इंडल रिस्क मैंजमेंट की कमिटी कोन है क्या रोल करेगा किसकी क्या जिवेदा रहेगे जनरल planning is policy specific exact planning is plan risk management policy is generalized and risk management plan is exact किसका क्या रोल रहेगा policy और हम क्या कर रहे है plan who will handle what policy and what exactly the work is going on is basically मैं बुलूंगा यहां पर आएगा that is plan फिर आप चीफ रिस्क ऑफिसर को पहचानेंगे उसको appoint करेंगे जो सारे रिस्क ग्रूप इंटल ऑडिटर ऑडिट कमिटी बोड़ डेक्टर सब के one point रहेगा यह time to time यह क्या करेगा रिस्को एसस करेगा और इंके उपर काम करने की कोशिश करेगा इस तो responsibility मैं अगर बात कर रहा responsibility सिब्लीटी रिस्पॉन सी बिलीटी ऑफ रिस्क मैनेजमेंट किसका क्या रिस्पॉन सिब्लीटी फिर्स अंडर कंपनीज आग क्या बोलो गया कंपनीज एक 2030 सेक्शन नमबर 134 3N यह यह यहां पर समझना कि पर आपको यह समझना है कि हूज रिस्पॉन सिबल सबसे पहले देखो statement indicating the development and implemented risk management policy including risk identification if any which in the opinion में threaten the existence includes the board report to be attached so are assessing it the board of director the board may give statement about statement which indicates that indicates development and implementation of risk management policy risk management policy risk management policy risk management policy which in the opinion of board may help to identify risk to the company एक ऐसा statement देना है कि क्या आपने को पॉलिसी बनाई है और क्या वो पॉलिसी के तहर आप रिस्क को आइडेंटिफाई कर पार है क्या पॉलिसी डेवलाप हुई है क्या यह पॉलिसी को फॉलो किया जा रहा है क्या यह घ bass की इंप्लीमेंट हुई है तो फेला कमदो अदिसान से भी अलोडे यार रागटिस्ट फूल रहात सब क्या बाते पूल रहे सब्सक्राण ग्री और सेलोडिर is responsible for what framing, , designing and implementing risk management plan correct उसके बाद मैं थर्ड कि वह आपनी रिस्क मैं प्लाइम ना ना वाद इस प्लाइक क्या क्या रहता है what all the things are there in risk management plan तो सबसे पर अगर मैं बात कर रहा हूं , potential likelihood of risk , it contains it contains various elements , it contains various elements, potential likelihood पोटेंशिल लाट्योड पोटेंशिल कॉंसी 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 थें टाइनिंग और रिस्क यह थें कॉंफिदेंस ओफ रिस एस्टिमेंट कि वह आप कितने ऑंपिदेंट हो कि आपने जो एस्टिमेशन की आया वह सही घलत है यह सब रहेगा रिस्पान रेंगें एक इसमन लिख नहीं है अगे लिकलिए अगल्योड अगर क्या होने की चांसेंG स है तो कैशली को होगा उसका टाइमिंग कब होने के चांट से और कॉंफिडेंस के आप जो बोल रहे हो वो कितने कॉंफिडेंगा जो फॉरकास्टिंग है अंदाजा लगा रहा है कितने आप कॉंफिडेंट हो यह नहीं हूं बेरी टीर तो यह होगा आपका रिस में प्लाइन देन नेक्स चीफ रिस ओफ जी रिस्क-ऌफिसर विल भी वर्किंg मिल वरकिंग विट ओल रिस्क जोप्स संत रही हो से ट्रॉल है इस सब्साइब। सब्सक्राइब चार बाते में और से भी अलोट या रेगिलेशन के अंदर रेगिलेशन 21 का डीटेल लीचे दिया है ठीकर यह चार बाते आपको जैन में रखनी है इस दिस और फॉर पॉइंट्स क्लियर जल्दी बदाएगे कि अगे कि अगे रिखन्स बिद रोगे तो तो अगे बिलेशन था है कि अगे रेजियर जरते आपको अगे रपकों की ने उसलीnd कि अगे पको स्टास कहा है या होगा कि शरते होगा है मेगना, वर्दा, मनी, वेग, मेगना, how is your studies going, I remember you in the last online live batch do ping me about your preparation, those students are already there in regular batch सुशील कुमार जूशी वेरी क्लियर, ओके बहुत बढ़ी है, चलो आगे बढ़ेगा, तो responsibility और रिस्क खतम हो जाता है, कि रिस्क की जिवदारी किसकी है, ठीक है रबाद, अब तोड़ा सा और चीज़ें आपको समझना है, एर्म पर हम आएंगे, एर्म को हम समझेंगे, के स स्ट्रेडी को समझेंगे, एर्म के बारे में समझेंगे, strategic risk के बारे में तोड़ा सब बात करते है, strategic risk के बारे में हम बात करेंगे, see, ऐसा बोला जाता है, strategy is the plan to overcome the competitors in the business, कोई भी strategy, मतलब क्या होती है, एक ऐसा broad plan, जिससे आप competitors से कुछ अलग कर रहे हैं, competitors को आप टैकल कर रहे हैं, that is the strategy, कुमकर, my pleasure always, thanks a lot for your good compliment here, okay, going great, very good, तो guys, अब मेरी बात समझना, strategy क्या होती है, समझो मेरी बात, अब पूरा, आपको देखो, repudational risk management, ठीक है, यह मैंने सम्झेंगे, fraud risk management, strategic risk management, ऐसा अलगला content से आपकी बुक में है, correct, तो अब यह strategic risk management क्या होता है, जैसे like the best, like if I'm talking about, कि Swiggy, अब Swiggy जो है, उसने Zomato, Swiggy Zomato को fight चल रहा है, उनलोग competitors है, तो Swiggy ने अब एक, Zomato को beat करने के लिए, पूने-based एक, यह पूने-based या जल्दी, I don't know where it is, बैंगलोर-based हो सकता है, कि Super R Daily, यह एक company को अख़वार की है, कि वो delivery में बहुत strong है, बैंगलोर-based यह बहुत ज़री डिल्वरी कर रहा है, यह बहुत ज़री डिल्वरी कर रहा है, तो Super Daily, यह करके company को करीदा है, उसके बीचे की कोई strategy है, अगर अब बहुत बढ़ी है, यह milk डिल्वर करते हैं, ग्रॉसरी डिल्वर करते हैं, इस बीचे की काम्पटीटर से कुछ अलग करेंगे, यह बहुत बढ़ी है, सर्विस बेरे ते सूपर देली, मेरे घर पे भी आ रहा है, आप जैसे बीक बास के डेली भी है, वह भी घरमें मिल्क डिल्वर करता है, तो एक दिन पर आपको ग्यारा से मेले बोल दो, कि आपको तो मिल्क इतना चाहिए वेजेटेबल इतना चाहिए सुबह साथ से में आपके घर पर पहुंच जाए तो यह बहुत बढ़िया तब पूना में अभी का बंद हो गया फ्रेश फ्रूट्स वेजेटेबल सेन एवर्टिंग यू नीड डिलिवर्ट वेडोस्टे बाइस सवेन गया था तो यही बोला जाता है एक ऐसा रिसर्च होता है कि कंपनी के फेलियर की पीछे अगर गलत स्ट्राटीजी है तो उसका 60 बसंट रिजान कंपनी फेल हुआ है गलत ऑपरेशन से कांद करने का तरीका गलत है तो वह 30 बसंट रिजन है और गलत फनेंशल एंगल है तो 10 तो कंपनी के फेलियर की पीछे रॉझ प्लैनिंग रॉझ स्ट्राटीजी इस बीग रीजन और रॉण यह बीग रीजन पहले एक दीन पहले मोडियों लाइन टियुक पढना आप मेहनत कर रहे हो आप सही बाहल बहलत रीधा करें करें अंचे से ब्क क्या यह स्ट्राटीजी सही अफकी बिफॉर one day we worship you are reading module मिध्यों लाइन क्या यह स्ट्राटीजी सही है या गलत है क्या यह स्ट्राटीजी सही और गलत है है बोलिया है इस रोंग स्थाइजी आपके अच्टाइम कम होते है लाइंट टो श्रॉन यहीं तो रॉंग प्लाइनिंग लिज तो रॉंग वेंग रॉंग देर टिक टिंग स्थाइज अपरेशिंस लोग समझते की रॉंग स्राइजी आंग एग नौ इस मनें देखेना नीम means means what is strategy and what is operations operation is doing things correctly and strategy is doing the right things right things at the right time right strategy doing things in the correct manner is the wrong right operations are you understanding the point yes social or joshi say that if you common code if you fail to plan then you plan to fail correct guys so what is strategic risk strategic risk studies of the largest public company indicate that strategic risk amount to 60% of market decline in the shares operational risk amounts to 30% and financial risk generate 10% are you getting my point so what is then what is strategic risk meaning strategic risk meaning here here it is always mixed with operational risk but there is a difference strategic risk when company fails to anticipate the market needs or time market को सम्झाही नहीं अपने market की खल्बली नहीं सम्झी market scenario analyze नहीं किया और market scenario analyze करते होएते को it is what यहाँ पे और एक्लियर गोले what is good operations good operation means doing things right and good strategy means doing the right things good operation means doing things right and good strategy means doing the right things is very clear cut mentioned here are you understanding my point so guys but you got me a little bit more content पेले उसकी मीनिंग पर आएंगे ठीकर बात तोड़ा सा उसको समझेंगे तो रिखो strategic risk management importance क्यों यह manage करना बहुत जरूरी है importance if you write down here importance in importance you can tell study has revealed that study has revealed that wrong strategy is wrong strategy may be reason for decline in market share by 60 percent wrong operations may be reason for decline by 30 percent and wrong finance may be reason for decline by 10 percent करें यहोगे इसका importance कि क्या reason है now meaning of strategic risk कि क्या इसका meaning है meaning of strategic risk मेरा more of मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला था कि इंट्रोड़क्शन में कि भाही आज मेरा focus concepts and writing दोनों पर रहेगा concepts and writing दोनों पर रहेगा तो strategic risk is generally strategic risk is generally confused with confused with operational risk operate good operation means good operation means doing things correctly and good strategy means doing right things करेंट इसका meaning हो गया करेंट बात यह हो गया इसका meaning okay तो यहां पर आपको यह समझना है कि अब इसका ओरेट मीनिंग है what is the meaning I'll tell you just understand here यह आपको यह क्या क्या क्रक्स निकाला है strategic risk management is a process by identifying quantifying measure करना then mitigate कम करना any risk that affects inherent companies business strategy objectives and execution so will be strategic risk management means strategic risk management means management means what is the meaning is the process of identifying comma quantifying and mitigating any risk that affects or is inherent in the company's what business strategy company business strategy strategic objectives and strategy implementation execution implementation so easy meaning the up strategic risk q karna hai because wrong strategy is a 60% reason for the failure of the company strategy risk hota kya hai it is generally overlap with operational risk so good operation so good strategy kya hai good operation means doing things correctly and good strategy means doing the right things so what is strategic risk management it is the process of identifying quantifying and trying to mitigate any risk which is in company strategy companies strategic objective and strategic execution guys you have to understand right now a lot of external factors you have to update your strategy you have to update your consumer taste and preference like I have to give you an example of the other article that you don't use projectors they don't use projectors they use led screens led screen tv to do so what are the various external factors which are the various external factors which are the various external factors which are the strategy to zero effecting the strategy G various Rays effecting the strategy तो या लीकरो मेरी, various risks effecting strategy various risks effecting the strategy कि यह सारे पॉइंट लिखो गया करेक्ट है तो शिफ्ट इन कंजुमर डिमांड ठीकर बाद प्रेफरेंसे लीगल और रेगलेटरी चेंज का कानुन बदलाब क्या अधर होगे गौवर्मेंट ने वो दिया प्लास्टिक बैंक प्लास्टिक इंडस्टिक अथा होगे ठीकर कॉम्पेटिव प्रेशर या वह कुछ अलत कर रहें मर्जर इंटीक्रेशन के दो मर्जर में भी यह थ्रेट ये वह लाइंस गिलत हो गया टेक्नॉलोजीगल चेंज लिज लाइक नोक्या और एंड्डॉइड मतलब सैमसंग नोक्या को भीट किया एक्नॉजीगल चेंज से सबसे बेले क्यों स्ट्राटीजिक रिस्क है क्या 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 कारण है जो आपके स्ट्राटीजी को एफेक्ट करेगा यहां तक क्लियर के यहां क्लियर क्लियर क्या कि देखो मैं मॉडुल बेस आपको पढ़ा रहा हो इसे ने कि आपको मॉडुल बेस चलना है ठीक है तो नीए बड़ा बेस चलाने के लिए आपको एक बार तो देखना पड़े बाब बाब ये अन् móar भादें डिस वाजीश ननौ इस तैयल स्क गणल यह क्या लोसे क्लस्ट करें करें फ़हों करेंश aynı स्टीजीर बट्रीयश फानदो nawm पर आज़ा बाद में स्ट्राटीजी बेस्ट आउटकम है और वह स्ट्राटीजी ऑट्डेटिट होना सब हो जाए जैंडाइगा तो कोई स्ट्राटीजी पहले आपको स्ट्राटीग में इतना ओटकम ना दे बट स्लोली इसलोली ग्रोइंग ने अंफर तो बस हमें बेस्ट अर्कम पे रीच वना है उसका स्ट्राइजी बदल देए बेस्ट आपको अगर बीच जिक रिस्क मैंने करना है तो क्या क्या करना पड़ेगा सबसे पहले आपको business strategy define करनी है उस strategy के performance चेक करने के indicator दिखना है आपने example है एक बिजनसमेन है वो free sampling बाठ रहा है तो free sampling बाठ रहा है वो उसकी strategy है उस free sample बाठने से उसने target किया कि दो लाग के free sample बाठ हुआ यह उसकी strategy थी कि नए customer अब वो दिखेगा कि दो लाग के sample बाठने से मेरा अगले बार कस्टमर से छे लाग का से लाना ची तो sales is a performance indicator sales is a performance indicator बट हो सकता है कि free sample बाठने से risk भी है risk यह कि लोग सोचेंगे कि इंकी brand value बहुत कम है इसने free में बाठ रहा है तो also check the key performance risk indicator कि भाई ऐसे negative feedback तो नहीं आ रहा है ना check करो कि आपके free sample बाठने से customer यह तो granted तो नहीं रहा है अपने के लिए and try to provide report and monitoring यह सब को लेकर आप proper report बनाओगे और time to time अपने strategy को monitor करें business men try to keep on making strategy in the market तो strategy बनाते रहते हैं और business को and cash कर रहे थे बड़ो strategy से क्या फाइदा हो रहा है उसको चेक करने के कुछ indicators चारपा चीज देखो कि क्या यह फाइदा हो रहा है कि revenue बढ़ रहा है क्या customer feedback बढ़ रहा है क्या walk-ins बढ़ रहे है क्या try to check various performance indicator and also try to check various risk कि and then also try to calculate the various risk indicator के देखो कोई नुकसान तो नहीं हो रहा है and इसके उपर reporting करना और monitor करना बहुत ही जरूरी है तो मैंने यहां पर देखो मैं आपको बता रहा है यहां पर defining strategy and objectives कि स्टाइटीजी से हम क्या जैसे अचीब करना है जैसे एक्जांपल है कि जमाटो के लोगों के अप इंस्टालेशन बड़े के नहीं बड़े का जमाटो में में बड़े के नहीं बड़े यह performance objective establish establish key performance indicators establish key performance indicators identify various risk and establish risk risk indicators risk indicators and provide what reporting and monitoring guys serious तो यह आपका major crux हो गया strategy risk का देखो क्या क्या पड़ा आपने पहला what is the importance what is the meaning what are the various risk affecting the strategy and how to manage spelling mistake हो सकता है डाइपी में फास्टर में तो इग्नॉर्ड दैट ठीक है ना बात तो बस आपको ध्यान देना content पे पहले ठीक है how to manage study this चलो comment section से बताव क्या दिमार्ट में आ रहा है नहीं आ रहा है क्या उपर से जा रहा है जल्दी बताईगे क्या लो है पास्टर में आ रहा है कि अगर मज़ा आ रहा है तो डेफिनेटली अपने फ्रेंट्स में लेक्चर शेर करना एंड डेफिनेटली आफ्टर लेक्चर नीचे कमेंड सेक्षन में आपको जो लग रहा है वो बिद्दा शेर करना हुआ है हागrzy कि कि अपिछ शोड़ो आपिह Bennett मडिया यह चीशного हे तो चाहंट अब कि शुक्रमित में ने बाकता डी कि शोश चाहिए अगे बढाता-गैन यहखित तो सब्सक्राइक अड़ा आदा रॉट हमता है तो स्काहिं कि कि शाज बादा बी और कंदिता नलुक्त। हर कमपणी ने रिस्का रेजिस्टर में लिए और रिस्का रेजिस्टर लिए अगर आपका प्रिपरेशन पुरा नहीं होएं तो इत्वी 10 माग का अभी इग्णॉरान चलो बाकी पाट प्रेशन अच्छे से नहीं तोड़ा नहीं हो मैं यह यह क्लास क्वाइन लेगे यह तो यस्ट कांपनी को हो छह रिसक है कौन से समझ भान एक डिस्क है क्या से P रिसक है क्या कर विरेगे किन के ओपने का एक कॉड़य करें जैसे स्वेसे और हो चेल्स कि क्या कस्टमर्स की नीड है तब इसे मिटीगेट करने के लिए इसे मिटीगेट करने के लिए मिटीगेशन के लिए आपने क्या क्या किया आपने मॉनिटरिंग किया कस्टमर से बादशीत किया मिटीगेट पतलब कम करने के लिए आपने क्या efforts लिया इस तरीके से आप क्या करोगे रिस्क रेजिस्टर में गरोगे इस तरीके से आप क्या करोगे रिस्क रेजिस्टर में करोगे रेजिस्टर में रहेगा रिस्क एरिया क्या क्या रिस्क है की रिस्क क्यू क्या हो रहा है रूट कॉस् बीटिए इसे फिनाशल रिस्क फिनाशल रिस्क प्राइब करना पड़ेगा उनका डिपेंड करते हैं बट पॉइंटर इलाबरेट तो करना ही पड़ेगा आपको पॉइंटर लिखकर आओगे तो मांच नहीं मिल लाएं बीकॉम की तरह बिंदास इलाबरेट करो बिंदास कोई दिकर की तो यह होगा आपका रिस्क रेजिस्टर के बारे में इमेजेटली इफ फाइब मिनिट्स उनली विल कम बाक और बेसिकली विल रिजुम इन फाइब मिनिट्स इन थरी फाइफ दो पांच मिन का ब्रेक लिए आप लोगको भी एग्दम यहां फिर मैं एर्म कंप्रीट करूंगा और रिस्क मैं प्रसेस कंप्लीट करूंगा जिस इसके साथ आपका पूरा कॉंटेंट कंप्रीट होता है सिर्फ टाइप्स ऑफ रिस्क में पेंडिंग रखना आपके लिए मेगना ओल मैं प्लेजर यह गुट गूइंग अच्छी बात है बस मेंदद करती रहिए दाट्स मोर इंपॉर्टन फाइंट ब्रेक प्रेक लिए देगे एंड यस पांच मिनिट में वापस आपते चाला ड़ेंगे लगेंगे फटा फट्ट हम यह 3-4 ओर कॉंटेंट को डी कि रहिष्मा लिवरेजिंग कापिटल स्रॉक्चर में डेट जादा लेना काफी जादा डेट लेना और कैश फ्लोज मतलब कैश फ्लोज की कमी कैश की कमी जिसें टाइवली पेमेंट नहीं कर वा रहे है कर दो झाल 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 comment faster so that we are able to cover up बहुत बढ़िया आप इन्हों ने क्या किया इन्हों ने बुला कि इससों ने बुला कि अगर आपको risk management का certificate चाहिए तो आपके risk management के abroad stakeholder कौन-कौन रहे हैं अगर आपको risk management चाहिए तो risk management में आपके risk management के लिए कौन-कौन involved रहे हैं और executive level जो कमें हैड लेवल पह है अपॉइंट होल्डर इन एर्म रिस्क आनलिस्ट चाहिए मैनेजमेंट ऑफिसर चाहिए लाइ मैनेजर इंवल्ड रहने चाहिए कंप्लाइंस इंटल ऑडिटर चाहिए इंडिमेड़न प्रक्टेश्ट रहने यह सब मिलकर ब्रॉड स्टेकवल्ड इंक्लूड तो अगर आपको सब्सक्राइब चाहिए तो आपकी कंपनी के अंदर रिस्क मैनेजमेंट में यह सारे लोग इंवल्ड रहने चाहिए यह कौन-कौन लोग है और एक्जीकेटिव लेवल स्टेकोल्डर्स और अपॉइंटर्स अपॉइंट होल्डर्स प्रॉप स्टेकोल इंवल्ड इंवल्डर् सेकोलडस झाहिए ङॉट्भर्स प्रॉट प्रॉट्ड इंवल्ड थार्ज की अि जुडत है 11 one of इंवल्ड इंवल्ड 1-יש have all executive level managers से उसके बाद रिस्क अनलिस्ट करके रहा कि सैनलिस्स अपके अपके पास भी प्रॉपर दिस्क अनलेस्ट औ अ आजज्मेंट एध्ड उसके उसके आध रिस्क अनलिस्ट पीडम एध्र मैंनेजयंगेश्गेंगेश्ट कि्शाथ्ल व्या arthritisये in the same way there should be compliance and internal auditors, compliance officers, internal auditors and independent practitioners ESR web broad stakeholders who all will be there all executive level managers all the group people appointed for ERM, risk analysts, risk officers, line managers, project managers, compliance officers, internal auditors and independent practitioners तब जाकर आपने प्रॉपर टीम खड़ी करी है for your company's risk management very very clearness तो अब यह देखो इंक ने और क्या बोला है risk मैं ISO certificate की क्या फाहिदे है और how to manage it manage तो वही बोला है ISO वता how to managing risk वही points है वही बाते हैं कौनसी बाते हैं avoid the risk risk lowing accept the risk remove the risk change the likelihood share the risk return the risk यह तो आपको आता है आप change the likelihood probability को बदलो change the consequences नतिजी को बदलो risk manage करने के अलग अलग टैक्टिस क्या है avoid the risk तो उसके बाद में avoid the risk accept the risk करें उसके बाद remove the risk change the likelihood correct change the consequences यह चीज़ आड़ हो गए है and उसके बाद में share the risk and reduce the risk guys यह points देखो गया और what are the benefits of ISO guidelines correct अगर आप उनके risk management के guidance follow करोगे तो क्या फाइब दे है यह वाला discussion about what are the benefits of ISO guidelines is this very very clear is this very very clear okay okay iso करके फिरां stop करेंगे आपको सेल्फ में दो चीज़ पढ़नी है risk management process and types of risk बाकी पूरा repudential risk fraud risk strategic risk सारी चीज़े में पढ़ानी पोशिश करें ISO ISO ERM ISO ERM बहुत सारी चीज़ा में cover-up करेंग करेंग benefits तो वही है अगर risk manage करो तो उसके क्या पाइद है क्या आपका reporting बढ़ेगा yes reporting improve होगा क्या आपके controls अच्छे होगे क्या losses कम होगा क्या आपके operational efficiency बढ़ेगी risk management करो तो बढ़ेंगे financial reporting बढ़ेगा governance उदरेगा stakeholder का confidence बढ़ेगा देखो company ISO certified stakeholder confidence बढ़ेगा decision making reliable basis पर होगा सही data आएगा ठीक है environmental protection होगा safety होगा prevention of loss incident management होगा यह सारे common फाइद है आप खुद भी लिख सकते अपने मन से सबसे पहले अगर मैं बात करना हूँ improved governance governance में सुझा आए improved governance increase in confidence confidence among the stakeholders क्योंकि हम international standards follow कर रहे है right बार correct improve controls improve controls minimize loss नुक्सान कम होगा क्योंकि लॉसस आपने रिस्ट मैनेज किया improve loss prevention loss prevention and incident management हाथ से होने के chances कम है बहुत सारे common 8-10 points improve financial reporting सब सुदार नहीं है improve इंप्तारीफ कर किया नहीं improve financial reporting common points है correct बद establish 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 reliable basis for decision making decision making असान होगा increase likelihood of achieving object management involvement management management encourage proactive management encourage proactive management management very very clear guys and improve does point to learn operational efficiency operational कि कि बहुत कि कि इदी बौटी यार जै ISO बहुत बटी आर मिका अब इसमें बस्ता out type of risk risk management process थोड़ा आपने देख लेरा है और इस identify ऑना risk analysis करना risk assess करना थे और तो with this we are stopping for the day and majorly hi may 80 percent coverage give us management आपको जो परीरेगी आप मुझे pink कर सकते हो ठीक नबाथ और इस जो 14 से 20 जो पूरा गोवनेंस का प्लानिंग था उसमें पूरा रिस्क मैनेश्मेंट कंप्लाइंस और एथिक्स का एक चैक्टर में ने लिए तो रफली 40 पड़ेवा मांक्स का पॉर्शन आपका अप बात रही गोवनेंस की मैं चैक्टर वाइस जब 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 त तिल 15 दिसेंबर आपको में पहले एडवांस बता दूना एक दिन पहले के चैक्टर का में रिशन ले रहा हूं और इस तरीके से आइमें टेक अरॉण गवनेंस के तीन-चार चैक्टर का रिशन आरे गडी मापाइं तो आपको थोड़ा सा पूश मिलेगा और मैं आपको मे पूश्य आप तो टेक चैक्टर वाइस रिविशन फॉर यह गवनेंस और सो इन-चार चैक्टर भी पूश मिल गया तो आपको एक हैंट रहेगा इस और नो तो आपके प्रॉब्लम्स आपके फीडबाग आपको क्या है चाहिए है तीक इन बाद इन बिलो दो कमेंट मैं जरूर आपके इसको रिस्पॉंड करूंगा और नोट्स मैं आज यह कल में ड्राइग लिंक शेयर करूंगा हर रिविजिन वीडियो की नीचे जो आपको क्लिक करके वाद से डाउलोड करना है ठीक है नबाद बाद बैदी बेटर यू कें रैफ और कॉस्टन्स मैंने प्राइग विडियो के लिए अल्यडी मैंने 100 क्वेश्टन्स का रिटीक लिया था यह रिविजिन से पहले उसका भी ड्राइग लिक में एक वीडियो के नीचे दाल दूंगा इस बेरी क्लियर अब दिस आप लोगों का गवनेंस का रिविजिन का अग यह 14 इंटो 20 जो लेक्टर वाले है 14 से लिगे 20 थक हम पूरे पार्ट बी सी डी 50 मार्क्स को एंकैश पहले करेंगे जर्रली वाट एपन स्टुडेंट गवनेंस से डरते हैं पार्टेस है बट अगर मैं पहले आपको 50 मार्क्स एंकैश करके दूंगा तो यूल भी कॉन्फिटेंट कहें हां सब्जेक पे ग्रिप है कमांड है 50 मार्क्स का करिकिल हम हो गया फिर हम गवनेंस को कुछ ना कुछ प्लैनिंग तो लाएंगे अर्यू गडिंग मैंने बहुत सारे बच्चों को जैसे पूछा कि यस तो एक रहता है कि गवनेंस एक तरफ है और बाकी एक तरफ है तो अगर हम आदा सब्जेक अच्छे से प्रिपेर पहले कर ले फिर हम गवनेंस को थोड़ा थोड़ा अड़ आप करते जाएंगे और भी विलाव सफिशन ताम तो प्रिपेर फॉर गवनेंस बट लेट उस सी फिर्स अबाउट यॉर रिमेनिंग फिफ्टी मार्ट इस रिस्क मैनेजमेंट कंप्लाइंस एथिक्स यस अवरी गूरी गू पूजा पूजा पंचाल करें तो गैस आज हम स्टार्ट करेंगे कंप्लाइंस के पार्ट से हम फिर जाएंगे रिस्क मैनेजमेंट फिर जाएंगे एथिक्स और एथिक्स जनरली बच्चा लास्ट मुमेंट पर इग्नॉर करता है मेरे साथ कुईक रिविजिन में आपका 10 इसमार्ट भी एनकैश हो जाएगा वेरी वेरी क्लियर गाईस तो आर यू रेडी इस दसाउंड क्लियर और यस मैने नोट्स बनाए है यह मैं चैप्टर होती आपको शेर करूंगा यह पीडिएफ आपके वाट्साप ग्रूप पे टेलिग्रम पे शेर हो जाएंगे यू न न्कनेट्ड़ के उक्थ एक मत्तर बयु प्रूलश एंगे सक्रण। षर्ण दिघणे कर भाथ में आपकिंशंल के सका यू नोल है यह एट शूराग, पूजा गरोण अशिता, यैस ये येशlike या॥ पूजा, पंचल, बाध बघए worst! तर जर लिए ग्रूद commence. योगेश कुमार पुछता है हिंदी मीडियम में सीर्य इस प्रोफेशनल एग्जाम देनी चाहिए क्या योगेश बेटर गोफर इंग्लिश चलो टीक है तो गईज तो डेवियर स्टार्टिंग अन्यूचाप्टर दाट इस रिपोर्टिंग compliance, लगबग अगर मैं भूल रहाँ, compliance is for 20 marks, और 20 marks में आपको 2 chapter पढ़ने है, that is reporting and internal control reporting and internal control, आज मैं reporting majorly cover करूंगा, और फिर आएगा internal control, internal control हम कल के lecture में prepare करेंगे, very very clear guys, sir reporting chapter क्या है, see सही governance, सही साशन चलाना, सही रंक से decision लेना, मतलब अपने सही reporting करी है, अपने stakeholders को government को सही reporting करना shareholders को सही reporting करना management खुद को सही reporting कर रहा है यह बहुत ही important है तो अगर मैं बात कर रहा हूं, there are two types of reporting there are two types of reporting financial reporting non-financial reporting यह पूरा जो है यह दो पार्ट में divided है financial reporting and non-financial reporting financial reporting तो आप accounts में पढ़ते ही हो, schedule 3, balance sheet वगर है, करेक्ट बात but non-financial reporting में three parts है, board report CSR report and sustainability reporting करेक्ट बात, तो इस तरीके से reporting के कितना डाइप है, दो कोन से दो, financial and non-financial जिसमें से non-financial में three parts है, board report CSR report and sustainability reporting are you getting my point? तो यहाँ पर board report, CSR report and sustainability reporting इस तरीके से non-financial reporting आईगा सबसे बेल है, what is financial reporting? financial reporting का मतलब क्या है? what is the meaning of financial reporting? let me shift the screen here हाँ, are you there guys? हाँ what is the meaning of financial reporting? financial reporting का मतलब है formal documents prepare करना जो organization का financial status देता है financial status बदाता है financial status, कितना profit है कितने assets है कितने liabilities है तो आज अगर जो भी report ऐसा report ऐसा statement जो organization का financial status बदाता है कि कितना profit बनाया है कितना loss किया कितना loan है कितने assets है यह बताता है और वो किसे बताता है management को बताता है investor को बताता है government को बताता है इसे financial reporting बोलेंगे what is financial reporting? it is a process of producing statements which discloses organization's financial status it is a process of disclosing producing statement ऐसे statement देना जिससे organization की financial stiti आर्तिक stiti क्या है ठीक है बाद economic situation क्या है यह हमें पता चलेगा उस reporting को बोलेंगे financial reporting तो guys आपको words याद रखना है आपको word याद रखना है organization financial status आपको word याद रखना है कि it is a producing statement करेंगे बाद किसे produce करना? management, investors and government repeating again repeating again correct repeating again देको words से केलना आपको notes मैं दूंगा ही दूंगा yes reporting कितने टाइप के? दो reporting financial reporting non-financial reporting sir non-financial reporting कितने टाइप के? तीन टाइप के है कौन से तीन टाइप है? board report CSR report and sustainability reporting मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ current बाद reporting chapter बढ़ रहा हम reporting में कितने टाइप है? दो कौन से दो टाइप है? financial and non-financial मुझे मताओ non-financial में कितने टाइप है? तीन कौन से तीन टाइप है? पहला है board report second is CSR report and sustainability sustainability important है आजकल sustain करना मतलब long run चलना correct बाद आज profit कमा है कल का नहीं बता नहीं चलता है correct बाद pandemic में बहुत सारी companies बंद हो गई तो उसे profit कमा के चलता है? नहीं profit भी कमाना है और sustain भी करना है profit भी कमाना है और long run भी चलना है that is very very important देखो आज अगर मैं coaching में हूँ और आज मैं एक साल profit कमा रहा हूँ अगले साल का नहीं बता है तो क्या मतलब आता है इतनी मैनत करने का? नहीं आता है think long vision company ने crisis में भी खुद को survive करना चाहिए तो उसके लिए कुन से reporting है? sustainability reporting CSR reporting किसके लिए होती है? समाज के लिए और financial reporting profit is very very important और पाज profit is very very important तो आपको ये financial status समझनी के लिए कुन से reporting है? financial reporting है ठीक है नबाज? अब financial reporting का meaning कहा है it is a process by which organization produce statement वो statement क्या reflect करेगा? आरतिक स्थिती financial status financial position ठीक है नबाज economic situation of the organization उस कंपनी के आरतिक स्थिती क्या है? अच्छी है? बुरी है? प्रोफिटेबल है? लॉस मेकिंग है? लिक्विड है? नहीं है? यह हमें कहां से समझेगा? financial reporting से समझेगा very very clear financial reporting में क्या क्या आता है? financial reporting के components क्या है? financial reporting के elements क्या है? हर एक financial reporting में आएगा balance sheet, profit and loss account, cash flow statement, and changes in equity. यह आता है? अरे अपने companies act पढ़ा? companies act के अंदर कौन से सेक्षिन में in which section they are dealing with financial statement? बदाईया है? companies act के अंदर कौन से सेक्षिन में financial statement की बात चल रही है? हाँ, यहस. अबर दिखते हैं? screen on कर सकते हैं, please? अना? देखो, companies act के अंदर अब जब जाओगे तो financial statement deal होता है in companies act to be very honest section number 2 subsection 40 correct बाद, 240 में 240 में बोला गया financial statement means what? balance sheet profit and loss account cash flow statement changes in equity explanatory note 5 बात आती है कौन सी कौन सी चीज़ आती है? balance sheet profit and loss account cash flow statement changes in equity and explanatory note repeat again balance sheet profit and loss account cash flow statement changes in equity अब देखो क्या क्या आएगा financial reporting के अंदर financial reporting में guys there will be balance sheet profit and loss account cash flow statement and changes in equity notes through accounts मतलब एक्समेटरी note कि तुमने depreciation का कुन सा मैदर यूज किया? अचा, inventory को किस rate पे value किया? तो जो भी उपर balance sheet और PNL उसके पर कुछ कमेंटिंग है वो किदर आती है? notes में उसके बाद quarterly report बनती है listed companies को हर तीनती मैने की reporting करनी है उसके बाद prospectors भी financial situation बताता है prospectors अपने बड़ा companies act section number 23 to 42 correct बाद वो prospectors के बारे में and management discussion and analysis यह हर एक public company को बनाना पड़ता है यह सब मिलकर क्या बन जाएगा financial reporting यह सब मिलकर क्या बन जाएगा financial reporting repeat करो क्या क्या आएगा financial reporting में balance sheet profit and loss account cash flow statement changes in equity notes to accounts then quarterly and annual statements उसके बाद क्या आएगा prospectors and management discussion and analysis very very clear guys चलो आपको अगर पूचते exam में what is financial reporting क्या लिखो के exam में repeat करो financial reporting is the process एक process है पूरा by which we produce some statement document statement और वो statement क्या reflect करता है disclose the organization financial status economic आर्थिक situation किस से communicate करता है management investors and government repeat करो क्या लिखो के financial reporting is the process by which we are producing a statement which discloses organization financial position to the management investors and government very clear guys अब मुझा ओधा ओधा आप्जादा what are the components financial reporting में क्या क्या होता है balance sheet profit and loss account cash flow statement changes in equity notes to accounts quarterly annual financial statement prospectors and management discussion and analysis कोई दिकत पक्का कोई दिकत अब आगे बढ़ेंगे सब फिनेंशल स्टेटमेंट क्यों बनाते what is the objective क्यों सब से पलो जानकारी देता है provide information दूसरी बात है वो आपको जानकारी तो देहिर है किसे जानकारी देहिर है अलग अलग लोगों को दे रहा है management को दे रहा है investors को दे रहा है shareholder को दे रहा है auditor को दे रहा है फिर क्या जानकारी दे रहा है ये जानकारी दे रहा है कि company के पैसे कहां से आ रहा है company का पैसे कहां लगा हुआ है company का economic resource क्या है और company का claim on resource क्या है FM source of fund and application of fund तो economic resources of और पैसे कहां से लाए और पैसे किदर लगाया है ठीक है ना, how these resources have undergone changes यह resource कैसे बड़ा, पैसे कैसे बड़े assets कैसे बड़े, plus यह बताता है कि पैसे procure कहां से हुए, कौन से equity से, debt से, यह बताता है plus social welfare में help करता है, कि company किस प्रति ग्रोर ही है, employment कितना create कर रहा है तो यह इसलिए financial reporting हमें करना चाहिए, पहले तो वो information प्रोइड कर रहा है, बहुत सारे लुगों को जो interested company के अंदर दूसरी बात है, वो एक valuable information प्रोइड कर रहा है, क्या information प्रोइड कर रहा है, कि what is the source of fund and what is the claim of resources correct बात, देखो यहां पर क्या लिखा है economic resources of an organization कि company का पैसे कहां से आये है, claim over the resources, correct बात company के क्या-क्या assets है, economic resources, और company की क्या-क्या liabilities है, claim over the resources, correct बात company के क्या-क्या assets है उसको क्या बोलोगे अब economic resources of the organization, and claim over resources, आप लोग claim करोगे, shareholders, debenture order, किन-किन का कितना claim है company में, यहां में समझ में आएगा तीसरी बात, company की resources में कितना बदलावाया, asset कितना बड़ा, liability कितनी बड़ी पैसे कहां से arrange हुए, यह सारी जानकरी, आपको financial reporting से मिलेगा Are you understanding my point? repeating again repeating again, देखो सबसे बेले, वहाँ पर क्या एगा Sir, what is management discussion analysis? मेगना management discussion analysis हरे company को से बताया गया board report के अंदर दालने के लिए I'll just show you, जैसे अपने हमेशा TCS का integrated report देखा अपने annual report देखा, उसमें management discussion analysis एक paragraph होता है, जापर management discuss करता है कि हम क्या करने जा रहे है ठेक है, ओपन हो रहा है, जब तका बनाके बढ़ेंगा बता हूं जाए, वाई we create financial reporting, it provides information to various people which various people, management खुद को समझेंगा, उनको, second investors, promoters, debt providers, creditors, तीसरा shareholder and public at large, जो investors है various stakeholders and auditor को audit करना है, किस को information मिलने वाला है, management investors, promoters debt providers, creditors shareholders and public at large, various stakeholders and auditors, repeat करो it provides information to management, investors promoters, debt providers creditors, shareholders and public at large थीकनबाद, then various stakeholders and statutory auditors, very clear क्या information प्रोवाइड करता है various economic resources, company की क्या asset है, claim over resources किस का उस asset पर claim है, अधिकार है, तीसरा how these resources and claim change over a period of time, बदलाव होता रहता है कैसे कैसे बदलाव हुआ है, and how the organization is procuring and using the various resources पैसा कहां से ला रहे है, और पैसे किदर invest कर रहे है, यह आपको समझेगा, and enhancing social welfare, एक आपको accountable रहे है, आप disclose करोगे, तो आप समाज के प्रति एक जिम्मेदार नागरिक की तरह आप चल रहे हो, तो आपको यह चीज करनी पड़ेगी, तब जाकर financial reporting complete होता है, is this very very clear guys, are yes or no? हाँ एक सेकड़, मैं कुछ open करने जा रहा था अहां, अहां अहां, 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 अनुल रेपोर्ट देखिले, चलो, ठीक है, चलो बताओ, what is, what are the components of financial reporting, बताईये, what are the components of financial reporting, balance sheet, profit and loss account, statement, profit and loss account के बाद क्या लिखेंगा है, changes in equity, cash flow statement, very true, notes, anniexures, correct, annual and quarterly statements, prospectors and management discussion and analysis, यह management discussion पर ही में आया हो अभी, अग्या, यह अग्या, as per SEBI regulation, the corporate governance report with auditors, and interview management discussion analysis, यह एक पार्ट होता है, जिसके अंदा management, चर्चा करता है, like a board report, board report है, company's act में mandatory है, board report के अलावा भी, SEBI ने management discussion analysis करके heading दिया है, जिसके तर्चा मेनेजमेंट अपनी बाते, सारे लोगों तक पहुचाता है, तो management discussion and analysis, वो future की बात करते है, आगे के plan of action को लेके बात करते है, यहाँ पर आप जाओगे, यह दिख रहा है, यहाँ पर management discussion and analysis, दिख रहा है, page number 77, TCS के रिपोर्ट में दिख रहा है, तो 77 में जाओगे, तो management एक आइडिया बता रहा है, कि हम लोग कैसे आगे ग्रो करेंगे, management अपनी बाते प्रेजेंट करता है, और लोगों तक अपनी बाते पहुचाता है, दी नहीं है, तो one of the way of management reaching, ति क्या है पुचाता है, यह बोला इतनहीं होना चीग, बटो कुच अगे एक्स्टाफे रहा हैं, तो management का रहे हैं, management discussion and analysis, इस भेरी क्लिर, सबढ़रे मेरी बात? एक मिने उको, जाम्यो क्योन इस, management discussion and analysis, तो फॉप बोड पर जो बैठे है, इंको इंडेस्ट्री के बारे में क्या लग रहा है? कुद के बिजनस के बारे में क्या लग रहा है? थीकर ना बात हमें क्या लग रहा है? वैल्यू क्रेश्ग कैसे होगा? ठीकर ये सारी बाते इन्हों ने दिया कि इन information about economic resources, provide information to various stakeholders, title or editor, तो मैंने एक point में लाल दिया, मैंने क्या कर दिया, provide information to dash, A, B, C, D, E, ठीक है, आपको exam में थोड़े elaborate करना है, और next, किस चीज की information दे रहा है, provide information about economic resources of organization, claim over the resources, how these resources and claim changes, and how the company is procuring and using the resources, and last is enhancing the social welfare, is that very very clear, अब आगे बड़ेंगे, financial reporting का क्या importance है, क्यों, मतलब, क्या फाइदा होगा, पहले तो कानून का बाल रनों का, by law आपको करना है, आपने financial reporting कर दी, मतलब आपने compliance of law किया, दूसरी बात, audit provision, आपको audit करवाने के लिए, auditor को comment करना है, तो auditor को financial reporting लगीगे, तो अगर आप financial report ready करोगे, तो आप auditor audit कर पाएगा, तीसरी बात, आपको खुद को planning करते आएगा, decision making करते आएगा, कि कौन सा product नहीं चल रहा है, कौन सा product चल रहा है, कौन सा employee को निकालना है, कौन सा employee को रखना है, यह सारा data आपको help करेगा, decision making में, oral बात ही नहीं चलती है, facts बात करते है, आकड़े बात करते है, student बलता, sir, मुझे बहुत examiner डर लग रहा है, मैंने बलता, test के marks दिखा, example यह दिखा, वो दिखा, attendance दिखा, facts पर चलता है, तो आपके पास, अगर balance sheet पेनल रहेगा, तो financial planning कर पाओगे, कि पैसा और मिलेगा, नहीं मिलेगा, पैसा लाना है के नहीं लाना है, उसके बाद, market में पैसा raise करना है, पहले लोगों को financial balance sheet देनी पड़ती है, bank में जाओ, अमिता बच्चन को भी लोन चाहिए, तो balance sheet देनी पड़ेगी, समझे है, अमिता बच्चन मोलता है, मेरे पास बंगला गाड़ी हाए, bank तुमारे पास क्या है, bank बोले मेरे पास loan है, बोले loan दे दो फिर, बोले balance sheet लो, आपको हम जानते हैं, अमिता बच्चन है, चाहिए पीओ, पड़ आपकी balance sheet बात करेगी, आप नहीं बात कर सकते हैं, तो अगर आपको international market, domestic market में पैसे raise करने हैं, तो financial reporting के माध्यम से, आप पैसे raise कर पाएंगे, and bidding, government contracts में भी, जब government को tender भरते हैं, तो government आपका financial position देखता है, आप जैसे मेरे पास एक redevelopment case है, tender, तो society बोले, आओ हमारी society reconstruct करो, तो builder को बोलेंगे, भाई तेरी balance sheet लापे ले, तो कितना पानी में है, पहले हम चेक करें, तो तुझे टेंडर देना है कि नहीं देना हम डिसेड करेंगे, तो financial reporting helps in many cases, पहला case क्या है, compliance, कानूं का पालन होना, अगर अगर financial reporting करोगे, तो आपका law का पालन हो गया, by law you need to maintain, so which law company is at, 128 books of accounts, 129 financial statement, पढ़ा के नहीं पढ़ा है, EOC accounts of company, तो by law आपको maintain रखना है, maintain करने के बाद audit कराना है, audit 139 to 148, तो audit करने के लिए records रखने पढ़ेंगे, तीसरी बाद, financial planning आपको करने हैं, पैसे debt equity ratio, debt equity ratio अलड़ी जादा है, तो debt नहीं मिलेगा, तो अच्छा debt equity ratio, अच्छा current asset ratio, के liquidity कम है जादा है, तो financial planning करने में help करेगा, तीसरी बाद, market में पैसा raise करने में भी help करेगा, and bidding labor contract में भी help करेगा, इस तरीके से financial reporting का मत हुआ है, बदाए, क्या-क्या points आने चाहिए, पहला, compliance, दूसरा point, audit, third point, financial planning and decision making, fourth is raising capital, and fifth is bidding labor contracts, government supplies, रिपीट करो, क्या-क्या आएगा, compliance, audit, financial planning and decision making, raise capital, bid, labor contract and government supplies, रिपीट अगे, compliance, audit, financial planning and decision making, raising capital and bidding labor contract and government supply, government tender बरने के लिए, आपको आपकी balance sheet की copy तो देनी ही पढ़ेगे, so guys, आपको ना कैसे याद रखना है, pointer याद रखना है, और exam में हर एक point को थोड़ा बहुत अपने मन से elaborate कर रहे, थोड़ा B.com स्टाइल में थोड़ा चल जाए, कोई दिक्कत नहीं है, आप समझें मेरी बात, तो अभी आप अगर line to line learn करोगे, executive की तरह पॉसिबल नहीं होगा, आपको क्या करना है, pointers जो मैंने इदर bold में दिये है, ठीके ना, वो उसका भी notes बना के रख दिया summary में, आपका काम हो जाता है, समझो एरी बात, इसके बाद एग्जाम में आपको क्या करना है, रीडिंग पुरे notes के करनी है, बड़े एग्जाम में आपको अपने मन से थोड़ा elaborate करना है, और एग्जाम के एक दिन पहले, आप line to line नहीं पढ़ सकते हैं, और समभब बात है, जो तीनों मॉडिल दे रहे हैं, वो तो back to back papers देंगे, तो कहां से हैं, तो पसे pointer लिखके लेके जाना, और pointer के पुरी 100-500 pages में आपकी पुरी pointers आजानी चाहिए, और इतना ही पढ़ के जाना है, दरिया को कम करते जाना है, तो यह होगा आपका importance of financial reporting, चलो, अगर आपको मैं पूछता हूँ कि यह drawback क्या है, financial reporting के फाइदे तो देखे, बट financial reporting का drawback क्या है, क्या बोल पाओगे आप, online जंता भी बुलेंगे, आप भी बुलेंगे, ओल्टा, exact position देनी पढ़ती है, और, what are the limitation of financial reporting, what are the drawbacks of financial reporting, financial reporting के क्या negative angle है, यह मेरा आपको question, डिबल शर्म बोलती है, यह सर तीनों मॉडियूल है, तो बच के जलना है, very true, sorry, public exposure आ रहा है, public को जनकरी मिल रहे है, वो तो investor है, public को जितना exposure दोगे, अच्छा exposure दोगे, तो ज़्यादा पैसा आएगा, और, खरब exposure दोगे, तो कम आएगा, very true, but, और क्या आएगा, what are the limitations, what are the drawbacks, of, अनुराग बोलता है, इसा costly affair है, पैसे खर्च होते है, ये भी कॉम अंसर हो गए, module बेस भी कॉम अंसर देने आपके, module में बोला कि, financial reporting, post-mortem करना है, जो हो चुका है, हम दिल दे चुके सनम, आप समझे मेरी बात, तो वो post-mortem है, it is understanding what is already done, but it does not show the future, आप समझे मेरी बात, it is backward looking, and not forward looking, जो transaction हो चुका है, उसको जाक लेना, उसको बलता है, financial reporting, क्या वो future planning कर रहा है, नहीं, help कर रहा है अलग बात है, समझे रहा है, अपने, इस अ मिरर पे लिका रहता है न, गाड़ियों के मिरर पे, it's, the object is, object seen in the mirror is, something something ऐसा है, वो रेर व्यू देता है, mirror, जब गाड़ी चलाते हो, और mirror में देखके चलाते हो, तो आपको, मुझे बताओ, आगे का रास्ता देखता है, या पीछे का रास्ता देखता है, पीछे का रास्ता है, तो financial reporting is backward looking, वो गाड़ी चलाते है, समें mirror में देखना है, सामने का road नहीं दिखाता है, are you understanding my point, तो drawbacks जो है, limitation है, सबसे पहले, it is backward looking review of performance, शायद आज मैंने six मार लिया, आज मैं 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 जी दिया, बढ़ आगे का match का मुझे नहीं पता, समझ रही बार, तो it is just enjoying what we have already done, and not planning for the future, और it is looking in the rare view mirror, एक आवत है, rare view mirror, जो back, rare view mirror, और आगे बाद, it is not showing the challenges, which is there on the journey ahead, it is just showing what we have already done, and बहुत सारी चीज़े, कैसे business लाएंगे, business tactics क्या है, strategy क्या है, हम कैसे environment को लेके काम कर रहे है, हम कैसे social angle में काम कर रहे है, हम आज value कैसे create करेंगे, internal control कैसे strong कर रहे है, human rights को लेकर हम क्या कर रहे है, तो ये सब बाते financial reporting नहीं बताता है, non financial बाते नहीं बताता है, business strategy बताता है क्या, कि जैसे zometo को, अगर किसी को आउट करना है, तो जैसे नहीं नया club membership लेकर रहे है, क्या business strategy दिखती आपको, नहीं, क्या महाँ पर human rights को लेकर लट रहे है, ऐसा कुछ दिखता है, नहीं, क्या environment को लेकर कुछ कर रहे है, दिखता है क्या, तो इस नोट talking on non financial factors, financial reporting is not talking on other areas, there are many areas which is not a financial reporting is talking of, very very clear guys, तो repeating again, what are the drawbacks, first, not enough relevant information, इतनी जान कर रही नहीं है, मुझे क्या पता हो, आज कोई बंधा अगर, example out of the box, शादी के लिए जारा है, example, तो पहले एक time था क्या, परिवार और इंकम देखके decided करता है वार इंकम देखके decide होता है यह बहुत सारे मुद्हों को देखके decide होता है कल suppose example यह क्यों जोopol और लूस्ट है मैं वर्णद यह बलरो हु即ो किसको शादी करनी है दर्षन को करनी है आकी से शादी करनी है तो दर्शन जो है बोलता है देख मेरी balance sheet देख राकी बलती है तेरे facebook follower कितने है तेरे instagram follower कितने है तेरे likes कितने है other factors out of the box I am talking तो financial reporting only talk on financial angle does not talk money angle बदाता है it does not talk about हम समाच को लेकर क्या सोच रहे है it does not talk about environment को लेकर हमारी क्या planning है it does not talk about human rights को लेकर हमारी क्या planning है it does not talk about की company की business model का है profit making कहा से आ रहे है जैसे startups में shark tank में पूछते थे कि तुम यह product बना के free में बाट रहे हो बेच रहे हो बट पैसा कहा से आ रहे है what is the business model app active कर रहे है but app से पैसा कहा से आ रहे है समझ रहे है जैसे मेरे friends मुझे पूछते तुम YouTube पे बढ़ाते हो तो YouTube से income कैसे generate होती business model का है समझ रहे है मेरी बाद how you are earning or how you get money from there करे तो यह सब होता है business model यह financial reporting बताता नहीं है and this is one of the great drawback are you getting my point तो बताव क्या क्या लिख होगए क्या relevant information है बहुत सरा नहीं not enough relevant information second it is just looking in the rare view window and not looking ahead of the turbulent roads challenging roads and lot of problematic roads and third it lacks lot of information regarding business model, strategies, intangible commitments then internal controls, human rights and any other key factors clear तो यह होगे आपका limitation of financial reporting बताईए क्या क्या आएगा not enough relevant information सी financial angle दर्शन से शादी अगर कोई करने जाएगा उसने सी balance sheet बताईए balance sheet देख के शादी कर तो वो बलेंगे यह सी financial angle है non financial जादा important है तो financial angle ठीक है वो तु बता रहा है but other factors भी matter करेंगे तो this is not relevant information second it is just बुले थी के तेरी balance sheet आज तक की कुणली है आगे क्या कमाएगा हमें क्या बता तरह business plan क्या है तू आगे क्या काम करेगा तू आगे restaurant open कर रहा है घर पे बैट रहा है job कर रहा है आगे क्या करेगा यह important है तो balance sheet से अभी तक की कुणली मिल जाएगे till date it is just looking in the rare window rare view mirror and it does not provide various information बुलो which information करेड़े business model and strategies intangible and sustainability impact and performance that company value today and ability to create in the future स्रीकर बात and key aspects of corporate governance चलाने वाले लोगों का क्या सोच विचार है next internal control human rights and other key financial ratios ठेक है न बात repeat करो क्या क्या है business model and strategies intangible factors and sustainability impact and performance of the company that affects today value creation and future value creation प्रेक्ट है बात and key aspects of corporate governance प्रेक्ट है internal control and human rights and key financial ratio अब जैसे example है कल मैंने support teaching से retirement ले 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 example तो मैं क्या करूँगा मेरा plan of action रडियो होना चाहिए कोई मुझे पूचे का ठीक है तू सोच रहा है क्यों दस साल बात क्या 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 रहा है I need to think today what is my futuristic planning how will I create value in the society correct है तो company को भी चीज़े सोच नहीं बढ़ती है सिर्फ आज कमारे चल रहा है नहीं चलता है are you getting my point correct तो repeat करो क्या क्या नहीं बात होती है क्या क्या नहीं होता है financial reporting में business model and strategies intangible factors and sustainability impact and performance that affect the company's value creation today and the future then key aspects of corporate governance internal control human rights and key financial ratios आपका पूरा financial reporting हो गया खतब importance limitations components objectives meaning क्या क्या है meaning objectives components limitations and importance समझ रहा है ठीक है ना बात तो चार में से एक report कम्लेट हो गया ठीक है ना बात अब आते next is board report financial reporting non-financial reporting non-financial reporting board is a part of financial और non-financial non-financial मुझे बताओ board report का मतलब क्या होता है बदाइए प्लीस टेल में what is the meaning of board report board directors management को shareholders को कुछ बूलना चाते है board report एक बहुत बड़ा माद्यम है medium है medium है जिसके तहित वो अपनी बाते officially share orders को communicate करेंगे that is called as a board report are you understanding my point management auditor को अपनी बाते रखनी है तो कौन सा report auditor management को अपनी बाते members के सामने रखनी है तो कौन सा report अरे कोई picnic planning ने चल रही कि बहुत सारी बातों पर बात करनी है तो लिख कर देता हूं तो लिख कर दोर कुछ मुद्धों पर meeting में बात कर रहो बट लिख कर पूरा detailed discussion कर लाँ तो board report is a very big way out important means of communication about board with its stakeholders very very clear guys अचा board report को लेकर क्या कौनसे guidelines है क्या legal background है और कौनसा legal phase है बताईगा board report को लेकर कानून में कहा का reference है Companies Act के अंदर reference है CB LODR regulation में भी listed company को कुछ चीज़े board report में दालनी है और कुछ specific law अगर कोई कानून insurance companies insurance act banking regulation act के अंदर अगर रहेगा तो उनको reference देना है तो board report को लेकर reference थीन जगा पर है पहला Companies Act जो board report बनाना mandatory है Companies Act में दूसरा CB LODR regulation कुछ additional requirement बताता है कि board report में क्या होना चाहिए और तीसरा company regulated in any other law specific law शायद उस law में भी board report का reference आ सकता है very very clear guys बताइए कहा कहा पर आएगा Companies Act CB LODR regulations and companies regulated under any other law पात Companies Act mandatory for the companies to create board report सेबी LODR regulation listed companies to have additional requirements in the board report कुछ extra चीज़े board report में दालनी है and any other law में may or may not be there may be a reference are you understanding अच्छा board report consolidated balance sheet पे बनता है stand-alone balance sheet पे बनता है दोनों पे अलग अलग बनता है क्या होता है exactly board report is prepared on which document CFS or FS board report is on which document and is it for 10 years or particular year year-to-year basis पे कमेंटिंग होगे इस साल क्या हुआ आगे हम क्या करने हर साल के लिए कमेंटिंग होगे but the question is it is on stand-alone balance sheet not on consolidations सर क्यों ऐसा क्योंकि हर एक board अपने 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 company पे कमेंट करेगा ताटा जो संस है ताटा संस टाटा मोटर पे क्यों कमेंट करेगा ताटा मोटर के board ताटा मोटर पे कमेंट करेगा तो इन्होंने clear बुला है the board report shall be based on company's stand-alone financial statement and not on the consolidated financial statement very very clear guys यह आपको particular year के लिए और आपको CFS पर नहीं है यह आपको यह समझना है कि it is only stand-alone financial statement is that very very clear guys और board report में क्या होता है एक general paragraph दिया है financial information as well as non-financial this is a conservation of energy यह financial थोड़ी नहों किया dividend declaration financial समझ यही बात dividend कितना declare हम recommend कर रहे यह कुन बुलेगा board बुलेगा correct यह बात फिर अगर मैं बात कर रहा हूँ deposits को लेकर कमेंट कर रहे है financial correct future and ongoing project कुछ expansion का क्या है non-financial तो it covers financial as well as non-financial and what are the changes in management board में क्या changes है capital structure में क्या changes है profit को लेकर future planning modernization यह सारी बाते यहां पर board report में cover की जाएगे let us discuss again देखो what is the meaning of board report read करो the board report is an important means of communication by the board of directors of the company with the stakeholders repeat again the board report is important means of communication by the board of directors of the company with its stakeholder एक बहुत बड़ा communication का माद्धिय हमे बाते रखने का माद्धिय हमे board report contains financial as well as non-financial और उसके example थी तो मागे तो बढ़ने ही वाले है ठर्रे third it is regulated by companies act CBI LODR regulations and companies under any other law which is governing them it is regulated by companies act CBI LODR regulations and company regulated under any other law and it is prepared for the stand-alone financial statement rather than consolidated financial statement very very clear guys तो अब आगे बढ़ेंगे board report के contents क्या है board report क्या बताता है let us see correct है credit ratings उनकी security क्या IPF में किता बैसा दाला correct है उसके बाद में अगर में अगरो deposits को लेकर जानकरी loan guarantee को लेकर जानकरी CSR क्या किया आपने CSR की report अलग बनेगी बढ़ेंगे यहां पर एक reference तो देना पड़ेगा correct उसके बाद conservation of energy technology absorption foreign exchange earning out को कितना कमाया कितना नहीं कमाया are you understanding my point यह देखो एक सेंड डिरेक्टर रिपोर्ट दिख रहा है यह डिरेक्टर रिपोर्ट मतलब बोर्ड रिपोर्ट ही है एक तरीके से ठीक है तो डिरेक्टर रिपोर्ट में जब आप आओगे कंपनी के अंदर डिरेक्टर रिपोर्ट पहले तो फिनेंचल रिपोर्ट दिख रहे हैं आप है करें डिविदेंट क्या प्लाइन करी है अपने करें रिजर्ब में कितना दाला आपने बैसा ओके देन इफ यू सी दिस देर लॉट अप फाक्टर यूमन डिवलाप्मेंट को लेके क्या प्लाइनिंग है करें डिरेक्टर रिस्पॉंसिबिटी स्टेट्मेंट बोर्ट इवालुएशन डिरेक्टर इन कीम्पी को ने नमबर अप मीटिंग कितनी होई है रिस्क मैनेजमेंट को लेकर क्या किया आपने लोट अप तिंग्स आथ है आर यू गेटिंग मा पॉइंट CSR CSR को लेके रेफरेंस अन्वल रिटर्स को लेके रेफरेंस करें गैस गैस कंजरवेशन ओफ एनरजी टेक्नोलोजी अब्सर्प्शन डिपॉजट फ्रम पॉब्लिक यह सब आपने डालना है तो गैस हमें इधर से लर्ण करना पढ़ेगा रेंडवली हम इधर ही लर्ण करेंगे सबसे बेले if I'm talking about financial angle वाले points अपने दिखना है यह capital structure, debt structure financial angle है IPF, profit अपने ट्रांसफर किया IPF में correct बाद उसके बाद में loans, guarantees, investment financial angle है related party, financial angle आगया correct बाद foreign exchange earnings correct यह सब है फिर report, auditor report, secretal audit report फिर उन्होंने कुछ सवाल उठा है उसका जवाब देना correct बाद फिर secretal standards comply किया है CIRP कुछ चल रहा है annual returns यह आपने देखा additional disclosure under listing LODR regulations SEBI आपको additional disclosures listed companies को बोल सकता है is it very very clear guys तो सीए यह सारी बात आते है foreign exchange earning कितना incoming क्या आउट को dollars कितने है dollars कितने गए vigil mechanism whistle blowing उसको लेकर आपकी क्या तैयारी है vigil mechanism क्यों कैसे अपने चलाया है correct बात तो यह सारी बाते risk management को लेकर आपको comment करना होता है तो यह सारी बाते काली की है board report के अदर बदाएगे चलो एक ही करके company specific information general information company के बारे में specific and general capital and debt structure credit rating of securities IPF management and details of deposits चलो repeat करो companies specific information general information capital and debt structures credit rating of the instruments IPF management and deposits details of deposits यह दिखा आपने यहापे एक मिनिट deposits from public दिखर आपकोई है हाना details of deposits आपकोई है थीक है similarly if you see related party दिखर आपे correct related party auditors report secretal audit report vigil mechanism vigil mechanism risk management को लेकर तुमने क्या किया है correct particulars of loan guarantees and investments correct तो आगे दिखर यहापे और क्या आएगा CSR conservation of energy technology observation दिखर एक मिनिट auditor को लेकिए तीन चार पॉइंट बन सकते एक बनता auditors report secretarial audit report remains by the auditor correct है CSR and conservation of energy थोड़ा सा out of the box annual return देना पड़ता है vigil mechanism के बारे में commenting deposits के बारे में 8 point हो गए है चलो बता बता auditor को लेकि कितने point दे 3 कौन से 3 चलो मैं आपके साथ यहाँ पे jot down कर लेता हूँ थीक है थीक है उनसे information correct पहले आपन क्या करेंगे पहले auditor को लेकिए suppose auditors report को लेकर बात करेंगे थीक है secretarial audit report okay and remarks by auditor इसके उपर आप commenting कर हो गए है थीक है फिर CSR आएगा आएगा और conservation of energy resource वगरे में short part में लिख रहा हूँ conservation of energy CSR आएगा conservation of energy कोई दिकत इसके बाद में आपने क्या किया dividend dividend बाटना है नहीं बाटना है correct है फिर इसने क्या बाटना company specific information company what specific information and general information फिर management के बाटना है management क्या है क्या है deposits के बाटना है 10 पंटों के मजग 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 में चलो यह 10 पंट बता हो auditors report secretary audit report remarks by auditor CSR conservation of energy dividend specific information company general information management and deposits बता हो यह पिर लन करना है learning है auditors report secretary audit report remarks by auditor CSR conservation of energy dividend specific information general information management and deposits repeat again auditors report secretary audit report remarks by auditor CSR conservation of energy dividend company specific information company general information management and deposits अब और क्या point आड़ करेंगे 4-5 पंट और group में आड़ करेंगे debt equity structure आएगा correct है और क्या आएगा IEPF आएगा related party transactions आएगा loans guarantees आएगा और क्या आएगा बता ही है credit ratings vigil mechanism very true correct तो थोड़ा और 4-5 पंट आड़ करते है मज़क मज़क में correct बता ही है एक आएगा vigil mechanism correct है एक होता है कि IEPF investor education protection point correct है इसके बाद में क्या आएगा debt equity capital structure बोल देता capital structure और foreign exchange earnings and outgoes foreign exchange earnings and outgoes और क्या आएगा credit rating of securities annual returns annual returns बोचर बंच मलगे न ने बुल बुल गए annual returns self करने के न तो क्या होता आदमी कंटाला कर लेता है कोन याद रगया है और एक अदर और एक दो और एड़ आड़ दरेंगे सोचो annual return दाला दाला है security standards yes और loans guarantees दाल देता है particulars of loans guarantee and investment and compliance of standards ठीक है चलो रिपीट करेंगे यही पी लर्न करेंगे गाईस 11 से रिट करेंगे vigil mechanism IPF capital structure foreign exchange earning and how to go credit rating of security annual returns particulars of loans guarantees investments and compliance of standards repeat visual mechanism IPF capital structure foreign exchange earnings and outgoes credit rating of the instrument annual returns particulars of loans guarantees and investment and compliance of standards repeat again vigil mechanism IPF capital structure foreign exchange earning and outgoes credit rating of the instrument annual returns particulars of loans guarantees and investments and compliance of standards चलो पहले जिरीट करते है अत्रा बंडल लन करते है auditors report secretarial audit report then remarks by the auditors CSR conservation of energy dividend specific information general information management and deposits repeat करेंगे थास auditors report secretarial audit report remarks by the auditor CSR conservation of energy dividend company specific information general information management deposits vigil mechanism credit IEPF then capital structure foreign exchange earning and outgoe credit rating of the instrument 1.4 पाच को लन करते है vigil mechanism IEPF capital structure foreign exchange earning and outgoe credit rating of the instrument annual returns particulars of loans guarantees and investment and compliance of standard तो आपका board report दो report complete हो जाता है with this financial reporting complete हो गया इसके बाद में आपका non-financial में हमने board report complete किया is that very very clear अरे हाई या ना अब मैं directly आउंगा that is about integrated reporting which reporting integrated reporting integrated reporting के लिए global level पर एक संस्ता बनी है that is IIRC क्या बनी है IIRC last part of the chapter पूरा फिर मैं sustainability reporting हो CSI reporting पर आऊंगा बनी है ठीक है ना बाद तो IIRC ये global conciliation of various regulators investors companies सब ने मिलकर आकर एक संस्ता बनाई that is IIRC तो आपको IIRC पर question पूछ सकते है तो IIRC क्या है देखो यह पर read करो it is a global conciliation of all the regulators investors companies and accounting profession and NGOs सब सात में आगे income mission क्या है it want to establish integrated reporting plus यह समझना मेरी बाद यह reporting सिर्फ private sector ने private plus public sector के लिए बनाना चाहता है देखो यह पर establish integrated reporting and thinking within the mainstream of business whether it is a public or private sector तो जो IIRC integrated reporting ला रहा है is it applicable to public sector yes is it applicable to private sector yes integrated reporting होती क्या है financial non-financial सब एक जगा जाए balance sheet बनाते बनाते आपने environment का क्या किया balance sheet बनाते बनाते आपकी business strategy क्या है यह दोनो reflect हो जगे पर उसे बुलेंगे integrated reporting और integrated reporting से जैसे मैंने raw metal करी था तो मैंने society को यह add किया मैंने इतना मुनाफ़ भी add किया और इतना environment भी exploit किया और environment भी restore किया पूरा एक जगा चाहिए तो that is financial and non-financial reporting all coming at one place is called as integrated reporting is that very clear guys तो combination of financial and non-financial future everyone will not only make financial they will make both and आगे जाके आपके financial statement में non-financial आके दिखेंगे अलग-अलग नहीं report बनेगा एक ही जगा पर सब आएगा that is called as integrated reporting is that very very clear guys अरे हाई आना correct तो मुझे बताओ what is the mission correct है बताए they want to establish integrated reporting and thinking within the mainstream of the business whether it is a public and private correct है बताओ and what is mission vision correct है vision is a world in which capital and corporate bear are aligned with wider goals of financial stability and sustainability development by through the cycle of integrated reporting and thinking financial stability भी चाहिए और sustainability भी चाहिए पैसे भी चाहिए और ये पैसे long run भी चाहिए आप समझेए आज मैंने 50 कुर कमा लिए कल की कमाई का नहीं मालब मैं financially stable हूँ but मेरी sustainability का मुझे नहीं मालब दोनों ओना बहुती जरूरी है आज profit भी बनाना है financial stability भी चाहिए और आगे के generation में आपको ये pass on भी करना है torch bearership उनकी अच्छी चीज पास on करनी है और ये company चलते रहे ग्रो करते रहे that is sustainable development are you getting my point अरे हाई अना तो क्या अचीव करना चाहते है corporate behavior should be aligned with two objects which two objectives financial stability के भई financially they are strong कुछ भी आजाए covid pandemic आजाए कुछ आजाए बीमारी आजाए उनको कोई फरक नहीं पड़ता और sustainability मतलब वो company इतनी चले के आगे भी हम next generation को पास on करे by making a integrated reporting सब एंगल से सूचेंगे profit भी, समाज भी, society भी सब को लेकर चलेंगे तो ही होगा that is called as integrated reporting is that very very clear अरे yes or no तो what is the vision IIRC vision is a world in which aysad world in which capital is allocated and corporate behavior is aligned with the wider goals से financial stability चाहिए क्या है नहीं financial stability and sustainable development क्या चाहिए financial stability and sustainable Amitha बच्चे ने कुद को sustainable development मेरे था अभीशेक बच्चे ने financially stability लाई sustainability नहीं लाई फरक है के नहीं है, है ना क्या फरक है, अभिशीक बच्चें कोई फरक पढ़ते है पैसो से आज वो कुछ भी नहीं करे तो चल सकते है समझाए मेरी बात अगर मोधी जी है ठीक एक्जामपल, पॉलिटिकल डिबेट उसमें नहीं बच्चेंपल है, आज के अज वो इस डिटकल का नहीं मालू है उन्होंने पॉलिटिकल पार्टी इतनी खड़ी कर दिये कि यह पॉलिटिकल पार्टी वो नहीं भी रहे तो 10-15 साल तो राज करे तो उन्होंने क्या क्रेट किया सस्टेंबल डवलाप्में यह समझे बच्चेंपल पार्टी को इतना उठाय है कि भई उन्होंने उस पॉलिटिकल पार्टी को आगे का उस पॉलिटिकल पार्टी में ने पॉलिटिशन भी जोईन हो जाए, वो केरी पोड हो जाएंगे, यह समझे है मेरी बात तो यह बहुत ज़रूरी है, financial stability सब के बास है, सब लोग लड़ाई क्यों करते है election की लड़रे फिर भी, sustainable development, तो company ने दोनो goals रखने हैं, wider goals, what wider goals? financial stability and sustainability, the resource allocation and the behavior should be such that we need to think from both the point of view and this is possible by with the help of integrated reporting and integrated thinking हमें सभी angle को लेकर चलना चाहिए, see financial reporting से focus on 1P, profit but integrated reporting focus on profit, planet and people, सभी पर focus करते है, profit, planet and people, से profit कमार है, नहीं चलेगा, triple bottle line approach करणे बाद, से profit से stability आ जाएगी but अब sustainability नहीं ला सकते है profit के साथ environment भी देखना है human resource भी देखना है, people से अब देखना है, समाज देखना है, तो आप आगे के generation में आगे बढ़ पाइंगे तो that is what called as sustainable development, is that very clear guys तो tell me what is the vision I.I.R.C. का vision क्या है, बताएं I.I.R.C. का vision यह है कि it want a world in which ऐसी दुनिया, जापर people will allot capital and have the corporate thinking of two main object. Which two main object? Financial stability and sustainable development through with the help of integrated reporting. Very clear guys. They want adoption of integrated reporting. They want advanced corporate reporting. Reporting और बड़े. And they want to contribute for two things. Financial stability and sustainable development. क्या चाहते हो? Integrated reporting international level पर बढ़े हैं. Corporate reporting का level बढ़े. Advancement. Company reporting plus they want to contribute for two things. ये reporting के माध्यम से दो चीज़ अचीज़ करने में help करेंगे. कौन सी दो चीज़ अची़ करने में help करेंगे? Financial stability and sustainable development. समझे का अरी बाद? तो IIRC का background clear? बताओ. IIRC. What it is? Global Coal, क्या बलोगे आप? Coalation of Regulators, Investors, Companies, Standard Setters, Accounting Professions and NGO. बताओ. Global Coalation of Regulators, Companies, Investors, Standard Setters, Professions, Accounting Professions and NGO. What is the mission? क्या vision और mission? Mission कैसे अचीव करेंगे? Establish Integrated Reporting and Thinking in the Mainstream of the Business. Regular में होना चाहिए in both public and private sector. यह कैसे अचीव करेंगे अपने vision को by making Integrated Reporting as a main part of the business. In both public and private sector. And what is the vision? करेंगे? Capital Allocation, ऐसी world, ऐसी दुनिया, जापर लोगों का सोच से profit तक नहीं है. लोगों की सोच और लोगों का decision making, Capital Allocation, ऐसा बने, कि वो दो main object पर focus करें, which two main object, financial stability तो करनी करनी है, plus sustainable development, which is possible through Integrated Reporting. What is the objective of IARC? Adopt Integrated Reporting on International Basis, advance the corporate reporting, company reporting or advance हो जाए and third is contribute in the financial stability and sustainable देखो एक बर यहा. Check करो, Online जनता जनार दिन क्या बुल रही है? Are you all connected? Ding, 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 ding. Yes, wealth maximization, profit maximization and wealth maximization. Very true. FMA बढ़ते है ना? Profit is very narrow object. Correct. Wealth is more broader. सिर्फ प्रोफिट सो बनाना ही है, goodwill बनाना है, image बनाना है. लोग आगे जाके उसको trust करें. ठीक है? और ऐसी दुनिया बनाना ही है कि लोग भी खुश रहा और company भी खुश रहा है. Correct बात. So that is both the object which is possible and IRC इस पर पूरा focus कर रहा है. Online जनता आगे बढ़े हैं? चलो. तो guys, अब थोड़ा आगे बढ़ेंगे. चलेगा. अब integrated report होता क्या है? Integrated report का मतलब IRC का background बढ़ा हमें. अब IRC integrated reporting चाहती है. What is integrated reporting? आपको दोनों भी reporting मिलेगी financial as well as non-financial. At one place financial आखड़े मिलेंगे, non-financial मिलेंगे, यह बन गया integrated reporting जो बताता है कि company कैसे value creation कर रहा है? कैसे value creation कर रहा है? कैसे आगे बढ़ पा रहा है? करदे बाद. तो it is narrow approach या holistic view. holistic. Complete package एक ही document में पूरी कुंडली समझ जाएगे. Are you understanding my point? Correct बाद. एक ही जगा पर company का पूरा approach, company का पूरा view मिलेगा and obviously यह company value creation कैसे कर रहा है? short term, medium term, long run यह integrated report से समझ में आएगा. तो देखो यापर. It is a holistic representation of financial and non-financial performance. Correct बाद. and profit making लोग क्राइम करके बैसे कमा रहे है. murder करके हमा रहे है. financial stability आ रही है. बट क्या यह sustainable है? क्या परिवार long run चल पाएगा यह business में? खांदा नहीं murderers बन जाएगे लोग. बच्चे के बच्चे के बच्चे dawn बनने वाल है. समझ में हा रहा है. बट क्या यह कभी न कभी अन्त होगा परिवार का? अरे हाँ या ना? correct बाद. तो वहाँ पर क्या है? पैसा तो है बट क्या sustainability है? नहीं है. correct बाद. तो यह report ऐसा है जो बताता है कि financial भी important है और non-financial approach और it communicates how their strategy governance lead to value in the short run, medium run and the long run. बताओ यह क्या बताता है report? इट reflects your strategies, इट reflects your business, इट reflects your performance, how the company is taking decision और जिससे कंपनी क्या कर पा रहा है? value creation कर पा रहा है. क्या create कर पा रहा है? परिवार में भी होता है ना? जैसे मेरे पढदादा के पास गिंच उनके खोली थी रहने के लिए. मेरे पढदादा ने वो खोली हमारे मेरे उनके पाच बच्चों में दिया. उन पाच बच्चों ने अपने-पने पाच फ्लैट बना लिए. पिर आगे वाले जनरेशन ने पाच फ्लैट के तीन-तीन तो इसका परपस क्या है? और इसका यूजर कौन है? इन्फोमेशन कौन यूजर करते है? सब लोग. Everyone. Employees, customers, suppliers, business partners, local communities, legislators, policy makers और जो integrated reporting है यह सभी private sector ने भी बनाना चाहिए, public sector ने भी बनाना चाहिए और non-profit making organization ने भी बनाना चाहिए. It is helpful for everyone. Are you understanding my point? Integrated report होता क्या है? It provides holistic representation of financial and non-financial performance. क्या प्रवाइट करता है? Holistic representation of financial and non-financial performance which shows how you create value in the short run, medium run and in the long run. How you create value in the short run, medium run in the long run. Wealth maximization. कैसे की अपने? क्याट बाद. And what is the main purpose of this report of this report is to provide how you created value in the organization. Who are the user of this report? Everyone. Who all? Employees, customers, suppliers, business partners, local communities, legislators, regulators, and policy makers. Are you understanding my point? Anurag Puchhasaar, integrated format होता है क्या अभी तक नहीं आया है? ठीक है ना बाद? But, कुछ-कुछ countries में है है. उसके बाद में, Who all will make this integrated report? We want everyone. India level की नहीं बात करो, world level पर. Whether it is a public sector, private sector, और NGO. क्याट बाद? ये clear-cut बात है. आपने ये clear-cut इनको use करना चाहिए. अब who are the key stakeholder? इनने अलग से model में paragraph दिया है. Now, who will use this? Organization, खुद integrated reporting से उनको समझेगा कि उन्होंने कैसे value create किया? How they were able to create a value? क्या अच्छा गया? उनसी चीज अच्छी चीज थी जैसे example है. मेरी balance sheets अब को मेरे financial समझेगा. But मैं ऐसे इनसान कैसा हूँ? मैं समाज के लिए क्या कर रहा हूँ? ये मेरे other factors बताएगा. But ये सारी चीज balance sheet में आजाए. कि as a मही रगरवाल how is doing financially? How is doing from society perspective? How is doing from planet perspective? आज वो क्या कर रहा है? तो ये एक जगा आजाए. तो आपको थोड़ा और आसान होगा मुझे समझने के लिए. समझाए मेरी बार. और आपको मेरे बारे में decision making करना है. वो आसान हो जाएगा. Are you understanding my point? तो ये मुझे खुद को समझेगा कि मैं क्या कर रहा हूँ? दूसरा जो मुझे में invest करना चारा है. वो लोग को समझेगा. और समाज को मैं एक picture दे पाऊँगा कि what exactly मही और अगरवाल लेज़? समझे रिवाद? तो who are the key stakeholders in integrated reporting? तीन. organization, investors and societies. बतावा, कौन कोन आएगा? organization, investors and societies. रिट करो. organization, investors and other key stakeholders such as customers, employees, regulators and societies. ये interested है आपके integrated reporting. ये question है तो आपको ऐसे लिखना है? उपर बहुत generalized लिखना है. बड़ यहाँ पर उन्हें एक separate paragraph दी है कि please write down the various key stakeholders relating to integrated reporting. तो आपको ये चीज़ आराम से समझा के लिखना है. Is that very clear? repeat अगे है. मुझे बताओ. IIRC International Integrated Reporting Council ये किसने बना है? Global Coalition of Regulators, Investors, Companies, Standard Setters, Accounting Profession, NGOs. इंका मिशन क्या है? ये क्या जब विजन क्या है? क्या बनना चाते है? वो ऐसा वर्ल्ड बनाना चाते है जहां पर लोग capital ऐसा lot करें क्योंकि पास financial stability भी रहे और sustainability भी रहे. और वो क्या करना चाते है? ये सब संभव है through integrated reporting. तो ये कैसे कर पाएंगे mission? They want to establish integrated reporting and within the mainstream of the business from public as well as private sector. और ये IRC का में उद्धेश का है. They want people to adopt integrated reporting internationally. They want to advance the corporate reporting. and they want to contribute towards financial stability and sustainability. सार है क्यों वर्ट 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 है ना ये बारवर बुलतो हुए आएगा. जम रहा है? पक्का? कुछ यादा रहा है चीजे पड़ी भी? थोड़ा थोड़ा जो पड़ा हुआ है जोड़ा हैं वो गलिया. गैप हो चुका है. करेक्ट बात? फिर भी, what is integrated reporting? इस holistic representation of financial and non-financial performance of an organization. सिर्फ फनेंशल नहीं चीजए हैं नॉन फनेंशल में भी important है. दर्शन ऐसा बंदा कैसा है? सोच कैसी है? उसके society के प्रती क्या विचार है? विमर्ष है. अन्वार्मेंट को लेकर, बदलब अन्वार्मेंट को लेकर क्या कर रहा है? ठीकर नहीं बात? यह सारी चीज़ें बहुत महत्व हैं. उसके बात मैं, मुझे बताओ कि यहां पर, what is the main purpose? How the company is able to create value over a period of time? Who are the users of the report? Employees, customers, suppliers, business partners, local communities, legislators, regulators, policy makers. Everyone needs to follow the integrated reporting. Are you getting my point? Correct guys, who are the key stakeholders? जिसका integrated reporting से लीना दिना है, organization themselves, उनको पता चलेगा, कुनसी चीज़ करने से आमें क्या value create हुआ? Correct बात, दूसरा, investors and other stakeholders, उनको decision making easy होगा, and society, society will come to know कि, कुनसा company कितना, समाज को लेकर serious है. अब integrated reporting बनाते है समय, कुछ guidelines IIRC ने दिये है, कुछ guidelines IIRC ने दिये है, यह आपको बताने हैं. चलो, online जनता comment करेंगे, क्या guidelines follow करने है, और face to face में जो बैठे हैं वो भी बताएंगे. Mandatory in the form of BRSR, बताता हूँ, इंडिया लेवल पर क्या है वो बताता हूँ. Yes, I want to ask, क्या guidelines बोला है, integrated reporting करते हैं समय? Yes, very true. पहली बात, strategic focus, future orientation. क्या कि हम, आप क्या करने जा रहे हैं, और उसका क्या future में जाएंगे, impact है. दूसरा, connectivity of information, के आप जो बोल रहे हो, interconnected, पहले अलग बात, पहले environment पे बीचे, people पे बात करें, people बात करें, environment पे आके profit पे आगें, ऐसा नहीं, proper connectivity of information होनी चे, stakeholder relationship, में शुट बी देर, मतलब, उनके point of view से, उसके बाद, maternity, main, main, facts, cover हो नीचे, concise, to the point, ऐसे writing नहीं करना, मैं घर से निकला था, मैंने देखा, garbage पड़ा हुआ है, तो इस मेरी company नहीं सोचा कि, हमारे नाम का rapper नीचे गिरा था, तो हमें अच्छा नहीं लगा, environment, to the point, conciseness, reliable, मतलब, statistics, करेक्ट देना है, पूरा देना है, and, consistent and comparability, कि आप जो report कर रहे हो, every year वो करो, और, comparable रहे, पिछले year से इस साल, company to company, comparable रहे, reporting करते समय, आपका future orientation देखना चाहिए, balance sheet तो पिछला दिखा ही रहे न, तो इंटीगरेटी रिपोर्टिंग, future orientation बेस होना चाहिए, कि आगे company किस दिशा में जा रहे, second, connectivity of the information, जैसे, अब यहाँ देखो, अब यह देखो, एक सेकेंड, यह आपने annual report ओपन किया था, management, discussion, analysis पर हम आता है, उसमें देखो, कितनी connectivity दिखेगे हैं, यह करे आपको, inputs, inputs, business में हमने क्या लाया, financial capital क्या लाया, human capital क्या लाया, यह देखो, यहां से दिख रहा है, तो हमने social relationship, nature capital कैसे create, सब interlinked chart बनाएगे, आप समझेंगें मेरी बात, अगर human capital अच्छा आएगा, तो intellectual capital अच्छा आएगा, लोग अच्छा हैंगे, तो यह पूरा interlink, how to create value creation process, अब यह आपको डाइगराम समझें में टाइम लगेगा, बट आपको प्राइमा आफिस समझ रहा है, कि कुछ तो value creation का chart है, तो connectivity of information दिख रही हैं कि नहीं दिख रही हैं, हाना, 100% दिख रहा हैं यहां से, समझ रही बात, तो इन्होंने पूरी information दिए है, और उसको अच्छे से value creation model, यह पूरा उन्होंने नीचे समझाया है, customer management से लेकर हर चीज, यह देख आप है, value creation model, ओके, तो आपके, इसमें connectivity of information होनी चाहिए, आपके इसमें future orientation होना चाहिए, आपका stakeholder relationship, हर एक के point of view से कुछ ना कुछ होनी चाहिए, material चीज होनी चाहिए, जो main facts है, उसके बाद, concise होना चाहिए, to the point होना चाहिए, रामायन ने लिखनी है, बहुत direct point, reliable होना चाहिए, correct information, and consistently and comparable information होना चाहिए, आप जो report बनाओगे, every year to year आप कुद compare कर पाए, the integrated report है, बताएए क्या क्या हैगा, strategic focus, future oriented, connectivity of information, stakeholder relationship, materiality, conciseness, reliability and completeness, consistency and comparability, repeat again, strategy focus, future oriented, connectivity of information, stakeholder relationship, materiality, conciseness, reliability and completeness, consistency and comparability, very very clear guys, बताओ फिर से, strategic focus and future oriented, connectivity of the information, stakeholder relationship, materiality, conciseness, reliability and completeness, and consistency and comparability, अब report के elements, report के contents क्या होने जे, report के अंदर क्या-क्या बाते होनी जे, report बनाते समय क्या बात ध्यान में रखनी है, that is guidelines, principles, guiding principles, और report में क्या होना चाहिए, ये हम बात करने चाहिए, what are the elements, दिखो एक तो सबसे पहले है, company के बारे में और company के environment के बारे में, कि external element में कोने government है, ये वो है, competitor है, दूसरा company के चलाने वाले लोगों के बारे में, governance, फिर company का business model क्या है, company क्या बना के क्या बेचता है, profit जैसे example है, automobile जो showroom चलाते है, इंका car बेचने पर मुनाफ़ा नहीं होता है, ये आपको मानने में है, इंका main मुनाफ़ा है servicing, तो वो बलेंगे, हम car तो बेच रहे, बट car से हमें service का customer मिल रहा है, तो this is a business model, are you getting my point, correct है बात, उसके बात, हमारे industry के क्या risk, और हमारे क्या opportunities है, हम क्या खत्रे बेचता है, आपको long term सोचने हैं, तो risk का सोचने ही पड़ेगा, risk को ignore करोगे, तो खतम हो जाओ गए है, correct बात, फिर company का क्या strategy और company किदर क्या कर रहा है, और company का outlook क्या है, how company उसको आगे जाकर, कैसे नजरिया क्या है company का, और basis of preparation, बनाते है समय, matters to be included, and last, ठीक है नबात, यह just mix हो है point, I'll just rectify यह, one minute, एक minute, देखो फिर भी एक बार, overview and external environment, यह समझा, company के बारे में, और company के external environment के बारे में, एक second, I'll just open, आपको जोड़ इसी जाएगा फिर, elements, इदे कर आपको है, organization, overview and external environment, what does the organization do, and where it exists, किदर किदर, यूएस में हैं, इंडिया में हैं, किदर किदर, कुण से market में face कर रहा है, governance, how does organization govern structure, कैसे वो कर पार है, third, business model, कैसे profit पार है, क्या-क्या risk and opportunities है, फिर strategy क्या है, and resource allocation क्या है, outlook क्या है, challenges, क्या-क्या problems face, chances है, uncertainty क्या है, company क्या problem face कर सकता है, and basis of presentation, कि how much matter quantified, how does matter to be integrated, depends upon many other factors, कि ये बनाते समय, बहुत सारे मुद्दों के उपर, आपका content भी depend करता है, तो बताई है, क्या-क्या रहेगा, what are things are there, first is, organization, overview and the external, what does we do, what we do and, where we are, where we exist, second, governance, how we creating value, what is the structure, कौन-कौन involved है, third, business model, what does the organization, business model is, कैसे profit आथा है, what are the various risks and, opportunities, correct है बाद, which will affect our ability to make profit, in the short term as well as, long run, correct है बाद, उसके बाद, strategy and, resource allocation, के where does organization want to go, and how does it, intent to be there, कैसे अचीव कर पाएंगे, and outlook, कि हमारे, क्या-क्या problems होने की, संभावना है, strategy में, क्या-क्या गर्बड होने की, chances है, and basis of, presentation, कि it depends upon, a lot of content, and any other matters, to be integrated, वो बादेड करते हैं, organization पर, तो बताएंगे क्या क्या आएगा, elements, organization, overview and, external environment, governance, business model, risk and opportunities, strategy and, resource allocation and, outlook, अब, IIRC ने, six capital disclosure देने के लिए, mandatory बोला है, integrated report में, पहला है, financial capital, मतलब, debt equity, कितना fund है, क्या है, second is, manufactured capital, मतलब, infrastructure क्या आप के बास, correct है बास, third is, intellectual property, capital, patent copyright, आपके नाम पर क्या है, आप कितने expenditure कर रहे है, R&D कितना कर रहे है, फिर human capital, कितने caliber human resource है आपके बास, experience कितने लोग है, social capital, मतलब, आप well-being क्या कर रहे है, labor force के लिए, and natural capital, मतलब, water, air को लेकर, आप company, इसको कैसे tackle कर रहे है, carbon emission, water consumption, ऐसे six, अलग-अलग capital disclosures, आपके इसमें दिये वे, देखो यहाँ पर भी दिया था, part of it, part of the report content ही है, उसमें वो 6, generalized content है, यह specific है, और दिखाद, तो यह देखो, financial capital, source of fund, available to the company, human capital, skills, competencies, caliber, intellectual capital, हमारे बास कितना, domain knowledge है, among the employees customers, natural capital, renewal and non-renewal, environmental sources, and manufactured capital, मतलब physical infrastructure, इसको लेकर, इंको disclosures देना है, बदाए कोण से 6 capital है, financial capital, हमारे बास investments कहां से है, second is, manufactured capital, मतलब infrastructure, machines, go-downs, intellectual capital, domain knowledge, expertise, human capital, मतलब caliber, sufficient staff, good people, social capital, मतलब हमारा goodwill, among employees, customers, हम कितना present है, and last is, natural capital, हमारे पास resources क्या है, environmental resources क्या है, clean है, नहीं है, renewable energy है, नहीं है, solar energy है, नहीं है, हम कितना उसको यह कर पा रहे है, बदाए यह 6 capital, पहलाएगा, हनुराब कुछ नहीं है, human capital कैसे disclose होगा, देखो यहाँ पे लिखाएगा, एक सिकंड, I'll just try to give you, blue है नहीं, देखो, human capital, क्या आपने कितने employees है, क्या आपकी ताकत है यह कमनी, अगर मेरे पाद कोई भी project के लिए 10 लंग employees, और इसके दोई employees, क्या मेरी ताकत इससे कभी भी जाद है, क्या कोई भी project को मैं उठा सकता हूँ, तो देखो, blue color है ना, तो blue color में ने disclose किया, 24,179 net addition of employees, इतने लोग higher करनी की मेरी ताकत, उसके बाद, 12.1 attrition, मतला हमने retain किया, जो job छोड़ के जा रहे थे something देख, 4.7 million learning days, हमने उतना train किया, हमने training पे खर्चा किया, and 335K thousand, associate train in digital platform, and train in agile platform, जो भी हुंका रहेगा अलग-अलग, तो हमने training पे खर्चा किया, लोग higher किया, हमने attrition rate रोका, जो leave करके जा रहे है, तो क्या ही हमारी ताकत बनती है, यह लोगों से कम नहीं जलती है, लोगों और पैसों से जलती है, अमनी अकेला काम नहीं कर पाएगा, तो यह कॉन सा capital हो गया, human capital, which capital, human capital, very very clear guys, repeat को, which six capitals आदे है, financial, manufactured, intellectual, human, social, तो यहाँ पर green color पर आते हैं, कितना revenue generate करनी की ताकत हैं हमारे पास, 1,56,949 crore revenue, और जो हमारी लगबग, 10.6, हमारे 5 years से revenue CAGR, growth in the revenue, 10 तक्के से revenue grow हो रहा है हमारा, correct every year, operational margin, profit margin, gross margin, EBIT, 24.6%, ठीक है, cash कितना generate कि हमने है, 44,311 cash or cash, equivalent, and 100.1% operating cash flow net, to net income ratio, 70 रुट बातनी की ताकत है, और 98.6% shareholder payout to net income ratio, वो technical words है, ठीक है न पाई, तो यह कौन सा हो गया, उसका outcome, उसका पूरा study दिया है इन्होंने, तेको patents, कितने patents है हमारे पास, 5,216 patents are applied, how many patents we have received, 1341 patents granted, 55 active partnership, and 43 active research partners, इस दिएर बात, and 360 innovators nurture till date, इतने innovators को हमने पैदा किया है, maintain किया है, समझा रहा है मेरी बात, तो यह हमारे intellectual हो गया, यह देको, red वाला, social and relation, customer base, increasing customer, dollar 100 million plus clients, जो 100 million plus का client, वैसे 5 clients है हमारे पास, थेकर बात, increase in this, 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 as a brand valuation, दिख रहे है है, यह आगे आपको social capital, इसके बाद में, natural capital को लेकर, आम बात करेंगे, 11.8 reduction in carbon footprint, carbon emission कम किया हमने, गरेक्ट बात, 9% reduction है fresh water, नया पानी खीच के लाना, वो ही पानी को यूज करना, तो fresh water consumption हमने, 11.9% से decrease किया है, and 1.65 power utilization, अचीव एकरोस 22 data center, ठीक है न बात, and last is what, manufacture का, infrastructure, IT company का infrastructure क्या है, workspace, हजार वर्क्सपेस एड किया हमने, 2 पेस पोर्ट लॉंच किया है, और 30 innovation labs एड है करें, infrastructure है, very clear का इस, तो यह होगे आपका, what are the various capital disclosures, अब integrated reporting के फाइदे का है, what are the benefits of integrated reporting, पहला benefit decision making, और सुधार के चलेंगा, क्योंकि financial capital लान ने गए, तो intellectual पे क्या हो रहा है, human resource पे क्या हो रहा है, पूरा correlated है, तो side decision making होगा, फिर यह reputation क्रेट कर रहा है, इतना detail reporting दे रहा है, एक company से financial आकड़े बदा रहा है, एक company पूरी strategy बदा रही है, correct, उसके और more efficient reporting, obviously integrated report, more better than financial reporting, employment engagement उनको भी समझेगा, और यह company अमरे ले इतना कुछ कर रही है, and improved gross margin, profit बदाने में help भी कर सकता है, देखो, क्या-क्या फाइद है, more better decision, more goodwill, more margin, then employee engagement will increase, and more better way of reporting it is, बुलो-बुलो, improved decision making, improved reputation and, stakeholder relationship, more efficient reporting, employee engagement, and improved gross margin, बुलो-बुलो-बुलो, improved decision making, improved reputation and, stakeholder relationship, more efficient reporting, more employee engagement, and improved gross margin, कोई दिखाता, इसको थोड़ा elaborate तो करना पड़ेगा, यह तो पंटर होगा है, आप थोड़ा सा लिख पाऊगे, ऐसा कुछ भी नहीं है, देखो, मैं आपको दिखा देता हूँ, तो आपको थोड़ा idea रहेगा, see, management team have found, the integrity provide greater insight into factors, driving business, करेटे, तो enable strategy, decision making अच्छा होगा, और आमें थोड़ा greater information, greater insight मिलेगा, ठीक है, improved reputation, enables investor to assess short term, long term impact, and this, अगर आप अच्छा करने जा रहे है, देखो, कि हम लोग इतने patent apply करने जा रहे है, यह information दिया, तो क्या यह goodwill create होगा, yes, correct अबाज, more efficient type of reporting it is, which provides both financial as well as non-financial, employee engagement will increase, employee feel motivated and supportive towards the task and responsibilities, क्योंकि human capital का असर क्या हो रहा है, यह आपने आगे दीखेगा, correct, and improved gross margin, which is financial benefit, integrity reporting, financial planning में भी help करता है, जो आपका financial benefit है, और आपका overall profit भी increase, होगा, very clear guys, बताओ, क्या क्या benefits है, improved decision making, improved reputation and stakeholder relationship, more efficient form of reporting, employee engagement is there, because they are motivated to be, and next is improved gross margin, clear क्या है, अब, India level पर integrated reporting की क्या खानी, अगर आपको question पुछते है, integrated reporting by listed companies in India, सबसे पहले, LODR regulation में इसका reference है, LODR regulation ने एक report लाया था, BRR, business responsibility reporting, जो पहले, top final companies को करना था, ये एक type का integrated reporting है, ये type का, इतना develop नहीं, integrity reporting, बट काफी develop है, तो BRR, business responsibility reporting, ये आपको मिल जाए गया है, ये को business responsibility reporting, under CB regulation 34, ये जो reporting है, इसको integrated reporting के तरह ही treat, किया गया है, समझा रहा है मेरी बात, ये देखो है आपके, हाँ, रिप्लेस कर रहा है, तो वो लिखा है मैंने, कि पहले, फिर amendment आया, 26 December 2019 में, 500 का 1000 companies कर दिया, फिर amendment आया, 5 में 2021, अब BRR को replace कर के कर दिया, BRSR, business responsibility and sustainability reporting, पहले BRR का focus सिर्फ ESG पर था, या 3 piece पर था, अब BRSR का focus, ESG पर भी है और sustainability पर भी, तो इन्हों sustainability आड करके, report का नाम कर दिया, BRSR, business responsibility and sustainability reporting, तो पहले क्या लाया, सेबी ने LODR regulation के अंदर, 34-2F regulation, पहले 500 companies को कोन से report बनानी है, BRR है, फिर वो number increase करके 1000 किया, फिर 2021 में amendment लाया, report अप्ग्रेड किया, अब report का नाम है BRSR, BRR का full form क्या है, business responsibility reporting, और BRSR का full form क्या है, business responsibility and sustainability reporting, are you understanding my point, और यही वो capital disclosures है, यह six disclosures, इंडिया में अभी भी इसके अंदर, यह financial capital, यह capital सब follow करना है, और SEBI ने पहले voluntary रखा था, बाद में इसे compulsory किया, यह report भले board report के साथ दे दो, management discussion के साथ दे दो, यह separate report दो, कोई दिक्कत नहीं है, बढ़ आपको disclosure तो देना ही पड़ेगा, इट में भी separate, और इट में भी a part of management discussion and analysis, उसके अंदर दिया तो भी चलेगा, बट अगर ऐसी कोई जानकारी आपने और कई दिये, और integrated report में भी दे रहे हूं, duplication avoid करना है, cross reference देना है, duplication avoid करके क्या करना है, cross reference देना है, और green initiative को ध्यान में रखते हुए, आप यह report website पर available करा दोगे, तो print करनी की ज़रूरत नहीं पड़ेगे, इधर आप environment बचानी की बात कर रहे हैं, और print करकरके environment के बात कर रहे हैं, sustainability का मतलब के environment बचा और future के लिए, करण बात, और इधर आप क्या कर रहे हो, sustainability के बात करनी के लिए, print करके देरे लोगों को, तो green initiative के फॉर्म में, you can place the report on the website, और इसके लिए, ये report बनाने के guidelines, किसने provide किया है, IIRC, International Integrated Reporting Council, IIRC, International Integrated Reporting Council, ये guidelines दे रहा है, ये इंडिया में follow किया जाएगा, तो इंडिया में पहले क्या था, BRR, पिर BRR कितने लोग के था, फाइंड गपने से, अब वालिश करके क्या हो गया, BRSR, बट पहले फाइंड का क्या किया, वन ताहुज़, उसके बद क्या किया, BRSR, BRSR का focus क्या है, ESG प्लस sustainability, और BRR का focus क्या है, ESG, पिर्ट बाद, उसके बाद, क्या हम IRC की guidance फॉलो कर रहे है, YES, क्या six capital disclosure करना पड़ेगा, YES, कौन से six capital, financial capital, human capital, intellectual capital, क्या बाद, social and, natural capital, एक्सेक्टर, पाच्चे capital लाग है, ये disclosure भी इंडिया में करना है, हमने देखा अलड़ी, disclosures, तो ये आपका हो गया, about the integrated reporting by listed companies in India, कोई दिकर, पक्का, 100%, ठीक है रपाद, तो इसमें अभी, थोड़ा content बचा है, कल half NR की revision है, पूरा complete हो के नया chapter चाले हो जाएगा, कल के content में क्या होगा, sustainability reporting का पाट आएगा, ठीक है, CSR की reporting का पाट आएगा, और तीनो report का comparison है, financial reporting, integrated reporting, sustainability reporting, ये दो-तीन चीज़ बची है, जो कल के half NR में complete करके, immediately internal control का revision हम start कर सकते, या एक आदा और एक chapter का, are you getting my point? correct, तो compliance कोशिश करके, कल या फरस्व तक, पूरा complete कर देंगे, ठीक है न बाद? तो we are stopping here, online जंता कुछ पूशना चाहरी है, तो बदाएगे है, चलेगा, ओके, thanks a lot guys, so we'll meet tomorrow for the revision, जैहन, bye bye take care, thanks a lot, yes guys, warm welcome and a very good morning, this is lecture number 2 for your revisions, और मैंने आपको ये revision series में promise किया है, कि part B, C, D, मैं पहले आपको बहुत अच्छे से cover up करा कि दूँगा, पिछले लेक्चर में आपने रिपोर्टिंग स्टार्ट किया था, रिपोर्टिंग में कुछ पार्ट बचा है, और आज हम इंटर्ल कंट्रोल का रिविजिन भी ले लेंगे, रिपोर्टिंग में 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 आपडिक देस्केसिंग, श donaas केहपो si statist сигज जा बहुत सारी proyects 2 गार, आपड, तो यंग जेर, आपड धान इंग, अपड में आपTr broad. इदक कीजिए क्या समझनाज आफेस्टेम्न धार,चेटम्न निक कान थी चालल बार, तो it's a process which producing a statement and disclose the financial status of to the management, communicate to the investor and the government. Very very clear guys, अपने अपने बहुत प्रोसेस है, timely audit होता है, quarterly balance sheet बनती है, yearly बनती है, audit होता है, फिर board अप्रूफ करता है, audit committee अप्रूफ करता है, फिर journal meeting में जाता है, उस पर debate discussion होता है, तो एक लंबा प्रोसेस है, ठीक है नबाज, अब इस प्रोसेस का क्या use है, it helps in decision making, correct, management को decision making, कि अपने कितना profit कमाया, loss कितना किया, कौन सी चीज फादी में रही, कौन सी चीज नुकसान में रही, तो decision making आसान हो जाता है, very very clear, और दूसरी बात है, यह एक financial information प्रोवाइड करता है to various stakeholders, तो guys, क्या-क्या financial statement में होता है, balance sheet, profit and loss account, cash flow statement, changes in equity, notes to accounts, quarterly and annual report, prospectus, management discussion and analysis, यह सब financial statement का पाट है, correct, what is the objective, क्यों बनाते हैं, because it provides valuable information, it provides information to various stakeholders, like management, investors, promoters, stakeholders, shareholders, everyone, auditor, plus it provides information about claim of the economic resources of our, क्या-क्या asset है हमारे, claim over the resource, किस-किस का दावा है, debtors, loans, किस-किस को, पैसे लेने का अधिकार है, यह मालूम पढ़ जाएगा, correct बात, अब दिए एक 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 जाएगा, एक एक फार वे रिलेटिफ का एक बंदे का डेथ हुआ, डेथ होने पर फैमिली को कुछ पता ही नहीं कि किस से पैसे ले और किसको दिये, डॉक्यमेंटर ही नहीं था, तो कितना प्रोग्लम आता है, तो उसने पैसे का रखे है, इंवेस्ट का का की, और किस-किस से कितनी उधारी ले हैं, we don't come to know, बट अगर वो प्रॉपर बैलेंशीट बना दिता, तो बाते क्लिर हो जाती ही ना, कि उसके पैसे किदर किदर इंवेस्टेड है, और वो पैसे उसने किस-किस से उधारी ले रखी है, तो तो इस, economic resources of the organization, claim over the economic resources, then changes in the economic resources, and claim over the economic resources में, जो-जो changes हो रहा है, वो समझेगा, and plus, how the organization is procuring money, and using it, कहां से पैसा ला रहे हैं, और कहां लगा रहे हैं, यह हमें समझ में आएगा, very clear guys, तो यह objective पढ़ा, इसके बाद में importance, क्या फाइदा है, financial reporting का, सबसे बेड़ा, आपका एक duty है, compliance है, by law को बनाना ही है, तो आपने compliance पूरा कर दिया, दूसरी बाद, audit भी करना है, एक होता record बनाना, एक होता record, audit करना, record बनेगा, तो audit होगा, तो audit कम्प्लीट हो जाएगा, उसके बाद, decision making, financial planning में होगा, company का statistics रहेंगे, कि turnover कितना बढ़ रहा है, कितना घट रहा है, यह statistics रहेगा, decision making कर पाएंगे, third is, they are able to raise the money, मैं आपको बुला, Amitah Bachchan भी bank गए, तो Amitah Bachchan को शकल देखके पैसा नहीं देंगे, documents देखके पैसा देंगे, one of the very important document is, financial reporting, जिसके basis पर पैसा देंगे, जिसके basis पर पैसा देंगे, जिसके basis पर पैसा देंगे, and then, government contracts, tenders में, आपको one of the your financial document, आपको टेंडर में participate करने नहीं देंगे, जैसे मैं आपको एक्जाम्पल दिया, कि कल एक builder है, builder को हम project देना चाहरे है, कि construction करके दो, ठीक है, तो builder को हम पूरा हमारा जमीन देना चाहरे है, तो builder से tender बुलवाए कि कौन कितना देगा, कौन कितने बनाएगा, तो सामने वाला बना सकता है नहीं बना सकता है, उसकी liquidity है या नहीं है, builder viable है या नहीं है, यह check कहां से होगा, उसके balance sheet and records, are you understanding my point, तो यह सब इसके फाइद है, compliance, बहुत बड़ा compliance है, audit complete होगा, उसके बाद financial decision making में एल्प करेगा, are you getting my point, सब से पहले, हाँ, yes, online जन्ता, सब से पहले मैं कल का एक बार go through कर रहा हूँ, okay, and then we'll coming with the further parts, okay, तो financial reporting के drawbacks है, फटा फट बता रहा हूँ मैं, जो पिछले lecture 1 में होगा है, drawbacks में, सब से पहले drawback है यह है, कि it is backward looking, जो हो चुका है, it does not talk about the future, correct बात, it is what, rare view, that is rare mirror view, जाँ पर अप पिछले transaction को देख रहे हो, और सामने जो challenges है, सामने जो problems है, futuristic problems क्या है, वो उस पर बात नहीं करता है, plus मैंने आपको जैसे बुला, सब दर्शन को शादी करनी है, सिर्फ दर्शन की balance sheet देख के शादी होगी, या other factors को देख कर भी शादी होगी, सिर्फ balance sheet दिखा देख को मेरे पास इतने property है, बंगला गड़ी तुमआरे पास क्या है, सिर्फ financial position ने एक के शादी नहीं होती है, तो वैसे business की भी शादी जो होती है, बंगला इंवेस्टर मेरी तुदी बिसनस, मलब इंवेस्ट इंवेस्ट इंट बिसनस, देख की उनकी strategies क्या है, उनकी ESG commitment क्या है, आज उनके बास controls कितने स्ट्रॉंग है, वैल्यू इलेशन कर पारे के नहीं, यूमन राइच लड़े के लड़े, ये सारी बाते बैलन शितनी ही बताता है, ये सारी बाते डिस्क्लोज नहीं हुरी है, इस वन अफ दी ड्रॉबड्स, वेरी बेरी क्लिर गाइज, उसके बाद में, वाट इस बोर रेपोर्ट, financial reporting पूरा कम्प्रीट वा, board report is a very important means of communication by the board to the stakeholders or shareholders, तो directors को अपनी बाते रखनी है, अपने suggestions, ideas, plans, सारी बाते रखनी है, तो उनको ये क्या करना है, board report के मात्यम से अपनी बाते रखनी है, जैसे auditor अपनी बाते audit report के तहत रखेगा, तो ऐसी directors रखनी बाते रखनी बाते board report के तहत रखेगा, और अपने बात कप्टेंट बात कुछ होते, capital structure, future project, ongoing project, क्या चल रहा है, future plans किया है, ये सारी बाते रहती है, board report को ले कर लेगल बैगराउंड के बाते रखनी है, सब से बेले निज़ कमपनी रखनी है, दुस्टा से भी LODR regulation में listed companies को कुछ additional disclosures बोले हुए next is also अगर कोई वो industry specific law है तो वो law के अंदर भी board report को लेकर कुछ additional disclosures रह सकता है और board report consolidated consolidated financial statement पर prepared नहीं होता है हर एक company हर एक बोर्ड अपने-पने balance sheet पर बात करेगा तो ये prepare होता है stand-alone financial statement very very clear अब board report के content के है यह हमने कल learn करे थे 18-20 बैटके learn करे थे एक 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 लिखी लिखी दी specific information, general information यह आदा रहा है vigil mechanism correct है auditors auditor report, secretal audit report auditor's remark, correct है conservation of energy, dividend declaration, correct है IPF, बहुत सारे points हमने कल पढ़े थे, learn भी करे, lecture के दोरा नहीं, correct है बात, तो board report के content complete है, इसके बाद में मैंने आपको directly start कर वाय था about integrated reporting integrated reporting से पहले international council, that is international integrated reporting council पर मैंने आपको background बता है, IIRC international integrated reporting council को लेकर आपकी थी, यह council क्या है it is a global conciliation or correlation, correct बात, जब सात में आजाते हैं, all the regulators, regulators, investors, companies, standard setters, accounting professions and NGOs, यह सारे लोग मिलकर क्या बनाए देंगे? IIRC क्या बन जाएगा? IIRC इस IIRC का vision क्या है? वो ऐसा global market world बनाना चाहता है जहां पर लोगों का capital investment और corporates का जो बीएवेर है इस बीएवेर शुद भी, not only financial stability, financial stability तो चाहिए चाहिए, चाहिए, बट sustainability चाहिए, क्या चाहिए? sustainability, कि आज हम stable है, पैसे से, कल का भी तो सोचना है बोलता है ना कि the ant safe for the rainy days ये कावद है, क्या है ये कावद? rainy days में आज भार ने निकल सकता है मर जाएंगे, तो वो रिनी days के लिए जाकर पहले ही सेफ करते है, वो आगे आज भाइका भी सोचते है, खाना आज खाके खतम नहीं करते है कुछ खाना फ्यूचर के लिए भी बाजू में रखते है, कंपनीज ने सिफ आज अज फिनैंशल स्टेबिटी नी रखते है अमिता बच्चन में आपको एग्जाम्पल दिया था के वाज 10 और 15 साल भी काम करेंगे subject to his health, touchwood all should be good but Abhishek Bachchan, sustainability is not there, even though financial stability is there, corporate should work in that manner, they want financial stability के बंद भी करें तो कोई फरग नी बड़े और बंद करना क्यो है ये अच्छी कंपनी आगे generation को पासान गोरो ना तो that is sustainability that is sustainability think for the future generation, work for the future generation, think for the future generation work for the future generation, keep on going, just like if I have a corporate bank who made it, okay not the problem, I have seen a GS Mahanagar Bank, Gulab Rao Shilke Mahanagar Bank, Corporate Bank Maharashtra Ghyanth, I do not know about it, I do not know about it, I do not know about it, they have made a bank, he left it, GS who is the founder member, but today they have been working with them in the organization, today 500 people are working with them no difference between them, but ideally organization they have made a bank that will run and will create employment so that is sustainability so here integrated reporting believe not only on financial stability, but also on sustainability and therefore it can be possible through integrated reporting what is integrated reporting? financial information as well as non-financial information financial information as well as if both will come from one place then it will be integrated reporting and how will this achieve this mission by establishing integrated reporting in the mainstream in public as well as private sector in the public as well as private sector that is integrated reporting that today you will see non-financial financial that you have bought raw metal or sales how many customers served and how many people so this is one place and that is called as integrated reporting and this council is working that is IIRC objective what adoption of integrated reporting on international business advancement of corporate reporting corporate reporting and contribution to financial stability and sustainability development correct yes or no correct integrated report what is integrated report it is a present holistic complete presentation of financial and non-financial performance of the organization financial as well as non-financial performance of the organization whose main intention is value creation what is value? we have passed on ok my grandfather did something my father passed on my father passed on core values also so this value creation should be over a period of of time and this company worth you have studied wealth maximization and profit maximization is not going to be a very short term goal correct but over a period of time brand value goodwill good gestures correct over good environment good people create great which will survive and that is value creation as well as sustainability clear cut what will use this report everyone employees customers local communities regulators everyone and it is applicable to private sector as well as public sector also non-profit organization very clear guys follow who are the key stakeholders who are the key stakeholders who are the key stakeholders who are the integrated reporting interested ideally everyone but organization stakeholders investors and society organization will understand how value creation can occur what is the value creation effect on which thing which thing effect on which thing effect on that we need to know decision making becomes easy second is investors stakeholders क्योंकि उनको इन्वेस्टमेंट करना है तो एक इनफॉर्म डिसलमेकिंग रहेगा और सोसाइटी अब्स थी कि कि आप किस कंपनी से डील करना चाहते हो नहीं करना चाहते हो सोसाइटी इस इन्ट्रेस्टेट वट इस गाइडिंग प्रिंसिपल रिपोर्ट बनाते समय क्या बाते आपको ध्यान में रखनी है तब इस गाइडिंग प्रिंसिपल्स जो आपने कल अलड़ी पढ़ा कल बहुत सारी चीज़ पढ़ी अमने अरे मैं फटा फटा बता रहू क्या होना ची है future orientation what is your strategy base आपका आगी future की बात करो आज थीक है तुम आज कमा रहे हो थीक है तो क्या आगे है करें तो what is my point here कि यह पर future orientation how you're taking your future into consideration second is connectivity of the information stakeholder relationship materiality main main information must be there conciseness to the point reliable information correct information and consistency and comparability यह चीज़े होनी बहुत ही जरूरी है तो अब मुझे बता कि अब integrated reporting के elements क्या है organization overview and external environment who is the organization where they work second governance कौन चला रहा है organization को third is business model how they are making profit what are the risk and opportunities what is the strategy कैसे business कर पा रहा है overlook and basis of presentation उसके बाद six capital disclosure norms कौन से six ते बताई है financial capital manufactured capital intellectual capital human capital social capital and natural capital what are the benefits of integrated reporting informed decision making improved reputation more efficient reporting employee engagement and improved gross margin India level per integrated reporting is mandated by CB for listed companies it was mandated for first 500 companies which was basically applicable BRR business responsibility reporting then amended in 2019 applicable for 1000 companies and then further amended in 2021 top 1000 companies got not BRR but BRSR and they need to disclose all the capital norms करेटे बाद also करेटे बाद यह हमने देखा कि इसका differences ठीक है यह difference पर हम आएंगे end में तो आज हम क्या करेंगे है देखो board report complete किया integrity report complete किया financial reporting complete किया बचा कोन सा sustainability reporting और comparison चैप्टर पूरेंड हो गया है करेंगे बाद जो आमने इतना सारा बात किया करें तो sustainability reporting and comparison करें सस्टेनिबिलिटी reporting focus is on ESG focus किस पर है ESG या CSR जो भी आप नाम लगा लो sustainability reporting जो है यहाँ देखो कि आप एक main तरीके से ठीक है sustainability reporting corporate sustainability reporting तो यहाँ पर आपको यह समझना है कि sustainability reporting focuses on economic angle, environmental angle, social angle and governance angle कैसा भी भूलाँ करेंट बाद तो majorly ESG के बारे में जो reporting होती है आप CSR reporting और sustainability reporting बूल सकते हैं करेंट बाद तो एक तरीके से आपने sustainability reporting में तीन चीजों पर फोकस करना है कौन सी तीन चीज़ है economic या social, environment and governance आप कर सकते हो करेंट बाद environment भी important है people भी important है और अच्छा governance होना भी बहुती जरूरी है तब profit आएगा करेंट है if we ignore environment and do profit चलेगा क्या आज कर पाओगे, कल नहीं बना पाओगे अच्छा, if we ignore people social angle और make profit and protect environment चलेगा क्या? नहीं चलेगा तो we need to focus on all the areas in sustainability reporting तो सबसे बहले sustainability reporting जो है, इसके लिए global level पर एक standard आए that is, GRI कौन सा standard? GRI what is GRI? Global Reporting Initiative Standards यह बनाने के लिए standards है तेक है नबात कुछ गाइडलाइन्स है जो फॉलो होना चलेगा बताए, what is GRI? Global Reporting Initiative Standards तो यह बनाने को क्या लेका है Sustainability Report is a report published by company about economic environment and social impact caused by everyday activities 3 P's triple bottom line approach CSR reporting is also sustainability triple bottom line approach is also sustainability it's a very broad term समझ बहले है 3 P's economy, profit भी बनाना है investors को यह लिए ठीक है नबात environment को लेके चलना है और लोगों को लेके चलना है समाज को लेके चलना है people come in employees people come in customer also correct बात 3 लेकर चलना है you cannot avoid any one factor अगर 3 अगर एक को भी इग्नॉर करोगे organization long run चलने वाला नहीं है अगर कल Tata's और लोगों को exploit कर रहा है तो भी नहीं चलना है और Tata's लोग और environment को प्रड़क कर रहा है profit बना ही नहीं रहा है तो भी नहीं चलना है to do good things you need money correct और profit is needed economic angle must be there तो sustainability reporting का primary focus तीन चीज़ों पर है that is economic, environment and social बलो कॉन से तीन economic, environment and social impact what is economic, profit environment, planet and social means people correct और तो इंका focus यहां पर है and basically आपको यह समझना आपको यह बहुत important है कि आजकल sustainability reporting को लेकर कौनसे standards आगए GRI standards which standards? GRI standards correct और तो यह देको में notes में दाले है I'll be sharing these notes soon correct corporate sustainability reporting meaning reading क्या लिका है sustainability reporting can help organization to measure and understand their economic, environment, social and obviously यह तीन चीज अच्छे होने के लिए यह governance अच्छा होना बहुत जरुरी है चलाने वाले लोग सही होने बहुत जरुरी है company के captain सही रहें है तो वो hit कर पाएंगे all the angle सिब बैटिं अच्छी होना यह बोलिं अच्छी होना यह फिल्डिं अच्छी होने से मैच नहीं जीता यहाती तीनों अच्छी होना बहुती जरुरी है और तीनों के पर उनका captain भी बहुत important होता है यह तीन जो है batting, bowling और fielding हमारे लिए क्या है यह पर economic, environment and social और उनका captain कोन है governance समझे मेरी बात यह तीनों को लेकर reporting कर रहे हम तो तब उसको बुला जाएगा sustainability reporting क्या बुला जाएगा? sustainability reporting are you understanding my point? are you getting my point? okay guys तो इसके अपने फाइदे है और इसके अपने key holders है just मैं समझाता हूँ, key drivers who is interested, regulations law makers, customers want to know because customers, जो company environment को लेकर सोच रहे है, जो companies लोगों के लिए अच्छ है customer उनके परती loyal है correct है? then loyalty means obviously the old customers who want to continue, employees also work in a good environment think your company is in terrorism you will be scared so peer pressure from other companies अच्छ में इतना अच्छा करें हमें भी करना बड़े है होता न एक community में एक लोगने कुछ समाज से वा कि अधुछा मैं भी करूँगा so peer pressure peer pressure from the other companies दूसरी companies एंवारमेंट को लेके इतनी activities कर रही है दूसरी companies social angle से इतनी activities कर रही है तो हमें भी तो करना बड़ेगा अरे यार मैं एक बड़ेगा हमारे सब टीचर में एक टीचर ने चारिटी कर दी ना स्टुड़ें बलता सर आपने तो कुछ कह रही नहीं comparison अरे हम ज़रुरी हम बताएं समझ मैं कि हम जो कर रहे हैं correct बाट तो तो दूसरी स्टाट कर रहे हैं इन्वेस्टर्स जो बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स है वो यह देखते है कि तीनों फैक्टर्स पर काम हो रहा है तो ही हम पैसे लगें टाटाज देखेंगे कि प्रॉफिट वन रहा है बट एन्वारिमेंट की धज्जय उड़ा है है, हुआ the key drivers जिनको reporting चाहिए, बताए कौन-कौन है, regulations, customers, loyalty, employees, peer pressure from the other companies, then companies themselves and investors, ESG या जो भी ESG word कियागा, जो भी three P's है, इसकी reporting, who all are interested, बताए यह फिरस है, regulations, customers, loyalty, employees, peer pressure from the other companies, company themselves and investors, हर एक point को आपको एक एक लाइन में describe करके आए, अपने वन से आड करना है, एक sentence, दो sentence, एक दो sentence तक लिख कराना है, सिब pointer लिख कर काम नहीं चलने वाला है, समझ महा रहा है, ठीक है न बाज, तो रिपीट करो, who all need sustainability reporting, बलो, regulations, customers, loyalties, employees, peer pressure from the other companies, and company themselves and investors, इसके लिए हमने कौन से standards है, GRI standards, what is GRI standard, global what, reporting initial standards, यह standards, क्या help कर रहा है, guidelines दे रहा है कि कैसे report बना रहा है, तो GRI standards के कितने डाईप है, तीन, GRI 101, 102, 103, यह universal standards है, अभी तक, तीन universal standards हुए है, जो सब लोग follow कर सकते है, बाकी वैसे बात सारे standards है, बाकी बात सारे standards है, बात तीन universal standards के बारे मापको वालू होना चाहिए, GRI 101, के starting point for using the standard की, कैसे use करना है, तिके रहा, GRI 102, general disclosure about the company, and GRI 103, how the organization is impacting all material topics, क्या-क्या इनोंने issue कर दिया है, बता यह कौनसे तीन standards है, 101, 102, and 103, क्याट बात, यह कौनसे तीन standards है, universal standards, universal मतलब applicable to every type of organization, every country, everywhere, universal standards, क्याट बात, तो यह हर कोई फोलो कर सकते है, गिरिय से गिरियाद में हर company, यह minimum तीन standards हो अपलाए, करी सकते है, कौनसे तीन है, GRI, 101, 102, and 103, very very clear guys, तो यहाँ पर देखिये, जैसे अगर आप मैं बता रहा हूं, TCS annual report, TCS annual report में हम जाएंगे, ठीक है, तो यहाँ आपर देखते हैं कि global standards को दिख रहेगा, by chance, इनने follow किया है, नहीं किया है, ठीक है ना बाद, तो यह, let us see this, see this index, GRI and extras, यह दिख रहा है, GRI and extras, let us go to the respective page, let us see, देखो, GRI, GRI, 1, दिख रहे हैं यहाँ पर, GRI, 101, 102, 202, general disclosures, name of the organization, क्या काम करते हैं, location कि दर है, क्या ownership है, क्या market सर्फ कर पार है, and 103, यह general disclosures के बाद में, management approach, कि वह material topic, expensive material topic, management क्या सूच रहा है, उनकी क्या विचार है, कैसे चलना चाहते है, that is 103, क्या क्या करते हैं, तो तीन standards, वैसे तो बहुत सारे standards है, बट युनिवर्सल कितने हैं, तीन, आपको एक्जाम में बहुत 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 है, उन से तीन है, 101, 102, 103, सब 101 में क्या हो रहा है, बताइए, 101 is about, the use of the standards background, 102 is general disclosure about the, और किदर किदर location है, क्या manufacture करते हैं, क्या नहीं करते हैं, पूरी कुंडली 102 में और 103 में management की सोच, क्या किस मुद्धों को क्या management, क्या direction ले रहा है, इसके बारे में 103 में disclosures, आएगा, क्या फाइदे हुए, elements of G.R.A. standards, सबसे बहले G.R.A. standards, सबसे बहले G.R.A. standards, बनाने में multi-stakeholder involved हैं, जो सिर्फ businessmen नहीं थे, investors थे, employees थे, government थे, professional bodies थे, तो यह बनाने में multi-stakeholder inputs हैं, तो अच्छी बात है, दूसरी बात, इसका record use देखा गया है, मतलब इसमें, इतने लोगों ने इसको adopt किया, कि अगर आप statistics देखते हो, कि इसको use करने में लगबग world के 250, largest corporation में से हैं, 92% लोग reporting करते हैं, sustainability reporting पर, उसमें से 74% people use G.R.A. standards, तो बहुत सारे लोग use कर रहे हैं इसको, तो global level पर सब लोग common reporting करेंगे हैं, तो comparison easy हो जाएगा, तो मुझे बताओ, record use मिला है, मतलब इसका spread बहुत बड़ा मिला है, कि out of the 250, largest corporation, 92% companies report about, what, sustainability reporting, out of which, 74 uses G.R.A. standards, अगर आप देखते हो लगबग 23,000 G.R.A. reports अभी तक डेटाबेस में जमा हो चुका है, तो इसका record use देखा गया है, उसके बाद में अगर मैं बात कर रहा हूँ, government references and activities, अज कल start, कुछ countries में अब तो कोई sustainability reporting नहीं है, कुछ countries में optional किया गया है, कुछ countries में mandatory G.R.A. standards follow करना है, वो तो उल्टा sustainability में नहीं है, वो integrated reporting पर बैटा है, sustainability में नहीं है, किस पर है वो? See, financial reporting, but sustainability is equal to integrated. Financial reporting plus sustainability reporting is equal to integrated. तो वो तो advanced version पर है, कुछ countries integrated reporting पर है, India जैसी country, sustainability reporting पर है, और कुछ countries में अभी भी reference नहीं है, but scope आने की जांसे से है. 4th is independence. Independence मतलब क्या है, यहां पर clear बुला गया है, कि when you see this, हाँ, कि creation of these standards, बनाते समय, बहुत सारे divers, कोई भी इस GRS standard में एक जन का control नहीं है, कि US आके control करेगा, इंडिया जाके control करेगा, यह बहुत ही independent approach के साथ बना हुआ है, कोई bias में नहीं बना हुआ हुआ है. And last is shared development cost, अगर already GRS standard वर्ड लगा हुआ है, तो अलग से क्यों standards create करना, country wise standards क्यों create करना, India अलग standards बनाएगा, US अलग बनाएगा, सब मिलकर बनाएंगे, तो research का खर्चा भी divide होगा, तो आपको यह समझना है, कि these are the various elements of GRI standards, पहला क्या है, multi-stakeholder inputs, बहुत सरे लोग involved हैं, करेट है, multi-stakeholder input में देखो क्या लिखा हैं आपर, multi-stakeholders input, दिखर आपको कौन-कौन involved है, business, civil society, labour, accounting, academics, government, everyone, करेट है, multi-stakeholder input है, दूसरी बात क्या है, record use and endorsements, कितने largest organization है, 250, कितने लोग sustainability reporting कर रहें, 92%, उसमें से, कितने लोग GRI use कर रहें, 74%, अभी तक कितने reports in database में आगए, 23,000 reports, उसके बाद, government references and activities, कुछ countries में optional है, कुछ countries में advanced version चल रहा है, but slowly slowly government reference is coming up, government बोल रही है कि बनाना पड़ेगा, government भी चारी है, mandatory कर रही है, कि आपको sustainability reporting करना पड़ेगा, India में CB ने बुला, correct बात, 4th is independence, क्या यह reporting bias form में develop हुआ है, या independently develop हुआ है, independently, and last is shared development cost, यह develop करने के लिए नया type का reporting है, जिसे balance sheet जब research हुआ था, तो नया था ना, balance sheet बनाने के लिए लोगों train करना यह में time गया, समय गया, knowledge broad होने में time गया, बड़ा balance sheet एक बहुत बड़ा component बन गया है, common चीज बन चुकी है, तो जी आ रहा है जो यह sustainability reporting है, आज इतना बड़ा नहीं है, स्लोली स्लोली इसके उपर research चल रहा है, अप्ग्रेड करते जा रहा है, बड़ अकेले spend क्यों करना जब मिलकर काम हो रहा है, global level पर एक reporting बन रही है, तो सब लोग वही follow करो ना भाई, खर्चा भी divide होगा, अच्छी चीज भी आईगी, independence भी रहेगा, और global level पर सब की reporting common रहेगे, समझेगा मेरी बात, चलो बताओ, elements बताओ, repeat करो elements, हाँ, पहला, multi-stakeholder inputs, यह बनाने में बहुत सारे लोग involved थे, second, record use and, बहुत सारे countries में यूज होना चालू हो चुका है, third is, government references and activities, government भी notify करना चालू कर रहा है, बड़ अभी तक, हर जगा, compulsion नहीं है, fourth point क्या था, independence, कोई एक जन के हाथ में नहीं है, तो बाइस होनी की chances नहीं है, and shared development cost, मुझा था, GRI standards कितने अभी तक, universal, 3 है, कौन से 3 है, GRI 101, 102, 103, 101 में क्या लिख है, use of the GRI standards, foundation, GRI 102 में क्या है, about the organization, but, अभी भी, क्या problem आ रही है, susceptibility reporting, what are the main challenges, what are the drawbacks, susceptibility reporting अभी तक क्यों नहीं हुआ है, government encouragement हर country में अभी भी नहीं है, यह reporting, अभी तक, balance sheet तक, बात countries बैठी है, यह reporting को लेकर, government encouragement अभी तक, इतना compulsion नहीं किया है, दूसरी बात है है, अभी नहीं है, इसको report कैसे बनाते हैं, आप भी प्रोफेशनल में आने से पिल आपको यह report मालूम ही नहीं था, और मुझे भी नहीं नहीं था, जब मैं डिगरी के नहीं था, Are you understanding my point? थर्ड, यह बनाने के लिए expertise knowledge चाहिए, कोई आम आप भी नहीं बना सकता है, समझे है, and fourth, investor behavior, कुछ investor देखते हैं, ESG फिर पैसे लगाते हैं, कुछ investor बलते हैं, छटना profit देखके पैसे लगा, तो जिस दिन हर investor बोलेंगे, हम EB देखेंगे, SB देखेंगे, GB देखेंगे, तो सब लोग क्या करेंगे, सब लोग report बनाना चालो करेंगे, बट अभी भी ऐसे investors है, जो से profit के बेस्ट पर investment decisions लेते हैं, इसलिए यह reporting का importance बढ़ानी है, समझे मेरी माद, बताये, क्या-क्या points है, government encouragement is not fully done yet, second is awareness is not there, third is expertise knowledge is needed to prepare this report, fourth is investor attitude matters, some investors want sustainability reporting, some investors don't want only, they only want to understand profit angle, the day all investors take it seriously, this reporting importance will increase, is this very very clear, अरे हाई आना, तो यहाँ से दिखोगे आप, सबसे बेले है, who are the, what are the elements, multi-stakeholder inputs, record use of and endorsement, government references and activities, independence and shared development cost, दिखर आपकोई, GRI standards में मेरी बात मनना, GRI standards में आपको यह समझना है, कि यहाँ पर कितने standards है, universal standards तीन है, 101, 102, 103, उसके बाद में में आपको क्या वहला, there is still drawbacks, क्या है यहाँ पर? Drawbacks, what is the drawbacks? कि अभी इतना यह ग्रोग क्यू नहीं हो पा रहा है, तो drawbacks में में मैंने चार पॉइंट्स अपको डिस्क्लोज करें, challenges in sustainability reporting, and government encouragement, करेंटे बात, कुछ कंट्री में voluntary है, कुछ कंट्री में mandatory है, South Africa में तो integrated reporting पाँच गया, बट अभी तक हर government ने encourage नहीं किया, second मैंने क्या बला, awareness, lack of awareness about this concept, among the government as well corporate body, उसके बाद में expertise knowledge, and investor behavior, certain investor, investor behavior may vary from company to company, and sometime they invest in company without considering ESG issues, due to lack of this, तो investor behavior भी matter करेगा, तब जाकर sustainability reporting का importance बढ़ने वाला है, very very clear guys, करेंटे बात, अब sustainability reporting के फाइदे क्या है, what are the benefits, external benefit, internal benefits, within the company there are certain benefits, and outside as a overall there is a benefits, let us see external benefits, first thing, आप environment को लेकर reporting कर रहे हो, आप समाज को लेकर reporting कर रहे हो, क्या, मुझे अर्दे को सबद example है, मैं suppose charity करता हूँ, बट मैं बताता नहीं हूँ, तो लोग मुझे granted लेंगा है, मैं सबब profit बना रहा हूँ, और मैं समाज सेवा भी कर रहा हूँ, बट मैं समाज सेवा के बारे में inform नहीं कर रहा हूँ, बट अगर मैं सोशल मीडिया में दालूँगा इस चीज, कि I donated this much rupees for this purpose, आप भी मुझे एक मानेगा, रेस्वर ने इतना वैसा दिया, clear बात है, आप भी करो तो मैं आपको बानूँगा, वैसा वरसा, तो it creates a brand value, it creates a reputation, तो अगर आप यह reporting कर रहे हो, कुछ तो content होगा तो reporting करोगे, आपने environment को लेकर कुछ किया होगा, social angle को लेकर कुछ किया होगा, तब तो reporting करोगे, और तब लोगों को मालूम पड़ेगा, कि आप कितना काम कर रहे हो, तो it increases reputation and the brand value, plus, it is, it negative impacts, mitigated, मतलब, आज हम क्या कर रहे है, हम obviously हम अच्छा चीज कर रहे हैं, तो लोगों में, government में, समाज में हमारे positive attitude रहना है, plus if I am talking about, you try to influence organization, कि अब देखो, मेरी बात मनना, शायद आपने benchmark rate किया है, तो बाकी लोगों आपको follow कर रहे हैं, एक बताएगा, मैंने यह किया है, बाकी लोगों बुलेंगा, एक step आपको लेना पढ़ेगा, तो आप शायद influence कर पाएं, and external stakeholder company के सोच के साथ चलता है, tangibly क्या सोच रहा है, intangibly क्या सोच रहा है, value creation कैसे कर रहा है, हर angle से कैसे काम कर रहा है, external stakeholder को भी information बिल जाएगी, very very important, repeating आपके, एक company, Tata's, CSR क्या रहा है, Tata's, environment को लेकर क्या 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 रहा है, people को लेकर क्या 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 रहा है, और मैंने आपको बोला, CSR में majorly environment और people ही है, planet and people को लेकर ही CSR होता है, eradication of hunger, people, education, people, environmental sustainability, planet, समझ आया मेरी वाहा है, so this Tata's क्या क्या काम कर रहा है? अगर Tata's क्या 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 रहा है, तो क्या stakeholders को company की सोच, company का value creation, समझ में आया की आया की आयागा? answer is yes. So these are the certain external benefits. Tell me what are the external benefits? It reverses negative impacts, positive attitude creates second is it improves repudiation and brand loyalty, correct अबाद, third is, enables stakeholder to understand the organization, and fourth is, it demonstrates how the organization is influencing, or is being influenced by some other factor, कैसे organization अपना पर्चावा रखता है, यह organization की चीज से प्रवावित है, यह चीज अमें समझ में आएगी, repeating again, बोलो, क्या क्या हैगा, it reverses the negative impacts of social, environment and governance, अरे, जब हम समाज के लिए करेंगे, हम environment के लिए करेंगे, तो positive ही होगा न, तो negative कम होगा, क्या बाद, second क्या होगा, it improves repudiation and brand loyalty, तीसरा point क्या है, enable the external stakeholder to understand about the organization, and fourth point क्या होगा, demonstrates how the organization is influencing, or how it is influence, क्या वो करने जा रहा है, या क्या वो कर रहा है, ये सारी बाते हमको समझ में आएगी, तो एक सिकेड, बोलो मुझा, sustainability reporting, reports on what, economic, social and environment, या governance, governance वर तो हर जगा दाली है, कोई दिख़त नहीं, correct है बाद, sustainability reporting is, what, exactly, it is, for it, we have created GRI standards, GRI standards बनाने के elements क्या है, multi-stakeholders, correct है बाद, फिर, what आएगा, और क्या है क्या है क्या है बता हूँ, multi-stakeholder approach, share development cost, record use, correct है, independence, government reference, and there, correct है बाद, तो share development cost ये बनाने में खर्चा भी डिवाइड हो रहा है, उसके बाद में, GRI standards के universal standards कितने, 3 है, कौन से 3 है, 101, 102, 103, foundation, about the organization, management approach, correct है बाद, यह हो गया, उसके बाद में, अभी भी क्या challenges है, GRI, सच्टिविटी रिपोर्टिंग को लेकर, what are the challenges we are facing, क्या-क्या problems हम face, कर रहा है, पता ही है, government encouragement अभी भी नहीं इतना, कुछ countries में mandatory है, कुछ countries में voluntary है, कुछ countries integrated report पर पहुच चुक है, कर रहे बाद, उसके बाद awareness भी नहीं है, government में awareness नहीं है, professional bodies में awareness नहीं है, तीसरा, expert knowledge लगेगा बनाने के लिए, और चावता, investor behavior, ESG को लेकर इंवेस्ट करते हैं, बट अभी भी कुछ ESG को इंवेस्ट करते हैं, जिस दिन सब लोग इसको consider करेंगे, तो reporting norms बढ़ जाएगा, कोई दिकत है, अब एक last part पर आते है, that is about the last part, which is comparison, comparison, क्या comparison है, comparison among integrated reporting, sustainability reporting, financial reporting, करेंगे बाद, देखाँ, value creation, integrated reporting, sustainable future, sustainability reporting, and only financial, formal record of financial activities, financial reporting, integrated reporting is financial as well as, sustainability reporting is only non-financial, and financial reporting is only financial, integrated reporting is past, present and future, future planning करना, sustainability reporting is backward looking of what societal we have done, कि अबने CSR किया, तो जिससे इतने लोगों को education मिलेगा, तो आगे जाके फाइदा हो सकता है, पर अबने क्या किया है, उसका post-modern करना, as a CSR, and it is backward looking into financial records, is financial reporting, very very clear guys, integrated reporting के लिए, कौन सी council बनी है, IIR, जिन्नोंने reporting framework दिया, और sustainability reporting के लिए, क्या बना है, GR आगे गाईदा है, और, balance sheet वगरे के लिए, अपने खुद के norms, regulations और standards है, जो companies act में है, इदर है, banking company के लिए, banking regulation act, companies act के लिए, companies act, तो अलग-अलग compliances है, regulations है और standards है, तो sustainability reporting के लिए, GR standards, और integrated reporting के लिए, integrated reporting framework, by IIRC, and last is, regulations and standards by this, who is interested in balance sheet, shareholders and investors, जो पैसा दे रहे, who is interested in sustainability reporting, many people, and who is interested here, majorly, जो organization को long term, देखना चाहते है, very very clear guys, तो एक second, तो ये, इसके साथ, पूरा reporting काता होता है, except the CSR format, ठीक है नबाद, तो इसमें majorly, अमने कवरब किया, कल बहुत सारी चीज़े हो चुकी थी, ठीक है नबाद, तो इसके साथ, reporting stop होते हुए, हम एक नए chapter की ओवर चलेंगे, इस, internal control, ठीक है नबाद, तो जो अभी आये, तो उनको अभी से link रहना है, internal control, ये जो chapter है, internal control और, reporting मिलकर 20 marks आते हैं, कितना थैं? 20 marks, internal control एक ऐसा chapter है, जो बच्चों को, class में समझाता है, self study में तोड़ा confused बैढ़ जाते हैं, तो इसलिए उसके थोड़े से base बनाना बहुत ज़रूरी है, internal control का base बनाना बहुत ही ज़रूरी है, can you tell me what is internal control, बच्चा एक्जा में लिखनी बार है internal control को, जितना मैं समझ रहा हूँ, but don't worry, मैं आपको थोड़े से key pointers भी दूँगा बताऊंगा, चीज़े होगी, what is exactly internal control, internal control क्या होता है, कोई दिकत नहीं है, सही बोड़ रहा हूँ, add up करके बलाँ, dimple बोड़ रहा है, yes sir, याद भी नहीं होता है, लिखने में, correct, रौनक जेन, don't worry, I'll be sharing the PDF today, आज जो चैप्टर क्प्रीड हो, I'll be sharing, नीदी, most welcome, internal control क्या होता है, simple एक बाशा मैं बुलू, internal control means, whatever the plans we have made, whatever objective we have made, has to be achieved, और वह अचीफ करने के लिए, बहुत सारे norms, policy बनाते है, क्या वो policy organization में follow हो रहा है, क्या वो norms organized follow हो रहा है, अगर हो रहा है, तो बहुत अच्छा बात है, नहीं हो रहा है, तो there is a problem with the control, I'll give you an example, जैसे आपके घर में, कुछ policy होगी, you should not eat non-wage example, या you should eat non-wage, whatever way, सबस्थ आप यह है, आप यह बात को comply कर रहे के नहीं कर रहे हैं, अगर उन्होंने ऐसे कुछ चीजे लगा रही कि, वो आपको comply करने ही बढ़ेगा, तो मतलब उनका management का hold company पर strong है, management का hold company पर strong है, जैसे उपर जो बैठा है, जैसे politics में, मुदी जी उपर बैठा है, मुदी जी ने कुछ बात बोली, स्वच्चा बारत अभियार, जमीन तक के लोग उसे follow कर रहे के नहीं, उनके political parties में, अगर कर रहे हैं, मतलब control strong, और नहीं कर रहे हैं, मतलब दजी उड़ा रहे, management उपर planning कर रहा है, नीचे वाले लोग, उसकी पुरी बैंड बजा रहे है, controls are weak, are you understanding a point? तो जो भी objective, जो भी plans, जो भी policies, top management बनाता है, वो नीचे वाले management के लोगने comply करना है, और वो comply हो रहा है, तो controls are strong, otherwise controls are weak, planning कर रहे है, यह achieve होना बहुत जरूरी है, यह achieve हो गया, मतलब internal controls are on the toes, very very clear है, clear बात है, तो अब यह देखो, controls दो टाइप के है, वैसे चार टाइप है, समझे रहे हैं, broadly there are two types, accounting control, and administrative control, कितने टाइप है, दो टाइप है, accounting control and administrative control, sir, accounting control and administrative control, क्या होता है, operational control, कि जो काम quality output जाना, जो goods बला है, वोई goods डिलिवर होना, order आया, McDonald's, McVegie, delivery होगी, aloo tic, aloo tic की वाला, समझा है मेरी बाद, तो quality problems है, बोला कुछ जारा कुछ, गड़़िया, organization में गड़़िया है, तो क्या control है या नहीं है, नहीं है, control में बहुत सारी गड़़़िया है, are you understanding my point, that is a weak administrative control, that is weak, अचा burger जारा है 10, आपने billing कर दी 5 की गल्थी से, that is what, जो physically हो रहा है, वो ही record में दिखना चाहिए, जो physically, 10 burger जारा है, record में भी 10 ही दिखना चाहिए, 10 burger जाने का 90 burger पड़े हमारे पास टॉक में, वो ही 90 record में दिखने चाहिए, सही recording होना, that is accounting, सही recording होना, that is accounting, समझे मेरी बाद, what is the physical inventory matches with the records, that means your accounting control is strong, and whatever is being ordered, is being executed, that is what, administrative control, quality works, quality output, is administrative control, operations are effective, is administrative control, and proper record keeping is done, that is accounting control, समझे कैं मेरी बाद, थोड़ा थोड़ा समझ रहा है, तो accounting control को लेकर, accounting control में दो बात है, कि safeguarding the asset, entry होई 5 की, stock जारा है 10 का, asset loss हो रहा है, inventory loss हो रहा है, accounting होई 5 की, inventory जारा है 10 का, समझो मेरी बाद, तो ये तो loss हो रहा है, and second, reliable, reliability of financial information, करेट बाद, suppose example है, कि turnover हो रहा है, 1 करोड, आप record में दिखा रहा है, 2 CR, no reliable financial information, तो accounting control से, आपके पास, सही balance sheet भारा आनी चाहिए, सही profit and loss account भारा आना चाहिए, और जो भी है, आपके सारे property, पता चला, आपने पूरे campus में बुला, 100 AC बिठा है, 3 AC गाया है, बिल बना 100 AC, इंस्ट्रॉल 1 97 AC, तो safeguarding your asset and providing reliable information, is the main objective of accounting control, कौंसे दो objective है, बताईए, safeguarding asset and reliability of the financial information, यह करने के लिए, तो accounting control में क्या-क्या होता है, accounting control में पहले हर चीज का authorization अप्रूराइज़ होता है, purchase manager पहले approval करेगा, और purchase assistant पर्चेस करेगा, एक authorize करेगा, दूसरा execute करेगा, तो authorization approval का process है, एक जन agree करेगा, दूसरा implement करेगा, अरे जैसे law में भी है न, lawmakers and law executors, lawmakers are parliament, executors are government, correct है बाद, तो implement करने वाले लोग, अलग है, approval करने वाले लोग, अलग चाहिए, तब काम होगा, मैं इंप्लिमेंट करूँगा, मैं इंप्रूवल, मैं तो मन का रा जाओ, समझे एरी बाद, तो authorization process आना चाहिए, suppression of duties, with record keeping, and those with, operation of asset, goods बेचने वाले लोग अलग रहेंगे, goods डिलिवर करने वाले लोग अलग रहेंगे, there should be suppression, record keeping वाला बंदा अलग चाहिए, और asset को handle करने वाला बंदा अलग चाहिए, मैं बेच रहाँ, मैं इंट्री कर रहाँ, और मैं गूड्स दे रहाँ, गड़बड होने की चांसे से, तो जो बंदा stock का इंचार्ज है, वो अलग रहेगा, और record keeping वाला बंदा अलग रहेगा, अगर एक ही रहेगा, तो manipulation होने की पूरी संभावना है, and third is, physical control over asset, inventory पर, proper accountability, proper physical control, क्योंकि end of the records में दिख रहा है, वो operations में दिखना जी, and last is, internal audit कराना, कि हमने जो बुला है, वो सही हो रहा या, नहीं हो रहा है, चेक करने के लाएं मौड़िट कराते हैं, तो that is the various functions of accounting control, बदाएं क्या क्या हो रहा है, authorization and approval, हर एक transaction का approval अग होता है, जैसे example है कि, मेरी staff, बिल बनाएगी, मैं उस बिल को अप्रूफ करूँगा, रहेगाद, authorization and approval, second क्या है, separation of duties with record keeping, and those with operation of assets, बैंक में होता है, cash withdraw करना है, cash देने वाला बंदा अलग रहेगा, और cash के entry पास करने वाला बंदा अलग रहेगा, रहेगा कि नहीं, पहले आपको cash withdraw, barrier check लेकर गया, barrier check लेकर गया, तो एक बजन क्या करेगा, entry करेगा, और approval करके check पे sign करेगा, वो आप जाओ के cashier के बास, cashier आपको cash देदेगा, तो asset रखते वाला बंदा अलग होना चाहिए, record keeping वाला बंदा अलग चाहिए, तीसरी point, क्या लिखिये, physical control over the asset, asset के एक asset के in-out पे घरबड़ नहीं होनी चाहिए, and last is internal auditing, क्या बलेंगे, internal auditing, तो बताइए, controls कितना डाइप के है, दो, कौन से दो, accounting control, administrative control, accounting control, क्या achieve करना चाहता है, safeguarding of assets, and provider reliable information, record भी सही रहे, और asset भी सही रहे, physically जो है वो भी सही रहे, और on paper भी सही रहे, हम दोनों को match करना चाहते है, safeguarding the assets, as well as the providing reliable financial information, यह आपको provide करना है, what are the various functions in accounting control, बताइए, authorization and approval, suppression of duties, concerned with record keeping, and those with operation of assets, custody, physical control over the assets, and internal audit, repeat again, authorization and approval, वाले लोग अलग रहेंगा है, और physical control of the asset, अलग रहेंगा है, यह एक point interlinked है, in short यह point को फिर mix करके, third point बना है, suppression of, suppression of यह, क्या लिखेंगा है, suppression of duties, concerned with record keeping, and those with operation of assets, and last is, यह सब सही चल रहे है कि नहीं, चेक करने के लिए, internal auditing, यह सब चेक करने के लिए, internal auditing, repeat करो, learning के लिए बैठे हम यह, authorization and approval, physical control over the asset, suppression of duties, with record keeping, and those concerned with, operations of, or physical control of asset, and internal auditing, end of the day, accounting control के तहद, हम क्या चाहते है, authorization अलग रहना चाहिए, time to time record keeping होनी चाहिए, access to asset, उन लोग के बास ही होना चाहिए, हर कोई जाएगा, कोई भी good on गुसेगा, कोई भी goods निकालेगा, लेकर गया, hap hazard चल रहा नहीं चलेगा, access to asset should be with management authorization, correct, and review and verification, review and verification मतलब, time to time asset को verify कर दे रहना चाहिए, correct है बास, देखो, आप cash लाते हो, cash किस में गनोट होता है, asset, inventory करीद होगे, AC करीद होगे, आप जो लोगों से, investor से पैसे लाते हो, उससे जमीन करीद होगे, पता चला, जमीन आपने लिए और को यूज कर रहा है, correct, जमीन आपने लिए आपका relative यूज कर रहा है, सब चीज प्रोटेक्ट होना बहुत जुरुरी है, correct बास, तो time to time asset को review करना, time to time asset को verify करना, asset का accessibility management के permission से ही देना, यह तो कोई भी आएगा, इतना आपका रहा है, मैंने बुला, access to asset, कोई भी आपर बेटके जा रहा है, थोड़ी नहीं चलता है, correct बास, and उसके बाद में, prompt recording होना, और authorization system, हर एक transaction के लिए, authorization system होना चाहिए, कि हम accounting control के तहत चाहते है, तो चार चीज़े चाहेंगे, क्या चार चीज़ है, authorization, second is, prompt recording, जिससे timely audit हो, records रही रहे, third is, access to asset, only with authorization, correct बास, यह तो कोई भी, सबोद एक hotel के अंदर, 50 गाडिया है, car, ठीक है, 4 गाडिया, जो होती है न, driver अपने घर पे लगा कर, अपने भाई को, driving job पे लगा कर रगा है, 4 गाडिया का है अब होटल ले खरीज रगा 50 गाड़ी, 4 गाड़ी की inventory नहीं है, कौन सी गार किस के पास, किस के control में होनी चीए, यह पुरा proper planning होगा, कोई भी गाड़ी लेके जा रहा है, कोई भी आ रहा है, वाच्में लेके जा रहा है, ड्राइवर लेके जा रहा है, मैंनेजर चला रहा है, स्टाफ चला रहा है, और यह क्या चला रहा है भई, धरमशाला तोडी नहीं है, धरमशाला भी पूच के आना बढ़ता है, तो कोई भी कंपनी में, एसेट्स पर, access किसको देना नहीं देना यह management decide करेगा and last is asset should be reviewed and verified time to time समझा है? पक्का तोड़ा theoretical है बटी यह चीज़े अपने गुरु करनी ही चाहे देख वापस से बताओ how many types of control are there? two types, which two types of control are there? accounting control and administrative control accounting control want to do what? safeguard the asset and reliable financial information, safeguard the asset and reliable financial information, what all we do in accounting control? authorization and approval, physical control over the asset suppression of duties concerned with record keeping and those concerned with asset custody and last is internal auditing, what is the main purpose? how you are achieving accounting control? by authorization by prompt recording by access to the only asset only by the management permission and time to time review of the asset, asset inventory stock audit करेंगे, physical asset check करेंगे, time to आम देखेंगे कि जो record में दीकर है, वो यह दीकर है कि नहीं दीकर है, यह करते रहेंगे तो अमर अकाउंटिंग कंट्रोल स्टॉंग रहेगा, नवाट इस administrative control? administrative control means operational control, कामकाच जो बोला जा रहा है वो हुरा है नहीं हुरा है पता चला ओनर ने employee को काम दीया, पंदर दीनोंगे कुछ काम वह नहीं नहीं, owner को भी नहीं मालूम है, employee को भी आद नी, पिक्निक बना रहा है पिर आये तो पता चला, client customers गली दे रहे, नहीं होना चाहिए ना, क्या होना चाहिए operational control इसके लिए quality control होना चाहिए, work standard, periodic reporting employee ने reporting करनी चाहिए इस सारी चीज़े आप करोगे and it has a indirect relationship with the financial record अगर administrative control अच्छा रहेगा, तो financial control भी अपने अप सुधर सकता है but यह दोनों अपनी अपनी जगा पर important है, यह दोनों अपनी अपनी जगा पर important है that is very very clear, are you understanding my point, are you yes or no अब मुझे बताओ, what is internal check what is internal check see internal control, internal check यह सारे terms जो है और जैसे internal audit, यह थीन वड में बच्चे confused हो जाते है, और वो common confusion है, कोई दिक्कत नहीं है, बदा I'll be helping out, ठीक है, तो what is internal control, what is internal audit and what is internal check, यह आप मुझे बताएंगे तोड़ा सी समझ लेता है yes and internal check is a part of internal control internal check is just one of the technique की हम internal control अचीव कर पा रहे हैं sir, internal control होता क्या है, यहाँ पर मीनिंग देखोगे ना internal control means a process design implemented, maintained by those by management, governance to provide assurance, एक अश्वासन देना, कि हम और अचीव करेंगे, हम प्रॉपर रिपोर्टिंग कर पाएंगे, काम में एफिशेंसी, एफेक्टिवनेस रहेंगे, और कानून का पालन करेंगे, चार बात, यह चार बाती हो रही है, उपर वाले जो गवर्नेंस के लोग है, चल रहा है कि नहीं चल रहा है, एफिशेंसी काम चलना चाहिए, और अगर कानून का पालन भी होना चाहिए, पर जीएस्ट की दज्जे उड़ा थी, तीचल लोग ने सामने लेके जीएस्टी नमद जमानी किया, गड़बढ़िया करी, सेल्स करने वाले लोगों ने क्या कर अगरा GST ले लिया बढ़ भरा नी, तो ये एक्स्क्यूज नहीं चलता है, घर का जो बड़ा होता है, वो देखता है क्या अच्छा कर रहा है, घर है क्या अब्च्चा भी अपन पाम टाम ड़ रहा है, वो देखता है, वो अब् emρα करता है, उसको एक अश्वरंस बिलना चा वैसे company के जो बढ़ा है, that is governance, management के लोग, उनके पास एक assurance मिलना, कि yes, हमने जो decide किया, वो हो रहा है, हमने जो decide किया, वो effectively और efficiently हो रहा है, और हमारे पास जो हिसाफ किताब आरहा है, वो सही आरहा है, और कानून का पालन हो रहा है, यह सब हो रहा है, तो internal control, समझें के मेरी बात अब रतन टाटा उपर बैटे है, ताज होटल के अंदर जीएस्टी गड़ड कर रहा है, तो रतन टाटा एंड उनके ग्रूप का इंपक्त है, अब ताज होटल के अंदर जीएस्टी की चोरी होगई, एक्जैम्पल है, ताटा बोचे मुझे, मैं खेसे क्या करूँ, और ए तो रतन टाटा जब टाटा गूप में बैटे है, बले वो गववनेंस में है, बले वो बोर्ड में बैटे है, बले उनकी जिम्मितारी बनती है, कि टाटा गूप में सब कानूं का पालन करें, उनके पास जो बैलेंशीट है, उसके बड़ों से शेल्टर पैसे लगाने लग इतना बड़े आत्मी, इसा करते हैं, आप ही काली दे होगे, तो effective efficiency, achieve हो, और उन्होंने जो objective defined किया है, कि हमें profit बनाना है, वो achieve हो, यह assurance है, तो इसका मतलब उनके पास company का क्या है, internal control, क्या है, internal control, और internal control को achieve करने में, one of the technique, one of the tool is internal check, is one of the tool is internal check, sir, internal check होता क्या है, कि काम को इस तरीके से divide करना, कि काम भी हो रहा है, और एक दुसरे का काम भी check हो रहा है, कि गलतिया ना हूँ, जैसे example में आपको दिया था, dispatch का, dispatching का, what was the example given, कोई book dispatched हो नहीं है, तो salesperson order लेगा, ठीक है, एक person उसके entry करेगा record के अंदर के order आया है, और वो receipt बनाएगा, वो dispatch team को देगा, receipt, वो एक बंदा बुक निकालेगा, और 34 बंदा पैकिंग करके बेचेगा, तो एक order complete करने में, चार लोग involved हो गए, मैं आपको में अग्डोनल्स को एक्जाम्पल दिया था, मैंने में और लेने माल बंदा एक रहेगा, और बनाने माल बंदा एक रहेगा, इसे इंटरनल चेक बोला जाएगा, तो order बनाने वाला बंदा क्या गर रिषिट बनाएगा। वो देखा। उंदर बन्दा वो ही चार शीजे निकालेगा जो order में और देने वाला बंदा चेक करेगा। इसे बुला जाता है इंटर्नल चेक, क्या बुला जाता है? इंटर्नल चेक, are you getting my point? अरे हाया ना? तो work is divided into small small part, and each part is given to one person, and once work ends, another work starts, once work ends, another work starts, बानानानान बिलिंग बिलिंग बनाने के रादे ही बनाना की स्थाuten है alan लेगा सर्व कर लदे है come से र Alrighty मनल बनान बनाना सर्व करे गारत बनाना लदा की सर्व करे काम करते चेक अरे ही बनाई हाऊ बनाना बनाई है delim' में बना रहा हूं, में और्डर कर रहा हूं, और में दिलिवर कर रहा हूं, तो मैं गर्ड़िया कर सकता हूं, मैं बनाँ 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 चार का, और बर्गर बनाँ छे, और दिलिवर करूंगा पांच और छे, are you understanding my point? तो मैं जाकर गड़बड कर सकता हूँ तो यहाँ पर आपको यह समझना है कि this helps to check the operational efficiency this helps to check the operational efficiency तो देखो यह पर क्या लिखा है internal check का मतलग क्या है allocation of duty in such a manner that work of one person is checked by another and other is performing his own duty in the normal वो ऐसा CID की तरहा खड़ा नहीं कि देख रहे है वो भी कुछ कर रहे है अचा लाला में तो उन्हें बर्गर बना लामें देख या तो बनाने वाला बना के वो उठा के देखर आ रहा हूँ अचा यह बिलता है यह बिल में तीन बर्गर लेके से तीन ही दिया तो वो क्या रहा है वो वर्क वन पर्सन बनाने बभद से शक्नांल, प postal वरेके से जांट कर रहा नहा रहा है लुप हो सारी कर देखर देखर उस्तामफर ट्रांचन के लग्डर advocate ल ख così बनाने बर्सन पस्तामन देखर है, are you understanding my point? correct भाज, so duties of staff are divided and self divided so that discrepancy flow out of the system, because blame game नहीं होगा गर्बड़िया नहीं होगी, जब और example है, कि तीन लोग McDonald's run कर रहे है, एक भाग रहा है, कभी बर्गर बना रहा है, एक बिल बना रहा है, एक बिल बना रहा है, एक दिल बना रहा है, काम बाटिंग है, कि इसका काम में बना रहा है, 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 इसका काम Internal check refers to allocation of duties in such a manner that work of one is checked by another while the other is performing his own duty. Allocation of duties in such a manner that work of one is checked by another while that other is performing his duty in the normal way. Internal check refers to allocation of duties in such a manner that work of one is checked by other and the other is performing his own duty in the normal way. Interval check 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 येस तो second point पड़ो, internal check in the organization of duties of staff in scientific manner, so that no one is responsible for the all the phases, के delivery भी मैं देखो, billing भी मैं देखो, ready भी मैं करू, मैं हर चीज़, मैं हर चीज़, मैं क्या क्या करू, तो all phase के लिए मैं रिस्पॉंसिबल नहीं हो, and the work of one employee is so distributed that discrepancies, problems are revealed out, and it is thrown out, correct भाद, and last, duties are divided and subdivided in such a fashion that discrepancies flow out of the system itself, is that very clear, correct भाद, अब ये देखो, what is the objective, क्या क्या हो रहा है, सब से बल है, कैसे internal check में, क्या क्या हो रहा है, सब से बले allocation of duty हो रहा है, उसमें, यहां पर समझा, opt in physical and financial confirmation of facts, for facilitating breakdown of accounting procedure, reduce the errors and things, तिक यह आपको इमिजट नहीं रहाएगा, एक मिनिट रहाएगा, क्या क्या हो रहा है, इंटल चेक क्या हो रहा है, यह रहा है, features of internal check, देवो में धान देना, क्या division of work हो रहा है, क्या सब की role डिफाइगा है, तुम यह देखोगे, तुम यह देखोगे, मैं यह देखोगे, तुम यह देखोगे, क्या role fix हो रहा है, यह देखोगे, क्या absolute control, एक के आप में पूरा control जा रहा है, इसके आप में से billing control, इसके आप में से delivery control, मेरे आप में से order prepare करने का control, क्या पूरा control एक के हाथ से अटकर, डिवाइड हो रहा है, उसके बाद, rotation of staff, मतलब आज यह बिलिंग कर रहा है, तो कल मैं बिलिंग करूँगा, तो कभी ना कभी मैं भी train हो जाओँगा, बिलिंग ऐसे करते हैं, आज मैं प्रिपरिंग करूँग, कल यह प्रिपरिंग करेंगा, तो यह हो सकता है, उसके बाद, तुमाच confidence on anyone should be avoided, एक के बरो से नहीं रहना है, एक के बरो से पुरा कामकाज देने नहीं, एक के आप में पूरी चाबी देनी नहीं, जैसे एक्जामपल है, आपके घर के चार छे दर्वाज है, मेड के आप में एक चाबी देना कोई, एक दर्वाज है, डुन्ट ट्रॉस्ट कम्प्लेटली, करेंड़ बाद, उसके बाद में, अवाइड कल्यूजिंग, मिली भगत, तीनों स्टाफ मिली भगत ना हो जाया, कल्यूड करना, यह जितना पॉसिबल हो, जितना अवाइड कोरो इतना अच्छा रहेगा, तो यह लोग सिस्टम की धजिया उड़ा देंगे, बिलिंग बनाने वाला, डिलिवरी करने वाला बंदा, और फूड प्रिपेर करने वाला बंदा, यह तीनों अगर कल्यूड हो जाये, तो यह लोग गड़डिया कर सकते हैं, यह तीनों को जितना हो सके, काम के अंगल से, सोशली यह जो अवाइट है, बट काम के अंगल से इंको, क्या रखना है, बाट के रखना है, यह अंदेंग में पॉइंट, जैसे कल मेरे स्टाफ जो है, मेरे स्टाफ जो है, कस्टमर एंडल करेंगे, तेलर टेलरिं करेंगे, बुटिक के अंदर, मैंने बोला थे चीस, अब कल क्या हो गया, मैंने क्लियर बोला, टेलर विल नॉट इंट्राइक विद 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 इंट्राइक उसके बाद में, physical inventory should be taken time to time, stock taking करते रहें है, जिसे चेकिंग रहें है, unauthorized use of asset should be avoided, किसी के बास control पुरानी देना, ना systems का, ना asset का, फिनांशल and administrative control should be distributed, बाद, मतलब, execution वाले लोग, administrative में होते हैं, और record keeping प्रेपिंग वाले लोग, finance में होते हैं, यह अलग अलग काम होना है, तुर्यक्त बात, इसलिए बैंक्स कि अंदर, फिनांशल कंट्रोल एक एंट्री करेगा, दूसरा देगा, ठीक्त पात, and last, prevention, prevent loss or misappropriation, तो ऐसे 10-12 ऍाप किसमें, बतागे क्या का Ikea एगा, करें भाद, थर्ड पॉइंट क्या है, एप्सुलूट कंट्रोल टू अनिवन शुद बी अवाइड, रोटेशन ऑफ स्टाफ शुद बी दे, उसके बाद, तूमाच कॉन्फिदेंस अनिवन शुद बी बुजनस में एमोशन नहीं जलता है, करें उसके बाद, and prevent loss or misappropriation, रिपीट कुरा, पॉइंट वन, इविजिजिन ऑफ वर्क and responsibilities, एंटरी फ्योल रूल, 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 पॉइंट, डिफिन रूल, कि इसकी क्या जिमेदा रही है, डिफिनेट, रूल, रूल, अब्सुलूट कॉन्ट्रोल रूल, कि इसकी क्या रूल, और रूल, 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 पॉबेग directement, toy. division of work and responsibilities, fixed responsibilities, absolute control to anyone should be avoided, rotation of staff, too much confidence of anyone should be avoided, avoid collusion, physical inventory of stock and physical assets should be taken, unauthorized use of assets should be avoided, physical, financial and administrative powers should be distributed and prevent loss or misappropriation. तेंटर नहेंगा, देखो एक बार, लरन हो रहा है क्या, तोड़ी तो महनत लेनी पड़ीगी ना, ऐसा तोड़ी ना होगा कि रात तो रात सब चीज आएगी. तोड़ी ना होगा कि रात सब्सक्राइब ना है? माइक चेक अवेर है तो अब्जेक्टि मतलब क्या फाइद है? सबसे बले क्या कर और क्या फाइद है? वही तोड़ा रिपिटेशन है दिविजन वर्क, फिक्सेशन रिस्पॉंसिटिटी बट यह करने से क्या फाइद है? इंक्रीस इंदी एफिशेंसी जैसे एफिशेंपले बर्गर बनाने लवंदा सिफ दिन में बर्गरी बनाएगा तो जैसे एफिशेंपले कोई छोटे ओर्गनाइजिस्ट में बनाएगा एफिशेंसी इंक्रीस नहीं होगी, कुछ ना कोई गड़़िया होगी बट उसका काम दिन में 300 बर्गर बनाना और वो तीन-तीन में बर्गरी बना रहा है तो क्या एफिशेंसी आप बनानी की स्पीड बढ़ेगी? 100% यह तो काम को जितना डिवाइड करोगे और वो एकी का को तो को जड़गे उसकी आफिशेंसी बढ़े में 1 एफिशेंसी बढ़े है, लूसके बास एरर र错 बनाना है सुछ जितना ऑझ। सब तो क्योंको एकी काम उसको मल्ती काम नहीं करना है। फिर अब्वर्विस्थी फॉड भीन होगा क्योंकि बर्गर बनाया कं सर्विंग बनाओ, बिल बनाओ, तो मैं फ्रॉड गर सकता हूँ, बट मेरे आतमे से बर्गर बनाना है, बाकी मेरे आतमे नहीं है, तो फ्रॉड होनी के चांसे भी बहुत ही कम है, और जिसके बज़े से, प्रेपरेशन अफ अपाउंट्स और टामली बसेज, रेकॉर्ड हिससाब की तब टामली बसेज होगा, और टामली बसेज होने से, ओड़र्ड भी ठाइम पर कमप्लेट हो सकता है, जैसे मेरे एक एकले रावनथ चो है, वोई अर्डर लेता है, 온्डर को रेडि करता है, वोई टेम्पल लोड करता है, वोई भागता है वोई collection करता है मैं उसको बूला है कि भाई collection का गामिक को देदो पैसे कम कमा होगे दर दर का staff रखो collection करेगा billing और inventory वाल बंदा एक रखो आप overall view करो ना नहीं भाई अरे दो तीन staff रखें तो 50 आंट चाला जाएगा भाई कब तक भाग होगे वो काम बाटेगा डिवाइड करेगा तो जिससे टाइमली एंट्री भी होगी ताइमली ओडिट भी होगा फ्रॉड भी नहीं होगा एरर कम होगा एफिशेंसी बढ़ेगी और काम बाटेंगे और सबको अपनी अपनी जिमेदारिया पता रहेगी अर योइगा अर फिर क्या होताँ वो एब थाट्स को प्या hugs अर्वड्ट मेड प्र्लाइट करता चाई बह dari देविएड तो वो ड्राइगीं होता है तो आपने сво Será को बात गे चलला है और नइन काम को डिवाइगा जिससे आपको भी फाइदा होने बाला है तो what is the objective बताईए, division of work fixation of responsibility जिससे क्या होगा, increase in efficiency, और जिससे क्या होगा minimization of errors और फिर एक के आथ में control नहीं है तो क्या होगा prevention of frauds, timely preparation of records and helps in audit, check करो अभी pointers है, इसमें आपको explain करना है, मतलब these are just, we are understanding कि what we have done, this is not these are pointers, you need to write inside this वो पॉसिबले, division of work the work should be divided in such a fashion that, one, you know the whole phase of work is divided into small small parts, then fixes on response, each employee should be fixed with a defined role and definite job so that he is clear with what he has to do आपको तोड़ा लिक कर दोगा है यह चिज़ा है, समझ रहे मैं क्या बोड़ रहा हूं करें, तो वो चीज़े प्रोफेशनल लेवल आपको तोड़ा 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 हैं परना ही पड़ेगा जनरलाइब सब्जेक में अपनी चीजे तुड़ी आड कर सकते हो, कोई दिक्कत निय है. हाँ, एक पनी मन से नहीं लिख सकते हैं, जो प्रोविजन वही लिखना पड़ेगा. जन्रलाइज सब्जेक में क्या होता है कि कुछ चीजे आप खुद भी एड़ कर सकते हो कोई दिक्कत नहीं है ठीक है ओविसली थोड़ा सा मॉडिल बेज होना चाहिए थोड़ा सा नियरवे कॉंटेक्स होना चाहिए करें तो यह हो गया वाट इस इंटर्नल अड़ेट इस इंटर्नल अड़ेट मैनेजमेंट करवाता है इंटर्नल अड़ेट मैनेजमेंट करवाता है इंटर्नल अड़ेट मैनेजमेंट इसले कराता है पता करने के लिए कि जो बाते बुली गई है वो हो रहा या नहीं हो रहा है जो आमने policy बनाई है, जो आमने internal check बनाया है, क्या वो सही चल रहा है या नहीं चल रहा है, checking करना, appraisal करना, और ये internal audit एक मदद करता है management को, क्या internal controls जगे पे है या नहीं है, एक अश्वासन देता है कि yes, आपने जो बाते बुली गई थी, और नीचे वले employees follow कर रहे है या नही कर रहे है, that is internal audit. Are you understanding my point? So, what is the meaning? It is independent appraisal, which is done within the organization. And it helps to evaluate the activities as a service to the management and assist the members. So, internal audit is one of the very big way out, that it is an appraisal, review कर रहा है, कि जो management जो policies बनाई है, जो norms बनाई है, जो internal check बनाई है, क्या जो internal check system, internal control डिजाइन कर रहा है, क्या वो जगे पे है या नहीं है, और ये एक service है management को बताने के लिए, क्या आपकी बाते हैं मानी जारी है या नहीं मानी जारी है, जिसे बूला जाएगा internal audit, क्या बूला जाएगा internal audit, very very clear guys, आरे हाई या नहीं है, correct है तो ये चोटा सा मीनिंग दाला है, मैंने इस बूला जारी बाते हैं, अब इंटर्नल कंट्रोल करने के लिए, क्या क्या चीज़े आपको करनी पड़ेगी, steps in internal control, एक मिन ये पढ़ने से पहले, इंटर्नल कंट्रोल की मीनिंग को रिपीट कर रहा है, इंटर्नल कंट्रोल कर अजने से नच से बाते हैं, मैंने को रिए माउने करने खने हम तो भाते हैं, और प्राणिक से लिए, आप जैसे इंटर्नल कंट्रोल करने, जा मिन जएसे एग्जम्पली एक जए कोई भी ओर राता है, तो और में भूक्स पता चला, चार बूक्स पथे खाले गगा है या गलत रिटरेस पे चले चले गए तो अमें पर इंटरल इंटरल फिट करना है, कि जो बोला जा जा ए रहा है उप जा एगा है, गजड़ा जा एगा है तो इसका पुरा workflow design करना है, क्या करना है? क्या क्या work है, और इसको workflow कौन क्या करेगा, तो पुरा workflow designing करना, तो every workflow should be documented, that it is not complete if another person has not been checked it out, और workflow बनाते समय, एक का काम दुस्य से, check होना चीछ, वेरी वेरी क्लिर गैस, internal check देन में रखना है, 3rd is, other role should start when first role come to an end, अब जैसे कोई order hit होता है, तो एक बंदा क्या करेगा, sales वाला team और finance team को बदाएगा पैसे आए क्या चेक करो, finance team चेक करेगा कि पैसे hit हो है ठीक है अपिर accounting team उस record करेगा end, कि पैसे भी आगए और sales किस बच्चे का order है फिर accounting team, dispatch team को receipt देगा, dispatch team के अंदर एक बंदा जो है, वो बुक्स निगा लेगा और दुसरा बंदा पैकिंग करेगा और तीसरा बंदा क्या, वोई बंदा कुरियर गरेगा, तो पूरा workflow ऐसा बनाओ, कि जब तक एक का काम खतम नहीं होता, दुसरे काम चालू नहीं होगा, और parallelly उनका काम भी चेक होगा internal check is a part of internal control, internal check is a part of internal control फिस surprise check रखो, अचानक जाओ, check करो कि जो बुला जा रहा हो रहा है कि नहीं हो रहा है एक दिन जाओ, चलो बताओ कितने बुक्स है तिरे बास है inventory में कितने बुक्स है, record में कितने जाओ, जाओ, check करो, surprise check रखो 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 सर्क रखो रखो रहा है are you understanding my point? कभी-कभी मेहने में एकाओ भार मेरे office में सुप दजबे बॉचाआ आँ बासे, बासे बास जाता है तो, of office अब दरगार, सर केसे याए सप्राइज चेक होना बहुती जरूरी है नेक्स्ट इस नॉन रिपोर्टिंग और नॉन इधरेंस अप्लाइंस जो लोग जो बाते सुन नहीं रहे इसको रिपोर्ट करो गड़डिया के बारे में पता करो कि एम्प्लोई क्यों नहीं फॉलो कर रहे हैं रिव्यू दी इंटर्ल कंट्रल फॉलो टाम तब्डाइब आँशल ने सब्स्टों अबड़डिया कर रहे हैं एक एम्प्लोई उपर तक बाते बाते पांचाना चाह रहे है उसको बलते विजिल मेकानिजम विसल ब्लॉइंग इंटर्नल स्ट्रॉंग हो जाएगा एक वोड़ोन थे इफिंपनेंच भर्वीड कर रहा है, एक फिंपनेंच भर्वीड कर रहा है, यह विजल मेकानिजमेंख बहुती है, तो एसा कोई फोन नंबर, एसा कोई इमिल इडी, जिसमें उसका नाम भार्ना है, और प्रम्प्लेंट भर्वीड थे और उपर वाले where control mechanism is needed then every workflow should be documented as if the work is not completed unless until another is checking third point the other role should start when the first role come to an end fourth point establish a surprise check mechanism where the money matters are involved next reporting of non-adherence of key compliance areas non-compliance कर रहा है गरबढ़िया कर रहा है जो system को follow नहीं कर रहा है इसके वारे रिपोर्टिंग होना बहुत ही जरूरी है यह कौन करता है? Intel Auditor यह कौन करता है? Intel Auditor जाके चेक करता है next is review mechanism of the control time to time review करो कि और सुधारना क्या करना है and last is establish a visual mechanism repeat कर रहा है last time identify the key areas where internal control mechanism is to be established next is workflow should be documented that it is not complete if another has not been checked out correct यह बाद? third is the other rule should start when first rule come to an end next is establish a surprise check mechanism specifically where money matters are involved next is reporting of non-adherence of key compliance area review mechanism of the control units and last is establish visual mechanism थोड़ा सा देखते हैं क्या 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 पड़ा सबसे पहले हमने controls के टाइप देखे हैं कितने टाइप है? दो कौन से दो टाइप है? accounting control and administrative control accounting control क्या achieve करना चाहता है? safeguarding of asset and reliability of financial information कैसे कर पाएगा? authorization and approvals segregation of duties physical control over the assets and internal auditing ये कैसे अचीव हो पाएगा? क्या करना पड़ेगा? authorization लाने पड़ेगा हरे transaction के prompt recording करनी है access to asset limited look को दिना है and review and verification administrative control means operational control which means quality work और अगर आप ये देख रहे हो कि next form है similarly internal check का मीनि अपने थेखा what is internal check? allocation of duties in such a manner that work of one is checked by another while the other is performing his own work in a normal way second क्या लेगा? it is a scientific way that no one is responsible for all the phases of transaction and the work of one employee is distributed so that discrepancies are revealed and thrown out very clear guys the work is divided and subdivided internal check में हो गया है correct है बाद? internal check में आपने और एक चीज़ देखी what are the various objective बदाई है division of work fixation of responsibility इसका क्या फाइद है? increase in efficiency जिससे क्या होगा? minimization of error और काम इक के बास नहीं है तो क्या होगा? prevention of fraud quick और जिससे timely सब काम होगा quick preparation of records and facilitated smooth audit work कोई दिकर what is internal audit? independent appraisal established within the organization which examine and evaluate the transaction or activities as a service to the management and assist the members very very clear and last is steps in internal control identify the key areas where internal control mechanism has to be established every workflow should be documented as if not complete unless until other is checking it third is other's role should start when first role come to an end establish a surprise check mechanism wherever the money matters are involved reporting of non-compliance of the key areas no adherence to the key areas review mechanism and establish visual mechanism तो ये चैप्टर को को हम कल बहुत अच्छे से डीटिल मे और जाएंगे एक बहुत सारी चीज़ अभी भी इसमें है कल आले ले लेक्टर में पूरा इंट्रोल कंट्रोल पर हमारा ध्यान रहेगा ठीक है न बाद अभी के लिए इतना ही थैंक्स लोट गाईज जैहिन बाई बाई टेक केर थैंक्यू येस गाईज वार्म वेलकम वेरी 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 गूड मॉर्निंग कैसे हो आप लो एक दा मजमा बस्क्रास मुझे बताव पहला कुंसा चैप्टर कंप्रीट के हमने कंप्लाइंस का रिपोर्ट है अभी कुंसा चैप्टर चल रहा है इंटर्नल कंट्रोल इंटर्नल कंट्रोल सेल्फ स्टेडी में समझने में अपने अपनी लोगों को समझ में नी आता है और जब समझ में नी आता है तो लिखेंगे क्या तो समझेगा नी करेड़ बाद तो जब समझ में नी आएगा तो प्रॉलम आती है इसने ही revision series में हम क्या गरता है एक बार brush up करके देते हैं कि अरे concept मैं है क्या और जो main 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 pointers है थोड़ा सा brief up करके देते हैं तो जिससे at least आपको एक content idea रहेगा तो आपको थोड़ा सा push मिलेगा और ये reporting और internal control 20 मा का curriculum है अरे आपके degree में बहुत बड़ा contribution है बादी कतम हो जाती है तो कोई भी चीज़ को आप ग्रांटी ने ले सकते हैं specifically ये दोनों chapter को आप बिल्कुल ग्रांटी लेना मत that is reporting and basically internal control compliance 20 marks का curriculum बनता है risk management 20 marks का curriculum बनता है 40 mark आपको immediately in cash करना है ठीक है नबाद and you need to prepare the best whatever possible is okay समभव है main main content आगे आप थोड़ा मन से समझ के like you can add up things but yes let me revise what internal control we have done सबसे पहले internal control के broad classification दो है one is accounting control and administrative control accounting control क्या चाता है के जो भी property वो safeguard रहे है चोरी ना हो, asset कर यूनो misuse ना हो, correct है और दूसरा reliable financial information जो reports मिल रहे है वो सही मिल रहे है मैंने दिखा एक बार कि collection वाला बंदा जो collection कर रहे है उधारी collection कर रहे है data से ठीक है वो collection कर रहा है एक लाग receipt बना के दे रहा है 60,000 का 40,000 का reporting गलत कर दिया करेड़ बार तो जो भी reliable financial information होना चाहिए और ये करने के लिए हम बहुत सारी चीज़े करेंगे हम audit करवाएंगे कि क्या जो चीज़े बुली गई है वो हो रहा है नहीं हो रहा है second हम क्या करेंगे हम physical control over the asset रखेंगे check करते जाएंगे हम ये देखेंगे कि हर एक चीज़ को authorization approval के process से जाए हर एक चीज़ को approval process होना चीए bank के अंदर एक officer approval देगा दूसरा उसको execute करेगा एक बंदा approval process मेरेगा एक authorize करेगा दूसरा execute करेगा तो cross check चलता रहेगा correct guys तो ये आपको करना बहुत ही जरूरी है correct बात उसके बात में ये सब करने के लिए क्या various things we need to keep in mind first is authorization process हर transaction को कोई ना कोई authorize करेगा second is prompt recording होना चाहिए timely recording आज goods दे दिया कल entry मारी नहीं चलेगा आज entry मारी कल good deliver हो नहीं चलेगा everything should be prompt recording access to assets should be restricted हर किसी को हर एक जगा accessibility देना गलत होगे सोचो company में 10,000 employee कोई भी किदर भी जाके गुस रहा है कैसे manage करेंगे हर एक को एक restricted area में entry मिलनी चाहिए and हर चीज जो है आपका asset time to time review and verify करना है आपका asset की counting करनी है checking करनी है एक random checking करनी है stock taking लिनी है तो जिससे आपका कही ना कही on the toe सब लोग काम करेंगे उसके बाद administrative control is actually operational control administrative control is actually operational control जो quality work को लेकर चल रहा है बोला कुछ जा रहा है और goods कुछ और deliver हो रहा है कभी-कभी होता है restaurant में हम जाते है order दिया कुछ आया कुछ आपका order किसी और table पे चला गया तो यह miss क्या हो रहा है operational control में गड़ बड़े accounting वाले ने सही accounting करी है जितना order था वोई order का बट देने वाले ने गलत जगा दे दिया तो यह भी नहीं होना चाहिए that is administrative control which control administrative control are you understanding my point are you yes or no 20 plus 20 sir full आते है क्या marks कभी नहीं आते theory subject में कभी 5 में से 5 मांग मिलते है अच्छे answer के लिए 5 में से 3 साड़ी 3 best answer बहुत सरपार बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा handwriting presentation 4 मांग बहुत rarest case तो लगबग सोचो 100 मांग के paper में 70 मांग highest मांग बन सकता है 70, 75 इसके उपर नी grace पकड़ी अस्सी बहुत ज़्यादा बुल दिया है अपर साइड बूर रहा हूँ theory paper में कभी पूरे marks नहीं आता है तो 40 मांग का preparation करोगे तो यहां से 25, 30 मांग ज़्यादा साथ अब in cash कर पाओगे यह आपको समझा है पर 30 मांग 40 मांग passing actually समझो एरी बाद तो 31 मांग ज़्यादा बहुत बड़ा विटेज बनता है 25 मांग तो अब आराम से बना लो गया इस एड़ वेरी क्लियर तो यह देखना administrative control को लेकर हमने देखा कि यहां पर हमेशा administrative control का indirect का संबंदिक इसके साथ accounting control के साथ उसके बाद में अगर मैं बात कर रहा हूं कि next हमने देखा था कि internal check what is internal check allocation of duty in such a manner that work of one is checked by another while other is performing his duty in the normally एक का काम दूसरा check कर रहा है बड़ चेक करनी का एंगल से नहीं वो अपना काम करते करते दूसरे का काम चेक कर रहा है that is internal check the best example is restaurant mcdonald's billing करने वाला बंदा मेंने common example रहा हूं आपको याद रहेगा billing करने वाला बंदा रहेगा बनाने वाला बंदा अलग रहेगा और dispatch करने वाला बंदा अलग रहेगा billing वाला बंदा बिल करके पैसा लेगा बनाने वाला बंदा बनाएगा और देने वाला बंदा देखेगा जो बिल में लिखा है वो ही बना है या नहीं बना है Are you understanding my point? वो serving भी कर रहा है और checking भी कर रहा है तो यह होता है internal check Internal check is division and subdivision कि काम इस तरीके से divide हो या further divide हो कि जो भी discrepancies और problems है वो system से भार हो जाए और quality output मिले है काम सही डंग से हो that is internal check Are you understanding my point? Yes or no? Internal check में कोई भी एक काम अकेला मंदाब पूरा काम नहीं करेगा पूरे काम को छोटे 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 phases में divide किया जाएगा पूरे काम को छोटे छोटे phases में divide किया जाएगा Are you getting my point? और हरे को अपना अपना रोल define रहेगा correct guys तो what is the objective of internal check in what you do in internal check first is allocation of duties to specific person काम बाटना second is obtain physical and financial confirmation of the facts third is the breakdown of the accounting procedure के accounting भी हो रहा है goods भी देरे ऐसे नहीं है तो आप छोटे छोटे transaction करके छोटे छोटे recording करे होगे तो जिससे काम बढ़ेगा and reduce the possibility of errors and fraud यह हमने नहीं पढ़ा था हम रिपीट कर रहा हूँ what happens in internal control what is the objective you allocate duties to specific person physical and financial confirmation रेकॉर्ड में जो लिखा है और actual में जो है वो चेक किया जाएगा फिर financial transaction को छोटे छोटे पार्ट में डिवाइड किया जाएगा like in restaurant जैसे direct restaurant के order का बिल नहीं बनता है पहले क्योटी बनता है kitchen order ticket correct बाद क्योटी बनने के बाद बिल बनता है उसके बाद cash receipt बनती है एक ही transaction को तीन पार्ट में डिवाइड किया है एक ही transaction को order क्या मिला क्योटी order execute हो गया बिल और order execute करने पैसे आये की नहीं है payments are you understanding my point तो क्या accounting procedure को हमने small part में डिवाइड किया है answer is yes and now you are breakdowning the accounting procedure and reduce the possibility of errors and frauds error frauds कम करने की पूरी संभावना है repeat करो what is objective allocation of duty to specific person second is obtain the physical and financial confirmation of the facts जो actual में है और जो records में दिख रहे है वो verify करो तीसरा facilitating the breakdown of the accounting procedures जैसे काम वैसे entry समझ में आए मेरी बात and next is reducing the possibility of errors and frauds यह सब करके क्या होगा error होने के chances कम है गलतिया होने के chances कम है very very clear guys repeat again allocation of duty to specific person obtain physical and financial confirmation of the facts next is breakdown of the accounting procedures and reduce the possibility of errors and frauds reduce the possibility of errors and frauds are you getting my point correct guys अब internal check में क्या features क्या होट करते आप क्या क्या चीज़े internal check में दिख कर आती है कुनसी बाते आपको जलक कर आती internal check में क्या वहाँ पर division of work and responsibility हो रही है क्या वहाँ पर role सब का define हो रहा है काम divide हो रहा है क्या वहाँ पर किसी एक के पास पूरा control नहीं है क्या internal check में rotation of staff होता है क्या आज ये cashier कर लिए और कुछ करेगा या एक week के लिए cashier अगले week में और कुछ entry करेगा क्या वहाँ पर किसी एक बंदे पर और confidence नहीं रखा चाता है क्या internal check में collusion को avoid करना चाहिए मिली बगत क्या वहाँ पर physical inventory check करते रहना time to time record के साथ क्या वहाँ पर asset पर unauthorized use allowed नहीं है are you understanding my point और क्या administrative power financial power बटे हुए and also they try to prevent the losses or misappropriation these are the various essential features of internal check repeating again what are the features of internal check division of work and responsibilities fixation of defined responsibilities absolute control to anyone is avoided rotation of staff too much confidence of anyone is avoided avoid collusion avoid collusion physical inventory of stocks and physical assets should be taken unauthorized use of assets should be avoided financial administrative power should be distributed and prevention of loss or misappropriation ठीक है नबाद तो यदे को रात तो रात तो नहीं याद रहेगा दो तीम बार रीड करो तो याद रहेगा ऐसा तो नहीं होगा जो अब भी रीड करा हो याद आगे खतम हो गया बस एक्जाम दे दिये इतना असान नहीं है ठीक है नबाद अभी जैसे आप पर कर रहे हो घर जाके और रीड करोगे सेल्फ में बंद गर के लर्न करोगे थोड़ा तो एफ़र्ट लेना पड़ेगा आपको इसा तो नहीं होगा कि डियरेक एग्जाम के एक दिन पहले पोड़ो तो आने वाला है ठीक है नबाद उसके बाद वाट इस दो अब्जेक्टिव क्या फाइदे है पहला डिविजन ओफ वर्क जिससे क्या काम बाट रहा है तो सबका रोल फिक्स हो रहा है जिससे क्या होने के चांसे से एंक्रीज इन एफिशेंसी जैसे एक्जाम्पल है कि बर्गर बनाने वाला बर्गर ही बनाएगा आगे के तीन मेन है तो उसके एफिशेंसी बढ़ेगी सर्विं करने आले बनाएगा फास्ट है आगा यह ओडर हा यह लो यह लो यह लो यह लो यह लो लाज इंक्रीज इन एफिशेंसी और मिनिमाईसेशन ओफ एरर एफिशेंसी बढ़ेगी तो एरर्स कम होगा और फ्रॉड होने के चांसे इस कम है क्यों क्योंकि एक बंदे के हाथ में पूरा रंजाक्शन काम बठा हुआ है एंड क्विक प्रिपरेशन ओफ एन्वल रेकॉर्ड एंड स्मूद ऑडिट वर्क कि सब टाइमली रेकॉर्ड रेडी होंगे और ऑडिट भी टाइमली कम्प्लीट होगा वनेगे बंदा लगाएगा शूपर वाइजर काम को पुरा लिखके लेगा youtube 6 काम करेगा और दिस्पैच टीम動画 डिस्पैच करके फीट्बैक लेने वाला बंदा पर्युजभा है पता चल् UT रहा है मैं ही पैसे ले रहा हूँ, मैं ही बिलिंग कर रहा हूँ और मैं ही फीडबैक ले रहा हूँ, मेरी काम में गड़बड भी रहेगे, मैं फीडबैक अच्छा लिखवा दूँगा तो what happens, the whole work is not in one hand and इसमें fraud होने के भी chances पूरे कम है fraud होने के chances भी पूरे कम है तो इसी लिए किसी एक के हाथ में control नहीं देना चाहिए is that very very clear अरे हाँ या ना what is the meaning of internal audit internal audit is appraising, checking करना, appraisal देखना देखो एक समझना internal control, internal check, internal audit तीन पहलो है internal control, management ने policy बनाई smooth functioning के लिए objective अचीव करने के लिए कानून का टाइम लिए पालन होने के लिए और quality work के लिए समझाए मेरी माद management ने policies बनाई बड़ वो policy सही डंग से follow हो और सब सही करे इसके लिए internal check है और लोग follow कर रहे के नहीं कर रहे management पता करना चाहता है इसके लिए internal auditors है internal समझा है मेरी माद हम चाहते हैं कि students को quality, timely delivery, books and pen drive मिलें तो हमने पुरा process बना है, workflow बना है correct है कि एक बंदा entry करेगा, दूसा बंदा books की receipt बनाएगा, तीसा बंदा packing करेगा, चोथा बंदा dispatch करेगा हमने पूरा workflow बना है इस workflow को बनाते समय internal check ध्यान में रखा हमने और यह पूरी policies जो हमने क्यों बनाई है, क्योंकि हम चाहते है profit में की, quality service, compliance timely delivery, correct बार और हमने एक auditor appointment किया कि क्या यह employees timely काम कर रहे के नहीं कर रहे है जो policies बनी है, वो implement हो रहा यह नहीं हो रहा है, जाके appraise कर, study कर, review कर appraisal कर, are you understanding my point? क्या वो auditor management को बहुत बड़ा contribution है yes, क्या वो auditor management को बहुत सारी बाते बताएगा yes, क्या auditor आके बताएगा कि जो आमने बाते बोली हो follow हो रहा है नहीं हो रहा है, yes, क्या auditor बताएगा क्या loophole से उसके अंदर, yes क्या auditor हमें और inputs देगा, yes तो auditor, internal auditor बहुत बड़ा input देता है to the top management क्या उनके governance में कोई कमी आएग क्या उनके controls में कमी आएग क्या उनके policies में कमी आएग क्या गड़बडिया कुछ हो रही है, fraud कुछ हो रहा है तो that is internal audit are you understanding your point? तो internal audit, shareholder चाते है या management चाता है management चाता है, कि जो उन्होंने company में policies बनाई है वो follow हो रहा है, नहीं हो रहा यह check करने के लिए internal auditor आएगा और पूरे system को appraisal करेगा, study करेगा review करेगा, और यह internal audit is like a service to the top management and assist them in making the policies and procedures is that very very clear? करेगा, तो what is internal audit बता हिया, it is an independent appraisal which is established within the organization which examine and evaluates the activities as a service to the management and assist the members repeat again, it is an independent appraisal appraisal करना, performance appraisal, जैसे employees performance appraisal होता है, HR department करता है employee न अच्छा काम किया, नहीं किया, grow करा नहीं किया, performance appraisal, तो वैसे independent appraisal established within the organization with the view to examine and evaluate the various activities जो भी काम का चल रहा है, as a service to the management and assist the members कोई दिक्कत बताईया अब आगे बढ़ेंगा What are the various steps in internal control बढ़ा दाम नहीं First, identify the key areas जापे control चाहिए Then, workflow design करो and workflow ऐसा design करो कि किसी क्या होता है आपर किसी एक का काम complete होते ही दुस्से का उसका काम check होगा तीसरा, समझा मेरी बात The other role come to an end start, you know, other role come to an end another work start इस तरीके सबको पूरा designing करनी है Next, surprise check रखना है ठीक है, कोई भी non-etherence है कोई follow नहीं कर रहा है उसकी reporting होनी चाहिए and review mechanism कि कहा कहा पर और सुधारना करना है and vigil mechanism इस तरीके से आप पूरा internal control को design करोगे बताए, क्या क्या करोगे Step 1, identify the key areas where control need to be designed Step 2, every workflow should be documented that if it is not complete, if another work is not being checked, Step 3 work of one, the other role will start when other first role will come to an end Fourth क्या है Surprise, check, mechanism non-otherence should be reported and review mechanism and vigil mechanism पक्का, थोड़ा-थोड़ा यादा आ रहा है थोड़ा-थोड़ा correct है चलेगा तो guys, आज हम थोड़ागी बढ़ेंगे यहाँ पर हमने यह last पढ़ा था अब internal control की क्या खामिया है internal control में क्या limitations है, internal control के क्या drawbacks है यह आपको बताने what are the drawbacks and the problems in internal control अभी तक मैंने जितना कल पढ़ाया था उसको go through करा के दिया अब मैं content चालू कर रहा हूँ थोड़ा-थोड़ा फ्रेशन समझ भाएंगा हमने क्या पढ़ा था internal control के क्या limitations है यह वहला discussion पर मैं हूँ सबसे पहले सबसे पहले आपने control बढ़िया design किया है बट जो लोग है वो ही गलत है उनको आते ही नहीं है मैंने जैसे बताया हमारे आपे कि visitor unnecessary कोई visitor society में ना कुछ है तो आपने software install किया है सबी societies में होता है जैसे mygate है यह है वो है software install किया है तो वो software कैसा है कि OTP आएगा confirm होगा तो यह visitor अंदर आ सकता है बट वो watchman को mobile चलाना ही में आता है तो control के ऐसी के ऐसी है समझाय में नहीं हुआ है हमने ना barricades बढ़ा है remote control आजकिल very common ठीक है ना barricades बढ़ा है उसको train किया कि भाई ऐसा button दबाना ऐसा करना वो हमेशा confused आता है कि क्या ही है समझ में ना जब बंद करना तो चालू करता है गाड़ी चले जाती है जब चालू करना तो बंद करता है गाड़ी को bank कर लेता है barricades तो manager ही poor है तो हमने system तो सही बना है बट सलाने वाले लोग ही गलत है तो क्या हम successful रहने वाले है not at all are you understanding my point तो सबसे पहले poor manager is a problem ठीक है ना बाद second यहाँ देखो यहाँ पर क्या लिखा है shift in the macro condition government policy बदल गई हमारे control के ऐसी कि देशी पूरा system बदलना पड़ेगा consumer taste preference बदल गया तो हमारे control कुछ काम का नहीं है macro environment हमारे आतमे नहीं है are you understanding my point government policy बदली क्या हम रोख सकते है correct बाद competitor ने कुछ change लाए बदलाव लाए क्या हम रोख सकते है नहीं रोख सकते है economic condition lockdown गोशित हो गया हमारे आतमे control की ऐसी की ऐसी business नहीं हो गया समझो तो control फिर कुछ काम का नहीं macro conditions के सामने macro environment के सामने हमारी चलती नहीं है तो control failure पर आ जाता है control क्या हो जाता है failure पर आ जाता है अच्छा control internal control सिभ एक assurance दे रहे but एक 100% assurance नहीं दे रहे के हम successful है एक reasonable assurance दे रहे यहाँ सब सही चल रहे 100% guarantee नहीं दे रहे के everything is on the toes are you understanding my point तो is it providing reasonable assurance और is it providing absolute assurance it is only providing reasonable assurance आश्वास्वन देना reasonable confidence देना but not 100% confidence that you are on the toes here everything is on the toes कल मैं सबस्थ मुझे मेरे business में प्चार employee है मैंने पूरे policy बना के मैं चला गया मैं जा रहो एक मेने के लिए business हमाल ले नहीं मैंने control system बना है बट वो भी fail हो सकता है मैं फिर भी डर के जाओंगा phone करूंगा camera check करूंगा correct बात control system design तो किया है मैंने बट क्या वो 100% guarantee दे रहा है कि सब चीज़ ही चल रहे है नहीं मुझे फिर भी अपना दिमाग तो लगाना ही पड़ेगा तो it is just providing reasonable assurance and not the absolute assurance about the success of the internal control फिर collusion बिली बगत दो तीन जन मिल जाए तो control system की दज्या उड़ा देंगा बरगर बनाने वाला बिलिंग वाला बंदा बरगर देने वाला बंदा और बिलिंग वाला बंदा मिल जाए बिल बनाएंगे 4 का, बलेंगे 6 दे तपा मिल बनाता हूँ, और में बना देता हूँ. और देने वाला बलता है मैं भी देता हूं collusion बर्गर का बिलाया कितना चार बर्गर गया कितना छे और दो बर्गर कैसे बताया कि चुओं ने खा लिया क्या कर लो गया समझे निवार तो collusion से पूरे control की धज्या उड़ सकती है सब मिल गया है यह जो aggregation वाले लोग मिल गया मिली बगत बन जाए तो आपके पूरे system की band बचा गए यह बत तो clear है are you understanding उसके बाद control को cost benefit angle जैसे example है कि मैं कुछ पता चाहता कि मेरा PDF लीग हो रहा है तो मैंने बोला तो आपको I made a software software खर्चा आ रहा है 5 लाग revenue दो लाग मैं बोलता जान दो PDF लीग होने दो सीधी बाद है तो cost benefit analysis शायद control बिठाने गए software systems या आप company में बिठाने गए आपको वह महंगा बढ़ रहा है as compared to what the benefit is as compared to the benefit is benefit is very less cost is more you may not go for the internal control you may not go for the internal control जैसे example है हमारे go down से आप सब चारपहँएर की चोरी औरी परवन हमने बोला कि स्टाफ हायर करते चोरी रुख जाएगे स्टाफ 15 अजार का चोरी पाच अजार की सेंच बनता है हम बोले जाने देना है चले दो देखेंगे जो बड़ा प्रॉल्म माइगा तो देखेंगे एक स्टाफ गोड़ाँ पर रुखा रहेगा जो माल जा रहा है चेक करेगा माल निकालने वाला बंदा ही माल दे रहा है कस्टमर को माल निकालने वाला बंदा गोड़ाँ से कस्टमर को लोडिंग करके दे रहा है तो वो निकालने वाला बंदा ही कर दाल कि दे रहा था थौदा बमने ब righteous खेने वाल बंढ एलग रहे गा लोड़िंघ अखर एक हो एक बंदा एंड कर ले थे लुड़ करोई उ चेक करे लूडब बढ़े गया 15 लत भड़ा सैंग्द वो चारह सार भाइदा उसम शुचान जानने दो 14,000 का नुकसान, तो cost benefit में हो सकता है, control के लिए cost is more, and benefit is very less, so we will not install the internal control, very very clear guys, and उसके अपने inherent limitation है, control की designing ही गलत है, control की designing ही गलत है, तो आप मेरी बात मनना, कि control की designing ही गलत है, उस case में आपको यह समझना है, कि कि जब control की designing ही गलत है, तो सारे system की band बच सकती है, तो guys, यह सब क्या था, drawbacks of internal control, बताएं, क्या-क्या drawbacks है, पहला drawback, correct, first is poor manager, लोग चलाने वाले लोगी गलत है, तो फिर control कैसे चलेगा, correct है बात, second is, shift in the macro condition, macro condition मतलब external environment, में बदलाव हो रहा है, वो अमारे आथ में नहीं है, शाद वाँ पे change होते हैं, हमारे policy गलत हो जाए, correct है, third is, no absolute assurance, only reasonable assurance, fourth is, collusion problem, fifth is, cost benefit analysis, चंट्रोल बिटाने का खर्चा जादा है, benefit, बेनिफेट, कम है, शाद ऐसा हो सकता है, and next is, inerent limitation, inerent limitation, सबस्थ मेरे फ्रेंड के शॉप में से, 10-20 रुपी की चोरी होती रहती है, महिने बर में, 314 रुपी की चोरी होती है, मैंने बहुता है, camera बिटा, हाई एंड, camera, एकदम खोद के, scan करके, बता है कोन चोरी कर रहा है, उसके finger prints भी capture हो जाए, सामझेगे, camera आता है, 20 रुपी का, सैंसी नहीं बन्दा, cause benefit and inherent limitation, बता है, 6 points, repeat करना अपने, poor managers, shift in the macro condition, no absolute assurance, collusion, cause benefit analysis and inherent limitation, repeat again, poor managers, shift in the macro conditions, no absolute assurance, collusion, cause benefit, analysis and inherent limitation, easy आ रहा है, याद आ रहा है कुछ चीज है, online जन्ता से पूछते हैं, Sir, many student watch it on phone, it is a sincere request to show your notes on a big screen, this is needed, really needed, okay, okay, चले रहा, मुझे लगए, मुझे लगए subject रही है कुछ, हाँ, तो, उसे suggestion दिया, तो उसके गाहां में, okay, तो माइ पॉइंट इस, ये 6 limitation आपको जादार है, तो limitation of internal control, अब तोड़ा आगे बढ़ेंगे, तोड़ा सा और कुछ चीज़ें में, गुरू करना चाहता हूँ, वैसे broadly, controls दो टाइप के हैं, बट अगर आप पूरा समझना चाहते हो, तो उन्होंने, 4 टाइप में भी दिया है, comprehension form में, comprehensive form में, 4 टाइप में, आप टॉपिक को, internal control के discussion को, 4 टाइप में डिवाइड कर सकते हो, पहला टाइप है, accounting control, दूसरा टाइप है, operational control, तीसरा टाइप है, internal check, चवतर टाइप है, internal audit, तो अगर internal control समझने, तो यह 4 topics समझोगे, तो internal control समझेगा, यह 4 चीज़े समझोगे, तो internal control समझ में आएगा, आप directly internal control नहीं समझ सकते हैं, यह 4 चीज़े समझने के बाद, internal control की बात होगे, रिपीटिंग अगें, accounting control, administrative control, internal check, internal audit, क्या इसमें कोई दिखा देना, what is internal audit, independent appraisal, which is a service to the management, तो यह रखने बात, यहार आपको, second, what is internal check, internal check is allocation of duty in such a manner that, one work is checked by another, while other is performing his own duty, what is operational control, देखो, efficiency increase करना, productivity increase करना, मतलब आपके काम में, output, आपके काम में, quality work आना, that is, what, operational or administrative control, and what is accounting control, के final preparation, of financial statement, सही financial statement प्रिपेर हो, turnover कुछ, पताय कुछ, गरबड है, करेट बाद, तो यह होता है, accounting control, यह सब होने के बाद, accounting control, internal check, internal audit, होने के बाद, हमें confidence आएगा, management को, कि हमने जो plan किया, वो achieve हो रहा है, और अगर हो रहा है, that is internal control, very very clear guys, अब इन्होंने एक paragraph दिया है, एक paragraph में, इन्होंने क्या किया है, कि, small entities में, internal control का क्या लेना देना है, छोटे organization, चार-पाच लोग काम कर रहा है, एक shop में जाओ, तीन workers काम कर रहा है, owner काम कर रहा है, अब उसमें एक पारलेजी का order आए, बिलिग एक बनाएंगा, पारलेजी एक लेकर आएगा, carry bag में एक दालेगा, एक गाड़ी पे रखके आएगा, परोडेगा ही नहीं, परोडेगा नहीं परोडेगा, इतना मारजीन होता ही नहीं बिसनस, small organization, तो इतना नहीं possible है, तो वहाँ, sorry, 30 पैसा, 40 पैसा, retail margin, correct, hardly कुछ लेता है, correct, hardly 5% to 8% margin लेता है, तेगे ना बाद, दर्द नहीं भार निकालना है, तो मारजीन बहुत काम है, तो माई पॉइंट इस, अदर्टेशन एर, कि small entities में duty डिवाइड करना, देखो, तो स्मॉल एंटीटेँ जाओंके, कोई ऐसा थाओं के, कैष applicable, कैष से पीयाह है, कैष publi पर एंटीज़ का dal रहा है, पैकिंग कर रहा है, वह बिंग कर रहा है, कariamente में से बाद भाद संवाद संवाद है। चोटे चोटे shop में वही ओनर ब्रे बनाता है, वो ही अंदर goods दिखाता है, वो ही carry bag में दलता है और वो ही पैसे भी लेता है, और thank you भी भोलता है समझे मेरी बार, तो क्या segregation of duties duty divide करना, छोटे organization में possible, not possible, not possible अरे जैसे example है, कि एक mcdonald's का 30 रुपीज के बर्गर के लिए तीन लोग involved है, एक bill बना रहा है, एक burger बना रहा है और एक dispatch कर रहा है, बट एक shop के अंदर 30 रुपीज की biscuits के लिए, वो ही बंदा biscuits भाटे है क्योंकि वहाँ पर इतना business नहीं है, इतने लोग नहीं है mcdonald's के outlet पर शायद दिन का 1 लाग का से लोगा वो shop में पूरे महिने बर में 3 लाग का से लोगा are you getting my point? तो इतना affordable नहीं है तो what is the internal control in small entities? छोटे organization में internal control को लेकर क्या समझ में आ रहा है are you getting my point? अरे yes or no? broadly वो दो ही लिखने है वो दो ही लिखने है उन्होंने बुला कि वो चार समझने के लिए आपको चार में डिवाइड करते है academic point of view से बट वैसे दोटाई तो guys understand here what is my point? मैं क्या बूलना चाओंगा मैं ये बूलना चाओंगा कि small organization में in small organization segregation of duty is not possible duty को बाटना possible नहीं है correct बाट तो फिर कैसे करेंगा अरे बट और एक फाइदा है small organization oversight अकेला उन्होंनर पूरे काम को oversight बैट के पूरा बैट के पूरा लेकर रहा है लाए क्यों लाए समझाए मेरी बात तो वो निग्रा नहीं रख सकता इतना oversight रख सकता है तो इसलिए duty डिवाइड करनी की ज़रुरती नहीं है समझे छोटे organization में एक छोटा वड़बाओ का snack center है वो उनर बैटा है जा चोटी वड़बाओ ला जा उसको चाहिए दे आज आज आप बेल ले अरे उसने पैसे नहीं ला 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 manage कर लेगा वो oversight कर लेगा निगरा नहीं रख लेगा क्योंकि इतना ही transaction है जादा नहीं है तो that is the benefit what is our drawback हम segregation of duty नहीं कर सकते हैं segregation of duty नहीं कर सकते हैं what is the benefit the benefit is the owner manager can oversight the whole organization owner manager can oversight the whole organization are you getting my point yes or no correct है कि नहीं है but और एक drawback है owner manager खुद system को हो रहे ही तरह है sale हुआ 2 करोड का entry मारी 1.5 करोड की tax की चोरी तो यह drawback है small entity there is a limit of segregation of duties duties segregate करना possible नहीं है but owner manager can oversight the organization but over manager themselves can override the control over manager themselves can override the control वो खुदी गरबड़िया कर सकते हैं क्योंकि उनके आतमे पूरा आतमे entry मारना है उनके आतमे cash देना है goods लेना है वो खुदी गरबड कर सकते है manager के आतमे पूरा good on handling है वो goods ज्यादा देदेगा कम देदेगा यह गरबड होने की पूरी संभावना है शायद जानमुझके भी गरबड हो सकता है without intention भी हो सकता है शायद order 10 चीज़ का था गलती से 12 चीज़ दे दिया उनसे गरबड हो सकती है override the control is possible तो यह 3 point आपको exam में लिखकर आना है पहला in small entities there is a limit in of segregation of duties but owner manager can oversight the activities and the organization also owner managers may override the control कोई दिकत पक्का एकदम ही जी yes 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 जल्दी बुलो नीदी what is the exact query please put बुलो consideration specific to small entity what is point 1 limit of segregation of duties second owner manager can oversight and third owner manager may override the control कोई कोई दिकत आगे बढ़े है चलेगा अब यह देखो एक और एक content आ सकता है आपको the content is what are the various elements of internal control internal control करने के लिए क्या-क्या चीजे लगेगे internal control करने के लिए क्या-क्या ध्यान में रखना पड़ेगा what are the various elements of internal control एक सेके लिए मोडुल भी उपन करके बता था see what are the various elements of internal control तो internal control करने के लिए आपको क्या बात ध्यान में रखनी है यह वाला discussion यह पर चल रहा है is that very very clear are yes or no अच्छा internal control से क्या बता चाहता है बता ही वाट इस इंटरल कंट्रोल अभी क्योशन ब्रॉडली पूछ रहा हूँ what is internal control तो तफ रहेगा आप को लते है वो गिव दे मीनिंग ओव internal control तो पहले तो आप क्या करोगे SA315 का reference होगे standards on auditing इसका reference होगे दो-तीन reference होगे internal control क्या होता है but what do you think अच्छा correct और एक internal control is basically designing policies which give assurance to the management एक आश्वासन देना कि we are achieving the objective we are complying the law reporting is done correctly correct बात यह दो-तीन चीज़े अगर है reporting सही हो रही है compliance of law हो रहा है quality output हो रहा है और हम अपने objective को achieve कर रहा है ऐसी policy की design करना ऐसे कामकाज को design करना ऐसे system को design करना जिससे हम अपने objective को achieve कर पाए दूसरा है कि हम quality output दे पाए तीसरी बात है कि हम compliance of law पूरा कर पाए और सही reporting reliable reporting करे तब जाकर internal control is working is this very clear तो देखो यह चीज मैं आपको जस्ट मैं उपर आपको लेके जा रहा था देखो यहां पर see this SA 315 standards on auditing 315 यहां पर internal control को क्या define किया है read करते है सब लोग aloud read करेंगे जितने लोग online live में देख रहे है वो घर पे read करेंगे ठीक है न बात the process design implemented and maintained कौन बनाता है यह by those charged with governance management and other person who is making this process designing and implementation it is done by those which charged with governance बना board of directors those with management बना board of directors and any other person जिनको लेकर आप काम करते हो management किसकी मदद लेकर काम कर सकता है तो क्या करता है यह process जो design आप कर रहे हो जो planning कर रहे हो पूरा काम का process design कर रहे हो पूरे work का process design कर रहे हो यह design करने में आपको क्या करना है provide reasonable assurance क्या provide करना reasonable assurance about the entities objective with reliability of financial reporting एक तो हम objective अचीव कर रहे है reliable reporting कर रहे है effectiveness and efficiency of the operation and compliance with the applicable laws and regulation चार चीज़ का अश्वास रहे है achieving the objective efficiency and effectiveness in the work quality तीसरा reliable information and compliance of law ऐसा process design करो ऐसा process implement करो ऐसी planning करो organization चलानी की कि आपको खुद को feel हो कि हमने जो बोला है वो achieve होगा आपको लगे कि जो बोला जा रहा है वो हो रहा है आपको लगे कि जो report हो रहा है वो सही है और quality output हो रहा है यह सब अगर हो रहा है तो आपका process सही design हुआ है इसे internal control बोला जाएगा internal control मतलब top management का control over the organization top management का within the company control top management भले full day काम नहीं कर रहा है top management का ऐसा control है company के अंदरू नहीं कि वो objective को achieve करेंगे वो quality output देंगे वो compliance of kanun करेंगे और चौती बात अगर मैं बुलूंगा the fourth thing is proper reporting करेंगे यह board of director के पास होना चाहिए that is internal control जैसे example है बेरे जीचे एक medical store वाला है उसने इतना बढ़िया control design करके रखा है वो 6 में साल में hardly 3 में आता है और बढ़िया चल रहा है business और ठीक उसके सामने बहुत बड़ा medical store है और ओनर रोज आके बढ़ता है सुबह 9 से रात के ग्या रहा था उसको holiday पर कभी देखा ही नहीं जाते है सब फरक क्या वो खूद पूरा control कर रहा है बनाद चला रहा है और ये बंदे ने control system design करके रखा है कि वो नहीं भी रहे उसका काम चलने वाला है वो नहीं भी रहे वो जाकर डली में बैटा है मंबई जाके बैटा है उसको पता है कि customer की complaint नहीं भी रहे उसको हिसाब की तब सही मिलने वाला है उसको माले में अब वो आके दस दी में आता है टनोर कितना हो गया cash कितना परचिस हिसाब देखके चला जाते वो नहीं भी रहे GST की गरबट नहीं होगी द्रग इंस्पेक्टरा के खड़ानी हो compliance of कानून तो मुझे बताओ management के लोगों ने इतनी सही designing कर रखी है process की इतना सही process का implement किया है उसको पता है कि उसका objective अचीव होगा उसको पता है कि कानून का पालन होगा कुछ notice नहीं आएगी उसको पता है कि भाईसा जो काम है वो सही चलेगा efficiency and effectiveness और उससे पता है कि हिसाब किताब भी सही मिलेगा इससे बड़िया चीज क्या है इससे बड़िया चीज क्या है लोग गलती क्या करते है control designing करते हैं process की designing सही करते हैं लोग खुद process में involved हो जाते हैं अरे आपने बाजू में रखके process करवा के लेना है आप management के लोग है आपके अपर जिम्मेदारी कंपनी को grow करने पर है तो आप process में involved होगे तो नहीं होगा process बनाओ और लोगों को involved करो और ऐसा process बनाओ कि आपको चार चीजे अचीव हो ऐसा assurance मिले that is internal control थोड़ा सा language लिख पाओगे थोड़ा सा exam में बताओ क्या लिख होगे रीड करो चलो read it aloud the process design implemented and maintained एक तो designing करी apply भी किया और maintain भी किया किसने किया by those charged with governance, management and other person ऐसा process, काम का process design किया है, implement किया है maintain किया है किसने किया है, those charged with governance, those charged with management and other person जो process क्या कर रहा है provide reasonable assurance किस चीज का आश्वासन देगा achievement of entities objective, क्या होता है profit making आगे with regards to reliability of financial reporting सही हिसाब किताब मिलेगा with regards to effectiveness and efficiency of operations and compliance of applicable laws and regulation are you getting this what is internal control the process which is design, implemented and maintained by those charged with governance management and other person which provides reasonable assurance with regards to the entities objective and and about reliability of financial reporting effectiveness and efficiency of operations and compliance of applicable laws and regulation एकदम पहस्क्रास मजा आगे है मेरको मेरको तो मजा आगे है वो आपको नहीं मलूँ है आपको नहीं मलूँ है आपको नहीं मलूँ है 315 लिखना है ना लिखना है standards on auditing 315 define this नहीं यादे नम्मर गलत लिखने बिटर मदलीव as per the respective standard of auditing बढ़ वो समझ जाते है समझ में हागा है ठीक है ना पाज तो अब ये internal control के बाते हो गए internal control के अगर मैं बात कर रहा हूँ let us come to the various elements ये करने के लिए internal control designing करते समय क्या-क्या बाते ध्यान में रखनी पड़ेगे process design करते समय ऐसा planning करते समय process design implement maintain करते समय क्या मुद्धे आपको ध्यान में रखना है पहला segregation of duty उसने क्या कर रखा है एक बंदा billing करेगा दूसरा पैसा लेगा और medicine देने अले बंदा लग रहे सबका sign लिया जाता है बिल करने बंदे का sign बिल पे रहता है देने अले बंदे का sign sign रहता है चेक करके देगा तो segregation of duties proper organization structure यह head यह का head यह की निचे यह काम करेगा proper organization structure कौन किसको report करेगा planning organization structure जो अपने 11-12 में पढ़ा था types of horizontal, vertical correct उसके बाद objective and policy statement proper policy बनाओ कि तुमें यह नहीं allowed है बिलिंग वाला बंदा अगर बिलिंग करने के लिए present नहीं है तो कौन बिलिंग करेगा proper policy statement बनाओ और employees को communicate करो उसके बाद authorization and approval एक authorization वाला बंदा अलग, ठीक है ना बात वो रहना अच्छी है, then personal management लोग अच्छे हायर करो people should be very good and trained आप कोई भी hire करोगे नहीं चलेगा थोड़े से अच्छे लोग hire करना बहुत ही जरूरी है, देखो यहाँ पर लिखा है person, person मतला have the capabilities उनके पास personal characteristics caliber बंदा चाहिए are you understanding, कोई भी tom dick हरी गड़ा करोगे, कैसा चलेगा आपका system इलने वाला है पहले आपको costly पड़ेगा पर बात में वो जब business grow करेगा वो employee की salary affordable है are you understanding my point जैसे मैंने क्या किया है GST return बनाने वाला बंदा है client से data लेने वाला बंदा है GST return बनाने वाला बंदा है और check करने वाला बंदा है GST return बनाता है वो 12th pass out है, उसको GST का GST return बनाने वाला बंदा तो काम कैसे होगा you should hire a good person and management ने time to time जाकर overview करते रहना है management बोल दी हमने control बना है अरे तुमने बनाया review तो करो monitor करो, check करो owner आके check करता है क्या गरबड़ी हो रही है क्या mistakes हो रही है फिर आके policy बनाता है तो time to time management का भी रोल है ऐसा नहीं के management completely free हो गया है management need to monitor it, review it, check it from time to time समझे मेरी बात देन उसके बाद अगर आब यह देखते हो proper accurate record maintain होना बहुत जरूरी है accounting systems पे believe करो without records don't do execute anything अब मेरे client है वो पहले good deliver करता है 10 दिन के बनाता है यह क्या system है पहले record keeping आप good deliver हो गया पहले भी बनना चाहिए goods आया पहले entry होनी चाहिए आपके पहले entry होनी के बाद goods देना चाहिए record keeping is very important हिसाब किताब लिखा पड़ी होना बहुत ही जरूरी है और उसके बाद accounting control design करना है asset protection करना है और supervision भी करना है someone responsible for day to day जब यह पर transaction है तो एक supervisor appoint करो कि जो काम बोला गया हो रहा है builder लोग करते है builder क्या करते है contractors काम कर रहे एक supervisor करते है कि contractor ने जो बोला है वो किया है नहीं किया मैं builder हूँ यह contractor है यह building बनाएग मेरा supervisor यह यह जाके check करेगा कि काम हो रहे के नहीं हो रहे तो supervision possible then go for it nothing wrong in it वो जा जाके जो जो quality work करवान है करवा के लेगा are you getting my point जैसे example है कि आपके societies में cleaning staff होता है 10-15 cleaning staff के अपर एक supervisor होता है जो देखता है कि काम हुआ या नहीं हुआ तो वो भी करना बहुत ही जरूरी है तो आपको अगर अच्छा internal control चाहिए duties को divide करो आपको internal control अच्छा चाहिए proper structuring करो organization में उसके बाद proper policy बनाओ उसके बाद authorization approval process अलग रखो एक approve करेगा दूसरा execute करेगा तीसरा अच्छे लोग hire करो management का काम खतम नहीं होता है review करते रहना है उसके बाद proper record keeping करो accounting control install करो जिससे protection of acid भी important है and last is supervision need to be undertaken बुलो क्या क्या हैगा segregation of duties organization structure जैसे ये कुछ बहुत है centralization decentralization correct third is objectives and policy statements next is authorization and approval next is persons caliber competent integrity next is management should review and monitor the control next is records and reports accounting control should be installed protection of asset and supervision and supervision can you repeat again segregation of duties organization structure objectives objective and policy statements correct authorization and approvals persons management records and reports accounting control protection of asset and supervision internal control internal control internal control elements internal control at small organization internal control at small organization ये अपको अगर अगर एक्जाम में क्वेस्चन आता है ता आपको लिखते आना चाहिए और internal control in comprehensive fashion चाहिए कुन से चाहिए accounting operational internal check internal audit दो मिन रीटी करो है सब जो भी होगे रीटी करो ये चैप्टर ना बहुत common points है बहुत समय है लेख सकते है थोड़ा सा येस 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 बट module इसले content की इदर कुन से adding हो याद रखना आपको बेटर रहेगा कभी बेटर रहेगा कभी बेटर रहेगा येस येस बेगना शुलिंग सर can we write about decentralization and centralization not so you need to write कि वाइल planning define the role हरे का role define करो कि हरे का position करो हुव रिपोर्ट तो हम ऐसी जीज आपको लिखनी है कोंसे केस में और ऑर्गनेसि इस स्ट्रॉक्चर में थेक है ना बात तोड़ा साब रीड करोगे ने एक बार आपको समझेगा कि क्या किस कॉंटेक्स में है बट एक बार आप मालूम तो होना चीए है क्या हो चलिए In Short Internal Control के द्वराण Repetition of things Majority चीज़ यह आपने लिखी है in Elements मैं वहीं Internal Control के टेकनिक्स मैं वही आ रहा है Elements मतलब क्या चीज़े हूनी चाहिए और techniques मतलब Internal Control करते객 है आज समझ आरे ही बात तो इडिंस बने राइन दे पूरो repeat कह वान् vi फिर भी आपने एक बार देखते है, what are the various techniques of internal control, clear division of work, segregation of work, in such a manner that, the work of one is the beginning of another, जो आपने देखा अलएड़ी, there should be clarity of responsibility, कौन से काम के लिए कौन जिम्मेदार है, जैसे हमारे organization में, pen drive गलत गया, तो एक staff जिम्मेदार, बुक गलत गया तो दूसा staff जिम्मेदार, एंट्री गलत हुई तो तीसा staff जिम्मेदार, अमें पता है कि कौन responsible है, clear responsibility, तेरी है responsibility, तेरी है तेरी है, डिवाइड करना है, जब आप पूरा internal control design कर रहे हो, तो पहले तो work को डिवाइड करो, उसके बाद में आपने work को ऐसा segregate करना है, कि एक का काम दूसा चेक करें, तो internal check is a part of internal control, तो point आएगा, तीसरा, आपने clear हरेक का रोल, कि भई, dispatching में गडबड़ी तो तू जिम्मेदार है, पैसो में गडबड़ी तो तू जिम्मेदार है, एंट्री में गडबड़ी तो तू जिम्मेदार है, are you understanding my point? गडबड़ी तो टीचर जिम्मेदार है, तो clear clarity of responsibility, then workflow should be documented and standardized, पूरा कौन किसको report करेगा, step 1, step 2, step 3, प्रॉपर इसका लिखा पड़ी करो, और employee को बता तो, इस तरीके से काम चलना चे, करेक्ट बाद, उसके बाद, no single person shall ever control over important business operation, main-man, जो business operations है, अकेले एक हाथ में आपको पूरा control नहीं देना है, आपने देखना है, उसमें सब लोग involved है, यह तो fraud हो जाएगा, then, there should be job rotation, correct, एक दिन आज, dispatch वाला बंदा, कल अकाउंटिंग में चला जाएगा, अकाउंटिंग वाला बंदा, एक मेने के बाद, और पेंटरिव में चला जाएगा, समझो मेरी बाद, तो क्या होगा, एक के आप में चंट्रोल नहीं रहेगा, job rotation रहेगा, तो पिछला काम पहला बंदा चेक करेगा, अगला बंदा चेक करेगा, और एक के आप में पूरा, सोचो, एक ही बंदा कैशियर एक बैंक के अंदर, फॉर फाइयर्स, पुरा कैश रेकॉर्ड उसको पता है क्या कर रहा है, गरबढ़िया कर सकता है, बढ़ उसको पता है कि वो अभी एक मेने के लिए कैशियर है, अगला मेन उसका कुछ भी जॉब लग सकता है, तो वो गरबढ़ करने का नहीं सोचेगा, समझो, तो जॉब रोटेशन शुट बी देर, स्टाफ शुट बी आस्ट तुग उन मेंडेटरी लीव, बैंक्स में होता है, 15 दिन मेंडेटरी लीव चले जाओ, दुस्सा बंदा आके बैटेगा और उसका काम चेक करेगा, तो मेंडेटरी लीव पॉस्टिबल है, बड़े-बड़ आईटी, आईटी वाले जो बैंकिंग में न, जो बैंक को सपोर्ट देते है, उनका बथ security concern है, सोचो मैं आईटी कमनी हो, और मैं बैंक के एक लाग सर्वर को एंडल कर रहा हूँ, तो मैं आईटी इंजिनियरों में कुछ भी कर सकता हूँ, hacking, hacking तक भी, तो इस बंदे को मेंडेटरी लीव पे बैजना बहुत ज़रुरी है, कि और मन्दा आकर बैटे और उसके काम को चेक करे, और इसके पास कभी न कभी इसकी चेकिंग होना भी ज़रूरी है, तो मेंडेटरी लीव पे बैजो, तो परसन एविंग चार्ज ओफ इंपॉर्टन असेट, परसन एविंग चार्ज ओफ इंपॉर्टन असेट शुद नाट बी अलाओट तो दी एक्सेश तो दी बुक्स अव अकाउंट्स, सबस्थ मैं कैश एंडल कर रहा हूं, और कैश रेकॉर्ड में ही रख रहा हूं, इसलिए बैंक में एंट्री अलग करता है और कैश देनाल बंदा अलग रहता है, समझो मेरी पास, जिसके पास important assets है, उसके पास records पर access नहीं होना चाहिए, asset और record को match कभी भी कर लेगा हूं, asset और record को कभी भी हो, manipulate कर लेगा, एक बंदी के पास asset है, तो दुसरे के पास record है, और auditor दोनों को check करके verify करेगा, सब चीज सही चल रही या नहीं चल रही है, and if you are talking about periodical inspection of physical asset, audit, time time asset check करो, and valuables like cash and everything should be inspected at irregular intervals, randomly check करते रहना है, कि जो cash बुक्स में दिख रहा है, वोई cash actual में है या नहीं है, यह एक रही रेगिलर intervals पर check करते ही रहना चाहिए, these are the various techniques, these are the various techniques of internal control, जो almost common points है, almost common points है, क्या क्या लिखोगे? पहला, division of work, segregation of work in such that, the work of one comes to an end, the work of another starts, तो काम चेक हो चाहेगा, third, clarity of responsibility, कौहन किसके लिए जिम्मेदार है, fourth, workflow should be properly documented, no single person should have the control over the important business operations, किसी एक बंदे के हाथ में पूरा business operations नहीं होना चाहिए, job rotation, क्या हैगा job rotation, correct है बात, person having the charge of important asset, should not have an access to books of accounts, books में तो books में गड़ बड़ कर सकता है, अरे हाई है ना, चल ले इसको पोइंटर में लिखे का आपन फटाफट, आपको भी समझ में आएगा कि इसको याद करते समें, में मिन पोइंटर फॉर में लिखे है पन, ठेक है ना बात, just one minute, yes Poonam correct, almost same points like internal check, internal control, internal check एक internal control का ही पाट है, तो almost, अरे यार देको आप परिवार, जिस परिवार को बिलों करते है, उस परिवार की features आपको match होंगे कि नहीं होंगे, तो internal check उस internal control के परिवार का सज़स्य है, तो almost वो, जब internal check करोगे तो internal control होगा, तो internal check के points internal control में आएंगे, कोई problem नहीं है, समझ में आया है मेरी बात? अरे हाई है ना? क्या लिखना है? techniques of internal control techniques of internal control, point or form में क्या लिख सकते है, चलो अब बता हूं क्या क्या लिख सकते है, point number one division of work correct है division of work काम को बाटिंगे, काम को इस तरह बाटिंगे, कि किसी एक्यात में control नहीं रहना था तो second is absolute control segregation of work क्या लिखेंगे इसमें? segregation of work spelling mistake हो सकते है segregation of work काम ऐसा बाटों की यह हो, ठीक है, third point में क्या रहा है? clarity of responsibility किसका क्या role है वो clear होना चाहिए यह तो blame के मुगा मैंने नहीं किया इस नहीं किया गरों में जब example है कि एक ही खाने में चार लोग involved बनाने में किसने नमक दाल दिया तीसने और यह बाट नमक दाल दिया गरबड हो गई तुमको बोलेंगे यह dish तुम बना तुम यह बना तो division of work से क्या होता है? सबको अपना अपना role पता रहता है clarity of responsibility very clear guys और क्या आना चाहिए? workflow should be documented documented next क्या हैगा no single person have what access to important business operations job rotation job rotation mandatory leave थोड़ा अपको elaborate करते आना चाहिए exam है mandatory leave person with important asset should not access books of accounts should not have access to books of accounts और क्या है? और क्या है? और क्या है? periodical inspection of physical inventory और क्या है? और क्या है? चाहिए एक बड़ देखे एक बड़ रीड़ करो कोई दिक्कत नहीं है लाइ तैने धjamुट तैने भुट रड़ देखे रड़ तैने भा Water प्लका, done है, done है, आप लोगों का test देख देख, compliance की, 20 marks का test, 20 marks exam है 20 marks, दो question internal controls है, दो question reporting है, ते नहीं असा कुछ निहीं है, पढ़ते हो ऐसा कुछ नहीं है, कितना cough है? नहीं, still at my dining table, at my home, तो अभी यह देखना, समझना मेरी बात, तो देखो एक सेंड, थोड़ा सा प्राइमा फेस से आते हैं, सबसे इंपोर्टेंटली, थोड़ा मॉडिल में से मैं आपको बता हो कि क्या है, सबसे बले मीनिंग, मैंने समझा दिया, बहुत बड़ा मीनिंग बत एक सबसे अट, है क्या देना, अशूरंज देना, किस चीज का अशूरंज देना, औरगानिजेशन अब्यक्तिटिव अचीव करना, कौन सा अब्यक्तिव? efficiency and effectiveness, reliable financial reporting and compliance with the laws and regulation, very very clear guys, so it means organization directed, monitored and measured, किस तरह के से run करेंगे company को, किस तरह हम monitor करते रहेंगे check to check और time to time उसको calculate भी करेंगे सब चीज सही चल रही के नहीं चल रही है अरे आपने पढ़ा ना planning, organizing directing, controlling, coordinating तो यहाँ पर directing, controlling दोनों चल रहा है क्या चल रहा है directing, controlling दोनों चल रहा है, company को चलाने का direction भी दिया जा रहा है और parallelly control भी रखा जा रहा है कि जो बोला है वो हो रहा है और नहीं हो रहा है are you understanding my point? strategy बना है ना is planning तो strategy बना के लोग hire करना, जगा hire करना, जमीन लेना, मशनरी लेना is organizing, अब उनको direct करना की काम कैसे करना है और उनको चेक करना is directing and controlling जो internal control रहा है समझे रहा है तोड़ा से, और ऐसा direct करके control करना की आमने जो प्लान किया हो अचीव जो हमारे objective अचीव हो अचीव हो quality output जाए, efficiency है कानूं का पालन हो और सही हिसाब किताब समझे रही बात तो यह अब थोड़ा सा broad sense में सोचोगे, word to word बखड़ो तो कभी नहीं आएगा, थोड़ा सोचना पड़ेग अगर से सुनो के तो नहीं होगा imagine के साथ आपको practically सोचना है, कि आपने board बेठा है board ने ऐसा company को function बनाया direct करा, planning करके रखी है कि उनका काम भी हो, और check भी होते रहे और कोई दिक्कत ना है correct है बात, तो यह देखना है आपने लिखा है यह हो गए meaning के बारे में objectives ठीक है, nature, फिर 315 का आगया, see 315 में क्या लिखा है, internal control depicts the following internal control is a process, design repeat होगे, जो आपने पढ़ा भी, अरे हाई या ना, फिर control के types, accounting and administrative control, and comprehensive type, accounting operational, internal check, internal audit control के elements पढ़े की नहीं पढ़े है, क्या-क्या पढ़ा segregation of duties organization structure objective and policy statement authorization and approval persons, management, records and reports, accounting control, protection of asset supervision, control के component, very very important जम पढ़ेंगे, component बहुत बढ़ा component आएंगे, don't worry about it component आएगा, उसके बाद limitation of control, बढ़ा के नहीं बढ़ा drawbacks of control बढ़ा के नहीं बढ़ा अरे बोलो न या 315 बढ़ा ये नहीं बढ़ा है, 315 के जबस ठीक है, control related to specific entities, बढ़ा के नहीं बढ़ा फिर वापस component आएगा, components of internal control, ये में आएगा नहीं, ये repetition है, control फिर techniques of internal control, खता होगे internal control, सिफ क्या बचता है components, correct है or limitations, क्या बचता है components and limitations, कोई दिक्कत है control अपने अपमे content आएगा, अब ये दे को internal check, पड़ो, internal check refers to a location of duty in such a manner that, work of one is checked by another, while other is performing his own duty in a normal way, internal check in the organization of duties of staff in a scientific way that, no one is responsible for the all the phases of transaction and the work of one employee is distributed, that discrepancies are revealed in the process of performance of duties एक के आत में पूरे transactions ने आएगा और कुछ भी discrepancies हामें समझ में आएगा and the duties are divided and subdivided in such a manner that discrepancies are flow out of the system itself, ये हमने पड़ा अरे पड़ा के नहीं पड़ा features of internal check, ये नहीं पड़ा पड़ा, very clear guys objective of internal check पड़ा के नहीं पड़ा अब आते internal audit internal check अदम internal control के दो चीज़े बचिए limitation आगया के उनने दिया दो जगा limitation दिया, वो limitation एक चीज़ limitation है, very honest, वो paragraph form में दिया, आपे pointer form में दिया बसता सिफ क्या है, components component of internal control, फिर क्या complete होगा internal check, आप line to line आप read करना आपको एक बार है line to line तो थोड़ा read करोगे, बट line to learn नहीं कर सकते है, impossible थोड़ा मन से लिखना पड़ेगा, थोड़ा बीकॉम स्था लिखना पड़ेगा, थोड़ा, जादा नहीं करेड़े बाद, तो उसके बाद आता है internal auditing थोड़ा सा internal audit में मैंने सिर्व आपको meaning बता है, क्या बता है meaning, what it is independent appraisal established within the organization which examine and evaluate the activities as a service to management which assist the members for discharging their responsibilities and furnish with analysis appraisal and suggestion, ये last point नहीं लिखा था बट फिर भी बता रहा हूं, थेक है नबाद, तो internal audit क्या है, ये तोड़ा सा ध्यान देंगा अभी आपन, तो internal audit complete हो जाता है, इसका एक aspects complete करेंगा, correct, internal audit complete होके, steps of internal control हो गया हो है कि नहीं हो है correct है नबाद, फिर बचता है कोसो वो बचता हो है, correct है तो एक काम करो, पहले internal audit को complete करते हैं अबन let us complete the internal audit कौन करवाता है audit? management क्यों करवाता है? चेक करने के लिए कि control चल रहा है या नहीं चल रहा है, जो control की planning करी थी, work का direction किया था जो policy बनाई थी, जो process बनाया था, क्या वो adequate है क्या वो sufficient है, क्या वो operational है, क्या वो accurate है are you understanding a point? तो see this, internal audit is audit on behalf of management to ensure क्या वो चाहते है कि whether there is adequacy and effectiveness of the internal control क्या control system सही है या नहीं है adequate sufficient है या नहीं है correct है, दूसरा accuracy and timeliness of the financial record, and तीसरा adherence to the policies and procedures, जो नहीं वने policy बनाया विसका पालन हो रहा है नहीं हो रही है पहली बात, हमने जो बनाया वो sufficient है की नहीं है दूसरी बात, क्या सही रिपोर्टिंग और थी और तीसरी बात, क्या उसका पालन हो रहा है की नहीं है ahayya na, Satyajit जैसे घर से निकला तो पापा ने डेटेक्टिव बेज दिया, सत्य जी ख्लासी तो जा रहा है पापा ने किसको बेज दिया, ओडिटर साथ इस आपन, तो पहली बात, पापा ने पॉलिसीज बनाई है, क्या पॉलिसीज सत्य जीद फॉलो कर रहा है, अधरेंस to the policies. अच्छा, क्या policies दो हमने अच्छी बनाई कि सत्यजीत पर अच्छा प्रभा हुआ है? क्या हमें और सुधार ना करना है policies के अंदर? एक्जाम्पल ले रहा हूं है. और क्या ये सब करके, क्या हमारे पास सही reporting हारी है? क्या जो बोला जारा है वो हो रहा है नहीं हो रहा है? ये हमें बताईए है. तो ये सब internal audit अच्छीव करना चाता है. तो आप एक काम करोगे, आप एक example, चलो मैं हमें आप एक pointer form में आपको बताता हूँ. Why interlaudit? एक अगर ऐसे कोई question बूचता है. क्यों interlaudit कराते हैं? Internal audit is is undertaken by management undertaken by management to ensure क्या ensure करना है? 0.1 क्या ensure करना है? Adequacy and what? Effectiveness of internal control. क्या आपने sufficient control बना है? Second, accuracy and timeliness. आपल, reporting भी हिसाब किताब सही होना जरूरी है न. Accuracy and timeliness of financial and other records and reports. And third, adherence to लोग follow कर रहे के नहीं कर रहे हैं? Correct? Adherence to the laid down policies and procedures by each unit of organization. एक्दमी जी थोड़ा समझोगे तो कोई दिकत नहीं, learn करोगे तो मुश्किल है. चेक करोगे तो Can we change the sequence of questions in the exam for GRMC? Yes, but part-wise solve करने अपका. Sir, 138 का interlaudit के बारे में लिख सकते हैं क्या? Not exactly. मतलब ऐसा कुछ output नहीं मिलने वाला है. But not exactly. ठीक है? बुलो, यह आया क्या है? क्यों internal audit कराते हैं? हम यह assure करना चाते है, ensure करना चाते है, confirm करना चाते है, कि जो हमने पूरा process design किया है, क्या वो sufficient है? क्या उसमें कोई सुधारना है? क्या वो process को follow किया जा रहा है? और क्या हमारे पास सही reporting आ रही है? यह अगर हो रहा है, तो internal audit हम इसलिए करवाते हैं, यह सब पता करने के लिए, और यह करवाया जा रहा है, by the management, कौन करवा रहा है? that is management, correct है बात? तो यह पता करने के लिए यह लोग करते हैं, very very clear guys, अब यहा देखो, institute of internal auditor ने क्या डिफाइन किया है, let us read it, internal auditing is an independent, objective assurance and consulting activity, वो अगर रहा है, management को consultation भी दिया जाते है, एक तो independently check करवारी management, अलग से इंडिपेंडेटर से, उसके बाद में वो assurance दे रहे कि हमारे objective अचिव होरे की नहीं होरे, और तीसरा, वो consult भी कर रहे है कि क्या changes और लाने चाहिए, तो तीन चीज हो रहे है, what is it is, independent, objective assurance, consulting activity, designed to add value and improve the organization's operations, काम में सुधारना, improvement, way of doing work, direction, process, इन सब में सुधारना लेकर आना है, अरे अमने strategy बना है, बट काम ही साही नहीं हो रहे है, तो कहां से अम achieve तरवाएंगे, executions गलत हो रहे है, तो हम क्या का चाहते है, we want to add value and improve an organization's operation, it helps organization accomplish the objective by bringing systematic discipline approach to evaluate and improve risk management, control and governance process, मतलब ये चाहते है कि आप risk management लेकर चलो, control सही करो, और governance process को, you know, governance मतलब चलाने माले लोग के जो directions है, तो सही होना चाहिए, तब जाकर आपके अब्जेक्टिव अचीफ हो सकते है, very very clear guys, तो इनने generalized meaning दिया, let us read again, what is the meaning given by institute of internal auditors, internal auditing is an independent, independent, objective assurance and consulting activity, which is designed to add value and improve the organization's operations, repeat again, internal auditing is an independent, objective assurance and consulting activities, designed to add value and improve an organization's operations, it helps the organization accomplish its objective by systematic discipline approach, to evaluate and improve, क्या evaluate कर रहे है, क्या review कर रहे है, various thing, risk management, क्या evaluate कर रहे है, controls, और क्या evaluate कर रहे है, governance process, और उसमें हम improvement ला रहे है, यह होगा, तो company अपने आपको grow कर पाए, very very clear guys, repeating again, internal audit में होता क्या है, हम क्यू internal audit कर बाते हैं, बदाए है, we want to check, ensure adequacy of the effectiveness of the internal control, and second, we want timely information, accuracy of the information, and third is, जो भी policy उसका पालन हो रहा है, नहीं हो रहा है, यह होगा अपका बात, उसके बाद में, internal audit का meaning is as given by, institute of internal auditors, what are the three points, it is an independent, objective assurance and, consulting activities, which is helping to improve the organizations, operations, इतना भी याद रखा तो भी चालेगा, very very clear guys, अब अगर आप यहां देख रहे हो, कि let us see, internal auditing में होता क्या है, fraud detection होता है कि नहीं होता है, होता है, error पता करते हैं कि नहीं होता है, क्या internal audit करके, आप property, देखो, stock record कितना देख रहा है, और go down में कितना माल है, यह check होगा की नहीं होगा, होगा, तो क्या आप protection of asset कर पा रहे हो, yes, auditor जाएगा, बुलेगा inventory दिखाओ, inventory 10 crore की, go down में inventory 9 crore, 1 crore का का है, समझो भेरी बात, तो this will, they try to ensure the protection of asset, also, यह देखना चाते है, कि यहाँ पर, देखो, एक से कहाँ, अलमाख है, prevention of fraud, ensuring proper saver of asset, compliance of statutory law, आपको by law भी करना पड़ता है, करेक्ट है बात, compliance of statutory law, also, it is a very good communication, of new ideas to the top management, आप internal auditor जाएगा, गरबड़िया पता करेगा, management को बताएगा, और सुधारना बताएगा, improvement बताएगा, तो internal auditor management को मदद कर रहा है, और internal auditor एक अच्छा communication point है, company में improvement लाने के लिए, is that very very clear, आरे हाँ या ना, correct है ना बात, क्या आपको यह समझ रहा है, उसके बात, are we reviewing, appraising, evaluating, financial accounting and other controls, क्या auditor साब जाके, controls को review कर रहे है, क्या auditor साब जाकर, controls को appraise कर रहे है, क्या auditor उदर जाके, evaluations कर रहे है, कि सारे controls, कौन से कौन से control, financial accounting and operational control, one and the same, in short accounting and administrative control, क्या सब सही चल रहा है कि नहीं चल रहा है, क्या adequate है या नहीं है, क्या सही apply हो रहा है या नहीं हो रहा है, यह ज़रूरत नहीं है, they may help in cost reduction, they may help to improve the productivity, and they will help with a lot of increased production and improved system, वो suggestions लेकर जाएंगे, सुधारना लेकर जाएंगे, वो check करेंगे, उनके views देंगे, वो recommendations देंगे, जिससे company का खर्चा कम होगा, company की product quality बड़ेगी, company के systems improve होगे, और management को एक company में grow करने का मौका मिलेगा, समझ रहेगा मेरी बाद, अरे हाँ या ना, अब जैसे academy में owner full time देख नहीं सकते है, owner ने auditor लगाना चाहिए, और उसे पूरे system check करके owner को suggestions देने चाहिए, फिर owner उसको लेकर policy बनाएगा, और फिर आकर ने policies लेकर आएगा, इस तरीकेसे ही life में growth होती है, इस तरीकेसे में life में growth होती है, are you understanding my point, correct guys, तो आपको कोई बताने वाला रहेगा तो आप improve होगे ना, एक होता है self improvement, एक होता है others are guiding you, तो the other is interl auditor, the other is interl auditor, which is guiding the management to improve, correct बाद, तो थोड़ा अब एक काम करते हैं, थोड़ा थोड़ा पॉइंटर्स इसमें jot down कर लेते हैं, जो आपको भी काम आजा है, correct, main aspects of internal audit बहुत सारे points है कमसें, तस बार, तस बार पॉइंटर्स ने चे साथ तो लन कर सकते हैं, main aspects of internal auditing एक सारे point नूम्बर बान randomly अब हम दिखते हैं yes, detection and prevention of fraud mental auditor जा के सब चेक करेगा system बना है बड़ अब चेक ही नहीं करा रहा है detection and prevention of frauds and errors, correct point नूम्बर टू ensuring safeguard of assets, correct यह auditor help कर रहा है third, review appraisal and what evaluation of controls adequacy adequacy and maintenance control भी sufficient है यह नहीं adequacy and application of financial module की तब से यह words लिकरा हूँ है accounting and what operational control yes or no फिर compliance of law correct उसके बाद में identify the area of cost reduction और क्या आएगा बूल coupled with increased production किसे हम बढ़ा सकते हैं increased production improved productivity and system में सुधारना correct है बाद? यह आ सकते हैं? yes or no क्रादे अब क्या management adequacy and reliable management information and control system असर्टन वेदर जो management information control system सही चल रहा है के नहीं चल रहा है repetition आगे point one का ठीक है ascertaining management objective and compliance of plans and policies तो क्या confirm करना? ascertaining management objective कितना पहुँच रहा है? अचीफ हो रहा है कि targets अचीब हो रहा है कि नहीं and compliance पालन हो रहा है of what? plans and policies ascertaining management objective and compliance of plans and policies मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है? अरे हाई है ना? correct? and quality and etc. इस चीज़ आ सकती है तो थोड़ा सा pointer अपने मन से लिख सकती है बढ़ यह major points आप लिख सकती है क्या कर रहा है Intel Auditor? fraud deduct कर रहा है क्या कर रहा है Intel Auditor? save guard of asset कर रहा है क्या कर रहा है वो review कर रहा है appraisal कर रहा है evaluation कर रहा है किस चीज़ का? controls का correct बाद उसके बाद क्या है यह कान का पालन होना compliance also वो पता कर रहा है कि कैसे company में overall cost reduce करे overall productivity कैसे बढ़ा है production कैसे बढ़ा है और company में systems कैसे improve करे correct बाद plus वो management के क्या उद्देश है क्या वो अचीव हो रहा है क्या प्लांस और पॉलिसीज का पालन हो रहा है कि नहीं हो रहा है यह सब जाकर वो क्या कर रहा है audit कर रहा है बाद कर गर्चा करे के बादा, और वालन पने किए रहा है लाल ankle पहले पहले घर एंटेश data एक बादा लिए आए उसके में काुर्णाईस अई का प्रह रहा है वेर उसके डिए ही रहा ह्गाह है कारे बादा तो चैनल of Communication भच भच उवाडिए इडियास to top management. Channel of Communication which brings new ideas to top management. समझ नहीं कै? आरे थोड़ा तो अपने को रट्ता नहीं को एल्टा नहीं, तोड़ा सा, थोड़ा थोड़ा चौंसप्टली समझ नहीं तोड़ा लर्न भी कर्ना है, थोड़ा रइटिंग भी कर्ना है, मेरा गाम तो हो चुका है थोड़ा पो दागे बिचे लाइं में कुछ ना कुछ कर लूँगा आपको तो स्टेक पैना भाई करनी जरूरत तो नहीं है आप अपने मन से फोड़ा आड कर सकते हो ग्यारा में से साथ पंट अब लन करी लोगे देख लो एक बार क्या क्या लिखा बूलो Detection and Prevention of Fraud and Errors, Ensuring Safeguard of Assets, Review, Appraisal, Evaluation, Adequacy and Application of Financial Accounting and Operational Control Compliance of Law, Identifying the Areas of Cost Reduction coupled with Increased Production, Improved Productivity and Systems Assertaining the Management Objective and Compliance of the Plans and Policies and Channel of Communication which brings new idea to the Top Management Problem क्यों होती है, Student go for Self-Study वादिस सब्जाए मुझा था Self में internal control है कैसे समझेंगा मैं को यह नहीं समझ में आता है, उनको market में क्यों होता है बच्चों आ रहे है, थीरी है, हो जाए जब conceptually समझेंगा है तो लिखेंगे कैसे तो वेरी होनेस्ट, ना मैं यूटूब पर पूचो ना How many students have done Self-Study, मैंने विल पिंगा है Just बदाए, comment section में दिखते है, correct बाद तो आपको यह समझा है कि मैं को blame नहीं करूंगा उनका decision होता है, बट बेटर है कि तोड़ो conceptually समझेंगे अब इंटरल कॉंट्रल वर्ड में कन्फिजन है कि इसका मिनिंग है समझ रहा है, तो आप अपने मन से वो नहीं लिख आओगे जो मैंने अभी देस आपको बदाया है, इंटरल कॉंट्रल से 3-1-5 में कौंसा EFFICIENCY EFFECTIVENESS यादर है 3-4 POINT तो वो नहीं अंसर आएगा तो माक्स कास आएगा, पहली अच्छे अंसर को 5 में से 3-4 तीर मिल रहे और आपने नॉर्मल ली लिख दो के तो एक देड़ माग तो कैसे पासिंग होगा, नहीं होगा नहीं होगा ना, तो वेरी तफ चलेगा तो इन दिस, we have left with what? very good morning, revision lecture number 4 हमने तीसरा chapter हम revise करने जारे almost, correct है not exactly, but पहला, मतब आज हम एक chapter complete करके तीसरे chapter पर हारे है correct है, मेरा जो 7-8 days का जो revision plan है part B, C, D में से risk management पूरा लेना है revise करना है, and उसके बाद में अगर में बात कर रहा हूँ कि next compliance पूरा लेना है और ethics के दो chapter लेना है समझाए मेरी बार, ये 5 revision के जिसमें से आज दूसरा chapter complete हो रहा है compliance पूरा complete करने जा रहा है और immediately ethics के प्रती एक छोड़ा chapter हम लेंगे, तो internal control हम almost complete करते हार है, जिसमें दो बाती बची हुई है in revision components and basically the few more things like IT, manual ITs and this thing करें, तो component of internal control, internal control करने के लिए क्या-क्या चीजे लगेगी क्या-क्या चीजे elements present है, ये वाला discussion है, जो discussion है, जो हमें करना है, there are 5 components module में इसको बार-बार repeatedly समझाया है, करें, तो there are 5 components पहले एक minute, internal control है क्या, फिर ये question आ रहे है क्योंकि base meaning clear है सब चीज समझाधी है, internal control मतलब एसा प्रोसेस बना ले लेना ऐसा direction देंग अप्णिवे किसने direction देंगा, टॉप management, board of directors, governance, जो एसा process दिजाइन करेगा जिससे जिससे क्या होने वाला है, जिससे basically, हम अपने objective को achieve करने का assurance मिले जिससे, you know जिससे efficiency, effectiveness बढ़े, जिससे reliable information बिले और compliance of law हो, ऐसा पूरा process बनाना, जिससे कानुन का पालन हो, करेक्ट बाद, efficiency, effectiveness काम में बढ़े, objective अचीव हो, और सही reporting हो जाए, तब जाकर हमने control system सही बनाया है, control करनी के लिए आपको control, दो डाइब के होते हैं, मदद लेनी पड़ती है, internal check मतलब काम को इस तरीके से divide करना, कि एक का काम खतम होते ही, दूसरों से check करेगा, और जो भी discrepancies है, problems है, वो खतम हो जाएंगे, that is internal check, और internal audit is independent appraisal, कोई अलग से आके appraisal करेगा, employee नहीं करेगा, employee, internal order बन सकता है, बड़ जो काम चल रहा है, वो बन्द ही नहीं चेक कर रहा है, कोई अलग से बन्द आकर check कर रहा है, जो देख रहा है कि जो भी बोला गया, वो हो रहा या नहीं हो रहा है, that is internal audit, that is internal audit, तो guys, component of internal control, internal control के क्या components है, ये वाला में discussion पर अभी आया हूँ, जस आइडिया दे रहा हूँ आपको, second is entities risk assessment process, third is information systems, fourth is control activities, and fifth is monitoring control, पहले control environment decide करो, किदर किदर control चाहिए, क्या policy है, हमरे environment क्या है, हम लोग क्या अमरी philosophy क्या है, हम कितना management कितना involved हो रहा है, employee कितने trained है, हमरे control environment क्या है, क्या ये control करने लायक है, employee क्या सुनने लायक है, क्या वो अमरी बाते सुनने वाले है, तो control environment study करो, कि जहापर भी आप control इंस्टॉल करने जा रहे हो, मैं तोड़ा पहले bird's eye view दे रहा है, ठीक है न पाज, पहले bird's eye view देने के बाद, फिर मैं डीटिल में जाऊंगा, ठीक है, कितने components है, पाच, पहला क्या है, control environment, control environment मतलब हम, किस ethical values को प्रैक्टेस कर रहे है, हमारी employees की सोच क्या है, management की philosophy क्या है, ये सब देन में रखना पड़ेगा, लोगों की सोच ही नहीं अच्छी, are you understanding my point, अब जैसे example है कि मेरे society में, किसी को बुला कि आपके four wheeler, two wheeler पे society का sticker होना अच्छी, और नहीं है, तो sorry you need to enter every time, entry देनी वाच्पेन को, और फिर आना है, बले आप ओना रूँ, लोग बहुत हैं, नहीं सो नहीं के जो करना है करो, क्या कर लोंगे देख लेंगे, एक दो चार ऐसे होते हैं, समझ रहे हैं, लोगों की सोच ही नहीं है, हम जा control, बहुत हो हम अच्छे के लिए कर रहे हैं, वाच्पेन को क्या पता अभी, तो पहले आप जाप पर भी, कंट्रोल इंस्टॉल करने जा रहे हो, एक सई सिस्टम्स बिटाने जा रहे हो, एक प्रॉपर प्रोसेस बनाने जा रहे हो, एक प्रोसीजर सेट करने जा रहे हो, क्या उसके जो टॉप मैनेजमेंट है, उनकी सोच क्या है, क्या employees trained है या नहीं है, क्या employees caliber है या नहीं है हमारे organization की values क्या है ethical values क्या है यह सब ध्यान में आपको रख कर control, internal control design करना पड़ेगा तो internal control design करते हैं समय पहले आपको क्या study करना है control environment समझे कैं मेरी बाद आप उस control environment को लेकर आप obviously आप देखो control environment तो आप study करोगे pair lally आपने process तो बना है but नया threat आगया, नया risk आगया तो risk भी manage करना बहुत ही ज़रूर ही है आपने process बढ़ीया बना है but risk को tackle ही नहीं किया आपने process बढ़ीया बना है but नयने threats आते जा रहे नयने risk आते जा रहे आपने क्या कर रहा आपने security system सबोज मेरी बात वाच्मेन को आप दिया OTP सिस्टम कोई भी नया गेस्ट आया उसको पहले फ्लाइट नमर दालना है फ्लाइट ओन और OTP कंफर्म बिजेगा उसके बाद ही गेस्ट अंदर आएगा यह तो अपने प्रोसेस बना है बट दिवार एक जगा से कटी हुई है कोई ना बोलेगा तो गेस्ट अंदर आएगा यह सब बना लिया बट आपने रिस्क एसेस्मेंट ही नहीं किया आपके सोसाइटी में एंटर करने के लिए चार दिवारे तूटी हुई है कोई भी कहां से गुश सकता है तो चोर को आना तो कहां से भी आ जाएगा समझे मेरी बात तो सिर्फ किसमें रिल्वे सेशन में है करेक्ट है कि लोग घुश जाते है बैठ जाते है यह बोगी से वो बोगी चले जाते है बातरूम में चले जाते है जमझा है मेरा तो महीं पॉइंट है हसर है मतलब experience तो महीं पॉइंट इस एक साल अरे बेशरम आदमी इसलिए उसक बगर टिकेट मैंने ट्राविल किया है अरे क्या है और कितना खुशी हो रही है उसको मतलब रेल्वे का तुने पैसा खाया भाई तो लगे इस कवर आप कर रह सकते जी तो अब मेरी बात समझना चला ओनला जनता है मनीशा दी यह तो मैंने मॉडिल उपन किया है नोट्स मेरे पीडिएफ जो मैं बता रहा हूँ क्लास में मैं डालूंगा बट अभी आपको से कॉंटेंट पर जानते रहे हैं आएगा नोट्स करें तो अलेट यहां बने हुए यह नोट्स तो है ना इंटल गंट्रोल करेक् कर रहे है ने तो आपने प्रसेस बना लिया बट रिस को टैकल ही नहीं कर रहे है रिस को स्टडी नहीं कर रहे है रिस को एसस नहीं कर रहे है तो मैं पॉइंट इस अगेन अ प्रोब्लम इस अगेन अ प्रोब्लम एंटिटी रिस एसस्मेंट प्रसेस शूद बेवरी इंपर करेक्ट है आपने प्रॉपर information system का यूज करना है reporting, softwares का यूज करना है जो आपको बहुत help करेगा control में आज कल कितना easy हो गया है जैसे आज restaurant में आतो कोटी mobile पर order लेता है वो इधर enter करता है अंदर screen kitchen में जाता है और billing counter में चलाता है यह order आए समझा है मेरी बाद kitchen में जाता है और billing counter में आता है फिर kitchen वाला रेडी करता है parallelly वो submit करता है तो finance वाले को माल पड़ता है इसने खाना दे दिये समझे मेरी बाद और जैसे इधर यह बोता हो कि order sub को bill भार नहीं कलता है तो आज software की मदद लेकर आप बहुत बढ़िया काम कर सकते हो software की मदद लेकर systems की मदद लेकर आप बढ़िया काम कर सकते हो you should have a good systems infrastructure, hardware are you understanding my point? आपने cameras install करने आपने basically जिसे employee time पे आरे नहीं आरे आपने employee कभी 10 बज़ आरे कभी 10.30 बज़ आरे कभी 11 बज़ आरे swap कर ले न मैं आरो थोड़ी देर से ऐसा करते लो फिर दो तीन कार्ड लेकर जा रहा है मैं जल्दी आरो हूँ मैं एक दिन जल्दी गया तुम आराम चाहो एक घंटा ले scan कर दिया fingerprint अंगूटा कितना लेंगे तो use good infrastructure good software, good IT, good hardware जिससे आपके control system बढ़िया हो जाएगे जिसके आपके control system बढ़िया हो जाएगे आपके गलतिया कम हो जाएगे आपके काम में mistakes कम होगा आपका काम बहुत efficiently चलेगा are you getting my point? correct guys तो यह हो गया उसके बाद control करना चाहिए कुछ-कुछ जो problems है उसको control activity design करना है and last is आपको time to time control को monitor भी करना है तो 5 चीज़ है पहले control environment study करो उस control environment में risk assessment process क्या है उस control environment में आपको information देनी के लिए क्या बढ़िया systems है जो आपको की मदद करेगा फिर अपने control activities design करना है और actual में वो control activities को क्या करना है monitor करना है let us come to example ये चीज़ example के माददियम से आपको समझना है जो पर बोलने चाहूँगा very very clear करें तो ये चीज़ example के माददियम से let us come to this की जैसे हो क्या रहा था हो क्या रहा था सबोज कोई भी example सबोज books गलत जा रहे है very common या गलत address पे books डिलिवर हो रहे है order किसी और का जा रहा किसी और को प्यार है किसी और की चाहता कोई और है order किसी और का delivery किसी और को यह पूरा mismanagement हुआ तो हमने control environment को study कि है कि हमारे पास कितने staff है कौन-कौन क्या देख रहा है किसका क्या role है किसका role नहीं है हमने पूरा study कि है और हमने देखा कि risk assessment के तदा हमें समझा कि यह बहुत बड़ी गलती हो रहे है and the wrong books have been delivered courier charges double जाने लगे पहले book मंगा हो फिर नया book बेज नहीं बेज नहीं बेज नहीं पर वापस phone handle करो एक customer handling complaint पर बंदा बिठाओ पर अमने बोला इसको लेके control activity design करता है तो हमने study किया कि जो dispatch handle कर रहा है वो बंदे को subjects ही नहीं पता है उसको GRMC बोले वहेंग हो जा तो GRMC के है RCD बोल देंगे हो गली दी अरे वो तो भाई दसवी बास भी नहीं बंदा समझाए एक्जाम्पल ले रहा हूं मैं एक्जाम्पल हो पाई जूगेट रहेगा मुझे नहीं बाना कोई पाला नहीं पड़ा हमको समझा कि भाई यहां पर गड़बड है तो हमने बोले एक training session रखना पड़ेगा पहले उनको subjects brief करने पड़िंग है उनको एक chart बना के देना पड़ेगा module 1 क्या होता है module 2 क्या होता है उनको seminar ले आमने तो उनको थोड़ा subject समझा फिर मैंने देखा कि भाई गड़बड क्या हो रही है एक ही बंदा order को entry कर रहा है वही बंदा order को dispatch कर रहा है और वहेंग हो रहा है तो हमने फिर क्या किया segregation of duties तो हमने control activity define किया एक बंदा entry करेगा मैंने पुझे से बताया था एक बंदा order ready करेगा तीसरा dispatch करेगा entry करने वाला बंदा पाउती देगा जो ready करने वाला बंदा ready करने वाला बंदा ready करेगा dispatch वाला देखेगा जो entry है और जो ready है वो match हो रहा है कि नहीं हो entry करने वाला बंदा ने अर जो ready करने वाले बंदे ने जो ready किया books ready करना क्या उपो match हो रहा है कि नहीं हो रहे dispatch वालेs final tick करके dispatch करेगा तो हमने control activity design किया और हमने monitor किया दो मेनिक ले क्या यह procedure सही चल रहा है या गलत चल रहा है कोसो ने भी, कोसो ने भी बोला है, for internal control we need, there are five components of internal control, बदाये, कोन से five components कोसो ने भी बोला है, control, environment, risk, assessment, control, activities, information, internal as well as external information and monitoring activities, तो कोसो भी वही बाद बोल रहा है, कोसो बोलता है कि internal control करने के five components आपको कोई भी आलत में implement करना है, सबसे पहले आपको ये समझना है, कि there must be a proper control environment, study the control environment, क्या standards है, क्या process है, organization का control access क्या है, अब भी क्या चल रहा है, क्या होनी की संभावना है, क्या गलतिया हो रही है, control environment को study करो, second, risk assessment, correct about, risk कैसे manage हो रहा है, risk कैसे हो रहा है, क्योंके control risks are correlated, and third, control activity design करना, फिर control activity design करके information generate होगा, क्या हो रहा है, क्या नही हो रहा है, और control activities को क्या करना, monitor भी करना, क्या आपको समझ आए हैं देखो क्या लिखा है मॉनिटरीं उल्टा बढ़ते हैं मॉनिटर अक्टिविटीज आर पिरॉडिक अन ओंग वैलुएशन क्या जो खो लिखलिए और मॉनिटरीं यौर। ऊंग उल्टा शर्मीटरी माते विखला पिरॉडिक का। जो sales person customer से बात करेगा, tailor customer से बात नहीं कर सकता है, और tailor जो भी रहेगा, वो tailor देखेगा, sales person से dealing सरी कौन करेगा, customer, हमने control activity डिफाइन कि, sir ऐसा क्यों, tailor ही अगर बात करने लग जाए, तो direct orders भो लेने लग जाए, tailor directly क्या भो लेगा, sir, 6 के बाद मुझे मेरे घर पर order देदो, म tailor frontline पर आए गाए नहीं, अब मैंने देखा, कि मैंने follow हो रहा है कि निए और एक दिन मैंने camera चेक किया है, मुबाइल पर, कि tailor client से बात करने, are you understanding my point, not allowed, यह monitor करना बहुत ही ज़रूरी है, कि जो हमने control activities define किया है, जो हमने policy बनाई है, क्या यह practice किया जा रहा या नहीं किया जा करने के लिए आपको जानकारी होना बहुत जरूरी है, information होना बहुत ही जरूरी है, information helps you, कि क्या गलती हो रही है, क्या mistakes हो रही है, क्या सुधारना हो रही है, क्या अच्छी चीज है, क्या बुरी चीज है, तो information can be external as well as internal, sir internal within the company, employee बता रहा है, sir यह problem आ रही है, please देखो जार इसके लिए क्या रास्ता निकालने, are you understanding a point, external मतलग customer feedback, उनसे समझा कि है अपने में, अपने आपे जैसे restaurant की feedback, जैसे लोग Google reviews लेते, आज Google review में लोग ने लिखा कि very good quality food, but the service was not good, no timely delivery, खाना time पे नहीं मिल रहा है, बहुत एक गंड़ा वेट करना वड़ रहा है, तो owner ने प लोगों के 4-5 feedback आए, कि खाना एक गंड़ा लेट मिला है, तब तक जो interest से खतम हो जाता है, तो उन्होंने फिर concept लाया, कि जैसे कोई भी आएगा, उनका खाना जो बहुत unique खाने थे, तो बनाने में टाइम लग रहा था 40 minutes, बट लोगों का patience नहीं है, उन्होंने unlimited पापड और unlimited chutney खाना है, जितना खाना है खाओ, पापड पुरा ट्रेल आके रखने लगे, आजी वेडिंग में पाइंट, तो उन्होंने कुछना कुछ control activity defined किया, अरे समझते हो मेरी बाद, तो आपको ये चीज प्लान करनी पड़ती है, तो guys ये उनको कहा से समझा, external source, ये कहा से स information can be external and internal, ये समझे का मेरी बाद, correct guys, तो देखो, communication based on internal and external source, जीसा अभी में को याद रहा है, एक student ने एक और order place किया, and order place करते ही, बच्चा कुछ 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 बहरी होता है, 9 बच्चा order place किया, 10 बचे message आता है, when will I get my order, waiting, अरे Amazon की उपड हो गया है, तो, पिर मैंने बच्चा चार-पाच message आगे है, मतलब मुझे भी staff के number पे दिख रहा है, तो मैंने एक दिन call किया, actually, you have placed the order, thanks for placing the order, मैंने, as a employee बात करके call किया, पता करने के लिए, समझे, कभी-कभी अपने को करना वढ़ता है, business angles, तो, you are expecting the order to be within one hour, बढले, yes, your staff is communicating, आप order place कर लिंक एक घंटे में मिल जाएगी, फिर मुझे समझा, staff गलत कर रहा है, इस staff को बुला या, कोई भी staff 48 hours, minimum 48 hours की commitment देगा, दो दिन लगेगा, भले वो एक घंटे में order fulfill हो जाए, बोलते समय, आपने मैं, बोलना है 48 hours needed to process the order, समझो मेरी बात, तो ये external internal source, दोनों भी आपको में policy procedures बनाना, कि कोन क्या करेगा, मैंने जैसे बुला, कोई भी staff 48 hours तो minimum बोले गाई, that is making the policies and procedures, which is called as control activities, और क्या risk, जो भी process बना रहे हो, कि उसमें risk assessment का भी step होना बहुत बुर जरुरी है, रिस्क को लेकर अपने control time to time change करते रहना है, रिस्क को लेकर time to time change करते रहना है, जै इवेंट मेंने एक ही entry थी, और unexpected crowd आके, इवेंट की planning थी, 400 लोग की, 1000 लोग पहुच गए, समझा है मेरी बात, तो even some of those example, तो उनको कोई भी अनर ने देखना ची गड़बड है, तो उन्होंने क्या करना ची, जैसे कोई society पे function है, हमको लगा कि 200 लोग खना गाने आएंगे, आपने एक ही buffet रखा, देखा भीड बढ़ गई, line बढ़ रही है, तो immediately risk को tackle करने के लिए, orate table लगा दिया, तो crowd divide हो जाए, दो बफे लगा दिया, arrangement में, तो आपको risk को SSB करना चीए, आपने control system बना है, coupon लेना है, खाना खाना है, वो सब सही है, बड़ आप ये देखो, कि एक ही टेबल से काम नहीं चल रहा है, तो आपने औरे arrangement करके, थोड़ा crowd को divide किया, छोटी-छोटी बाते है, तो ये क्या होता है, risk assessment, and also see the background, that is, control environment, तो ये कोसों का मैंने content rate कर रहा है, पहले कोसों का complete कर रहा है, बताओ, क्या है components, पाँच component है, पहला component है, बताइए, control environment, करेड़ बात, जैपुचा सार, इफ इन एक्जाम, if they ask, just note on the component, internal control, which we should write, SA315 के components, और फिर कोसों के, कोई दिक्कत नहीं बड़ेगा, आप कोई भी लिख सकते हो, तो अल्मोस्ट निर्वाई से में, अल्मोस्ट निर्वाई से में, बत बढ़ी है ईशा, आपको control समझ आ है, तो अच्छी बात है, तो अब आगे बढ़ेंगे, तो अब मैं आपको पूलना चाहूंगा, कि पहला, पहला component क्या है, control environment, second is risk assessment, third is control activities, fourth is information and fifth is monitoring, अब एक एक को डीटिल में जाएंगे, एक एक को हम समझेंगे, पहला वाला क्या है, control environment, जब कोई भी environment को आप study कर रहे हो, कोई भी control जाप इठाना है, जिसे मेरे बास कोई client आया, वो showroom बना रहे है, car का showroom बना रहे है, तो मुझे पूरा control design करना है, client आएगा, demo car कोन चलाएगा, ठीक है, उसको पहले form क्या बरना है, free test drive कोन देगा, ठीक है, उसके बाद मैं test drive देते ही, किसको कोन report करेगा, फिर को जाकर उनसे पूरी car की dealing करेगा, किदर पहले quotation दिया जाएगा, फिर कब sign लेंगे, feedback कब लेंगे, form, पूरा showroom का process design करना है, क्या design करना है, एक car के showroom के अंदर, जब client आने से लेके, car लेके जाने तक, का पूरा process design करना, that is called as designing the internal control, आने से लेकर, पता चला, एक customer है, पाच ज आने से लेके अंदर, प्रोफेशनल, आर शोरूम लगा रहे हैं, चार पाच क्रोड की तो जगा होगी, चार पाच क्रोड की inventory होगी, 10-15-20 स्थाफ तो आप काम पर रख रहे हैं, समझ रहे हैं, और सब पाच जन बाके है, हम मेरे बात करता है, तुझे नि, मुझे बात करन क्या है, management क्या है, तो control environment में क्या-क्या देखा जाएगा, यह वाला discussion जाएगा, control environment में क्या-क्या देखा जाएगा, that is, first component is control environment, सबसे बले, organization का ethical values क्या है, सोच क्या है, क्या crime करने ही मेट है, क्या, मैं बोलब, control की ऐसी की तैसी, कभी भी कुछ, you know, unethical काम करता है, तो ऐसी क जाएगा, क्यों control बना, उनकी ethical values क्या है, पहले उनकी सोच क्या है, यह देखनी पढ़ेगा, उसके बाद में, कितने competency के लिए committed है, क्या वो सुदरने को रेडी है, क्या वो organization अच्छे से चलने को रेडी है, क्या उनकी सोच है, क्या हमें competency बढ़ानी है, क्या हमें सुदरना ह जानी ही जिंदगी में, है ही नहीं की सोच, तो बात ही बतम होगा है, अब जैसे मेरे client है, उसको मैं बहुत बार बोलता है, यह मत करो, मत करो, एक auto consultation में बोलता हूँ, वो एक्स्क्यूस ही देते है, जो छोड़े इंको कर रहा है, अगली बार मैंने बुलना बंद कर, सर कैस बढ़ी है, चाहिपी है, सरी आपके paper से, क्यों बता हूँ मैं, जब सामने वाले, is not, commitment is not there for competency, अगर है, तो हम चार बाते बता हूँ, जो change उनको ready है, उससे चार बाते बता हूँ, जो ready नहीं है, उसके बीचे पत्तर पे सर मार के कोई मतलब नहीं आप है, समझे क्या मेरी ब participation of those, charge with governance, उपरी के लोग, वो कितना involved होना सारे control को लेकर, उनका ही कामें control करना, बट कितना उनका involvement है, participation है, उनने बस बोल यहां देख लेना, और चले गए, अरे यार, यह क्या है, you should be there, you should be a part of discussion, मैं एक consultant हूँ, मैं internal control design करने जा रहा हूँ, पुरा process design करने जा रहा हूँ, कौन सा काम किदर जाएगा, कैसे जाएगा, मैंने टॉप management मुझे hire किया है, मैंने बला सर, आपको भी आना पड़ेगा, आरे या, देखले देखले सर, आते हम सार, निखले, अरे यह क्या ही है, मैं as a consultant काम कर लूँगा, पर टॉप management का involvement, governance के लोग जो है, उनका भी तो involvement चा उनका काम करने का तरीका, उनकी philosophy, वो कितना क्या सोचते है, ब्रैंडिंग को लेकर क्या सोचते है, conservative है, aggressive है, वो लोग, you know, dynamic है, तैयारी के लिए, change के लिए ready है, क्या नहीं है, उनका खुद का, उनका खुद का approach क्या है, involvement अलग चीज हो गई, कि आप दूसरे को चेंज करा of community, आप पूरा जाते साथ, पहले और कौन किसको report कर रहा है, कितने employee किसके नीचे है, कौन manager है, कौन किसको क्या, पूरा structure क्या है, पहले वो समझना पड़ेगा, करे, उसके बाद में, authority responsibility क्या दी, किसको क्या role दिया हुआ है, और human resource, क्या आपने competent लोग higher किये, क्या आपने better लोग higher किये, जिनका education background है, prior work experience है, तो control environment बनाना आसान होगा, ने तो बहुत मुश्केल है, तो control environment बनाते समय, मुझे बताओ, control environment बनाते समय, आप मुझे बताओ, क्या चीजे आपको देखनी है, एक सेग्ड, आप ही बताओगे, मैं तर टाइप करके pointer form में दालूंगा, तो आपन इसक्र करके लिगरेचिस, एक मिनाट, क्या पाट रहा है, components of internal control, परेखनी है, components of internal control, very very important part of the content, components of internal control, very clear guys, the very first component is what, control environment, very true, कि आप पे control, आपको जो process design करना है, वो उसका अभी फिलाल का क्या कानी है, यह देखना बड़ेगा, control environment के अंदर, पहले आप क्या देखोगे, बताइए, क्या क्या है, first is, communication and, and enforcement, integrity and ethical values, कितने यह, खुद इन्होंने क्या benchmark rate कर रखा है, ठीक है ने बात, आगे बोलो, commitment to competency, कितने committed है, सुधारना, competency बढ़ाने के लिए, कुछ लोग होते हैं, बस मुझे बहुत कुछ करना है, करते कुछ नहीं है, correct है, बाते यह बाते गरते हैं, they are not committed, they only talk, so commitment to competency, correct guys, और बुलो, participation by those charged with governance, correct guys, और management philosophy, उनकी खुद की, क्या मन शंका है, philosophy, और spelling गड़ बड़ो सकती है, गड़ो में, philosophy, and operating style, काम करने का तौर तरीका, ठीक है, क्यार दे, professional, systematic, not operating style, correct guys, next, organization structure, right, next, assignment of, कौन किसको क्या power दिया है, और किसके बास क्या है, assignment of authority and responsibility, very clear guys, और क्या है, human resource last point है, human resource policies, HR बहुत important चीज़ है, policies, and practices, समझ रहे हैं, तो guys, यह होगे आपका control environment, कोई दिखत, पक्का समझाए, अरे हाई है न, correct, अब second component क्या है, second component is, assessment process, assessment process समझाना गलत है यहाँ पर, क्योंकि already risk management के अंदर पूरा risk assessment process है, बट फिर भी हम तोड़ा सा देखेंगे, assess करना, हर एक risk को study करना, detail में study करना, कौन सा छोटा मुटा risk है, कौन सा बड़ा risk है, अचा कितने होनी की संभावना है, कब होनी की संभावना है, कितना loss होनी की संभावना है, नहीं handle किया तो क्या होगा, handle किया तो क्या होगा, खर्चा कितना आएगा, नहीं आएगा, so बात तो that is assessment process तो assessment process में इन्होंने क्या बुला है कि देखो risk can arise due to change in the circumstances risk आने के क्या reason है operating environment change होगे operating environment मतलब जैसे आजकल जैसे एक example ले सकता है कि very important just I'll give a particular example change in the operating environment मतलब हो सकता है कि सबसे बहले आगया कि पॉइंट repeat भी होगा taste preference of the customer changes और regulatory norm changes कानून ने चीज़े मना करी है are you understanding my point जैसे law ने बोला कि आप plastic bag use नहीं कर सकते grocery store तो अभी आपको कुछ तो planning करनी पड़ीगी न आप goods कैसे बैचोगे करें फिर new person added ठीक है new person may have a different focus कि आपके company में नहे लोग है अब उनका internal control को लेकर एक अलग सोच है new information system rapid change in the technology correct बाद rapid growth अभी आपका business बहुत कम लोगों में था इतना grow कर दिया 50-60 लोग higher करें अब वो भी handle करते आना चीए अरे आप छोटे business को manage कर रहे थे अचानक से business grow कर दिया तो you are able to manage it or not पता जला losses में आगा है grow करने के बाद भी losses में आगा है new technology, new business product corporate restructuring, company का merger alliance हो गया correct बाद foreign operations, अभी पहले आप India लेवल पर काम कर रहे है अभी आप foreign operations में गुज गए हो तो आपका पूरा तौर तरीका बदल जाएगा and new accounting pronouncements कि government ने कुछ financial reporting में changes लाए ये सब आपके लिए एक risk है opportunity भी और risk भी है expanding business to the जैसे मैं कल इंडिया लेवल पर पढ़ा रहा हूँ कल मैं foreign countries में पढ़ाना चालू कर दूँ it's a risk also, शायद I'm not fit for it और शायद I'm fit for it it's a opportunity also are you understanding my point कल teaching जो था ये board पर chalk pen से हम लिखते थे markers से अब IT based technology चेंज हो गए है तो हमें upgrade होना पड़ेगा अरे हाँ या ना करें guys तो आपको ये समझा है because of which everything changes because of which everything changes these are the various reasons these are the various reasons where risk can arise or the change may take place and we need to tackle it while planning the whole process अपने को process बनाते समय ये changes को ध्यान में रखते हुए आपने process को design करना चाहिए क्या आपको बात समझ में आ रहा है अरे हाँ या ना correct तो risk assessment is one of the very important thing again correct तो उन्हें risk assessment में लिखा है क्या में नहीं है risk assessment means address the entity's possibility of unrecorded transaction और identifying significant record in the financial statement मतलब या तो transaction record ही नहीं हुआ है या हुआ है बट गलत हुआ है तो ये चीज नहीं होना और हमें ये तो करना ही करना है साथ में हमें अलग-अलग factors को लेकर भी आगे चलना पड़ेगा उसके बाद में next is information systems and relevant to communication and this तो आपको जब भी अच्छा hardware यूज करना है अच्छे software यूज करना है upgraded technology के साथ आगे बढ़ना है upgraded technology के साथ आगे बढ़ना है जैसे सलीन सर थे सलीन सर जब आई थे teaching में हमारे साथ मजाग निव आदमी में औरंगबाद में यूज तो टीज टैक्स and 250-300 students in one batch उनके नाम पे आते दे और बगर माइक पढ़ाते भी मैं दस बच्चों को बिठा कर भी बगर माइक नहीं पढ़ा सकता हूँ मैंने पढ़ा दिया न एक बगर माइक अगले दी मेरा गला नहीं चले समझाया है मिरे भाए he used to teach on board the complete tax तो उनको आमने बढ़ा सर माइक तो सर अपने को यूज करने ही चीज़ आप गले आरे as a teacher आपको कितना बात करना बढ़ता है यारे एनरजी बहयंकर लगती है हम डिक रहे कि हम बात कर रहे हैं बट अट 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 अफ दे घर जाने के बाद सारी टीचर क्या लगत बरो समानना तो बढ़ा आप बगर माइक कैसे बढ़ा रहे फिर उनको धैन में आया है उनने माइक यूज करना स्टार्ट किया उनको comfortable zone है बढ़ा थैंक यू यार बहुत अच्छी चीज बढ़ा ही एक दोस्ती में सबलोग आपस में दूसरे को बताते रहते रहते हैं पॉइंट और इसे लैप टॉप पर पड़ाओ कितनी दर तक हाथ उपर करके ऐसे लिखना इस नौट जोक मतलब वो टीचर महनत कर रहे है जो भी कॉलेज टीचर है प्रोफेसर है इस डिफिकल्ट मेरे भरो समानना आपको 6-7 गंटे पढ़ाने है और आपको चंटिनियूस हाथ ऐसे इसे करके लिखना है बाइसे बन जाएंगे भरो समानना तो गैस उंको भला नहीं से लैप्टॉप पहाओ यह थोड़ा सा कन्वीनियन्ट है थोड़ा बैटने को मौका मिलता है बोर्ड पे लिखता है अभी मैं बैटके लिख सकता हो ना तो changes is the part of it जब आप कोई तो आपने अच्छा infrastructure यूज करना है आपने अच्छा software यूज करना है आपके काम में technology होनी ही चाहिए यूज भी upgraded और आप तो आजकल जो young generation है इस more of technology उनको knowledge है तो companies में भी यूज करो ना भाई समझो मेरी बात तो जिससे क्या फाइदा होगा यह फाइदा होगा financial reporting में proper record identify होके valid transaction से जाएंगे proper हिसाब किताब रहेगा proper valuation of transaction अब क्या करोगे उसको time to time basis transaction report होगा हिसाब रहेगा credit, timely period and presentation of proper record यह सब आपको IT का फाइदा है सही reporting होगी सही transaction identify होगा सही value के transaction identify होगे और आपके पास सही way of development रहेगा तो जो young new businessmen होते है उनको मैं पहले दिन बोलता है software ले लो वो जो ले ले लेता है वो पहले दिन से इतना perfect रहता है उसके statistics बताते मैंने कितना sale किया मैंने कितना profit किया मैंने क्या losses किया मैंने किदर expense ज्यादा किया तो पहले दिन से professional attitude रखकर आगे बढ़ता है तो आपने क्या use करना है चाहिए information systems and control activity control activity में इन्होंने बोला है physical control physical control जैसे कोई employee कौन से जगा जा सकता है सब हर एक रूम में नहीं जा सकता है हर एक office में जा सकता है हर एक access दिया कि यह तू यह department में जा सकता है दूसरे department में नहीं जा सकता है are you getting my point तो movement of goods and everything is physical control similarly if I am talking about कि information processing ITV की मदद से लेना और plus यह सब करके हमें performance review भी करते आएगा let me give you an example थोड़ा समय इसको थोड़ा आराम से समझाँगा एक मिनट components कितने है पाच पहला क्या है control environment पहले control environment study करो second क्या risk assessment क्या-क्या changes आ रहे है वो ध्यान में रखके process बनाना तीसरा क्या information system information system से आपको क्या होगा good hardware good software proper data proper timely data helps you a lot to grow business that is the third thing fourth thing is control activity design करना आ तो हमें समय आएगे है आएगे हम and last is monitoring the control monitor करना one time process ongoing process ongoing process और यह monitoring करनी के जिविदारी किस की है those with management those with management ongoing basis management monitoring should be go management internal auditor की मदद लेता है internal auditor को बोलता है जा internal auditor देखकर आ जो मैंने control design किया क्या employees follow कर रहे या नहीं कर रहे है जो मैंने control की planning कर रखी process बना है क्या यह सब चीज पालन हो रहा है या नहीं हो रहा है तो internal auditor आपको help करेगा यह monitoring करने में और internal auditor यह एक तरीके से आपको communicate करेगा क्या क्या गड़बडिया हो रही है is that very very clear अरे internal audit is a part of internal control management so जो अमबनी cabin से बाहर निकल के factory पर जाकर देखेगा क्यों बंदा टाइम पर खाना का रहा है ब्लंच पर लेक ले रहा है कि नहीं ले रहा है कितना गलत लगे है कौन जाकर देखेगा सबाद इंटर्नल ओडिटर इंटर्नल ओडिटर तो monitoring should be done ongoing process management do the monitoring and basically they appoint the internal auditor for monitoring the same यह अपने clear cut बोला हुआ है is this very very clear अरे हाई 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 तो यह आपको हो गया monitoring के बारे में अब आते है control activities में control activities को तीन पार्ट में ने डिवाइड किया है physical control ठीके information processing and performance review सी performance review मतलब क्या देखो एक आपने budget बना है और budget से आपने actual को compare के है क्या यह review करने में help कर रहा है आपने बोला था कि marketing करके 10 लाग लगा कर 40 लाग का business आएगा आपने 10 नहीं 15 लाग लगा है बट 20 लाग का business है actual में हमने 15 लाग लगा दिया और 20 लाग का business है क्या गरबढ़ है control सबको बुला marketing टीम को बुला क्या हो गया budget अलग बता रहा है actuals अलग बता रहा है तो आपको review करना चाहिए किस से review करना है with the budgets and planning with the budgets and planning are you understanding our point correct है बात तो पहले performance review बोलते है उसको देखो budgets should be compared with the actuals budget should be compared with the actuals कोई दिखत कोई दिखत करने बात same way आपको यह समझा है information processing आपको आपका जो उपर information था वो भी बहुत सारे हिंट देगा कि क्या control में गड़बढ़े हो रही है अरे आपका जो data है आपका जो software है वो भी तो time to time information देगा क्या information के मध्यम से control activities plan होना बहुत जरूरी है answer is yes example की दौर पर है correct बात तो आपको यह समझना है कि पहले तो आपने budget से compare करना है दूसरा आपने जो IT install किया है IT installation में आपको बहुत सारी बात यह clearly समझ में आई की you can take the help of the IT systems and third physical control आप खुच जा के देखो कि record में क्या दिख रहा है actual में क्या दिख रहा ह ठीक है क्या काम सही हो रहा है कि नहीं हो रहा है ठीक है नबात तो तो that is what physical control which has to be designed just one minute का गया भाई है थिक्रा कही है physical control physical control is physical adequate safeguard of this over access to asset and records कि वाई जैसे example है यह system है यह system पर हमारे video lectures है यह system को हमने lock नहीं बिठा है मैंने बदाया था यह चीज़ अब सत्यजीत आकर sir के lectures copy करके गर ले गए क्या हरेक को access to asset होना चाहिए क्या physical control होना बहुत जुर्वी है कौन किदर बैट रहा है कौन किसको allowed किदर है यह control होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए होना चाहिए that is physical control everyone should not have an access to asset and property everyone अब जैसे मेरे cabin में staff नहीं जा सकता है कल मेरे cabin में आके बटके आराम से सो रहे cabin में entry allowed नहीं entry is prohibited मैंने बुला था यह बाद कैसे क्या बंदर है तो मैंने बाद चाहिए बिढ़ा दी अब आई नहीं सकता है अरे मेरे valuables रखे cash रखा रहेगा, tax का पैसा रखा रहेगा मेरे checkbook रखे रहेगा मेरे documents रखे है आप मेरे cabin में गेसे क्या है are you understanding my point तो मैंने क्या कर दिया उदा चाहिए बिढ़ा दी आप समझो मेरे बाद तो एक physical control रखना बहुत ही जरूरी है, plus information systems के मदब से, आप information आपको time to time record देगा, ठीके बताएगा balance sheet, privacy यह सब चीज है, and performance review मैंने क्या बुला आपको यहाँ पर performance review means comparing the data with the budgets comparing the data with the forecast तो यह होग है control activities तो यह पाचों component complete होगा है उनसे पाच थे बताएए control environment risk assessment information systems control activities monitoring of control control environment risk assessment information control activities monitoring of control कोई दिकत पक्का अब आगे बढ़ेंगे, इसमें और जो बचा है, क्या पाट है देखो, who is responsible कौन जिम्मेदारे internal control के लिए who is responsible for internal control internal control की जिम्मेदारी किस पर है सबसे पहले let us come to management की जिम्मेदारी है let us come to management की जिम्मेदारी है फिर अगर मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पर the board of director is responsible internal auditor भी involved है and any other person तो एक एक करके हम बात करेंगे management मतलब CEO chief executive officer जो company चला रहा है जिसका अरे board of director planning करते है क्या करते है planning but execute कौन करते है चलाता कौन है company को CEO lower level बाकि CEO operations का है MD के तरह है MD is a common connecting between directors board and CEO managing director is a common between the board and CEO are you understanding my point but actual में company चलाने का काम करता है CEO of the company chief executive officer तो जो chief executive officer है वो पूरे operations run कर रहा है तो operations की planning कर रहा है operations में involved है operations मतलब कामकाच करवा कर लेना तो CEO की बहुत बढ़ी responsibility बनती है कि company में क्या करना the proper internal control को implement करना यह किसने बुला SEBI LODR regulation SEBI LODR regulation यह बूलता है यह देखो क्या वह लेखा है SEBI LODR regulation regulation number 17 CEO and CFO executive officer operational risk finance officer administrative control CEO accounting control समझ में आ रहा है मेरी बाद समझ में आ रहा है control की कित्रे डाइप से है कौन से दो broad categories accounting control administrative control administrative control का दूसरा नाम क्या है operational control तो administrative control किसके आत में है CEO और financial control किसके आत में है CFO shall provide compliance certificate to the board वो लिख कर देंगे board को एक certificate का format दिया है यह format दिया है SEBI LODR regulation के अंदर वो भी format कहां दिया है schedule number 2 part number 2 में compliance certificate का format दिया है कि हम यह हमने review किया है कि company के financial system सही है हमने check किया है कि हमारे knowledge के साब से company में कोई भी fraud नहीं हो रहा है company की काम सही चल रहा है हमने review किया है और हमने जो जो अगर internal control में बदलाफ किया है तो हमने audit committee को बता है कि भाइस साब हम ये हमारे knowledge की साब आई company में कोई fraud नहीं हो रहा है हमारे knowledge की साब से company साब सही चल रही है हमारे knowledge की साब से हमने पूरा चेक किया कि balance sheet चेक किया financial statement चेक किया जो भी jug किताब वो सही है हमने जो भी है हमने प्रॉपर internal control design कर रखा है internal control को maintain कर रखा है और अगर आपने internal control में कोई भी changes है तो बताएगा और accounting policy में changes बताएगा और कोई भी fraud की awareness है fraud कुणसी कुणसी पता चली और उसको कैसे tackle किया यह पूरा बताएंगे operations बढ़िया होना चाहिए यह compliance certificate यह CEO, CFO देने वाले है under से भी LODR regulation schedule number कितना है to part number B are you understanding my point तो पहला primary कौन जिम्मेदार है internal control, CEO और CFO वो लिख कर दे रहे है sign कर के दे रहे है, किसको लिख कर दे रहे है board of direct क्या लिख कर दे रहे है, कि उनके उन्होंने financial statement review किया हिसाब किताब review किया और उनके हिसाब से उसमें कोई भी untrue information नहीं है, गलत information नहीं है दूसरा, उनके knowledge के हिसाब से कोई भी fraud वगर कंपनी में हो नहीं रहे तीसरा, उनने proper internal control बना रखा है और उसकी पूरी जानकारी audit committee को दिये चवता, अगर उन्होंने कोई भी internal control में बदलाव लाया, तो क्या बदलाव लाया कोई भी financial policy में बदलाव लाया, तो क्या बदलाव लाया और कोई भी fraud मालूम पड़ा, तो उसका क्या किया ये पूरा compliance certificate CO, CFO देंगे, under regulation 17.8 of CB LODR regulation that is schedule number 2, part number B के format map में धे, कोई दिक्खत पक्का अरे हा या ना, इस ये नहीं रिदिक क्रुरेक में, चलो रिदिक करता है चलो रिदिक करता है आए सी रिदिकार, देंधे रिवे रिवीग्यूर्ड देंधे financial, देंधे मतलब कोई? CEO and CFO they have reviewed the financial statement and cash flow statement and that to the best of their knowledge this statement does not contain any materially untrue or omit any material facts. And these statements are true and fair. उन्होंने review किया और उनके जाब से सब सही है. दूसरा, they are at to the best knowledge and belief. No transaction entered during the company were fraudulent, illegal or violative of the company's conduct. कोई दिकत? अडे कई दिकत? कई दिकत? ओकेच? ओकेच? चीकेच? तूअभ यह देखो. आप यह देखो. They accept the responsibility for establishing and maintaining the internal control. और आपाद? And they have disclosed things to the auditor and the audit committee. Any deficiency in designing. Internal control की design बनाएंगे. उसमें जो कमिया रेगी उन्होंने बताई है. इस्क्रिबेंसी रेगी बताई है. And they have indicated to the auditor and audit committee significant changes in the internal control. Significant changes in the accounting policy. And instances of fraud which they are aware. And if any, what is the role in the internal control? कैसे? क्या उसको tackle किया है? यह compliance certificate देंगे. इसके बाद में audit committee की क्या role रहेगी? यह तो आप जिस्ट रीड करोगे. यह तो में बताऊंगा. ठीके ने बाद? उसके बाद में क्या board of director क्या board of director भी internal control को लेके जिम्विदार है? यह तो board of director अपने board report के अंदर एक statement देते है director responsibility statement DRS director responsibility board report कहां पर आता है? 134. Board report के content की तरह आता है? 134.3 134.3C में 134.3C में director responsibility statement के बारे में बुला है और 134.3C में बुला है और director responsibility statement में होता क्या है? वो 134.5 में बुला है let me show you companies यह देखो companies act companies act में हम आगए companies act के 134 पर हम आ रहा है तो अधारा दिवास का देहन में आ रहा है और आपने उसका चलता फिरता हुआ mobile company है सकता है चल फिर के section number के साथ बढ़ाएगा penalties क्या बार भाई मैं भी मैं surrender हो चुका हुआ उसके आपने मैं surrender हो चुका हुआ यह देखें यह देखें 134 यह गरा है board report 134.3 content of board report 134.3 c director responsibility statement और director responsibility statement के detail 134.5 मैं भाई साथ सही है ना 134.5 मैं तो यह देखें 134.5 director responsibility statement शाथ state that उसमें एक point अमरे ले important है एक point अमरे ले important है कौन साला point देखो यह पर इननों लिखा है director in case of listed companies has laid down internal financial control to be followed and that the internal financial control are adequate and operating हमने internal financial control design करा है और यह operating है maintained है ऐसा statement board of directors को देना पड़ेगा समझे क्या मेरी बाई तो क्या board भी जिम्मेदार है येस तो देखो उनना बुला है 134.3.5 E directors listing company laid down internal control and search internal control are adequate and are operating and director have device systems to ensure compliance of all the law कानून पानल करने के लिए भी systems हमने implement करें कि सारा कानून timely comply होगा और financial control भी हमने design किया है कि जो भी हो यहां पर proper adequate record भी रहेगा ऐसा statement director ने देना है और उसकी जिम्मेदारी बतानी है कि हमने इस responsibility ली है इस देड़ वेरी वेरी क्लियर उसके बाद कौन जिम्मेदार है the next responsible is internal auditor next responsible is internal auditor sir internal auditor help करता है board को जाकर systems को review करने में and any other person यह clear हो गया अब एक theory थी manual IT है and automized IT है manual records and automization वो एकदम जर्नलाइज है कि आपने internal control में IT की मदद ली और आपने manual कर रहा है तो बहुत फरक पड़ता है आप जैसे example है कि आप कोई आप flight में बैट रहे है flight में security check हो रहा है तो आजकल security check में वो बार कोर सिस्टम से scan करते है boarding pass को समझे रहा है आपने फाइदे नुक्सान है और manual के अपने फाइदे नुक्सान है तो benefits and drawbacks benefits and drawbacks जैसे example है कि पहले जो भी barricades है पहले वो रसी से gate खोलते थे बंद करते थे अभी remote से बंद चालू करते है समझाए मेरी बात तो जो भी control system आप बिठा रहे हो एक automize है और एक manual है तो manual के भी फाइदे है और नुक्सान है और optimization के भी फाइदे और नुक्सान है एक उन्होंने content दिया जो आप read करोगे इसके साथ पूरा internal control होता है खतम 20 marks का portion हो गया है खतम Is that very clear? ethics पे मेरा दो chapter पे focus रहेगा और risk management पूरा focus रहे है करें तो अब ethics का छोटा chapter है that is ethics and business क्या chapter है? ethics and business जो बहुत बले अपने पढ़ा है छोड़ा है हम वो गलिया chapter number 15 ethics and business is it? depends सबका अपना यह रहता है चलो online जनता जल्दी बताओ आप लोग connected है आप लोग है कि नहीं है? yes you're there correct? फटावट comment section में बताओ yes पेले ethics and business करेंगा है वेर risk management बीच में उटाएंगा पर CSRN एथिक्स पे बात करेंगा तो थोड़ा साब का एक पूरा ब्रशाप हो जाते है ठीक है? तो ethics and business यह वाला discussion है yes online जल्दी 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 comments में येस Aastha is there Poonam is there Dimple is there I think so girls are more dedicated ये वह comment में आ रहा है बाकी लोग का है Manisha is there Vidita is there, Meghana is there अरे बैसाब online payment experts बावेश आया बावेश जैन चल एक नाम दिखा हुझा तो my point is यहाँ पर ethics and business की हम बात कर रहे what is this chapter exactly और यह chapter में बहुत सारी बात है सबसे पहले what is ethics, right wrong decisions as a professional आपके life में और professional life में बहुत बार आएगा कि आपके साथ सामने दो options है और एक सही और गलत है correct बात, फड़ा फड़ा हम बात करेंगे correct, सही और गलत है तो obviously आप बोलोगे ने ने तो हम सही जाएंगे बोलना असान है, practically गलत वला जादा है attractive है, correct बात practically the wrong thing attracts more correct है बात तो wrong thing attracts more, it's very common sense because wrong thing is very easy correct, and the right thing is very tough, सही का रास्ता चुनना बहुत ही tough होता है actual में tough होता है, and in a professional life, आप organization को ethical बनना ने चारएंगे खुद तो बनना पड़ेगा आप समझे बात, अभी तक आप क्या ethical values, communication of ethical values यादरा भी कुछ points भी आयता है correct है, तो as a professional आप कानून का पालन करवाने जा रहे हो कितने ethical होने चाहिए आप सोचो it's very tough to follow the law of the country and being ethical is more tough correct बात, तो guys to as a CS, आप एक कंपनी के law के पालन करता हो, करता धरता हो तो आपको पहले खोद ethical बनना पड़ेगा इसलिए ethical, ethics के पार्ट उन्हों ने दाले होगा है very very clear guys, सब सबसे पहले अगर मैं बुर रहा हो, what is ethics यहाँ पर देखो, क्या definition दिया the term ethics refer to the rules and principles that define what is right and wrong conduct of the individual एक individual जो करने जा रहा है क्या सही और गलत को जो define करता है, उसे हम ethics बुलेंगे, is that very very clear guys, अरे हाई आना और ethics और morals में फरक होता है, ethics और morals में फरक होता है, जैसे example है, ठीक है रहा बाद generally जैसे example है कि और example यह, जैसे आभी आपको class आना है, ठीक है बाद आपका class चल रहा है एक तरव आपके घर में wedding है और एक तरव आपके यहाँ class में आना है wedding जो आपके real sister यह brother का है और आपका exam भी है exam में जाना बहुत जरूरी है नहीं जाओगे तो पूरा 6 मिने time बढ़ जाएगा और आपके जादी में भी जाना बहुत जरूरी है तो क्या करें, क्या ना करें तो यह और सोच, यह विचार toward this situation and क्या सई रहेगा, क्या गलत रहेगा और इसमें तो दोनों सई है तो इसे बोलते है more complex और इसको बोलते है, more complex dilemma are you understand? dilemma मतलब क्या करें, क्या ना करें तो guys, individual right and wrong need to be taken a decision विच जैसे बोला जाएगा ethics जैसे बोला जाएगा ethics बट मुझे इक बाँ बताओ ethics और morals में क्या फरक है मैंने बताया था individual right and wrong is ethics public right and wrong is morals like I have given a lot of example you think drinking is right it's right, it's wrong but society will tell it's wrong publicly it is wrong are you understanding my point? correct you think intercaste marriage is right you think it's wrong, wrong but society will tell it's wrong are you understanding my point? correct तो what is public right and wrong is morals and what is individual right and wrong is ethics यह आपको समझा है आप क्या सोचते हो आपके level पे क्या सही गलत है यह होता है ethics समाज क्या सोचती है यह होता है moral तो which is more broader concept morals and which is more narrow concept ethics very very clear case अरे हाई या ना correct तो आपको यह समझना है कि that is very clear अब यहाँ देखना है उसमें भी जो भी सही गलत की decision बिजनेस में लेने पड़ते है activity in the business may be right or wrong customer को मैंने product बेचा बेचते समय मैंने चार बाते करी वो चार बातों में एक बात मैंने गलत करी यह सही करी correct बात in business also right or wrong comes in personal life it also comes and in business life also it also comes जैसे pandemic हुआ तो किस लोग ने employees को निगाल दिया सही भी था गलत भी था उनको effort नहीं हो रहा था और गलत भी था क्योंकि आज वो कैसे कमाएंगे अचानक आप निकालोगे तो उनका घर कैसे चलेगा और सही भी था क्योंकि आपको भी effort नहीं हो रहा है आप भी losses में समझ रहा है the right wrong decisions in business is business ethics the right wrong decision in business is business ethics is that very clear मून लाइटनिंग करके concept चल रहा है मतलब what is moon lightning moon lightning मतलब you are engaged in three four jobs पैड़निक में क्यों होगे IT वाले जो लोग थे घर में थे work from home तो ये company वे से job आ रहा है 12 लग दुस्रे company से 10 लग है और एक आज आदा दिन ये company के लिए काम कर रहा है अब इंडिया लेवल पर डिबेट चल रहा है कि moon lightning सही है गलत है कुछ companies ने विपरो इंफोसेज ने तो बोल दिया गलत है और जो employees एक employee का account पकड़ा गया PF में साथ employer से पैसे है seven employers मतलब PF account में जब tracing हुई तो PF department नोटिस बेजा कि इसके साथ अलग-अलग pancarts से PF जमा हुआ है तो company को पता चला कि इसने साथ जगा पर job enrollment करके रहा है थोड़ा इसका गाम थोड़ा इसका गाम थोड़ा चार गंड़ा पाच गंड़ा इसका गाम ब्रेक ये गाम manage करके साथ company इसका गाम कर moon lightning थीन सब्सक्राइब विप्रो विप्रो ने थीन सब्सक्राइब इसको निकाला है विप्रो ही था मुस्टला है मैं गरना बोल रही है I had my exams few days post my sister's wedding this actually happened in December 21 exam चाहिए विप्रो ही था विप्रो रिमोव 300 employees for moon lightning as moon lightning as IT service toughness ने तो सही है गलत है आप कोई बुर रहा कि भाई तू 10 से 5 मेरा काम कर रहा है मुझे क्या कर रहा है तो बाच गलत कुछ भी कर moon lightning अच्छा है करने तो अच्छा अच्छा है अच्छा है तो यह राइट रॉंग अभी यह कंपनी को डिसन लेना कि moon lightning को welcome करना है कि नहीं करना है कोई कंपनी बुर रहा गलत है उन्हें एंप्लोई नहीं करना है कोई कंपनी फेवर में आ कि तुम बिंदास को समझे मेरी बात तो decisions in business a business situation a business activity or a business decision which is right and wrong is called as business ethics is called as business ethics तो देखो ethics, business ethics is a study of business situation business activity and business decision where the issues of right and wrong is addressed very very clear case तो ethics से personal life में होता है या business में भी होता है सही गलत की decision आपको business में भी लेने बढ़ते है ऐसी situation हाती है कि एक तरफ सच्चाई का राख चलना है दूसरी तरफ bribery देके काम करना है आप अभी मेरे क्लाइन के साथ हुआ है उसका GST नमर सब सही था पेपर सब सही था officer ने rent agreement मांगा था हमने rent agreement दिया भी फिर कुछ तो query निकाली नंबर देने रहा client बोलता है मैं तो सब जगा document में clear officer नाटक कर रहा है वो जाके मिलकी भी आया officer बोलता हम तुमारा number reject करेंगे यह कुछ तो reason देखे है reject किया उन्होंने मेरा business art का हुआ है मेरे orders रुखे हुए अब उसके सामने क्या था है 1000 रुपे दे दो मिन में number में दिया है और दूसरा क्या कुछ मत कर रहा चाल बट सच्चाई के रहा में उसका एक मेना वेस्ट हो रहा है एक मेने का business loss हो रहा है अब उसके सामने ऐसी situation है कि कुछ ना करके एक मेना वेट कर है और business loss जेल है और दूसरी तरफ 1000 रुपे दे दे 10 मिनिट के अंदर number मिल जाएगा समझे वेरिवाद तो this happens in business also which is business ethics अब business ethics का अलग-अलग like finance के अंदर अलग यह हो सकता है HR के अंदर अलग चीज़े हो सकती है like finance के अंदर creative accounting बड़ा चड़ा के चीज़े बताना window dressing हो रा कुछ बता रहे और कुछ करेंगे बाद earnings management कैसे तो बता के profitable position बताना कुछ भी करके ऐसा बताना कि हम कमा रहे हैं इदर उदर से adjust करके order बुलना order दे दो बाद में sales return कर देंगे अभी तो target अचीव होंगा अभी order दे दो 10 लाग का मेरा दिखेगा 10 लाग हो गया sales return मार देना समझाए है वी रिवार तो earning management यह गलत है न उसके बाद financial analysis insider trading तो गलत ही है securities fraud and facilitation payment अपने काम निकलने के लिए आपने कुछ चीज service दी कुछ product दिया as a gifting करी क्या आप कोई आया जैसे कोई police आके बैठा अरे बसा sir restaurant में खाना खाते है अरे आपके लिए एक trip sponsor करते है sir आप इतना मेहनत कर रहे है तो आप बरेक लीजिए sir are you understanding my point तो यह सब चीज है क्या है finance and accounting जैसे payment अटका है finance वाले को payment देता हो देता हो कर रहा है जान मुचक के अटका के रखा है जैसे कोई gift दे दिया payment लिए करे तो this happens which is something very wrong similarly HR के अंदर क्या क्या हो सकता है executive compensation हर जॉब के बीचे मुझे 10 अरु पिचे तो जॉब दुलाँगा दूसा था affirmative action workplace surveillance whistle blowing occupation safety and health को लेकर दज्जे उड़ा दी employees workers की health factories के अंदर indenture servitude क्या था ये मीनिंग बता ही है indenture servitude yes loan लिया है तो उसको खीचा तान करके काम एक्स्टो कराना employee ने loan लिया है तो एक काम करो उसको harass करो जादा काम कराओ that is indenture servitude union busting करें तोड़ना उसके बाद में sexual harassment employee reading employees दूसे companies के employees को अपने बास खीच के लेना एक गलत intentions है that is employee reading ये सब unethical माना जाए very very clear guys sales and marketing मैं भूल गया एक्टीश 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 पहढ़ एक्टीश ए कि लास्ट हम प्पर हूचा था hey let us come 2-1 देखिले ते चेक करना पड़ेगा, देखते हैं, इबर फिर भी बताओ, अगर मिल रहा तो जल्दी क्लियर होगा, सेल्स और मार्गिटिंग, प्राइस फिक्सिंग, प्राइस डिस्क्रिमिनेशन, मतलब प्राइस फिक्सिंग मतलब एक टेंडर के लिए पहले बुल देंडर इतना बर देन प्राइस विखसिंग पहले से ही क्या कर दिया टेंडर इंवाइट किया है चार लोग से टेंडर तुमेरे पहचान का है मैंने बोले टेंडर 10 लिख के विजदा तिरह को मिल जाएंगा प्राइस फिखसिंग प्राइस डिस्क्रिमिनेशन आपने एक से 300 रुपर ले रहे हैं एक से वही काम का 500 ले रहे हैं यह long term business नहीं चलता है similarly green washing इसके बर question आया था what is green washing कि आप ऐसा बता रहे हो कि आपके product environmental friendly है but it is not environmental friendly आप environment का जासा देकर product बेचनी की कोशिश कर रहे हो उसे बलते green washing spamming what is spamming बार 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 calling mailing करना तीगर बार that not good ना अरे सब लेवल तर ठीक है आप एक बार आपके product के बार बार रोज आके कोई insurance बेचने आगे रोज आप लेगो यार insurance आप लेजा भाई नहीं लेना हम समझे लेने वाला भी रुख जाएगा correct उसके बाद using addictive messages images in advertisement xpray xpray लगाते ही वो बुलते है the other gender is attracted ऐसे उस तो रास्ते दीखाना there's not good way out करे उसके बाद marketing to children उस तो toy boy attract करके product बाइच आप केंडर जोए पता है chocolate 30 rupees and 40 rupees it's so much of chocolate maybe a good chocolate quality पे मैं यह नहीं करूँगा but toy को देखते बचा क्या कर रहा है इतना साथ है करे false advertising and negative campaigning tide एक powder आएगा cancel यह सफेदी negative campaign किसी और product के बारे में गलत बोलना that's not good किसी और के बारे में गलत बोलना क्यों कर रहा है तुम अपनी अच्छा ही पताऊ ना किसी और के बारे में गलत क्यों बोलना that is negative campaigning यह सब चीजे क्या मानी जाएगी यह सब चीजे मानी जाएगी sales and marketing में all is unethical कोई दिक्कत अरे affirmative देखा तुम ने क्या मिल रहा है मतलब in short being biased ऐसा बोलना चाहरा है maybe एक के favor में positive affirmative action लेना किसी और favor में नहीं लेना कुछ employees के प्रती अच्छा ही दिखाना कुछ employees के प्रती नहीं दिखाना शायद वो होगा में बहुत है increase opportunities for certain group of people correct है या under privilege members के लिए ठीक है देखना बढ़ेगा चीज़़ एनिवेस तो यह होगे आपका business ethics और उसके अलग-अलग branches अब यहां पर नारायन मुर्ती वाला story था यहां दा रहा है फटा-फट बढ़ेगे क्या story था नारायन मुर्ती के इंटर्व्यू में बता था कि 1984 में इन्होंने computer super mini computers इंपोर्ट किये थे बैंगलोर एरपोर्ट पर आकर रुका था बढ़ वांके custom officer बोलते टेक केर of me I'll take care of you तो उनके official ने नारायन मुर्ती को call लगा है नारायन मुर्ती को बताया कि क्या situation है कि bribery मांग रहा है customs clear करने के लिए तो नारायन मुर्ती बोलते है कि what is another way out तो बोलता है कि 135% custom duty भरो और वो क्या पता refund होगा कि नहीं होगा ठीक है ना 50 lakh rupees के computers import हो रहे थे कुछ तो ठीक है 135% मतलब suppose 75 lakh rupees बन रहा है यतना tax जमा करो गवर्बन के पास और फिर refund के लिए अपलाय करो शायद refund मिले ना मिले नारायन मुर्ती selected go for it उनने करजा लिया उनने tax जमा किया customs clear किया computers लेकर आए क्योंकि उनका project रुखा हुआ था और फिर refund शायद सूचा नहीं सूचा बाद में देखेंगा है पर उनने tough action लिया rather than giving the bribery तो यह इंटर्व्यू का उन्होंने reference दिया है which reflects कि ऐसी companies ही long term survive कर सकती है तो अब अगर आप ethical चल रहे हो तो path perspective से काम करना है पाँच मुद्धों पर काम करना है सिर्फ financial मुद्धों पर नहीं काम करना है हर एंगल से आपको हर मुद्धों पर काम करना है like five bottom lines economic bottom line human bottom line social bottom line environmental bottom line and evolutionary bottom line sir मतलब क्या सब्सक्राइब एंपी जो है economic bottom line में अच्छा काम करना है monetary wise but as a social bottom line वो समाज के लिए कुछ नहीं गर रहा है good or bad bad you need to work on all the parameters company need to think from every angle what are the angles there are five angles which five angle economic bottom line correct बाद that is very clear wealth creation तो करना पड़ेगा profit तो बनाना पड़ेगा आरे बनाना उसके बगर तो कुछ होगा ही नहीं loss making को कोई खड़ा नहीं करता है loss होगा तो आप कैसे समाज सेवा कर पाऊगे तो first is economic bottom line create wealth जो भी investors उनको wealth बना कर दो second is human bottom line कि आपके पास team work leadership quality motivation अच्छे लोग better quality of work life लोगों की अच्छी जिंदगी चल रही आपके हसाथ correct बाद तो जो लोग काम कर रहे employees काम कर रहे वो बह happy with your working environment they have a good leadership good quality and they are getting a better standards that is what human bottom line third is social bottom line जो CSR की बात कर रहे समाज सेवा करे आप कंपनी कमा बहुत रहे employees कुशे बट समाज में एक काम अच्छा नहीं कर रहे नहीं चलेगा you need to work on that similarly if I'm talking about evolutionary bottom line go for innovation go for the best practices every human is still untouched go for the highest potential and if you see again next is environmental bottom line think from nature perspective environment को प्रोटेक करके चलना पढ़ेगा बुलो पांच कोंचे bottom line है economic bottom line human bottom line social bottom line environmental bottom line and evolutionary bottom line but the economic wealth creation important not important company सबका सोचरा बद वेल्ट का नहीं सोचरा नहीं चलेगा investors back out हो जाएंगे second कौन सा है workforce के बारे में employees के बारे में quality workforce not a quality workforce quality workforce आपको workforce पे काम कर रहे हो उनको training दे रहे हो उनको guide कर रहे हो उनके अंडरे leadership ला रहे हो motivation ला रहे हो they are happy with your working environment very very important आप पैसा बना रहे हो customers happy है पर आपके employees आप हरास कर रहे हो उनको को है मतलब ने third is social bottom line which is talking about CSI fourth is environmental bottom line which is talking about nature and last is evolutionary that is best innovation best technologies how much you can best give it जितना humanity को अपसर्फ करोगे best zeal के साथ अच्छी चीजे लाओगे और कितने comfort जिंदगी जी रहे हैं मैंने अपको क्या बुला था कि याद करो कि जो राजा महाराजा को जिंदगी जीते उनसे बहतरी जिंदगी हम जी रहे हैं आज राजा महाराजा को एक जगा से जाने में 30-30 दिन लगते थे हम विदिन 2 आर्स वो जगह पहुच जाते हैं सोचों को इतनी महनत हती हिल से हिल डिल के ऐसे जाते रहे हैं समझ में आराम ही रिवाया है अज हम आराम से खाना बैटे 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 बुक कर सकते हैं are you getting a point तो when technology भी आ ग्रोइं और human evolutionary बाकी है और human untouched चीज अभी बाकी है जो अभी भी बार आना ज़रूरी है तो यह हम grow करेंगा है is that very clear चलेगा तो guys tomorrow won't be revision ठीक है रिविजन कल नहीं होगा अटरा जारी मेरा executive कई भी चल का छोटा महारत होना है half day महारत होना है तो अबसे और परसो आपका फिर continue होगा परसो रिविज भी रहेगा और regular class भी रहेगा तो revision के फॉम में अगर मैं बात कर रहा हूं कि परसो इस 19 तो 19 I am planning to complete the ethics and business और 20 को अगर schedule जमता है बाकी teacher से बात करके तो like 2-3 hours I am planning to take the risk management hold revision आप समझे रहे जी बात तीक है तो उसके बाद test लेंगे है आपन मैं को लग रहा कल नहीं लेता है कल जासा idea दे रहा हूं तो revision के बाद फिर आपका क्या होगा एक बर गोतर हो जाएगा risk management revise करने में तो time जाएगा समझ रहे है तो if schedule permits revision तो रहेगा है mostly correct तो tomorrow won't be revision Saturday will be your revision completing ethics and business completely and 20 mostly Sunday I will be planning to take for risk management mostly I am not confirm about I will think about जैसे क्या time permits होता है mostly offline 2-3 गंडा आ जाएगा है हां तो online तो option नहीं है ना online चली रहे दोनों online offline रहेगा ठीक है तो वह कोई दिक्कत नहीं है जितने पूने में बैठ है वह भी आ सकते हैं तो risk management के लिए face-to-face में आके बैठ जाएंगे but I'll let you know about the scenario is that very clear चलेगा तो हम इसको pause करते हैं आप है let us break लेके फिर आपन continue करेंगे अ thanks a lot are you able to remember things जो पढ़े आपना है कुछ कुछ help हो रहा है आपकोई चीज़ों से words थोड़े से content sorry थोड़े familiar याद आ रहा है मतलब कि जो थोड़ा सा पढ़ा था क्या भूल-बूले या लग रहा है वर यॉ बढ़ा है थोड़ा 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 या थोड़ा थोड़ा आप सीज़ों से क्या था step by step, I believe in slow growth to be very honest मतलब मेरा अपना-पना strategy होता है कुछ एक दम ऐसा होता है कि नहीं राटो रात दुन्या बदलना है एक होता है कि बही कदम कदम चल ला है, तो आम लाइक प्लियर वेर, इस लाइक, आपने बच्पन वे स्टूरी बड़ी थी, कौनसी स्टूरी थी ओ, स्टूरी वें स्टूरी विंस दरेस, उसमें वो रबिट एंड टर्टल की स्टूरी थी, एक एक कदम उठाओ, स्टूरी थोड़े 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 थोड़ sorry not 12, chapter 13 chapter 14 दोनों compliance के chapter complete ethics का एक chapter हमने start किया that is chapter number 15 ethics and business very very clear guys, ethics and business correct guys, अब ethics and business में हमने देखा कि what is business ethics क्या होता है, ethics which need to be resolved in business activity business process, business decision business के टाइम पर भी सही गलत, एक owner को decision लेना परता है, employee को लेना परता है क्या में जो ये decision ले रहा हो सही गलत है correct बात, क्या इसका क्या impact रहेगा तो as a professional आपको भी businesses में बहुत सारे सही गलत के decision लेने परता है, और वो होता है business ethics, हमने देखा business ethics, finance and accounting को लेकर हमने देखा कि HR को लेकर, sales and marketing को लेकर is that very clear? अरे हाया correct तो ये तीन बाते हैं उसके बाद में हमने इतना पढ़के stop किया था कि what is business ethics in different core areas कोई दिक्कत do you remember the content? ठीक है अब जनरल ही होता क्या ethics दसमा का होता है तो we are ignorant about but वो दसमा सही में in cash कर पाते है no doubt, समय बहुत जाता है इस चीजों में but आप उसको सही डंग से in cash कर सकते हो and अगर आप थोड़ा early revision करो early preparation करो तो yes, you are able to capitalize it तो अब मैं थोड़ा सा आगे बढ़ूँगा मैंने आपको और एक case बताया था about Narayanmurthy interview Narayanmurthy interview में ऐसा बोला गया कि वो लोग ने mini computers import किया और उन्हे customs clear करने में धिकत हो रही थी officer बोलता है take care of me, I will take care of you very clear guys but Narayanmurthy ने अपने officer को पूछा क्या कोई दूसरा रास्ता है bribery के अलावा तो उसका officer बोलता है pay the taxes और वो लगबग 135% tax rate आता custom duties 50 लाग का computer ला रहे हो तो 75 लाग tax और ऐसे पैसे तो पढ़े जी होता है उन्होंने लोन लिया customs बढ़ा computers clear किया और फिर वो अपने काम को आगे बढ़ा है are you understanding my point? तो business ethics ऐसा बोलता है कि बहुत बार आपके सामने tough decisions आएंगे but you need to be into that tough decisions और आपको आगे बढ़ना है उसके बाद में हमने ये भी पढ़ा 5 bottom lines यादा रहा है पढ़ा हमने कौन से 5 bottom lines पढ़े economic bottom line human bottom line social bottom line environmental bottom line and evolutionary bottom line very very clear guys yes or no correct Radhika SBC marathon is on 21st correct so this is now final Neha thanks a lot okay so guys अब आपको ये समझना है कि 5 bottom lines है 5 bottom lines मतलब इन पाचो पहलू पर आपको काम करना है सिप profit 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 नहीं बनाना है जब कोई business में पैसे mint कर रहा है बड वो समाज में बहुत ही गलत चरित रहा है या समाज में वो जो है वो अपने employees को गलत ट्रीट कर रहा है या वो अन्वारमेंट की प्रती उसका कोई सोच नहीं है या वो कोई innovation में इन्वाल्ड नहीं है तो यार इन्वेस्टर्स पैसे नहीं लगाते हैं सुप रॉफिट देखे नहीं ही डिसेड़ किया ज़दा वाट इस या परस्नालिटी वाट इस या करेक्टरिस्टिक्स वाट इस या थोट प्रोसेश मनी इस वन पैरेमिटर येस वरी इंपॉर्ट पैरेमिटर I will not deny that पैसे एक बेंचमाग होते हैं बट पैसों के साथ बाकी पहलू पर बॉटम लाइन पर भी आपको काम करना है अगर कोई बिजनस्मेन युमन ट्रीटमेंट सही नहीं कर रहा है एंप्लोईस को हरा है एंप्लोईस में कॉलिटी ट्रीनिंग नहीं दे रहा है अपने एंप्लोईस को अप्लिफ नहीं कर रहा है अच्छे वर्किंग कंडिशन्स नहीं दे रहा है तो तेल मी गाईस क्या हो बिजनस ग्रो होने वाला है नो डाउट वो अपने लेवल पर economic bottom line में पैसे मिंट कर लेंगे मैं मना नहीं कर रहा हूँ पैसे बन जाएंगे बट एट एंप्लोई वालुएशन हैस तो आपको अगर एथिक्स आपके एथिक्स को अगर किसी को चेक करना है किसी के ethical values को चेक करना है यह पाँच पहलू bottom line को चेक करो अगर यह पाच्चो पहलू में अगर सब positive side है इसका मतलब वाथिकल है मतलब किस आंगल से बुढ़ रहा है see what is, are they able to make money value creation, wealth creation very important wealth creation करना FM का बहुत बट बट डिसिजन होता है जो आपने पढ़ा है तो economic bottom line second में आपको बुला human bottom line क्या उनके employees satisfied है उनके साथ क्या उनके employees की quality of life बढ़ रही है क्या उनका work conditions अच्छा हो रहा है क्राटे बाद हो रहा है, मतलब वो अच्छा गाम कर रहा है उसके बाद, social bottom line CSR, क्या वो समाज के लिए कुछ कर रहा है क्राटे बाद, then environmental bottom line क्या वो प्लानेट के लिए कुछ कर रहा है and evolutionary as a human being, how you are evolving क्या best energy capabilities, source, skills caliber, innovation सब लेकर आ रहा है yes, अगर वो कर रहा है, तो you are going on the best parameter, are you understanding my point, are you yes or no yes or no तो guys, सिर्फ economic bottom line पर काम करके नहीं चलने वाला है you need to work on every angle in every business as a individual also, हमें सब पहलो पर काम कर रह capac go क्या बहुर अगरभाल प्टार्ड ओिरर पकान के सब रहा है अगरभाल प्रटार्ड अगरभाल अगररभाल social angle से क्या कर रहा है ma major yargowल human angle से क्या कर रहा है environmental angle से मैं क्या मेरा यूगदान है और अगर मैं बात कर रहा हूँ, evolutionary angle से मेरा क्या योगदान है? Are you understanding my point? Correct about, तो सचो कि मैयूर अगरवल economically अच्छा कर रहा है, human angle से अच्छा कर रहा है, but environment, घर के नल खोल कर रख देता है, 10-10 गंटे, चढ़ना मुझे क्या, अब लें कैसे सहरे है? समझा है मेरी बात? Correct, तो environmental angle पर में काम नहीं कर रहा हूँ, नहीं चलेगा, this five bottom lines is very important for the future, and this benchmark creates how you are growing the company, is this very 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 clear? Yes or no? Correct बात, अब ये पाच्छों bottom line को समझा है इन्होंने, अब ethics follow करने के क्या फाइदे है, business ethics का क्या importance है, देगे ने बात, जब भी आप कोई रिविजनरी इसमें रहते हैं, pointers बना लेने का, five bottom line, five bottom line, नोट डाउना अच्छों नोट डाउना अच्छों, online बच्चों और face to face, एक idea दे रहो मैं आपको, five point bottom line, नोट बना रहा है, एक एक लाइन लीफ करना, self study में जाकर, at least उसको एक लाइन में डिस्क्राइब तो करते हाना चाहिए, एकजाम में आपको detail लिखना है, समझो मेरी बात, बट आपको यह समझना है, जैसा भी मैं आपको पढ़ाया, five bottom lines, करेदे बात, तो immediately देखो, you need to know down, जैसे example है, बस heading लिख दो उसका at least, five bottom lines, for of future, five bottom lines of future, पहला अगर मैं बात कर रहा हूँ, सबसे पहला आएगा, economic bottom line, correct बात, तो economic bottom line, इसमें क्या लिख सकते हैं, एकजाम में तोड़ा hint दे रहा हूँ है, कि क्या content आप इदर add कर सकते हैं, economic bottom line, economic bottom line में आप ये लिख सकते हो, कि wealth creation, wealth creation is the most basic and fundamental dharma of business, very important, wealth creation is the most basic and fundamental dharma, dharma rule of business, business में अगर मैं महनत कर रहा हूँ, जो कमा रहा हूँ, पुरा खर्चा हो रहा है, घर जाके मैं कुछ भी ने लिग जा रहा हूँ, ना मैंने कुछ value addition किया, अगर मैं कुछ कमाऊँगा, तो एम्पलोई को पासान गरूँगा, अगर मैं कुछ कमाऊँगा, तो सोसाइटी के लिए कुछ करूँगा, अगर मैं कोई टाइमली प्रॉफिट नहीं बना पा रहा हूँ, मैं वेल्थ क्रेट नहीं कर पा रहा हूँ, वेल्यू क्रेट, अरे ऐसा बोलते हैं ना, कि जो पीडियो से चलते हा रहा है, जैसे आपके ग्रैंट फादर ने कुछ क्रेट किया, आपके पापा टॉच बेरत है, उन्हों ने उसको और आगे बढ़ाया, आप आये उस ड्राइविंग सीट पर, आपने उसको और बढ़ा कर और ग्रो किया, ताट नीड तो बी पास्वन फ्रॉम जनरेशन तू जनरेशन, आपके ग्रैंट फादर कुछ करकर गए, जिससे आपके परिवार को फाइदा हुआ है, आपके परिवार को एक बिजनस मिला है, वो उसको पार रहा है, उनकी जिंदगी आसान होगई, आज आपके ग्रैंट फादर से, उनके चार बच्चों को कुछ ना कुछ काम मिला, उनके चार बच्चों ने आगे कारोबर को बढ़ा कर अपने दस बच्चे, और और एम्प्लोई बढ़ा है, तो वेल्ट क्रिएशन, और जो नहीं कर रहा है, इस अनेथिक, इस वेरी बेसिक्स, तो देखना, ओर्गनाइजेशन, नाट एबल तु प्रिएट वेल्थ, इस अनेथिक्ल, और इस पूर्गनेजेशन, आपल दो लुएट वेल्थ, इस अनेथिक्ल, देन यूमन बटम ले, यूमन बटम ले ले, क्या लिज़ो गे दर, your employees are having a leadership quality, motivational quality, they are dedicated towards the organization, they want to work for the growth of the organization, various qualities are inbuilt in your employees, आपके employees एक अदम आगे आना चाहते हैं, leadership लेकर आगे चलाना चाहते है, आप ऐसा कुछ कर रहे हो कि सक्सेशन कर पा रहे हो, आप कुछ कर रहे हो, आपके employees को आप नहीं भी रहे, वो समाल लेंगे, are you understanding my point? तो यह देखो, यह कब होगा, जब employees आपके प्रती, देखो, आपके क्या लिखा है, this factor लीटो better quality of workforce, good working condition, better quality life, आप employees आपके काम पर आकर खुश है, they are happy with the good working condition, are you understanding my point? and like for example, there is a leadership, teamwork, motivation, creativity, ethics, value, wellness, यह सारे चीज़े वो प्रैक्टिस करना चाह रहे है, तो आपने किस एंगल पर काम किया, that is human bottom line, which bottom line? human bottom line, very very clear guys, तो आप इसमें लिखोगे कि क्या लिखोगे, this leads to, this leads to quality work life and includes various qualities like leadership, motivation, ethics, values, समझ रहे रहात, और क्या लिखोगे, teamwork, एक्सक्रा, मतलब आपके लिए, सब आपके organization के लिए, लोग जान देने को भी ready है, in short, मतलब आपने कुछ तो की होगा उनके अंदर, एक spark दालोगा उनके अंदर, तो यह होता human bottom line, then next is social bottom line, social bottom line, social bottom line is completely, क्या आपने larger society environment में क्या क्या है, social environment, more of CSR, जो आपने CSR, तो आपे reference भी दिया है, this is the rational behind the concept of CSR, which is gaining increasing acceptance, मतलब आपने CSR को refer कर रहा है, तो यह देखना है, organization is a part of larger social environment, in the long run, well-being of organization depends upon the well-being of this society, समाझ खुष, हम खुष, everyone is able to earn money, everyone is able to have a good lifestyle, everyone nearby and dear ones, look, this is why cities are developing, because in cities, many people migrate, because they are getting a lot of jobs, are you understanding my point, and same way, if somewhere, it's a town or a village, there is not so much work, there is no mistake, there is no comparison, there is no problem, but what is the problem, there is no job, there is no salary package, there is no salary package, so there is no uplift there, many people are able to do it, they are not comparing them, so whether you are getting a good lifestyle, whether you are getting a good society, whether everyone is a part of it, everyone enjoying their own life, yes, if yes, means you will also grow as a business, are you understanding my point, correct, तो यह social bottom line किस पे बिलीव करता है, it believes that, well-being, well-being of organization depends upon the well-being of society, well-being of society, very-very clear guys, and it reflects CSR is what, CSR is increased, increasing importance, with this understanding, that you have to add to your mind, you can write this line-to-line, social bottom line, so it has a little detail, then environmental bottom line, we are not a part of society, but we are also part of nature, nature, nature's air, we are innail कर रहे है, we are in greenery के साथ है, यह सारी चीज़े महतु है, समाज नहीं, लोग नहीं, लोग जार रहते हैं, वो जो ambience, वो जो mall है, यह आसपास का जो physical environment है, यह भी तो matter करता है, are you understanding my point? correct है बाज? तो देखो, we are not only a part of society, but also the part of nature, a human being can draw energy resource from nature, and has a responsibility to use them prudently, उसको बहुत इमांदारी से उस करना है, waste नहीं करना है, and your aim should be, highest aim of ecological responsibility to harmonize the communal life, and resource energy management, nature को भी प्रिटेक करो, resource को भी प्रिटेक करो, आज सारे resources हम डिप्लीट कर लेंगे, तो future में we are at a threat, are you understanding my point? correct है तो next is environmental bottom line, environmental bottom line, समझ रहे, क्या लिक होगे इसमें? we are not only part of society, but also part of nature, it is responsibility of everyone to extract resources from nature prudently, and last is evolutionary bottom line, human beings are raw material, we are like untouched finished product, there is still lot of energy, resource, lot of dynamism, lot of innovation, still need to be achieved, हम अपने अपेक्स तक अभी तक नहीं पहुचा है, human talent, or human energy, human source, अभी तक बेस्टेवल नहीं पहुचा है, बहत कुछ उंटच है, unfinished है, अभी भी बहुत सारे innovations बार रहना बाकी है, Are you understanding my point? तो उस पर काम होना चाहिए की नहीं होना चाहिए? होना चाहिए, तो यह पाच bottom lines के बारे में question आता है, इस ते में रहा time लगा है, very clear guys, अब तोड़ा आगे बढ़ेंगे, let us see the next content, what is the importance of business ethics, ethics follow करने के क्या फाइदे है, are you understanding my point? yes or no? ethics follow करने के क्या फाइदे है, very very clear guys, तो अब यहां पर देखना, ethics follow करने के अपने फाइदे है, what is the importance of business ethics, why we should follow business ethics, because business relates to people, and ethics is a part of people's life, सईगलत, कौन सईगलत है, लोगों में सईगलत चलता है, इन यह गलत है, यह सईगलत है, चलता है यह नहीं चलता है, तो ethics is essential to the people, कौन सईगलत है समाझ में, यह चलता रहता है, and business deals with people, business deals with, अर ऐसा बोलते है ना, कि, floor पे table ए, table पे laptop है, A is equal to C, correct? So, people is equal to ethics. Correct? Or ethics is equal to people, and people is equal to business. Therefore, ethics is equal to business, and business is equal to ethics. Are you getting my point? So, you have to understand this. Business happens from people, and ethics is important for people. So, business is also ethics. After that, ethical practices would result into social contribution. If you are ethical, you will think about society. If you are not, then you will think about social contribution. Are you understanding my point? Correct? Same way, any business malpractices, if you are unethical business, it will adversely affect environment, stakeholders, and the government. Now, you are doing exploitation, you are doing illegal activities, you are doing illegal activities, you are doing wrong business, you are doing exploitation, you are selling false products, you are looting, you are not delivering price, such malpractices will affect government also, stakeholders also, and environment also. Then, cultivate strong teamwork. If you are ethical, we will work with good things, then it will be good. People will be ready to work in a team work. Employee will feel dedicated, and also, employee will grow in the organization. Public image created, business ethics. The good work is created, the good work is always, the good work is done in society. The good work is done in society, and business will have a positive effect on consumers, and we will have a trust on brand. If the business, you know, ethical, they will create a positive image, brand image, and they will create a good impact on consumers, and business will create a good impact on consumers. So, employees will get teamwork, employees will get a sense of belongingness, employees, customers will grow, brand image will create, If you do malpractice, then everyone is affected. After that, if you are ethical, then you will think about society. Correct? Plus, if you are doing business, then you will have to think ethics. Because business relates to people, and people relates to ethics. So, if you have to do business, then you will have to give a contribution about ethics. Are you understanding my point? So, they said Philip Kotler, management, we sell the product in the society, and not in the market. We are not selling in the market, we are selling in the society. And the society means people. Society means people. Society means people. Group of people coming, there is a society. Right guys? Correct? So, it may be small society, big society. Who is dealing with you? Why does it depend on your product? We don't sell in the market, we sell it in the society. We sell it in the society. If you send people, then you will have to go with people. Is that very very clear guys? So, what do you have to write? Look, what pointers can come from you. Here you can see. Importance of business ethics. Importance of business ethics. If I say point number one. First of all, business relates to people. relates to people. And people relates to ethics. Correct? So, this is what you have to say. That business is from people. And people think about ethics. So, you have to think about ethics. You have to think about the right path. You have to think about the right path. Very very clear guys. What else do you have to write? Let me tell you. Now tell us. Ethics helps for social contribution. It creates brand value. Public image. It creates a public image. Which will be good about it. We will talk about it. Sonu Soothe. Why did they become such a big hero in the pandemic? Because big people take money. They also take money. But they leave out of the house. We work for society. Everyone has done it. Celebrities have not given it. But why did it talk about Sonu Soothe? Why did it talk about Sonu Soothe? Because they actually have their threats. They have helped people out of the pandemic. They have helped people out of the pandemic. Do it or do it? Do it or do it? Correct? So, today Sonu Soothe, a big image created. There are many people. Everyone has their stories. Correct guys? So, it creates a public image. After that, it creates a strong public image. It creates positive impact. impact. Impact on customers. Correct? Then employees perspectives. It creates positive impact on customers. Then employees bhi kya belief karte hai? Strong, correct? Strong teamwork. It develops. Strong teamwork. And participation. And participation. Are you getting my point? Participation. So, in this way, this is your other point. In this way, In this way, this is your business ethics importance. Very very clear guys. Now, let's see here. There are four principles. Ethics follow in ethics. You remember four principles. Which of four principles are? The first principle is principle of respect for autonomy. Second is principle of beneficence. Third is principle of non-maleficence. And last is principle of justice. Kya kya chaar principles? Repeat kara hai? Principles of respect for autonomy. Principle of beneficence. Principle of non-maleficence. And principle of justice. Kya principle hai? What are these principles about? Anurag, you can refer to the past paper scanners. Already there. In the market. Definitely. I am also, Already, I had a activity run. Hundred questions ki. Usma hai, I have many questions. Haan. Bulo. Principles of autonomy. Principles of what? Respect the decisions of the others. Don't drive them. Force them. This is the right thing. You have an opinion. But let them take their own decision. Let them have their own independence to taking a decision. They have their own right of taking life decisions. Right? Correct about it. As a child asks, sir, I have three modules. Do, do. Then we understand. Caliber, results, scores, scores. We talk about it. Then we understand. What is the caliber? We have three modules. We have three modules. We have three modules. We have two modules. They are giving two modules. We are not saying anything. It is their decision. Why we should, Interne, You have wrong. You are not listening. This is not, this is not, that is not. This is not, that is not. Teacher is saying. We cannot. We cannot. Respect the independence. Like a customer. Someone is coming. And someone is asking and inquiring a product. Correct. So, if someone is inquiring a product, You have told them. They are thinking, No, we do not like it. It is okay. Don't drive them. Why did you lose time? It is okay. They don't want to take it. Okay, sir. Thanks a lot. Maybe visit next time. Are you understanding my point? So, that is what? Principle of respect for autonomy. Honesty. What do you have to do? That, first of all, You have to respect the distance. Second. You don't have to complete your duties. Don't know your duties. You don't have to complete your obligations. Timely complete the promises. And third. Honesty in your dealing. The truth is. You have to complete your duties. You have to complete your duties. You know. You have to do honesty. And third. You have to respect your opinions and suggestions. That is principle of respect for autonomy. What is next? Principle of Beneficence. Correct. To do good in your work. Beneficence. If you think of good for others. You do good for others. Good thing happens to you. As I tell you, what you do reverts back. Correct. So, we have an obligation to bring about good in all our actions. The good in your work. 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 That is principle of beneficence. Are you getting my point? That is principle of non-maleficence. Don't do. First of all. Don't do. The good in your work. And if someone is wrong. Try to avoid it. Don't be a part of it. No one can do good. But not do good. No one can do good. First of all. If you have to do good good. The principle of beneficence. But okay. You don't do good. The good in your work. Don't do good. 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 मार पीट लिया, किसी गलत वयवार कर लिया ठीक है, don't do wrong with others if you cannot do well-being, it's okay but at least don't harm the others in your dealings, and principle of justice equal treatment everywhere fair treatment everywhere, जैसे मेरे employees है, मैं मेरे discriminations कर रहा हूं, गलत बात है तो that is what, principle of justice, see what is principle of justice impose no unfair burden we have an obligation for work for benefit of those who are unfairly treated, in public life we have an obligation to treat all the people equally, fairly and impartially, very very clear guys, so here are four principles ethics के रास्ते है ये ethics के प्रती बात कर रहा है ये चार चीज़े फॉलो कोरोगे अपने डीलिंग्स में, अपने लाइफ में तो you will be doing ethical things, फेला क्या है, principle of, बदाई है respect for autonomy करड़े बात, दूर सामने लेके उपनी को respect करो, अपना काम पूरा करो second के principle of beneficence, अपने कर्म में अच्छाई लाओ तीसरा, principle of non-beneficence, अच्छाई निये ला रहे हैं, अमसे बुरा ही तो मत करो किसी और कोई बुरा कर रहे है तो उसमें योगदान मत दो, आप नहीं कर रहे हैं, कोई और कर रहे हैं, उसमें पार्टिसिपेंट हो, help कर रहे हैं, वो भी गर रहे हैं, and principle of what, justice, equal treatment, fair treatment to everyone very very clear guys, चलो बताओ, कितने principles से ethics के, चार, कौन से चार है, principle of respect the autonomy, principle of beneficence, principle of non-maleficence, and principle of natural justice, now let us come to what is ethical dilemma, dilemma मतलब, ऐसा situation जापर आप confused दो, किस रहा पे चलना है, क्या सही है और गलत का परख परख पली बाद, सही है और गलत या सही है, यह दो तीर option जब आपके सामने है, और आपको एक रहा चुनना है, और बाकि दो रहा रहा रिजेक करने है, तो कोन से रहा पे चलना है, विच decision is right, which decision need to be followed, is called as principle of what? ethical dilemma, तो dilemma is a confusion, एक ऐसी situation, जापर आपको समझने आए रहा है, कि विच वे इस best, which way is right, is called as ethical dilemma. क्या आपको बाद समझ में आ रहे हैं? तो dilemma is selection between right or versus wrong situation. I said that in the introduction also, के सर इसमे क्या सही और गलत? तो सही चुनना है, बुलना असान है, practically सही का रास्ता चुनना बुर्ती ही डिफिकल्ट होता है. बुलना असान है, but practically right is very tough and wrong is very attractive. सही का रास्ता हासान होता है, सही का रास्ता कटीर होता है और the wrong way we followed is always very easy to go into it. That is principle of or ethical dilemma. अब जैसे example है कि मुझे कोई क्लाइट बुल रहा है साल बर audit करो, मैंनत करो, check करो, GST comply करो, मैं आपको 30 दान और क्लाइट बुलता है कि तुम कुछ भी चेक मत करो आज सिफ साहिन कर देना हम लोग वैसे सही बना देता है, मैं तुम्हें 2 लाग की वीज देगा which is more attractive 2 लाग रुपर ओविसली कुछ करना भी नियो 2 लाग मिलेंग और इधर सब महनत करने का 30 दान मिलने वाले एक्जांपल है करेक्ट है भाज तो आज सिंग अरे अच्छा ना यार ये स्कीम अच्छी है कि भाई तुम बेज़दे वैलन्शेट तुम्हें बना देना थेख लोगा साहिन करके देधूंगा कुछ भी चेक नहीं करूंगा और ये गए कि पूरा चेक करो और भाई मैं इमानदरी से 30 हर मिलने वाले दर राइट इस टफ और रॉंग इस एट्रैक्ट है तो वाट शूद भी ड़न बोला देखो अगर आप पूरा चेक कर रहे हो फीज पजाय रहे है आप बस तक्लीफ नहीं दे रहे हो आप बोलो क्या करा है क्लाइंटी बोल रहे हैं आपकोर मना नहीं है बट फीज हमारी मार्केट स्टेंडर 50 थाउस 50 थाउस प्रट अगर आप एक बर का शाइन कर दो तो अम 2 लाग देंगे more complex dilemma is electing between two right things यह तो भी easy है थोड़ा right versus wrong बट दो सही चीज है यह और complex dilemma है मतलब electing upon two right thing is more complex can you give a example जल्दी जल्दी बताइगे what two right things my question is 2 सही alternative है उसमें से एक सही alternative चुनना है तो इसका कोई example बताएगे कि दो सही alternative है दोनो right है और उसमें से एक elect करता है बोले है रोड से जा रहे है हां urgently जाना है हां सही बाद है हमको कई तो बहुत urgent काम है बैंक में बैसा नहीं जमारत पेनल्टी होगी और दूसरा एक बंदे का accident भी हो गया है उसको भी मदद में को लग रहा है कि उसको जाके hospital में लेके जाना है और कोई देख भी नहीं रहा है अब उसको accident से लेकर उसको hospital ले जाए या bank में जाए Are you understanding my point मतला आपका exam है दो बज़े आप अलड़ी देड़ बच्चों के लेट हो गया है आपका exam भी जाना है और एक accident भी हो गया है जिसकी मदद भी करना है कि 15-20 मिन और लेट हो जाएगा exam तो क्या करें आप समझे वेरिवाद तो यह तो और complex हो गया न इसमें तो दोनो right है किसी की मदद करना hospital में लेकर जाना भी सही है और आपका exam में वो भी सही है तो what to do, this is more complex dilemma, electing between two right things, are you getting my point तो यही वो उसने बोला, बहुत सही mutually unfavorable or mutually exclusive what is mutually exclusive? selection of one, rejection of another capital budgeting mutually exclusive, election of one, rejection of car line, two cars one car is not the other selection of one, rejection of another mutually exclusive decisions ethical dilemma involves to need to select between two or more morally acceptable action where one prevents selecting the another, if the one is the other one prevents and the need to choose between equally unacceptable alternative, both of acceptable or unacceptable so we are confused that which one elect that is ethical dilemma, now easier dilemma involves right versus wrong whereas complex dilemma involves decision between right versus another right, right versus right is more complex as compared to right versus wrong so what is right and what is wrong it is also easy, but to check two right things is more difficult that is called as ethical dilemma, but ethical dilemma is to address an address sometimes you have to take a decision or not for example you have to keep thinking about it you need to resolve it व cardboard, कि लाइए आपिन हे सरे बहुत सारे सिचुवेशने कि खर था глав गोतakesने, को कि छुष में कि आपिल एक नबार,ластे उनौरे के लिए गाएँ Strikes當 एक तर आफ का आओ छाने डार जाने चाने जाना है Raghna जाने जाने जाना था याआ है यानने डायलमा और पुरा दिन चलागे, आरामी नहीं मिला, जाओ आराम करो, आराम करो, पढ़ाई करो, रिलाइक्स रो, that is also part of life, right? And this is a very, now at professional, this one year or whatever your examination is, correct है बात, इस एक साल में, अफाइनल कॉल आपकी करियर दा, समझो मेरी बात, इस एक साल में आपको बहुत सारे डालमाइस से जाने बाले हो, और आपको बहुत सारे से जाना पड़ेगा, वही पर आपकी परिक्ष्या है कि आपने क्या लीव करके क्या की है, ये भरोसा मानना बात, मैं सच बोड़ रहा हूं, ये भरेगान guidance? and this happens, depends on मैं, मैं मैंसें कि ये कम साथ की मिटेफ्या कि ये कनी इवेंस्यातं कि मैंसे इतने वेंस्टोगिफ्कन मैं इतना बहुत्यातं तो चने लिएस्यातंग विएगे और छगी कर लेका बमेनित제 मैं जाओ, जाओ, एंजो थाइप, तें दों रिग्रेट कि यु दिद नट सटडी, और इफ यू वांट तुस्टडी दें दों रिग्रेट, रहार, काश ले आज, बुरा लग रहा है, एक डिशिजन लोरस पर फॉर्म रहो, यह बहुत टफ टाइम होता है, और अब भी इसे लेकर आगे, कि अभी, in a 5-6 years span of life, 7 years span of life, career, job prospects, marriage, kids, till 10 years, यह बड़े-बड़े इवेंट्स होने वाले हैं, इसके बाद में फिर, इसके बाद में फिर, you are in a life, जापर आपको क्या है, आपको आपके सबसे, जो चीजे पसंदे और नहीं करना है, वो अपकी लाइफ है, बड़ यह आगे कि जो इवेंट्स है, खतर्नाग इवेंट्स है, साताद इवेंट्स है, बाक टो बाक आटे लाइफ में, एक भी इवेंट बिच्छ गया, बाक आटे लाइफ प्रोप्लमाटिक, सबच्छ रहेंट्स है, एक भी इवेंट बिच्छ होगिए, बिच्छ को इंपक्र, करीर डिगरी लेट लेट पिज़ लेट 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 लेट, अपको काम का इंप्स्पिरियर्स है, अब इनों ने केस्टडीज दिये, महावारता केस, what was a महावारता केस? सबसे बहले महावारत में कौन से करेक्टर्स थे बताई है? दुरुनाचारिया, ठीके ने बाद, अर्जुना, अर्जुन, अश्वधामा, करेड़बाद, और ओर एक्रेक्टर था इसमें, जो मध्यस्थर था, कहा गयए लिए? कहा दिख रहा आपको है? याज, जो तब कहा दिख रहा आपको? व्यासा वाज़, व्यास भोलते हैं, माले में ने भूक में व्यासा लिखा तो वही प्रणांसिश्य व्यास, तो आपको ये चार करेक्टर यादार है चार करेक्टर क्या थै? अर्जुनाम और what? कुझ अश्वधामा वस टुडेंट टु दु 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 रोनाचारे बोग वोग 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 पॉज इकॉलि स्किलफूल वोग वोग ये इकॉलि सारे एकपल थे, उसमें भी दुरोनाचारिया का बेटा था अश्वता, जो उनका स्टुडेट भी था, उनको ट्रेनिंग दी गई, और जब स्कूल कम्प्लीट उनका जो एजुकेशन, तब वोर थोड़ी था बुक्स थे, तब तो लड़ाई कैसे करना है, वो यह था और बा पाल uniform, ब्रह्मास्त्र, ब्रह्मास्त्र वॉस देडलिएष्ट वेपेन, जिसे आँज का अटॉमिक एनरजी अरजिया का ब्रह्मास्त्र था, वह थे डेडलियेष्ट वेपेन, गिसको देना है, तो इनके सामने दो उनके students है, शिश्य है, जो वर्ड बुल है, और ये दोनों equal है, और दोनों की ताकत ही equal है, दोनों की energy equal है, दोनों की कलाई equal है, बट देना एक को है, तो एक तरह उनका बेटा है, एक तरह अरजुन है, और उन्होंने अपने वेटे को ठुकरा कर किसको दे दिया, that was Arjun, Arjun को दिया, बेटा नाराज हो गया, बेटा जाके फादर से लड़ लेता है, आपने कैसे, ऐसे, कैसे मेरे साथ किया, आपने Arjun को ब्रहमास्तर दे दिया, मुझे भी एक चाहिए, मुझे भी टॉय चाहिए, मुझे भी टॉय चाहिए, यहादर आपको, करेटे भाद, तो अब यहाँ पर, एंड में, फादर को एमोशनल करके उसने ब्रहमास्तर दे लिए, बट क्या ऐसा हुआ, कि दुरोनाचारिय ने, वो ब्रहमास्तर अरजुन को दिया, and not to the, his own son, ठीके ने बाद, इस अश्वतामा, तो यह इनोने बताया, कि एक सिच्वेशन ऐसी स्टोरी बताती है, कि अरजुन वास्मोर वेल्यूस, अज कमएट तो अश्वतामा, अरजुन वास्मोर अथिकल बंद, दोनों की ताकत अवेटी मना नही कर रहे, बट किसकी सोच, किसकी वैल्यूस, किसके काम करने के ढंग, या किसकी विचारदारा अच्छी थी, तो बसकी हर्चुन और वो देखते हुए, वो मनशंका देखते हुए, वो सोच विचार देखते हुए, यह पर क्या किया गया, यह गुरुजी ने बह्मास्तर अजून को दिया, और अपने बेटे को नहीं दिया, बाद में इमोशनल करके इसने ले लिया, वो अग बात है, तो यह वैल्यूस का से पुरूव है, यह वैल्यूस पुरूव है, एपिसोट में एक एपिसोट में, जहां पर वार चल रहा है और अब घुसे में आकर अश्वतामा ने ब्रह्मास्तर चला देता है अर्जुन को भी ब्रह्मास्तर रोकने के लिए भी और ब्रह्मास्तर को रिप्लाई देने के लिए भी ब्रह्मास्तर चलाना पड़ा ब्रह्मास्तर इस दे लास्ट नेज तो फाइट, मलब एक वार में, जब सबसे लास्ट में वेपन यूदा दे ब्रह्मास्तर, जिस्ते कई लाखो लोग मर सकते थे, धर्ती हिल सकते थे, तो अब अश्वातामा ने चला लिया, रिवेंज में, और अर्जुन को भी लास्ट में टाइम लगता है, पुराना एपिसोड है, पुरानी जमान है, बटन दाए, बॉम थोड़ी ना पढ़ेगा, तो ब्रहमास्तर गया तब तक मीटिंग चल रही है, उस मीटिंग में क्या हो रहा है, कि व्यास्ता बोलता है कि भाई, क्यू चला या ब्रहमास्तर, तो Arjun बोलता है कि उसने चला या बचलाना पड़ा, बोले मैं ब्रहमास्तर रोक दूगा, मुझे रोकना भी आता है, बट क्या वो रोक पाएगा, उसने चला या पहले तो मुझे रिप्लाइ देना पड़ेगा, तो Arjun was ready to stop the Brahmastra, and he had the skills to stop the Brahmastra, but Ashwatama, even if he was not aware how to stop it, he played the Brahm So this shows, that Arjun, even if he was not at mistake, was ready to sacrifice, that I will stop my Brahmastra, are you understanding my point? And here, Ashwatama was not aware how to stop the Brahmastra, still releases the Brahmastra, which was something or wrong reflection, are you understanding my point? So whose values reflect it? Arjun, and whose values reflect it? Ashwatama. और इसको ध्यान में रखते हुए, इसलिए, दुरोनाचारी ये Brahmastra किसको दे रहेते हैं, Arjun को दे रहेते हैं, ना कि अपने खुद के बेटे, Ashwatama को दे रहेते हैं, समझे मेरी बात? तो ताकत है, knowledge important नहीं है, आपकी सोच, विचार, विमर्ष, आपका ethical values, background क्या है, ये ज in gamble number 2 में, वाज, लाज public sector unit, जा पर क्या हो रहे है, कि profit center का है और company का CFO है, profit center का है, मतलब एक ब्रांच का है और एक company का CFO है, तो ये कुछ अलग बोल रहे है, CFO कुछ अलग बोल रहे है, समझा है मेरी बात? तो देखो यहां पर क्या लिखा है, profit center had become a shuttle cock in the game, and यहां पर clear-cut बात है, कि CFO एक तरफ से कुछ अलग बोल रहे है, और यह दोनों की gamble, दो bosses उसको बोल रहे है, एक profit center head जो है, वो कुछ अलग चला रहे है, और CFO को अलग reporting जा रहे है, are you understanding a point? तो यह जो employee है, यह confused है, कि कि किसके ego को satisfy करे, इसकी बात सुने तो यह problem करेगा, इसकी बात सुन the corporate chief of finance was long engaged in duel with one of the profit center head, was established in supremacy in the financial decision, tragically the profit center accountant become a shuttle cock in this game, कि कभी यह बात सुने चाट सुने लाग कार शुने की बात सुने बात तो इसकी बात सुने कारप बात सुने बात सुने बात सुने बात सुने तो रहे है, कि करेगा, कि करेदब बात सुने बात सुने बात सुने कर Processes life would be more difficult, मतलब वो रिपोर्टिंग में गड़डिया थी, अगर वो साइरी रिपोर्टिंग तो प्रोफिट सिंदरेड मारे का, अर गलत रिपोर्टिंग करे तो दी एक तो दीड़ओं, आज रो एकने खातने ही, तो यह confused होगा कि क्या करें, क्या ना करें, उसको after क्या करना पड़ा, quit करना पड़ा, junior accountant quit after few months, क्योंकि यह आपस में गड़बडिया कर रहे है, आपस में यह कर रहे है, कोई बोटर ऐसे रिपोर्ट करो, कोई ऐसे रिपोर्ट करो, ही ethically उसके सामने क्या होगे, डाइलमा आ ग तो यह मेरी जिंदगी खरब कर देगा, और इसकी बाद सुनुनुगा, तो CFO की परती मेरी जिमेदारी गलत होगी है, तो he decide to quit after few months, this is the second example, third example is, एक managing director, general manager finance को 15,000 रुपे का रीमबस्मेंट मांग रहे है, तो रीमबस्मेंट अलाओ तक 15,000 रुपे तक जो भी अपने entertainment expense या खर्चा किया है, आप उसके रीमबस्मेंट ले सकते हो by producing the evidence, general manager finance का रूल है, जब तक आप कोई भी बिल नहीं submit करोगे, evidence नहीं दोगे, खर्चे के बिल नहीं दोगे, तब तक रीमबस्मेंट नहीं करेगा, but MD ने बोला 15,000 रुपे रीमबस्मेंट में बिल नहीं तो यार उसके principles के खिलाफ है, employees को क्या बोलता हो, बिल लाओ तो भैसा मिलेंगा तो नहीं मिलेंगा, और MD बगेर बिल मेरा भैसा दे, जोट उसका boss है, उसने हिम्मत रखकर MD को बोला कि sir, I don't reimburse unless until I get the evidence, I don't reimburse unless until I get the evidence, मुझे evidence नहीं मिलेगा, तो मैं reimburse नहीं करूंगा, are you getting my point yes or no, अरे हाया ना, करे, तो अब मेरी एक बात मानना, कि यहाँ पर आपको यह समझना, कि अब यहाँ पर उसने हिम्मत करके बात करी, उसमें भी उसने MD को पूचा कि MD बोलता है, बिल नहीं दे सकता है, मैंने ऐसे party करी है, खर्चा किया है, जिन लोगों ने मुझे मदद कर आपको यह सा ले रहे हो, are you understanding my point, तो यह अथिकल है यह अथिकल है, अथिकल है, अथिकल है, अथिकल है, बट जनरल मैनेजर फानेंस फ़स गया, एक तरफ MD कुछ बोल रहा है, एक तरफ employees की पॉलसी अलगए, करेक्ट है बात, रिंबस करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, एक तरफ रिंबस कर भी दिया, तो गलत इंटेंशन से किया, उसने कमपनी का पैसा दिया MD को, जो MD ने पैसे उड़ा है, खुद को MD बनाने के लिए, समझ रहे हैं तो यह बट बड़ा प्रॉब्लमाटिक काम था, उसके बाद, ACC वाला केस, what was ACC case, कमपनी का एक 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 ए किसी की ने उचानी के प्रबलम इखक उगा, वो क्लाइटनी को कंपनी करें, उनोंने चेक है, उंक कोई भी माल बेचा नहीं कह पीज और तुमागे बंदेने एंपलाइंगा नाम बताकर, आई काड़ माल बेचा. अब यहां पर्ड जो वास प्र grateful, प्रोईस एक प्रती लीगल जिम्मिदारी है नहीं, क्योंकि उन्हें पार्ट्स बेचे ही नहीं है, और एविडेंस क्लियर है कि पार्ट्स बेचे ही नहीं है, बट दूसरे प्रती अगर वो अवाइड करेगा, तो जिस बंदे ने एक प्रत्स किया, अगली बार वो बहुत सोच के एक करते हैं, बले हमारी कोई लीगल जिम्मिदारी नहीं है, this is the case of ACC Senior Vice President case, is that very clear guys, अरे हाया ना, next case, example number 5, E&Y के अंदर एक senior partner का experience आ रहा है, उसने एक young बंदे को hire किया, और young बंदे को hire करा environmental team में, और एक कोई भी plant दलने से पहले, एक environmental report देनी भड़ती है, कि एन्वार्मेंटल फिट है कि नहीं है, pollution होगा नहीं होगा, उस young बंदे ने क्या किया, जो report को बनाने में बहुत time जाता है, उसने पिछले report को उठा के copy paste करके edit करके sign कर दिया, और partner ने भी sign कर दिया, partner ने भी sign कर दिया, PwC, E&Y मतलब big four हो गया, अब उसके basis पर environmental clearance मांगने जा रहा है, कि हमे license दो, are you getting my point, अब वो report तो गलत हुई है, यह बात तो पक्की होगे, देखो यह पर clear card लिखा है, unfortunately, an over enthusiastic young man, who had been in the month, for about six months, was working in this area, he has been trained in environmental engineer in USA, he cleared the environmental report in less than a week, is less than a week, this was something impossible to do by the firm in normal process, what he actually uses, draft of the another report, without going through the review process, and then send the report to the state board on a letter and adopted it, pollution state board on a letter, बेज़ दिया, कि यह कानून, इन्हों पलूशन लॉस का पूरा compliance किया है, इन्हें pollution clearance दो, और उसे sign करके बेज़ दिया, और state board को apply कर दिया, अब यह देखना, lot of environmental activists wanted the building on the dam, dam, dam के उपर building बनने का काम चल रहा था, तो यह देखना, wanted the building of the dam to be stopped, यह देखना नहीं चाहिए, यह देखना नहीं चाहिए, फ्लोरा, फोना, उसके greenery को क्या होगा, dam बनने से क्या लफड़ा हो सकता है, तो यह लोग वो नहीं चाहरे था, तो उन्हों को धान में आ गया, so, यह पर देखना, this clearance has been done to please the company, which was doing to build the dam, उन्होंने dam का clearance क्यों दिया, क्योंकि वो company को, you know, impress करना चाहरे थे को, हमने certificate दिया, तुमारा dam बनने का permission मिल जाए, और तुम्हें उसके audit मिलेंगे, ऐसा उन्होंने allegation लगाया, मैं repeat कर रहा हूँ, सुरो, E&Y का senior manager का experience, senior partner का experience, इंका senior partner का experience रहा, कि इन्होंने एक report दिया था, क्या report दिया था, preliminary report, जो दिया जाता है to clear a project involving construction of dam, और यह करने के लिए, आपको flora, fauna, सब आसपास के environment को study करना पड़ता है, correct रहा है, and based on this report, it had gone on national board before permission, यह report की basis पर, national board, state board, उनको license देने वाल है, कि इनको देगा company को, के dam बनाना की नहीं बनाना, are you understanding my point? अब हुआ क्या, यंग बंदे ने, within a week, जो काम थीन महने का था, एक week के अंदर उन्होंने उठा कर report बना कर दे दिया, correct रहा है, जो गलत है, environmental activist को dam नहीं चाहिए था, तो इन्होंने allegation लगा है कि E&Y जो है, यह company, जिस company को construction का काम मिल थाए डायम का, उसको police करने के लिए report इंप्रेस करने के लिए, अब मीडिया आकरों को सवाल पोच रहे है, बार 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 मीडिया आकरों पे सवाल उठा रहे है, बड़ आपको इस चीज को अंसर करना पढ़ेगा, इस चीज को अंसर करना पढ़ेगा, do you getting my point, तो उसने बता है, we got lot of emails from environmental group in USA, Canada, Europe, we would patiently take each of them and reply them, and my spiritual theme, seeing God in everyone, help me in this situation, बता इसको बोत लोगो फेस करना पड़ा, बट मीडीया, लोगो बोल लेवल पर लोगो नहीं का नाम खारा बोरा था, कि एन वाई का मुल्ती प्रेसेंस है, तो इंको बॉत सा रहे, I got lot of calls from press, because they saw this is a very juicy story, उनको अपड़ उनको अचा अच्छा मिल गगा when a journalist came to my office with a totally different conversation I asked him if someone brought to you a story and you published it in a good faith and which you found to be completely wrong what would you do you have a journalist in your media and you published it in good faith and you know that it was a bad news so what do you do he asked him it can be wrong from the media it was a bad news it was someone's trust and later you realized that news is wrong so you would have come with an apology next that I would like to say that I am sorry we have a mistake so this is exactly what happened with us we trusted someone on the staff and we accepted it now we realized that the report is wrong we ask apology we have a mistake so this is a way out to tackle the situation this is your example number 5 what do you understand? what are you understand? what are you understand? what are you understand? Correct, next example number 6, दो friends का case, यादर है, which do friends, Surya and Arnav, यह दोनो friends تھे, Surya दुसे कंटरी मी दाके पुर्छल हो जाता है, आप्रिश्टरी करके, और अच्छे multinational company में गाम गरते है, Surya discovers, कि जब हो आया, discover the warmth, openness, joy that he felt years, before he matured, instead of fading out, when Surya और आस्क अरनव अबाओ इस वर्क, दोनों फेंड्स मिलें डेकेड के बाद, अफ्टर एडेकेड, उनकी मिटिंग चल रही है, अची बात ची चल रही है, तो अब अरनव जो है, तो अब रिविल्स कि उसके ऑफिस में बट इस्चुस चल रहे है, तो सूरिया अरनव दोस्त उनको पताचल लगे कि दोनों भी सेम कंपनी में आपर है, समझा है? और शूरिया बट ही हाई बोश्त पर एड अरनव बट लौर पोश्त पर है, दो दोस्त एक कंपनी में काम कर रहे है, सूरिया पहले बाहर था, अंडिया तो वो ही कंपनी में आगे, और उनको पता चल ल in the same company. Are you understanding my point? अब यहाँ पर होता है क्या है Surya joins the organization on the schedule date and after few days Arnav उसको welcome करने आगे. Arnav को बात पता चल गए. कि भाई साब यह इसी कंपनी है. Surya को अलड़ी मानन ता Arnav उस कंपनी है. But Arnav को जोई उने के बाद मालम पड़ा. अब Arnav विजिट Surya's personal chamber and congratulate him. He seems to be genuinely happy that both friends share the same workplace. But अभी वेलकम करने आगे, अभी वेलकम करने आगे, but अभी उसको डर रहे कि मेरी दोस्ती ओफिसमें आजाए. मेरी दोस्ती सुरिया को डर रहे कि Arnav मेरा जो दोस्त अभी दोस्ती आपनी जगा है, तो यह आएगा. तो यह आएगा. तो इसको वान किया कि देख भाई, दोस्ती अपनी जगा है, ऑफिस अपनी जगा है, प्लीज डूंट कम फ्रिक्वेंटली. उसने डिरेक्ली बोला, करेंगा? तो दिको, concerned that Arnav में I have a habit of visiting him often in the office, as a friend sending a wrong signal to the other, Surya gently expressly tell Arnav to maintain the hierarchy decorant. बोला कि लोगों में फिर गलत मेंसेज जाएगा, लोग गलत जज़ करेंगा, तो बेटर यूद मेंटें दी office decorant. कि आप hierarchy मेंटें करो, मैं अलग पोजिशन पर तुम अलग पोजिशन पर तुम अलग पोजिशन पर तुम बहुत लोगर लेवल पर जो बार तुम आओगे, तो लोगों में मुझे कोई प्रॉलम नहीं आएगे, बट लोगे गलत ढंग से देखेंगे, are you understanding my point? तो ये बाद सही भी है, एक तर दोस्ती एक तर प्रोफेस्टल है, अब आपको एथिकली सोचना है उसको बुरा लगेगा, नहीं लगेगा, आपको उसको बुलना है, नहीं बुलना है, सोचना पड़ेगा ना, अब उसके बाद, अरनफ का performance appraisal, रिपोर्ट सुर्या के बास आए, कि प्रमोट करना, डिमोट करना, अच्छा करना नहीं का, साल में appraisals होते हैं न, appraisal होते हैं, और वो शौक हो गया कि उसका appraisal बहुत नेगेटिव दाला है, और उसको यकीन है कि यह चीज़ गलत है, उसको यकीन है कि यह चीज़ अरनफ बहुत डेडिकेटिड बन्दा है, उसके अध गलत हुए, बट अब वो confused है कि इसके उपर सवाल उटाए कि नहीं उटाए, सवाल उटाएगा तो लोग बुलेंगे दोस्ते से सवाल उटा रहा है, लोग बलेंगे बाइसली सवाल उटा रहा है, यह टॉप मैनेजमेंट बेटा है, तो क्या हो गया, कुछ भी करेगा क्या, यह इतने लो लेयर पर क्यों इंटरफियर कर रहा है, तो अब उसने मजबूरन रिपोर्ट को एक्सेब भी कर दिया, अब कल मेरा कोई कजन है, कल मेरा कोई दोस्त है, कोई मेरे पोड़ोसी है, अमरे आना अच्छा फ्रेंड है, यह आपर आते हैं, वो मेरे लिए स्टुडेंटी है, और मैं सहरी हूँ, हम घर में रहेंगे, हम बले कजन से हाथ में आदाल के मैठे, अब मेरे बहुत सहरी फैमली फ्रेंड के बच्चे, जो अलमोस्त थोड़े बहुत चोटे होंगे, मुझे मेरे स्टुडेंट रह चुके हैं, बट बार, डिस्टेंस था, घर में हम साथ में गूम रहे हैं, पाटी कर रहे हैं, अब हमारी इच हैं, अब रहे हैं, तो सुर्या ने वहीं किया, उसने और उफिस देकोरेंग रखा, और परस्नल देकोरेंग रखा, फिज इस क्लिर इन दिस के स्टडी, इस बड़ी बड़ी क्लियर, एं वन पोर केस, वन वर केस, is that about, what is the case study, कि रमेश एक, क्या है, स्टेशनरी इन चार्ज है, रमेश क्या है, एक कंपनी का स्टेशनरी ने एंडल करता है, कंपनी में बहुत स्टेशनरी लगती ना, 4000 एंपलोई है, 4000 पिंसिल, 4000 पैन, स्केल, पेपर, प्रिंटिंग, सब देखना पड़ता है तो वो क्या करता था, जो भी स्टेशनरी लगे जा रहा है, वो रेजिस्टर में, साइन लेता था और बाद में रचिस्टर, एकसल में मिंटेफर, था, ठीक है, बड़ उसने देखा कि कोई भी आकर स्टेशनरी का recault करता ही नहीं, एक और चीज भी दीड-दर होगया तो एक उसके बच्चा जो है उसको कोई मार्कर चीए था अब वो मार्कर चाहिए था जो के अविलेबल है अब रमिष्ट के बहुत बड़ी अमांट यह क्योंकि उसकी सेलरी लिमिटेट थी अज मार्कर करीज़ना तो बहुत अगर मैं खरीदूंगा तो मेरा पुरा बज़ेट तो मेंही ककेड़िया आपशने मेंद देकांट करांग अफंदान यह को मैंने चेकल कर रहा है मैं एंगिला चाहिए जोऩिए, तो मैंने यह क्या करो भू कि ऑना देशने मेर्य बचंप एक्यों। वढशनेंग यह को आए और ग्रिष्टेगा थितने और उख देज़ एगार गुम्म अड़ती तोड़ देज़ दिए तो वैसे भी चला जाता है तो दो प्रग भी नहीं पढ़र, प्रिफ देज़ पार्ग कोई भी यह नहीं है तो यह एप्टील दॉट्पल्म है तो यह एप। यह क्या है? और देपार्टमेंट को भिलों करें, कोंसे प्रजेक के लिये लेके हारे हैं? और उंका नाम कहा और उंका एंप्लाइड हैan और क्या क्या लीके लिखे रहें? और आर्गनाइज़िस्स इस्तेन पांशन एंपलोईज्स and there were hundreds of entry in the register. At the end of the day he enter the entries in the computer and update the stock. no one cross check the manual entry with the system entries at home he was the only bread earner of his relatively large family of 3-4 kids, why do you know that? when you can't maintain it, it's the same thing whatever you can maintain see whatever you buy and whatever products you buy, whatever you take, whatever you have if you are able to maintain it, have it are you understanding? some of you buy a good attire but you cannot, you are not confident in that attire you can't carry it, don't buy it whatever you carry whatever you carry, that's what you carry in life no difference whatever you have, keep it good I want to say this human beings, you should keep it understand me correct? so see one of the children needed a special marker for the project in the school it was quite expensive and would Ramesh go out of the budget monthly budget his budget will go up suddenly Ramesh realizes that the inventory maintains have these pens and various projects frequently used them it's very interesting there is an initial hesitation in mind in his head thinking rising in him which he dismisses with the reason that loss is less than negligible for the organization if he is a leaker also then he has a very small money for the organization for such a big company and for me there will be a lot of financial relief no difference thinking thus he makes an additional entry of the pen against the project and pick them up for the child and when his wife asks about the price he mumbles a random value that is how many are you understanding the point? so this is your 7 cases which you have given in the module any difference? now how do you resolve the dilemma? test test you should have proven to be honest I have December who kinds of case I have actually tees question asked иль me ok teach video if we are exam the minor mostly yes mostly yes तोड़ा नियर भाय ठीक है? अब how to resolve the dilemma dilemma resolve कैसे करे? कदम 1 क्या-क्य options available है? पहले देखो step 1 क्या-क्य alternative है? यह है, वो है, यह है सब एक्जामपल है रमेश रमेश टीसने लिखे जाएगा? ने लिखे जाएगा लिखे जाएगा? नहीं लिखे जाएगा दो option फिर हरे option का positive negative side study करो कि अगर लेकर गया तो क्या होगा? financial पाइदा होगा? company का loss होगा? बट पता चल गया तो नाम खराब होगा? फिर नहीं लिखे तो हरे का positive negative analyze करो फिर detail analysis करो यह दोनों step एक ही है जो मैंने आपको बुला भी था ideally चार्ट में पांच लिख है but practically यह दोनों भी step interpreted एक साथ ही है कि आपको positive negative analyze करते समय देखो कि क्या उसके consequences रहेंगा? फिर take a decision कि क्या करना है? dilemma को resolve करना है decision तो लेना ही पड़ेगा जैसे example है you friends are planning for a get together in the dinner party and second days you have lot of homework to be done there is a test and you need to do the preparation so you have two options option one go for the party option two study for the test so two options evaluate अगर आपको पर्टी के लिए जाते है तो मजाएगा बढ़ेगा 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 स्टूरीज बढ़ेगा बढ़ेगा स्नाप्स निकलेगा positive है बढ़ेगा स्यदी इस बढ़ेगा आपके परिप्रेटिशन में आप तोड़े डिली होगा जो चीज आज होनी चीज वह चीज़ बादमें होगी और ऐसे बहुत सब्सक्रीचीज डिले बढ़ेगा तो डिग्री डिले होगी correct है बात but you will be prepared for your curriculum which you need to do right now so all are positive so analyze that what consequences will have to be there detailed analysis and then take a decision that I have to know or not I have to know and then evaluate that the decision will have to be there what was the consequences so how many steps are there 5 steps what is step number 1 consider the options available step 2 consequences positive, negative step 3 analyze detail analysis step 4 take a decision and step 5 evaluation that what you have taken the decision what is the outcome of it what is the outcome of it so here they have explained it what are the various alternative available carefully understand the consequences what will happen what will hurt what will benefit what is short term long term impact correct then analyze the action vulnerability moral values consequences then make a decision and then evaluate evaluate that you have something new new dilemma identify take action so these 5 steps you have to take these 5 steps and take a case study you have to give them what is the case study for ethical dilemmas remember tender process what was tender process tell you this writing practice I made an announcement video and I made an announcement video and there is also a whatsapp group online payments expert what is your name what is your name about payment very very important name is online payments expert so my point is understand here that there was a case study what was the case study that company is going to a tender process and the company is going to get a client it is very important company already losses if they get a job then the company will come to profit when the tender process many companies have given a presentation there will be 2 companies in the presentation days your company is a computer company now there is a stage of the final pricing that who will do the final final you will clear all rounds your company's contract is very important if you don't get it then you can close the company because it is already lost if you get it then your company's history will change and your company's turnaround will come very clear case now here it is that we are going to talk about the final round in the final round who will do the price after that tender will come what happened that round what happened the company's pricing book was wrong when he went to the rest room he was kept there your colleagues went to the rest room and opened the book and looked at what pricing is are you understanding my point? now you are looking at this that this is wrong what price code you have looked at because it was wrong because it was wrong he was keeping the book and went are you understanding my point? so you as an employee confused what do you do? go and say sorry look we have seen your pricing tell them or go to the company who is calling the tender saying look we have known the price or not do anything or quit are you understanding my point? are you understanding this? are you understanding this? correct are you understanding this? what are the options? keep quiet and let things happen on their own second option what are the various alternatives? step 1 alternative number 1 evaluate the various options do you understand my point? second inform the company seeking the bid about the incident and let them decide whether to have a rebid or not third inform your competitor about the incident and fourth withdraw the bid and quit from the bidding process these are 4 different options now what do you do SWOT analysis step 2 step 3 positive as well as negative analysis so option 1 you don't do anything then your chances are your winning deal would be awarded to my company yes yes and the competitor was careless in leaving the bid book and therefore nothing wrong if my team take the advantage in this case company will work in the hit but what is negative? what is negative what will happen to this negative consequences? not a hint you will get you will get things in the back one employee will say sir we have seen your bid book we have won let's see so if the competitor will discover the mistake and approach the company seeking to rebid and eventually his company's name can be bad so if you don't do anything then you will win and win it's good the risk the risk is not the risk the competitor will get and the competitor will complain which will make your reputation yes or not? what was the option 2? option 2 was inform the company seeking the bid the company asking the bid they are going to see the company seeking the bid in spite of knowing the incident may award the deal to my company or it may award the deal to the competitor they say team you have done we will give them or seek the rebid what can they do bidding process take the bid option 3 if you go to the competitor you go to the competitor then the competitor may decide not to take up the matter maybe they will not take it or they will approach the company seeking the bid and at that time maybe they will disqualify or elect the company are you understanding my point? or they will not take action or they will go complain if they complain then either seek the company making the bid to bid again or let them decide whether to bid or not again or disqualify too correct and option for quit the deal may rightfully award it to the competitor but for the accident it is most appropriate you have to quit do what is this? then take a decision and then evaluate the system this is general actually they said go for quitting process go for quitting process is this very very clear? yes yes or no this has been case study how to resolve the ethical dilemma now Indian ethos what is Indian ethos Indian ethos Indian ethos this belief that in India ethics this belief in India quality of people matters quality of people depends on consciousness what they think their thoughts intelligence they decide intelligence their thoughts their thoughts consciousness their quality decide what you are thinking about yes or not correct so in fact it is thought that high IQ people has done the highest fraud the big scam people don't get more intelligent are you understanding? so Indian ethos which is ethical systems believe that every individual is important self consciousness is more important self duty is more important rather than your intelligence a little intelligence will be reduced but the person should be conscious their values should be are you understanding of a point and on this basis what they did in a Mahabharata in a episode in a Bhagavad Gita in a paragraph number 57 they said this I know what is right but I am not able to practice it I know what is wrong but I am not able to keep away from wrong I am acted I act as I am directed by some mistress power that is seated inside my heart I know what is wrong but I am not able to practice it and I know what is wrong but I am not able to be far from it correct and I am in such a power that is directing me and I attract me are you understanding my point? in a Mahabharata in a Mahabharata in a Mahabharata in a Mahabharata Duryodhan once said I know what is right so in a episode in a episode Duryodhan's dialogue and this is true are you understanding my point? so this is a little Indian ethos reference is this very very clear? now code of conduct what is code of conduct? code of ethics code of conduct what is the difference between code of ethics and code of conduct? what is the difference between code of ethics and code of conduct? so what will you write? you have to write in a minute ethos we believe in swadharma it depends upon quality of people quality of people means good consciousness consciousness and high IQ is different in fact people with high IQ may lead to more scams then you have to Mahabharata case dialogue you have to write Duryodhan dialogues are you understanding my point? so you have to be emotional awakening it is very important it is very important intellectual people are disappointed you have a little emotional angle also you have to think about humans you have to not be able to give up and not be able to give up do you understand me? and I believe in more of practical life than intelligence life this is my thought now see me as a human being I will be very simple correct because only the intellect can improve life you have to show practical humanity भी दिखानी पड़ेगी, यह मैंने सीखा है, और मैं बिलीफ करता हूँ, इसने मैं प्रैक्टिस कर रहा हूँ, are you getting my point? Yes, yes, so, अगर आपको इंडियन एथोस में पूछते हैं, तो आपको क्या लिखना है, समझाया है कि, इंडियन एथोस के बारे में आपको लिखना है, believe in quality people, believe in good conscience, don't believe in intellectual, correct बात, यह सारी बाते हम लिखेंगे इंडियन एथोस को लेकर, correct है, आप तोड़ा आगे बढ़ेंगे कि, code of conduct, code of ethics में क्या difference है, code of conduct, code of ethics, code of ethics, general principles है, जो औरे को follow करना चाहिए, correct बात, code of conduct, exact principles है, जो follow होना चाहिए company के आप, जैसे company में आपको formal dress पेंगे आना है, correct, ऐसा लिख है, code of ethics में, के you should wear a good attire, while in work, और ऐसा लिख है, you need to wear formal dress only, यह होता है, general statement, यह होता है, specific statement, हरे, काम को लेकर exact guidelines है, exact, के in during the lectures, you should, you know, not talk about personal life, code of conduct, you should deliver more of content based, generalize, correct बात, code of ethics, are you getting my point, correct, तो, code of ethics is generalized, code of conduct is specific, हर एक कंड़क, हर एक व्यवार, हर एक काम के प्रति, आपको कुछ गाइडलाइन्स है, वो code of conduct माना जाएगा, very clear guys, तो देखो, यह पर क्या लिखा है, code of ethics and code of conduct are often used interchangeably, correct बात, whereas, code of conduct which govern good decisions, correct बात, in a help out, both used to attempt in a regular way, in a different manner, ethical standards generally are wide ranging, and non-specific, specific non-specific, non-specific, generally or non-specific, whereas, conduct standards require little judgment, you need to obey it, तो, ethics follow नहीं करोगे न, तो, ठीक है, बड़ आपको कोई punishment नहीं होगी, आपको बोला यह follow करना चाहिए, बड़ कंड़ नहीं करने पर, आपको punishment होगी, जैसे, office premises में है, जब आप गाड़ी पाक करोगे, you need to wear helmet, if you don't wear helmet, find a rupees penalty, and everyone need, you know, should have a driving sense, is generalized, तो, that is code of ethics, और code का मतलब है, लिखा हुआ, codified, company के अंदर code of ethics लिखा हुआ रहता है, code of conduct लिखा हुआ रहता है, जब return होता है, तो वो भी code word add किया जाता है, are you understanding my point, तो violation of code of ethics, may not lead to action against the employee, whereas violation of code of conduct, may lead to disciplinary action, ये आपको समझना है, और इसके बाद में advantages दिया है, कि ethics follow करने के क्या five है, जो आपने अल्यडी बात किया है, क्या advantages है, attracting and retaining talent, investor loyalty, अच्छे लोग अच्छी जगा काम करना चाहते है, correct है बात, ठीक है, उसके बाद investor का भी company के परती, एक अच्छा sense रहेगा, customer satisfaction, और regulator भी आपको एक responsible citizen की तरह देखेगा, तो ये chapter हो गया, स्वाहा, correct है बात, एक अधा concept इदे उतर रहे गया होगा, generalize, मैंनो पूर पर बताया आपको क्या है, थोड़ाज आपको reading करना आपको, थोड़ा ये revision की बीचे का intention की content में क्या लिखा है, फिर exactly पढ़ना आपको है, थोड़ाज आप ब्रीफ आप करके देना की क्या-क्या चीज़ है, तो इसके साथ we are stopping here, tomorrow we'll be taking risk management hold revision, थेकर नबाज, तो we'll be discussing about time, mostly morning 8.30 to 11, थेकर 8.30 to 11, कल के दिन रहेगा, तो एक major content फिर अपना complete होता है, थेकर नबाज, तो we'll be stopping here, अभी के लिए इतना ही, जय हिंद, बाइबाइ, टेकर, थेक्स लोट, थेक्यू, बाइबाइ.